हेलो, और माज देरे स्टूट्ट्स, मैं उम्मेद करता हूँ, आप सब लोग बहुत बढ़िया होंगे तो आज से हम लोग शुरू करने जारे है बहुत इंपोर्टन एकर साइस आप लोगों के रिए यह आप लोगों के लिए तो यह exercise हम लोग पिछले टीन साल से कर रहे हैं, जब से ICI ने international tax as an elective paper डाला है, तब से हम लोग हर साल यह exercise करते हैं आप लोगों के लिए, कि हम लोग directly ICI के material से आपको page by page, line by line, पूरा का पूरा syllabus revise करवा देते हैं, जैसे हम लोग direct tax के लिए करवाते हैं, अपनी book में से, तो यह revision students को बहुत ज़्यादा मदब करता है, बहुत ज़्यादा positive reviews आये, इसलिए इस revision को हम लोग हर साल continue करते रहेंगे बस, तब आपको क्या करना है, आपको मेरे lectures पहले सबसे अच्छे से सुनना होगा, मेरे lectures सुनके अगर हो गया, पूरी conceptual clarity आ चुकी है, उसके बाद रहना है, सुनते रहना है, सुनते रहना है, और साथ में जो ICI की case study book लेटे बस वो करना है, इसके अलावा आपको कुछ भी और करने की जर्वत नहीं, that's it, आपको difficult paper भी आए ना अगर, तो आप असानी से solve कर सकते हो, paper 60 का, यह मेरी guarantee है आपको, ठीके, so without wasting any further time, we will start with the first topic of the revision and we will go in the order of the book, book के order में जाएंगे हम लोग, and the first topic is what, the first topic is transfer pricing, ठीके, transfer pricing के बारे में हम लोग सबसे पहले बात करते हैं, तो transfer pricing सबसे पहला topic है आपका, CA final paper 60 international के paper के subject में, ठीके, अब यहाँ पर starting में कुछ बहुत सारे भाशन दिये गाए, यह भाशन academically लिए इतने important नहीं है, इसलिए हम लोग इस पर जादा बात नहीं करेंगे, हम लोग डिरेक्ली उन मुद्दों पर बात करेंगे, तो आपके exam के लिए बहुत जादा important, ठीके, तो बहुत कम चीज़े जो exam में के लिए important नहीं है, 99% आपके exam के लिए important चीज़े ही है, बड़ बीच में कुछ चीज़े हैंगी जो ICI ने ऐसी भाशन के लिए डाला है, तो वो शारे academically लिए इतना important, जैसे शुरुआत में अगर आप देख topic में सब कुछ important, ठीके, तो सब से पहले हम लोग शुरू करते हैं इस topic के अंदर, transfer pricing का charging section, इसमें 3 subsection है, subsection 1, subsection 2, subsection 3, subsection 1 बताता है के transfer pricing कब लगता है, कब लगता है transfer pricing, जब कोई ASSI एक international transaction करता है, तो उसको अपना arms land price निकालना पड़ेगा, any income arising from international transaction has to be computed by arms land price, आपको income कमाओगे international transaction में, तो आपको arms land price निकालना पड़ेगा, sir, income कमाते समय सिर्फ, नहीं, कोई expense करोगे, तब भी, कोई loan लोग है, और interest पे कर रहे हो, तब भी, सिर्फ income के लिए नहीं, income को तो cover ही है, expense इंकर करोगे, तो भी arms land price निकालना है, loan ले रहे हो, interest पे कर रहे हो, तो भ मतलब क्या होता है, उसके बारे में, हम लोग आगी जाकर पढ़ेगे, 92B के अंदर, sir, arms land price का मतलब क्या होता है, उसके बारे में, हम लोग आगी जाकर पढ़ेगे, 92C के अंदर, अभी के लिए सिर्फ इतना समझ के चलो, जब भी मैं पढ़ाता हूं, कभी मैं ऐसी बोलता कि अभी के लिए सिर्फ इतना समझो के, any income arising from international transaction, मतलब foreign transaction, shall be determined from arms land price, arms land price, मतलब correct price, ठीक, इतना दिमाग रखना, कि इस क्या साइब transfer pricing specified domestic transactions के लिए भी applicable है, yes, transfer pricing specified domestic transactions के लिए भी applicable है, लेकिन paper 6 में, इसके बारे में, इतना जादा institute ने बोला नहीं है, क्योंकि इस paper is about international transaction, international tax, and it is not about domestic transaction, it is not about domestic tax, तो इस subject के अंदर, आपको domestic transactions के बारे में, बहुत जादा institute ने बात नहीं किया है, provision भी book में नहीं डाला है, सिर्फ एक reference दे दिया है, कि आप direct tax की book में से जाके पर सकते हो, paper 6 में इतना जादा बोलानी है, ठीक है, second, sir, और क्या-क्या, आपको arms land price के हिसाब सही करना पड़ेगा, ठीक है, third point, सबसे important point जो अगले page पर दिया गया है, जो मैंने यहाँ पर yellow में highlight करके रखा, and that is what, that is very very important, कि transfer pricing applicable नहीं होगा, कब नहीं होगा, अगर transfer pricing apply करके, असल सी की income घड़ जाती है, income कम हो जाती है, या loss बढ़ जाता है, अगर transfer pricing apply करके, income कम होती ह या loss बढ़ता है, तो transfer pricing के provisions आपके उपर applicable नहीं होगा, नीचे कुछ गतिया से example इंची रुटने डाला है, उसके आगे बढ़ते हम लोग, सबसे important point, अगर transfer pricing applicable करवाना है, तो transfer pricing applicable सिर्फ तब होता है, जब एक transaction is between two associate enterprise, दो associate enterprise के बीच में अगर transaction नहीं होगा, तो उसको आप transfer pricing लगाने का कोई हग ही नहीं, उसके कोई right ही नहीं, उसके transfer pricing नहीं लग सकता है, तो सबसे पहले जो दो लोग transaction कर रहे हैं, उनके बीच में relationship पता लगाओ, क्या वो दोनो associate enterprise है, अगर है तो transfer pricing applicable है, अगर नहीं है, तो transfer pricing applicable नहीं हो सकता है, therefore, what is associate enterprise, उसके बारे में definition गिया section 92 capital A, और उसके अंदर पूरे definition को government ने दो पार्ट में divide किया है, सबसे पहले normal associate enterprise का definition दिया है, और फिर घप से important हमारे लिए, deemed associate enterprise का definition दिया है, तो सबसे पहले normal associate enterprise में कुछ बहुत जादा नहीं है, deemed associate enterprise में 10-12 cases है, वो cases हमको बहुत अच्छे से दिखने पढ़ेंगे, academically, ले अज अज पर पारटिसे पेट करती है, किसमें participate करती है, उसके management में participate करती है, उसको control करती है या उसके capital में participate करती है, मतलब उस company है, उस entity में उसका share का capital है, तो दोनों बन जाएए, deemed to be associated enterprise, deemed to be associated, deemed to be associated, deemed to be associated is given in subsection 2, यहाँ पर थेको इसी का diagram बना कर धिया है, एक enterprise अगर दू entity दूसरे entity में participate कर रही है अभी एक बंदा, say Mr. A, is participating in the capital of A and capital of B limited, तो यह A और B limited भी क्या बन जाएंगे, triangle अगर triangle बन जाना, अगर A Mr. A एक A limited की capital में participate करता है B limited की capital में participate करता है, तो A limited और B limited भी बन जाएंगे कोई, associate enterprise यह बार्षन दिया गया, point number B के नीचे, नीचे उसका जाएंपा ले, ठीके, now coming to more important point, deemed associate enterprise में क्या क्या आएगा, उसमें 12-13 cases, government ने डाले सबसे पहला case, अगर एक entity, दूसरे entity में 26% या उससे ज़्यादा voting power मतलब equity share, तो दोनों बन जाएंगे associate enterprise और directly भी अगर 26% रखती है तो भी associate enterprise, indirectly भी अगर 26% रखती है, तो भी associate enterprise बन जाएंगे बनापर से चक्कर लेना, second category अगर एक entity, दो रोगों में 26-26% का इस्टेक रखती है तो सामने वाले दोनों भी associate enterprise बन जाएंगे, फिर से directly 26% रखती है, या indirectly एक 26% रखती है, थामने वाले दोनों बन जाएंगे क्या, team to be associate enterprise थर्ड बन, अगर एक entity के पास 100 रुपे का book value of a set है 100 रुपे का book value of a set है, और दूसरी entity उस 100 रुपे के book value of a set में से 51% finance एक entity करती है, तो ये दोनों बन जाएंगे team to be associate enterprise point number 4, अगर एक entity के पास 100 रुपे का borrowing है, 100 रुपे का loan bond लेके रखाऊ, और सामने वाली entity उसका 10% भी अगर मुझे guarantee देती है bank में जाकर, या financial institution में जाकर, तो मैं और सामनी वाली entity जो मुझे guarantee देती है, जो मेरे भी आपने guarantee देती है एक entity दूसरे entity के, एक executive director अपन करता है, दोनों बन जाएंगे associate enterprise एक entity दूसरे entity के, एक executive member of government board अपन करता है दोनों बन जाएंगे associate enterprise तो आजिस्यादा director अपन करते हो, या आजिस्यादा member अपन करते हो, तो बन जाएंगे, या सिर्फ एक executive director पॉंट करते हूं या एक executive member पॉंट करते हो तो भी बन जाएंगे point number 5 में यह दिया गए point number 6 में क्या दिया गए यही same logic अब दो entity ना आप करते हो suppose मैं एक इंसान हो और मैं एक entity के आतिस जाय डिरेक्ट पॉंट करता हूं जोहाँ के लिए, patent के लिए, copyright के लिए, trademark के लिए, license के लिए, franchise के लिए, documents के लिए, data के लिए, drawing के लिए, specification के लिए, तो or any other business or commercial right, अगर मैं सामने वाली entity पे 100% wholly dependent हूँ, तो मैं और सामने वाली entity बन जाएंगे, dean to be associate enterprise as per point number 7, next, अगर मैं एक ये entity से 90% या उससे जाधा raw material खर manufacturing करने के लिए, उसमें से 90% raw material में एक लिए से खरीता हूँ, तो मैं और सामने वाली entity बन जाएंगे, dean to be associate as per point number 8, point number 9, अगर मेरा sale is dependent on other person, जैसे यहाँ पर लिखा गया है, कि I am selling to other person and other person is specifying the terms and conditions, तो मैं वो बन जाएंगे, dean to be associate enterprise, point number 10, मैं एक individual हूँ, और मैं एक entity चला रह हूँ, या मेरी wife चला रही है, या मैं और मेरी wife मिलकर चला रही है, तो मैं और वो entity बन जाएंगे, dean to be associated, तो एक entity individual चला रहा है, और दूसरी entity individual और individual के relatives मिलके चला रहे है, individual कुछ चला रहे है, तो हम जोनों बन जाएंगे dean to be associate enterprise, point number 11, एक entity हुष है, और सामने वाली entity के अं मैं फर्म आपी भूआ है और मुझमें किसी entity का 10% या उससे ज़ादा स्टेक है तो मैं और मुझम आपी भूआ है और सामने वाली entity जिसका मुझमें 10% स्टेक है हम दोनों बन जाएंगे इम तो बे असोसेटेट और जो 12-13 पंट इस गोर्मन ने दिया है वो बुलाए कि हम और भी कोही रलेशंशिप एस्टाबलिश कर सकते है तो प्रिसक्राइब रूट समर्फिसक्राइब करें गोगों कि त्रों बोग इसाब्लिश कर दिगे इंडिया में मों भी इंटर evolve करेंगे कैसे स्टोश करेंगे प्र créd egent करेंगे सब्लाइ करेंगे अक रिविजन करेंगे एक्से इसटर्भ ज Heights करेंगे सार, what do you mean by the term international transaction? So, international transaction is also defined in section 92B. On 92B, there are 2 international transaction जब लें, सब सेक्षियन 1 के बारे में बात करता हूँ, कि what is a transaction which can be called as international transaction. Transaction can be called as transaction को आप international transaction कब बोलोगे, जब वो दो associated enterprise के बीच में होना बहुत जरूरी है, और दोनों में से, अगर दोनों का transaction अगर अगर associate enterprise के बीच में है न, तो वो ट्रंजेक्षा आप इंट्रांचिन बोल सकते हो दोनों ट्रांजेक्षा जो ट्रांजेक्षा आप कर रहे हो वो सो अन्ठट्राइबश के भीशमा होना चाहिए साथ साथ में दोनों में से कब सेखन एक more resident होना जरूर fent, दोनों non-resident भी चलेगा लेकिन दोनों resident अगर है तो वो transaction को आप international नहीं बोलोगे, दोनों non-resident चलेंगे, एक non-resident होगा तो best है, और एक resident होगा तो best है, और दोनों resident होगा तो international transaction नहीं माना जाएगा, और transaction का नहीं चर्किया होगा, it can be purchase, it can be sale, it can be lease of tangible and intangible property, it can be provision of service, it can be lending, borrowing, it can be amalgamation, demurger, etc, etc, it can be cost allocation, cost apportionment कुछ भी हो सकता है, ठीके, अब आ रहा हो मैं international transaction के subsection 2 की तरह, यह बहुत important है, academy के लिए आपके लिए बहुत जाद है important है, ज्याद ध्यान से सुझना, अब क्या होगा, सबफ़ दो associate enterprise है, एक India में, एक UK में, अगर मैं अब उस associate enterprise को direct समान बेचूंगा, तो हम पर international transaction का definition apply हो जाएगा, और हम पर क्या लग जाएगा, transfer pricing, तो direct बेचूंगा associate enterprise को transfer pricing लग जाएगा, तो मैं क्या करता हूँ, एक third party बिठाता हूँ, एक third party बिठाता हूँ, और मैं क्या बलता हूँ, third party को, कि तू मेरे associate enterprise के साथ, जो बहार है, उसके साथ एक prior agreement कर ले, उसके साथ setting कर ले, और मैं ते को सामान बेचूंगा, तो उसको सामान बेचेगा, तो मैं third party को बेचूंगा, और third party मेरे associate enterprise को बेचेगा, तो government ने बोला, अगर ऐसी हरकत किया, आपने, आपने किसी third party को के साथ transaction किया, जो unrelated party है, और वो unrelated party आपके associate enterprise के साथ transaction करती है, और आपके associate enterprise और third party के इसमें already prior agreement है, already खिचली बने चुकी है, terms and transactions, relevant transactions से बोलोग decide कर रहे है, तो 13 transaction और वो third party का transaction will be deemed to be international transaction, और उस case में वो third party है न, वो resident होगा, तो भी 13 और उसका transaction deemed to be international transaction, और वो third party आजार non-resident होगा, तो भी 13 और उसका transaction क्या हो जाएगा, deemed to be international transaction, इसके last में comment ने देखो, highlight करके रखा, institute न, whether or not such other person is a non-resident, उससे फ़र अपनी परता है, तो यह क्या रही है, वाया वाया transaction करके जो आप ट्राक्सेबिलिटी को, the transfer pricing के provision को defeat करना चाहरे है, वो नहीं हो पाएगा, कि बाया बाया करोगे, तो अगर, तभी भी हम आपको फसा देंगे, ठीके, तो यहाँ बार भाशन दिया है, आपको यहाँ पर कही ना कही दिखेगा, कही ना कही दिखेगा, तो उसी capital financing को पखल के इन्होंने क्या कर दिया, इन्होंने पखल के वापर डाल दिया, तो capital financing में क्या क्या सकता है, तो यह सारा break up आपको एक बार देख लेना चाहिए, मेरे साब से, obviously मैं revision video में इसको read करके क मतलब नहीं मनता है, आप एक बार देख लोगे तो बहुत जादा बैटर होगा, class में मैंने इसलिए आपको नहीं बोलाता है, ज्यादा सपे, marketing के अंदर क्या आता है, technology में क्या आता है, artistic में इसलिए इसमें से example में, exam में question आते है, इसलिए मैं बोल रहा हूं, एक बार transaction means an arrangement, an understanding, or an action in concept, जो हो राइटिं में भी हो तो भी चलेगा, formal में हो तो बी GOOD चलेगा, informal हो तो बीetted जबेशां, oral में हो तो भी चलेगा, legal हो तो भी चलेगा, legal हो नहीं हो तो भी चलेगा, उन सब चीजों से कोई फरक्ने परता है, चेक कर लो, enforceable by law हो तो भी चलेगा enforceable by law नहीं हो तो भी चलेगा ठीक उससे कोई फरक नहीं पता तो अपकर अपने क्या देख लिया international transaction का refination, associate enterprise का refination और अपने देख लिया the basic charging section 92 जो आपका transfer pricing का अब थोड़ा सा बात करों कुछ जादा बात नहीं करूँगा specified domestic transaction के उपर, यहाँ पर थोड़ा सा institute नहीं की example डाल दिया, बस और कुछ भी नहीं डाला है तो specified domestic transaction क्या होता है, मैं आपको बता देता हूँ, specified domestic transactions पर भी, कुछ specified domestic transactions पर भी transfer pricing लगता है उसमें 10EE का transactions covered है, उसमें 115BAB, जो alternative tax regime आया है, जो manufacturing companies के लिए 20-15% tax rate वो covered है बस इतने ही transactions covered है, इसके अलावा और कुछ भी transaction नहीं covered है और यहाँ पर institute ने एक example डाल दिया, वो example आप गोतू कर सकते हो, अगर आपने ने class में भी आपके साथ हो सब किया ही था ठीक है, मैं example नहीं पढ़ा सकता हूँ, revision video के अंदर, एक बार यहां तक देख लो, फिर आगे बढ़ते, ठीक है तो चलिए आगे बढ़ते towards the next part and that is arm's length price, now this is a big discussion, arm's length price के हिसाब से आपको international transaction को value करना है तो arm's length price का मतलब क्या है, उसके बारे में दिया गया है, 92C के अंदर और उसके बारे में दिया गया है, उसके रूल्स के अंदर और उसके बारे में दिया गया है, कुछ concepts के अंदर तो आपको arms length price के बार में पढ़ना है तो आपको 3 चीश पढ़ने ही पढ़ेगी एक तो 92C दूसरा उससे related rules और फिर उससे related global concepts जो हम लोग यहाँ पर कुछ concept जो ICI ने आपके syllabus में cover किया है उसके बार में एक एक करके पढ़ेगी सबसे पहले arms length price 92C क्या बता है 92C बोलता है arms length price अससी खुद निकालेगा considering the most appropriate method गौर्में ने 6 method दिये जैसे के आप देख सकते हो cup method, retail price method, cost plus method, profit split method, transaction and net martin method and any other method as may be prescribed by CBDD 6 method में से जो सबसे most appropriate method आपको लगता है वो आप select करो, कैसे select करो हम most appropriate method उसके लिए आगे जाकर rule 10C आने वाला है कि how to select most appropriate method उसके बारे में आगे जाकर बढ़ लेंगे लेकिन फिलाल अगर roughly बोलना चाता हूँ, तो मैं इतना बोल सकता हूँ, most appropriate method देखो अपने nature of transaction के साफ से, अपने class of transaction के साफ से, अपने class of associate enterprise के साफ से, functions perform के साफ से, assets employed के साफ से, ठीक है traditional transactions method, transactional profit method and other method, सीगे ये institute का classification है, government of india ने ऐसा कोई classification नहीं बोला है, ठीक है सबसे पहले हम लोग कप method के बार में बात करते है, कप method में क्या होता है, कप method के अंदर बहुत straightforward है, तीन step है बस और कुछ नहीं, आप जो unrelated party को समान बेचते हो, किसको unrelated party को समान बेचते हो, या unrelated party से समान खरीते हो, वो कितने में खरीते हो, वो आपको step number 1 में लिखना होगा, ठीक है, उसके बार, आप जो unrelated party को समान बेचते हो, और unrelated party को समान बेचते हो, उनके price में, या समान खरीते हो, उनके price में कोई functional difference है क्या, अगर है तो उसका adjustment करो, ठीक है, say related party को बेचते समय आप discount देते हो, unrelated party को बेचते समय आप discount देते हो, unrelated party को आप warranty देते हो, unrelated party को आप warranty द इसके अदर बहुत जाला दिमाग नहीं लगाना है, ठीक है, next, यहाँ पर आपको यह चीज दिमाग में रखना होगा, जब आप comparable and controlled price method लोगे, तो there has to be high degree of comparability, मतलब आप अपने transaction को जब uncontrolled transaction से compare कर रहे हो, तो there has to be high degree of comparability और बहुत minor difference होना चीए, अगर इतने minor difference होना चीए, कि adjustments को हम उनको eliminate कर सके, ऐसा नहीं होना चीए, कि जो चीज आप कर रहे हो, और जिससे आप compare कर रहे हो, selection of tested particle concept क्या होता है, ठीके, अब ये सारे methods के लिए applicable है, इसलिए मैं आपको पहले method के time ही सिखा दे रहा हूँ, आगे method के time में वापस से नहीं बोलना हूँ, selection of tested particle का मतलब क्या होता है, पहले अगर मैं इसको directly बोलतों आपके पल्ले नहीं पड़ेगा, क्लास में भी आपके पल्ले नहीं पड़ा था, इसमें हमने आदा पौना घंटा, एक घंटा, बहुत-बहुत-बहुत साथा समय अपने दिया था, इस particular concept को सबजने के लिए, ये tested party का concept होता क्या है, तो सुन लो अच्छे से, tested party का मतलब ये होता है, कि आप किस angle से पूरा का पूरा ट्रांसवाइजिंग का अनालेसिस करने वाले हो, जैसे कि यहां पर देखो, ये associate enterprise, दोसे associate enterprise को समान बेशती है, ठीक है, अब ये तो आपका हो गया international transaction, साथ-साथ में ये अभी किसी unrelated party को भी बेशती है, और ये किसी unrelated party से खरीगा है, ठीक है, तो ये जो dot-dot वाले transaction है, इनको आप बोलोगे internal transaction, क्योंकि इसमें associated party में से दोनों में से एक party involved है, ये आपका comparable one हो गया, ये आपका comparable two हो गया, और एक तीसरा comparable भी आप उठा सकती हो, तो अगर internet transaction possible नहीं है, तो फिर आप external transaction के लिए जाओ, ठीक है, अब internet transaction अलड़ी दो-दो हैं मारे पास, associate enterprise one is selling to unrelated party C, associate enterprise two is purchasing from unrelated party है, तो अब इन दोनों में से कोईट select करने की कोशिज करो, अब सवाल ही होथा है, इन दोनों में से में किसके angle से सोचू, तो government क्या बोलती है मालूँ, government और पूरी दुनिया के अंदर global concept है, तो उसके angle से सोचू, जिसका functions least complex है, जिसका भी functions least complex है, उसक angle से सोचो, suppose इन दोनों में से एक manufacturer है और एक है suppose एक है back office services, एक manufacturing करता है back office service करता है, अब मुझे बताना manufacturing जादा complex है, या back office service वाला जादा complex है, manufacturing वाला जादा complex है, तो इसलिए आपको manufacturing वाले SSE के angle से नहीं सोचना है, बलकि आपको back office वाले SSE के angle से सोचना है, suppose अगर ये manufacturing है और यह back office है, तो फिर इसके angle से आपको पूरा का पूरा ट्रांस अप्राइजिंग अनालिसिस करना है, asos enterprise entity two case आप से, सबस्थ अगर यह back office है, और यह manufacture लिए, तो फिर इसके angle से, asos enterprise one, unrelated party को बेचता है, तो कितने में बेचता है, उस angle से आपको पूरा का पूरा अनालिसिस करना है, इस concept को बोला जाता है, selection of tested party, यह सारा का सारा भाशन आपको नीचे मिलेगा, और इससे जादा अगर आपको समझना है, तो obviously मैं यह revision video मैं उसको नहीं समझा पाऊंगा, थोड़ा का मुश्किल है मेरे लिए, इसके नीचे institute ने question डाला है, वो question आप देख सकते हो, second method की तरफ आते है, resale price method, यह कौन use करता है, यह generally use करता है, जो distribution business में, जो क्या करता है, associated enterprise से समान खरीद के resale कर देता है, मेरा काम ही क्या है, खरीदना और बेज देना, associated entity से खरीद के unrelated party को कितने में बेशते हो, वो price step number one, वो step number one हो गया, ठीक है, उसके बाद, जब आप unrelated party से खरीद के unrelated party को बेशते हो, तो उसमें कितना GP margin है, वो जो भी GP margin है, वो step number one के selling price से less करना है आपको, step number one के selling price से step number two का GP margin less करना है, ठीक है, करो ठीक है उसके बाद दोनों ट्रांजेक्शन की बीच में तुछ फंक्शन डिफ्रेंसेज होगे और उसके बाद जबी प्राइस आ जाएगा वह आपका बन जाएगा आप्स राइस इस पूरे एक्जामपल के लिए मैंने आपको क्लास में कुछ लिखवाया तो जादर चेक और उसके बाद में फंक्शनल डिफरेंसेज देख रहा हूं दोनों में कुछ है तो और उसके बाद में मुझे आम्सलें प्राइस आ जा रहा है तो लंबा स्टेपर फुरा सा टाइम लगेगा तो ठीक है आगे बरता हूँ मैं तीसरे में तरफ की तरफ ये इसके आगे संस दिया इंस्टिटूट ने वह आप देख सकते हो ठीक है कॉस्ट प्लस मेथर्ड कॉस्ट प्लस मेथर्ड जनरली कौन यूज़ करे है जनरली क्या जब आप असोसे इंटर्पाइस को कुछ मैनर्फाक्टरिंग करते हो या कुछ सेर्विस है जिसमें कॉस्ट है आप जीपी म आपने देचा या उसको आपने चर्विस दी सका कॉस्ट कितना है वह पता लगा यूज़ किसी अपने पाट को सेम अदेचा तो उसको कितना जीपी मार्जिन को कंपेर करू ठीके आप जो step number one क्या है जब related party को कुछ समान देचते हो तो उसमें या service देते हो तो उसका total cost क्या है step number one unrelated party को same समान देचते हो same service देते हो तो GP on cost कितना है अब आप दोनों transaction तो compare करो international transaction और run control transaction और दोनों को देखो functional difference क्या है और जो भी differences आएंगे वो आपको GP margin में adjust करना है यहाँ पर price में adjust नहीं करना है margin में adjustment करना है और जो revise margin आ जाएगा वो आपका arm's land price margin हो जाएगा और वो arm's land price margin आप use करोगे to add to the cost जो step number बने आपका cost आया था ना उसमें वो margin revised margin add करोगे आपको मिल जाएगा आपका arm's land price इस तरीके से आपको cost plus method में use करना है अब मैं बढ़ना आपने चौते method के अंदर profit split method अब इस method के अंदर भी दो method है profit split method generally कौन use करता है जब कोई joint venture, one venture करता है तीन-चार entity मिलके joint venture कर रही है कुछ profit कमाएगी etc. तब इसमें कैसा होता है पहले मैं आपको basic method समझाता हूँ और फिर इसके अंदर दो method है उसके बार में बात करता हूँ basic method का आपको टीन लोगे मिलके joint venture कर रहे तो सबसे पहले उनका combined profit दो दो combined profit दोनने के बाद उसको divide करो क्या ratio में divide करना है relative contribution ratio relative contribution मतलब किसने कितने efforts दाला किसने कितना energy डाली किसने कितना पैसा लगाया किसने कितना employee लगाया किसने कितना risk लिया किसने कितना asset लगाया यह सब चीज के basis पर देखो किसको कितना profit allocate किया जा सकता है relative contribution ratio निकालना परेगा वो relative contribution ratio के basis पर आपको जो combined net profit है न पूरा step number one का सबसे बिल आपको combined net profit बुनना है उसके बाओ आपको relative contribution बुछना है related मतल JASON इसके compare में promotional में ने कितनी मैनत की मेरे compare में उसने कितनी मैनत की उस में कितनी मैनत की वो ratio लो वो ratio के basis पर टीनों को profit डिवाइड करो टीनों को लेडो और फिर टीनों अपनी अपना प्राफिट स्पिर्ट मेफड मतलब वही जो मैंने आपको बता है सब वो तीन लोगों ने मिलके 10,000 उपेगा प्राफिट कमाया और रिलेटिव कॉंट्रिविशन रिशो इस 50 तू 30 तू 20 तो एकको 5000 जाएगा, एकको 3000 जाएगा, एकको 2000 जाएगा ये रिलेटिव कॉंट्रिविशन रिशो लेकिन रिशेडर प्राफिट मेफड क्या बोलता है मनुलू अब अगर प्राफिट तीनों ने मिलके कमाया तो थोड़ा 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 को मिलना चीघिकि ना और तीनों को दो थोजार पादे दो यह एक हजार का दे दो तो तीनों को पहले एक एक हजार का आप ध कर दो थिस्यख अंप बंद करके तो सब बिजब भी करते करते हैं पहले सब को थोड़ा फ्रा-फुरा पैसा देखो तो सब्धोत इसमें डिवाइड करो जूसरे वाली आप पहले तीन आप पसमें डिसाइड करो फिर्फफित लेलो बच्छाओ प्रॉफित आप डियाटिव इसमें क्या करना है इसमें अपने असोचाइट इंटरफेस के साथ कुछ ट्रांजेक्शन कर रहे हो ठीके तो अपना नेट प्रॉ Profit Level Indicator choose करना पड़ेगा Profit Level Indicator क्या होता है जैसे Tested Party Select करना एक Concept है वैसे Selection of Profit Level Indicator भी एक Concept है जो आगे जाकर आएगा लगी मैं अभी बता दिना हूँ Profit Level Indicator का मतलब क्या होता है Net Profit Ratio के कौन सा लेने का देखो बहुत अलगर किसम के Net Profit है अब अगर आप Sales कर रहे हो ना अपने SOS Enterprise को समान बेच रहे हो तो देखो Selling Price Untainted होगा मतलब उसमें गरबड़ी होगी तो denominator आप Expense लेलो तो जब आप Export कर रहे हो तो denominator आप Expense लेलो क्योंकि Export करने पर Sales में गरबड़ी होचकती है जब आप Import कर रहे हो तो denominator आप Sales लेलो क्योंकि Import कर रहे हो तो purchase में गरबड़ी होगी और Sale में गरबड़ी होगी तो इस तरीके से आप से आपको Denominator सेलेक करना है Tainted या Untainted Export देलो तो Sales में करबड़ी होगी तो denominator में Expense लेलो Operating Cost लेलो और Import कर रहे हो तो फिर expense में कड़ बढ़ी होगी, purchase में कड़ बढ़ी होगी, cost में कड़ बढ़ी होगी, तो denominator में sense ले लो, इस तरीके से आप select करते हो, clear like profit level indicator, I hope everyone is clear, तो सबसे परह सट क्या है, आपको अपना profit level indicator लेना है, जब आप अपने association enterprise को base दे तो कितने percentage का profit आपका, 25%, अच्छा, base रे त अच्छा, उसके बाद में, unrelated party, unrelated party, uncontrolled transaction में कितना profit margin है, 45%, ठीके, तो दोनो profit margin को compare करो, दोनों में कोई functional difference से करो, मैं बेचता हो, अपने related party को 25% है, unrelated transactions के अदर uncontrolled transaction में 45% margin है, दोनों में कोई functional differences हो सकता है, तो profit margin को ऊपर नीचे करो, और एक armland profit आओ, और उससे अपना armland price निक अच्छा के बादे towards the next method, और next method के पहले हैं, बहुत बढ़ा भाशा ने institute में दिया है, एक example दिया है, बहुत अच्छा है, ये बाद institute में study material में बहुत अच्छा-च्छे questions कवर किये, तो ये चीज बराबर से देख लेना, last year के study material में इतने सारे questions नहीं थे, ना, च्छे method की any other method, any other method के बारे में CBTD ने कुछ बोला नहीं है, CBTD ने बोला है, हम लोग time के इसाफ से उसको प्रिस्क्राइब करेंगे, और any other method में आने के लिए, अगर आपको any other method में जाना है न, च्छटे method में, यहाँ पर तो लिखा नहीं है, मैं आपको practical exposure से बता रहा हूँ, कि any other method आपको select करना है, तो you have to give reason to CBTD, कि आप पहले 5 method में से कोई method आपके लिए क्यों fit नहीं होता है, क्या आपके लिए कब fit नहीं होता है, आपके लिए कब fit नहीं होता है, आपको छटे method का option मिलने आ रहा है, तो आपको छटे method का option नहीं मिलने वाला है, ठीके, next, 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 कुछ concepts आपने को एक एक करके दिखने पड़ेंगे, जो Income Tax Log के अंदर दिये गाए, कि Transparency का पूरा खेल क्या होता है, आप अपने ट्रांजेक्शन को International Transaction को Uncontrolled Transaction से compare करते हो, जब आप International Transaction को Uncontrolled Transaction से compare करते हो, किसी भी मेथड में, 6 के 6 मेथड में, किसी भी मेथड में, आप NICK transmitted transaction कॉं control transaction से method में compare करते है आपको कुछ चीज़े दिमाग में रखनी है आप का nature of transaction और सामने वाले का Nature of transaction पर रीच़्े सेम होना जाए आपर दूसरे conditions जो prevail करते मार्किट के अंदर ऐसे जोग्रफिकल लोकेशन आप अगर US में बेच लोग तो सामने वाला भी US में बेच ना जी हो पता चल रहा है आप US में बेच लोग आप comparable कहां का Zimbabweka डोड के ला रहे हो तो आप price में difference होगा यह सरे वह नज च्रहां चाहिए er मँद्र ही 90 .0 if the 58,000 करोड की सूंत्य अगर tapब 30 ,000 करोड की कमनी और दिशन साथ हर धक्तअब कोई अगर आप यहत तो इतना सब क Colombian queda pair करने के बाद भी अगर और इतने differences है कि हम लोग adjustment करको इसके eliminate कर सकते हैं तो आप comparable उठाओ लेकिन अगर आपको लगता है कि आपके transaction और international transaction और comparable uncontrolled transaction में बदलब अंदर वाले transaction और बाहर वाले transaction में massive differences है और इतना बड़ा difference है कि price पे जबरदस impact पर सकता है और इसको हम लोग adjustments करके eliminate नहीं कर सकते है तो फिर आपको वो particular transaction को touch नहीं करना चाहिए यह चीज़ दिमाग रखना ठीक है नेक्स नेक्स आपको data कौन सा यूज़ करना चाहिए जब आप comparable uncontrolled transaction बाहर से data उठाते हो आप data तो आपको data कौन सा उठाना चाहिए तो previous set 21-22 का data उठाने की कोशिश करना चाहिए लेकिन government ने तीन method में बोला है तीन method के लिए बोला है शे method के लिए नहीं सिर्फ तीन method research price method, cost plus method और transaction net margin method यह तीन method में बोला है कि अगर आपके पास ITR भरते समय current year का data नहीं है तो आप पास year का data भी उठा सकते हो सिर्फ यह तीन method के लिए बाकी तीन method के लिए नहीं बोला है बाकी तीन method के लिए आपको जग मना के current year का data धून के लाना पड़ेगा कहीं न कहीं से ठीक है लेकिन यह तीन method में अगर ITR भरते समये, income tax return भरते समये आपके बस current year का data नहीं है तो आप पिछले सालों का data भी उठा सकते हो लेकिन आगे जाकर अगर assessment के time पे आपको current year का data मिल जाता है तो फिर से आपको current year का data लेना पड़ेगा आपने ITR भरते समये पिछले सालों का data जो लिया था उसको ignore करना पड़ेगा यह भाशन दिया गया यहां पर एक बारी देख लो पिर यहां पर institute ने सारे के सारे 5 methods का यहां पर break up दिया है मतलब बहुत अच्छे से chart बना के दिया है कि 5 methods में कैसे चलता है यह आप go through कर सकते हो पेपर 7 में आपको ज़्यादा काम आएगा उसके बाद यह दो concept में आपको पहले ही explain कर दिया selection of tested party क्या होता है उस party को tested party select करो जिसका functions least complex है बस इतना बोलना चाहता हो selection of profit level indicator क्या होता है आपको PNMM में ज़्यादा काम आएगा denominator has to be untainted अगर आप सामान बेच रहे हो तो denominator cost ले लो सामान खरीद रहे हो तो denominator sense ले लो और यहाँ पर बहुत किसम के PLI होते हैं दुनिया ने जैसे return on assets होता है return on capital employed operating profit margin तो सबसे ज़्यादा famous PLI यह है और यह है इंडिया में ये दो ज़्यादा use होता है बागी ये सारे इंडिया में इतने ज़्यादा use नहीं होते ठीक है एक बादे देख लो फिर आगवारते now mandate to see जब हम बढ़ रहेते तब अपने देखा था कि सबसे पहले transfer pricing के लिए arm's land price assets को फुद को निकालना होता है self computation तो उस समय पर देखा था आपन self computation कैसे करेंगे कुछ से कैसे निकालो में को फोड़ी कुछ आता है you are to select the most appropriate method out of the six method तो लेकिन most appropriate method कैसे select करेंगा तभी मैंने आपको बता रहा उसके लिए government method नहीं कर सकते हो तो आपको profit method भी करना पड़ेगा उस इसदाब से आपको nature of transaction के साब से most appropriate method जाथ करना पड़ेगा second class of classes of associate enterprise के साब से उसके functions क्या है उसके assets क्या है उसके क्या functions है suppose if manufacturing है तो cost plus method जादा suit करेगा suppose अगर service provider है तो for example, suppose अगर distributor है, purchase करता है, sell करता है तो फिर उसको result price method जादा suit करेगा तो उस assessi के class और nature of a social enterprise के साब से determine करने का कि कौन सा most appropriate method है उसके functions performance है, उसके asset employees से उसके risk कर जूँँँद है कि degree of compatibility वह बहुत important है, आप जो भी market से data उठा होगे या कोई भी company को उठा होगे, वह 100% आपके जैसी same नहीं होगी, उसमें कुछ differences होगे तो क्या हद तक उसमें अपने को adjustment करना पड़ सकता है, तो वह degree of compatibility बहुत जादा close होनी चाहिए, यह मतला इंतला comparable होना चाहिए, minor differences होना चाहिए, और वह भी हैसे होनी चाहिए, जो eliminate कर सकते हम, ठीके next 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 next, अगरा point वही दिया गया है, कि जोब आप किसी से compare करते हो, इसमें minor adjustments होनी चाहिए, को बहुत साथ major adjustments नहीं होना चाहिए, last but not least, कि आप जो assumptions में कर रहे हो, आप obviously transfer pricing में बहुत साथ assumptions करने पड़े हो, क्योंकि transfer pricing पूरा को पूरा skill और judgment का concept है, यह mathematics पे नहीं चलता है, पूरा concept और judgment पे चलता है, आपके experience पे चलता है, कि आप पूरा पूरा surprising concept, therefore आपकी nature extend and reliability of assumption भी बहुत important होता है, जब आप एक most appropriate method को select करते हो, सबसे important मेरे साब से nature of transaction होता है, सबसे important मेरे साब से आपका class of transaction, आप क्या functions perform करते हो, और more important, उससे भी important जादा, आप select तो कर लोग concept for CA final transfer pricing and one of the most important concept in paper 60, paper 7 and also in practical life, paper 60 में भी important है, 7 में भी important है, practical life में भी important है, क्या है, rule 10 CA, क्या बोलता है, यह पूरा का पूरा rule मैं आपको इसी page पे समझा दूँगा, वैसे यह rule बहुत सारे pages में फैला हुआ हुआ है, लेकिन मैं आगे नहीं जा रहा हूँ, मैं यहाँ आपक सब कुछ समझा देता हूँ, don't worry about it, सबसे बहले यह rule क्यों आया है, यह rule आने का logic में आपको बता देता हूँ, सबसे बहले यह rule आने का logic क्या है, आप जब भी transfer pricing का process follow करोगे, तो आपको एक से ज़्यादा armseline price आएगा ही, बहुत बार आएगा एक से ज़्यादा armseline price, तो range concept is non-applicable, पहले applicability, non-applicability समझ दो, range concept is therefore non-applicable to, आपका profit split method and आपका जो any other method, छटा method है, उसके रहे applicable ही, यह दो method के लिए range concept आप लिए range concept से चार method के लिए, उसमें से भी, चार में से भी, एक method में आपको current year का data लेना है, और तीन method में आपको current year plus last 2 साल का data का average लेना है, आपको current year का data लेना है, आपको current year का data लेना है, पहले इतनी चीज़ दिमाग लेको, further range concept के लिए आपके पास कम से कम market में जाकर 6 similar entries होनी चीए, या 6 से जादा होनी चीए, अगर market में जाकर आप 6 similar transaction भी नहीं दूढ़ पाते हो, तो range concept फिर से applicable नहीं है, तो उस case में क्या करने market में जाकर आपको current year का, बाकी 3 method के लिए आपको current year का data लाना पड़ेगा, अब क्या data लाना पड़ेगा, अब क्या data लाना पड़ेगा, ठीक है, सुन लो अच्छे से, बहुत जाए हमसे सुन देना, सिर्फ और example में हो TNMM के point of this, उससे पूरा example समझते, तो market में जाओ, और current year का data लेकर आओ, क्या लेकर आओ, operating profit, operating cost, क्यों, यह चाहिए मुझे, 6 कंपनी का, जो unrelated party के साथ transactions करती है, आपके जैसे से, आप यह bottle बेशते हो, ठीक है, तो market में ऐसे, किसको बेशते हो, आप related party को बेशते हो bottle, लेकिन आपके पास एक से लाना फ्लेंटाइसे, तो market में ज करो, O-C add करो, O-P add कर दिया, O-C add कर दिया, O-P तीनो साल का operating profit, divided by तीनो साल का operating cost, कित्नी companies का, 6 companies का, और उनका O-P upon O-C का percentage निकालो, यह आगे आपका PLI, ठीक है, अब यह जो भी percentage आया, ठीक है, 1, 2, 3, 4, 5, 6, इसको ascending order में arrange करो, जो सबसे का में हो, सबसे पहले है, जो सब कम ही होना चीव, छह से कम लोगा तो range concept आप लेके बज़िए सबस्थ अपने छे इंट्री ले लिया, तो छे या साथ कमपनी का ले लिया, साथ कमपनी का ascending order में OP upon OC डाग दिया नीछे, अब क्या करो, 7, कितनी entries है, 7, 7 का 35% रो, अब अगर ये point में आता है, 3, 4, 5 ऐसा आता है तो फिर उस नमबर और अगले नमबर पर जो भी percentage उसका average भो और फिर देखो 35 percentile पर क्या percentage आता है और 65 percentile पर क्या percentage आता है आपका arms length price अगर उस range में है तो government आपको कुछ नहीं बोलेगी देकिन अगर आपका arms length price उस से come है तो फिर government आपको एक और काम करने बोलेगी कि अब आप 7 entries का median लो median, अगर उस range में आ जाता है 35 percentile तो बच गए लेकिन अगर उस range में नहीं आता है तो median नेना पर जाएगा 7 का median 3.5, 3.5 is the fraction तो अगले नमबर पर जा 4, तो 4 पर देखो आपने 7 entries डाली थी ना उसमें कप मेथर में आपको आवरेज जैनी की ज़र्वत नहीं डायरेक्टली आप 6 साथ प्राइस लाइन से लिख दो और उसका फिर बाद में 35 percentile लो 65 percentile लो और ये पूरा कैलकुलेशन मैंने आपको क्लास में सिखवाया तब और आज CBD के ओरीजनल एक्सामपल के साथ अगली बात क्या है प्राफिट से कम एंट्री रिटो और उसमें क्या करेंगे बिचार अदर में तो उसमें कुछ नहीं प्राफिट में तो कभी भी आप लिके बली और उसमें भी जब आप उसको कंपेर करोंगे अपने actual price से और अगर दोनों में 3 percent से कम का difference है ना तो गौर्मन वापन भी कुछ नहीं बोलेगी आपको आवरेज आगया एक सो तीन रुपया और आपका एक्ट्राइमस नहीं पाइस एक सो दो रुपया है तो गौर्मन कुछ नहीं बोलेगी एक सो दो रुपया भी मान के चलेगी और लेकिन यहाँ पर अनफॉर्चनेटली इंस्ट्टूट ने कोई धंकी एक्जामपल नहीं डाले उसके लिए आपको अपनी टेक्सबूक देखनी पड़ेगी जो अपने डिरेक्ट टेक्स के अंदर पड़ा है ठीक है एक बार देख लो के लागे बड़ेगी और यहां पर अभी पार अनालिसिस और फिर बाद में कमपैरिबिलिटी अजस्मेंट और वर्किंग क्यापिटल आइटम्स ठीक है यह चार कॉंसेप्स आपको बहुत अच्छे से दिमाग में रखने होंगे वाल कंप्यूटिंग यहां पर आपको अच्छे से पड़ लेते हैं यहां पर देखो क्या बोला गया है कि आपको जब भी आप किसी बाहर के ट्रांजेक्शन से अपने आपको कंपैर करते हो ना तो आपको फार अनालिसिस कर लेना जीए किसका फार अनालिसिस खुद का फार अनालिसिस तुमारे फार फारिक्शन किया है। तुम क्या असेड कर रहे हो। дос तुम्हारे बिजनस में क्या रिसके वो सारी चीजे सामने वाली एंटीटी जिससे आप कंपेर कर रहे उसमें भी होना चाहिए जैसे इंसीटूट ने आप बहुत बचकाना एक्जामपल दिया ठीके बोलता है क्या मैनुफाक्टरर को लॉजिस्टिक सर्विस प्रोवाइडर से कंपेर कर सकते हैं नहीं कर सकते हैं क्याownersुक्तेर पानफक्टरर को मनुफाक्चरर से कंपेर करना चाहिए व जीजपनेटी Mir carried me ज़िए बहुत ही जいstemे बचकाना लेवल एक्चामपल है पेपर खोरे पूता है आप सारे फंशन सामने वाली के बिस्में और अब बिजनस practitioners और government भी बोलती है कि भाई आपको सारे functions नहीं compare करना है आपको check करना है आपके business में critically important functions कौन से है जो आपको profit कमाने में बहुत जादा मदद करते है business में बहुत सारे functions होते है R&D एक function है, budgeting एक function है, purchase एक function है, manufacturing function है warehousing एक function है, marketing एक function है business processing, scheduling, supervision, बहुत सारे functions है लेकिन आपको इसमें select करना पड़ेगा आपके business में critically important function कौन से है और पिर देखो, जो critically important function है जो आपको ज़्यादा return कमाने में मदद करते है आपके comparable में भी वो सारे functions होने चाहिए, ठीक है ये करना बहुत ज़रूरी है इसके बगेर आप गलत comparable choose कर लोगे और गलत comparable choose कर लोगे पुरा transfer pricing का study आपका खराब हो जाएगा उसी तरीके से asset employee करते है आपको ग्यान देना है कि आपके business में कैसे assets है सामने वाले के business में कैसे assets है आपके business में जो assets है, क्या similar assets होँआ पर है यह सब चीजों से आपका business में super normal profit होगा तो सामने वाले business में भी तो यह सारी चीज़े होनी चाहिए अगर सामने वाले business में यह सारी चीज़े नहीं होगी तो वो अपना profit का दिखाएगा आप अपना profit जादा दिखाओगे comparable ठीक से नहीं होगा therefore you need to classify the nature of asset कि आपके business में tangible asset है intangible asset है दो नो है और फिर सामने वाले से compare करो ठीके तीसरा आपको अपना risk appetite भी check करना पड़ेगा आपके business में कितना risk है क्योंकि generally risk and returns go hand in hand जैसे कि यहाँ पर लिखा है अथ हम सब को पता है basic fundamentals of financial management कि जैसे risk बढ़ेगा return बढ़ेगा जैसे risk घड़ेगा return घड़ेगा therefore अगर में जादा risk ले रहा है तो मैं जादा return भी to expect कर हूwn तो सामने वाला भीお जादा risk पिसको बिञार return expect करूएगा तो अब risk भी कितने किसम के होते है बहुंक्ỉम किा होते है जैसे market risk, market risk क्या होता है, कि जैसे competition बढ़ गया, तो मेरे को risk है, जैसे pricing सामने हाले ने change कर दिया, competitor ने, तो major tension है, demand position बदल गया, demand pattern बदल गया, needs of customer बदल गयी, कोई ना, customer penetrate करने आगे, अब ये सारे risk मेरे business में, तो सामने वाले के business में भी, inventory का भी risk हो सकता है, जैसे क्या हो सकता है, कि मेरा सामान भी की नहीं रहा साला, भी की नहीं रहा, भी की नहीं रहा, भी की नहीं रहा, वो एक बहुत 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 हो सकता है, तीसरा credit risk, बहुत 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 रिस्क है, foreign exchange risk हो सकता है कि मैं foreign currency में deal करता हूँ सामने वाला deal नी करता है वो risk हो सकता है R&D का risk हो सकता है मेरा R&D unsuccessful हो गया तो वो एक अलग risk के मुझे capacity utilization risk है कि मैंने एक लाग unit की capacity बना के रखाओ मेरा 10,000 भी production नहीं हो पारा है उतना भी भिक नहीं पारा है वो एक अलग risk है मिझे सामने वाली entity में भी होनी चाहिए attrition risk एक अच्छे employee को organization से आप lose करोगे उससे बड़ा risk जिन्दगी में और कोई नहीं हो सकता है यह च्छे के बाग रखना एक organization में एक employee अच्छे से काम कर रहा है तो उसको खुश रखो अगर वो दुकी हुआ तो वो आपको छोड़के जाएगा और अगर वो आपको छोड़के जाएगा तो आपकी band बच जाएगी therefore loss of attrition risk यह भी बहुत ब़़ा risk है क्या यह सारी चीजों को आपको compare करना होगा risk study करना पड़ेगा therefore conclusion क्या होगा फार analysis का आपको सारे functions नहीं compare करने हैं आपको सारे असेट्स हमको compare नहीं करने हैं आपको compare करना है critically important चीज़ है जो आपके business में आपके profit element को बढ़ाने के लिए काम आता है therefore conclude करने के लिए summarize करने के लिए far analysis हमको क्या मदद कर रहा है यह analysis करके हमको क्या अची हो रहा है यह analysis करके हमको अचीव रहा है कि हम nature of functions perform कर पारे हम यह determine कर पारे कि हमारे और सामने वाले entity के nature of function क्या है characterization of true entity का characterization क्या है साथ-साथ में हम far analysis के हैसे हम लोग को यह पता चल पाता है कि अब कौन सा most appropriate method select करें कि सबसे बड़ा दुख मेरे को पर government ने डाल दिया कि तेर को select करना है अचसे सी को select करना है most appropriate method कौन सा है तो बापरे वो भी मेरे पर जिम्मेदारी डाल दिये तो यह सारी चीज़े अपने को करने में अब यहाँ पर नीचे इंसीडूट के अपनी तरफ से महनत किए कि manufacturer के business में क्या functions होते क्या assets होते क्या risk होते trader के business में क्या functions क्या assets क्या risk और service provider के business में क्या functions क्या assets क्या risk तो यह आप एक बार go through कर सकते हो अगर आप चाहते हो तो इतना सदा academically important नहीं है आप जब सामने वाली entity से अपने आपको compare करते हो तो मैंने आपको पहले बोला है आपको 100% same transaction नहीं मिलने आपको adjustment करना पड़ेगा अब बहुत सारे किसम की adjustment होते है अब उसमें से कुछ और important और कुछ critical adjustments आज हम लोग पढ़ने वाले जिसका नाम है working capital adjustment, capacity utilization adjustment, risk adjustment and accounting adjustment यह चार adjustment कुछ advanced level के adjustments है normal adjustment को आप पढ़ते रहते हो कि यहाँ पर warranty दिया, यहाँ warranty नी दिया, यहाँ discount दिया, यहाँ discount नी दिया, यहाँ FOB प्राइस है, यहाँ CIO प्राइस है, वो जब पर पढ़ते रहते हो आपना cost recover करते हो, अपना profit recover करते हो, और time value of money भी तो recover करोगे, क्योंकि सामने वाला बंदा आपको पैसा आज नी दे रहा है, दो मैने बार दे रहा है credit पे, लेकिन आपका comparable जब cash में बेचता है, तो वो से दोई चीज़ से recover कर सकता है, that is profit recover कर सकता है, cost recover कर सकता है, वो time value of money कैसे recover करेगा, क्योंकि उसको तो जगे पे पैसा में रहा है, तो it is unfair to compare such transaction, इसलिए आपको working capital adjustments करना ज़रूरी है, ये भासन दिया गए, ये पूरे के पूरे paragraph में आप चेक कर सकते हो, ठीके, second, capacity utilization adjustment, suppose आपकी एक लाग unit की capacity है, सामने वाली की भी एक लाग unit की capacity है, आपने 90, हजार capacity utilize कर लिया, सामने वाले में 30,000 भी capacity utilize नहीं कर पाया, तो अगर आप ज़्यादा capacity utilize कर लेते हो, तो आपका fixed overhead घड़ जाएगा, और सामने वाला कम capacity utilize करता है, तो उसका fixed overhead ज़्यादा लिखेगा, तो it is not correct to compare like this, ठीक है, तो अगर obvious बात है, अगर मैं ज़्यादा capacity utilize करत अगर है, तो उसका absorption rate हाई, उसका cause जाला होगा, तो इसका भी adjustment करना चाहिए, एक रिसक adjustment करना भी ज़्यादा है, क्या आपका risk element और सामने वाले का risk element same है, अगर है, तो बहुत अची बात है, तो उसका भी आपको adjustment करना चाहिए, तो आपको transfer pricing का गलत information मिलेगा, last but not least, accounting adjustment करन वो का लाग है, system यो अलाग है, से आप index follow कर रहे हो, A frs follow कर रहे ह Ch packet का to documentation in transfer pricing, transfer pricing के अंदर क्या का documentation एक ASAC को maintain करना पड़ता है, उसके बारे में दिया गया है section 92D के अंदर और इसमें 3 subsection बनाएं, government ने सबसे पहला subsection बना, बोलता है, कि अगर कोई ASAC, अगर international transaction करता है, और अगर domestic transaction भी करता है, specified domestic transaction, इसके बारे में institute ने आपर लिखानी है, मैंने आपको पहले ही बोला है, domestic transaction में institute, इस paper में ज़्यादा इंटरस्टेट निगे, लेकिन paper 7 में आपके लिए relevant हो जाएगा, ठीक है, तो अगर आप domestic transaction या international transaction करते हो, तो आपको बहुत सारे documentation maintain करने पड़ेंगे, ठीक है, now कितने साल तक maintain करने पड़ेंगे, यह तो maintain it for previous, for the 8th year from the end of the relevant ay, relevant ay के end से, आठ साल तक आपको maintain करने पड़ेंगे, और वो सारे documentation क्या होते हैं, वो सारे documentation क्या होते हैं, उसके बारे मैं थोड़ी दिर में आपको बताता हूँ, और एक और चीज, यह सारे documentation, अगर AO और CIT appeal, अगर आप से मंगवाते हैं, तो आपको इमानदारी से उनको 30 days के अंदर दे देना है, अगर AO CIT appeal मंगवारा है, तो 30 days में जाकर उनको documentation दे दो, अगर 30 days में नहीं दे पा रहे हो, तो आप application दो और extension मिल जाएगा, और 30 days का, तो और 30 days के अंदर भी दे दो, तो 30 plus 30 maximum, 60 days में आपको मिल जाएगा, along with the extension, ठीक है, ना तो सवाल यह होता है, कि इसमें कौन-कौन documentation maintain करने हैं, documentation कौन-कौन से maintain करने हैं, और बीच में कुछ constituent entity यह सब चीजों के बारे में, section 286, यह सब के बारे में भी बात की गए, उसके बारे में थोड़ी दर के बाद में बात करूँगा, don't worry about it, ठीक है, लेकिन सबसे पहले अपने को यह रेखना पड़ेगा, गौर्मन ने कौन-कौन से documentation associate को maintain करने के लिए बोला है, उसके लिए government ने बनाया rule 10-D, rule 10-D prescribed किया government ने और उसमें आपको यह सारे documentation आपको maintain करने पड़ेगे, ठीक है, यह सारे documents और information आपको आँग साल तक maintain करके रखना पड़ेगा, ठीक है, ना देखते चलो यह क्या क्या documentation से, सरी यह क्या documentation सब के लि होले, let me tell you very clearly, यह सब के लिए अपनी के बनी है, यह सारे के सारे documentation से वही लोग हांट साल तक maintain करेंगे, जिनका, सुनलो, aggregate value of international transaction in a previous year exceeds 1 crore rupees, अगर पूरे साल में अगर आपका international transaction 1 crore cross नहीं होता है, तो आपको इस सारे documentation maintain करना ज़रूरी नहीं है, 1 crore cross हुजाता है, तो इस स उतने documentation maintain करो, जिससे आप department को यह प्रूब कर सको कि आपने arm's length price कैसे निकाला ठीक है, तो मतलब अगर आपका से पूरे साल का transaction value पांच लाके, 10 लाके, 15 लाके, तो आपको इतने सारे documentation maintain करनी की ज़रूरी नहीं है, आपको से minimum documentation maintain करना है, जिससे आप प्रूब कर सको कि आपक price कैसे निकाला गया है, बस वो technique बताना पड़ेगा department को, वो documents के तुसारे documents maintain करनी की आपको सर्वत नहीं है, अब जिसकत aggregate value of international transition is exceeding 1 crore रोपी, तो उनको क्या-क्या documentation maintain करना है, चलो देख लिए, सबसे पहला उनका ownership structure उनको maintain करना पड़ेगा, profile of the company बताना पड़ेगा, business का description बताना पड़ेगा, international transaction का nature, और terms बताना पड़ेगा, फिर international transaction में आपके, क्या function perform हो रहे है, क्या risk consumed है, क्या asset employed है, वो बताना पड़ेगा, economic market analysis, budget analysis, ratio analysis, ये साही चीज़े करनी पड़ेगी, उसके बाद में uncontrolled transaction पर आजाओ, अभी तक थो आपना discussion कर रहे थे, अब भार की party का भी आपको data देना पड़ेगा, uncontrolled transaction का record देना पड़ेगा, आपने अपने transaction का uncontrolled transaction से कैसे compare किया, उसका analysis बताना पड़ेगा, आपने कौन सा method चूज किया, ये method क्यों चूज किया, why this method is the most appropriate method, arms length price का computation बताना पड़ेगा, फिर बाद में क्या क्या assumptions लिए, क्या policy लिए, और और ये documentation आपको maintain करने पड़ेगे, फिर मैंने आपको बता दिया, इसके इमले mandatory limit कितनी ये 1 crore है, और 1 crore के नीचे है, तो आपको कुछ minimum documents maintain करने पड़ेगे, just to establish the fact that कि आपने arms length price कैसे निकाला, ठीके, अब ये सारे documentation और information को, अगर आपको prove करना है, कि सही है या गलत है, उ उसके लिए CBDT ने बुला ये सारे proof होना चीए, एक बार ये grow through कर लेना, exam के लिए इतना जादा कुछ important नीए, जिसमें बुला गया है, कि आपके पास कुछ official publications के true-proof करो, reports के true-proof करो, contract के true-proof करो, letters के true-proof करो, documents के true-proof करो, credit note, debit note, etc. ये सब के true-proof करो कि ये सब documents and information genuine है, ठीके Now, क्या हर साल ये documents and information देना ज़रूरी है, सुन लो अभी, जो documents और जो information, हर साल बदलता नहीं है, वो हर साल देनी की जरूरत नहीं है, the information which changes everywhere, जैसे ownership structure, हर साल नहीं बदलता है, तो उसको हर साल मत दो, एक साल दे दो के तो चलेगा, ठीके, नीचे वो ही लिखा है, चेक करो, प्लस कितने साल तक maintain करना, inside documents and information, मैंने आपको बता दिया, 8 साल तक, you have to maintain this for 8 years, ठीके, now listen carefully, अब इसके नीचे जो चार पाच पेजन है, सब ICI का भाशन है, ये Government of India नहीं, Income Tax Act में नहीं दिया है, ये सब इंसी रूट ने अपनी तरफ से मिज़ मसारा लगा के, ये सारे documentation, गवर्मेंट का जो भाशन है ना वो ये भाशन है, ये पूरा भाशन गवर्मेंट का, यहां से लेकर यहां तक, ये सब भाशन गवर्मेंट का, ये Government of India का provision है, यहां तक, लेकिन अब यहां से जो अगले 4 पाच पेज आने वालें थे, इस सब ताइम पास है, ये तना 3 functional analysis, economic analysis, conclusion, मैं class में तो आपको पढ़ाया था, ये revision वीडियो में इसका इतना जादा sense नहीं बनता है, क्योंकि यहां पर हमको academically क्या important चीज़ है, उन पर जादा focus करना है, तो मैं इन सब चीज़ों पर इतना जादा focus नहीं करना हूं, ऐसे भी बहुत आसान है, अगर एक बार ध्यान से देखेंगे हम लोग, ठीक है, audit report क्या होता है, 92E, जो भी SSC पे transfer pricing applicable है, domestic क्या international से फरक नहीं परता है, उसको एक form भरना परता है, form 3CEB, chartered accountant की तरूप, अगर वो form नहीं भरेगा, कब तक बरना परता है, one month prior to the due date of filing of return, मतलब due date of filing of return, अगर 30 year November है, तो आपको 31 October तक form 3CEB भरना पड़ेगा, जिसके अंदर दो पार्ट होते है, पार्टे पार्ट भी, और एक अनेक्चर भी होता है, जिसके अंदर आप detail देते हो, सारे international transaction का, कितने international transaction आपने इस पूरे साल में किये, उसकी detailing होती है, उसके अंदर, ठीक है, यह सब देना होता है, हर साल, form 3CEB, नहीं दिया तो, एक लाग रुपे की penalty, जैसे कि आप यहाँ देख सकते हो, ठीक है, अगर form 3CEB भी नहीं भरा, तो एक लाग रुपे की penalty, अंदर section 271BA, 271BA में एक लाग रुपे की penalty, ठीक है, यह पहली चीज, साथ-साथ में, अगर आपने form भरके, अंदर international transaction report नहीं किया, तो, अगर form नहीं भरा, form ही नहीं भरा, तो एक लाग परनाल्टी, form भर दिया, और उसके अंदर transaction report नहीं किया, तो जितने भी transaction report नहीं किया, से total आपने 10 international transaction किये थे, उसमें से 8 तो report कर दिये, लेकिन 2 report नहीं किये, तो जो 2 report नहीं किये, उस पे उपर आपको लग जाएगर क्या, 2% of value of transaction, मयन करें तो, सर अगर मैंने form भरा ही नहीं तो, form भरा ही नहीं, तो फिर आपको एक लाग की penalty भी लगेगी, 2% of value of transaction भी लगेगा, क्योंकि अगर form भरा ही नहीं तो एक लाग की penalty फिर नहीं भरने के लिए, और अगर form भरा ही नहीं तो report करने का सभाल ही नहीं if you fail to keep and maintain तो भी 2% of value of transaction यह अलग किसम की बना दी next, अगर आपने documents and information maintain भी किये लेकिन incorrect maintain किया तो फिर क्या मतलब हुआ, अगर incorrect maintain करते हैं तो क्या मतलब हो गया, तो भी 2% of value of transaction तो 271 AA तीन कारण से लगता है 271 AA पहला कारण, क्या आपने D2D के अंदर documents and information आठ साल तक maintain नहीं किया तो penalty लग सकती है, या आपने international transaction form 3 CV में report नी किया तो 2% of value of transaction या आपने international transaction maintain तो किया आपने documents information maintain तो किया, लेकिन incorrect documents information maintain किया, 2% of value of transaction एक और penalty में को बतानी है थोड़ी देर पहले मैंने आपको बता तक है अगर AO और CIT appeal आप से कुछ documents और information मंगवाते है तो आपको 30 days में दे देना है प्लस extension मांगोगे तो 30 days और मिल जाएगा लेकिन अगर उसके बाद भी नहीं दिया तो अभी आपको penalty लग जाएगी 200% of tax payable की penalty लगती है तो यहाँ पर क्या लगेगी सर मुझे तो जराध्यान से सुनना गॉर्मेंट ने क्या बोला है कि अगर आपने कुछ TPO ने अगर आपकी कोई income दूढ़ा जिसमें आपका arms length price बढ़ जाता है आपका tax बढ़ जाता है TPO ने ढूंडा है वो transaction TPO ने transfer pricing officer ने कोई transaction सुन लो है confusing point है transfer pricing officer ने अगर कोई transaction ढूंडा जिसमें आपका arms length price बढ़ जाता है लेकिन आपने उस transaction को बढ़ाबर से report किया था आपने उस से related सारे documents और information किये थे आपने उसको form 3CB में report किया था तो TPO आपने पर penalty ने लगा सकता है TPO ने भले arms length price बढ़ा दिया लेकिन आपने सब कुछ बराबर report किया तो TPO उसको पर penalty ने लगा सकता है आपने penalty लगे लेकिन अगर आपने उसको सब कुछ बराबर से report नहीं किया था form 3CB में report नहीं किया था और TPO ने ढुडा तो फिर 50% की बाद छोड़ दो डारेक्ट 200% penalty लगेगी miss reporting मान के चलेंगे 270A9 तो बचना है तो आपको सब कुछ बराबर से report करना है अपने reform के अंदर फिर भले transfer pricing officers को बढ़ा दे तो आपने penalty ने लगेगी इंट्रस टाक्स लगा के छोड़ देंगे लेकिन अगर आपने score भी report ही नी किया और TPO ने इढू लिया तो तो 100% की penalty लग जाएगी चेक कर लो यह आपर यह बयाम कर penalty है यह जितनी भी penalty है यह पहली वाली छोड़ के पहली वाली छोड़ के यह तीनोकि में आपको opportunity of being hurt मेंमें पहली वाली में कुछ opportunity of being hurt भास नहीं मिलने वाल है यह तीनोकि mana 271 बह यह तीनोकि अपको opportunity of being hurt मिलेगा पहली वाली में कोई opportunity of being hurt आपको नहीं मिलने जuellement तो छली अगे बर लिए ।ो एसɿध बिग वान कैस्छ इpseesten के बारे में किसने सबसे बारे में सबसे पहले बोला तो OECD Reaction Plan 13 में बोला CBCR के बारे में कि बोला आपके 352 डॉकुमेंटेशन को रिवाइस करो तरह रिवाइस करो सारे के सारे स्टैंडर्स और एक टेंप्लेट लाओ फर कंट्री बाइ मास्टर फाईल क्या होगा जिसमें आप स्टैंडराइज इनफ clos में बड़े बड़े इनफ्पॉर्मेशन रिख भी ऐब आप तक जो इनफ्पॉर्मेशन देते हो और Polsce by कंट्री रिपॉर्टिंग में क्या होगा उसमें आप Global Entities का सबका detail दोगे, जितनी भी आपकी दुनिया परने subsidiaries है आपको सबका detail देना पड़ेगा, किसका कितना revenue है, किसका कितना profit है, किसने कितना tax वरा, किसके कितने assets है, किसका कितना bank balance है, etc, किसके कितने employees है ये सब details आपको देना पड़ेगा, government of India इसके advantages क्या है तीन advantages OECD ने बोला है, सबसे पहला there will be consistent transfer pricing position across the world, हर जगे पर ये implement होगा तो globally transfer pricing consistent हो जाएगा दूसरा, tax administration को important information मिलना शुरू हो जाएगा, तीसरा, tax administration के पास resources limited होते officer limited होते, तो उनको पता चल जाएगा, ये information मिलने के होता है, मैं उन सब चीज़ों में नहीं गुसला, मैं आ रहा हो मुद्दे पे, section 286 में that is, आज हमारा target है country by country reporting, जब हम लोग steps पढ़ेंगे न, base, illusion and profit shifting action plan, 13 तब हम लोग बात करेंगे master file में क्या आता है तब हम लोग बात करेंगे local file क्या होता है, तब हम लोग बात करेंगे CBCR का distinction, आज मेरे को वो सब चीज में interested नहीं, आज मैं interested लूग CBCR क्या होता है, तो CBCR क्या होता है, country by country reporting किसके लिए applicable है, सबसे बहले applicability सुन लो, जिसका पिछले साल का global turnover 6400 क्रोर से जादा है, सिर्फ उनी के लिए applicable है, तो हमारे लिए previous year कौन सा applicable है, 21-22, तो मैं 21-22 में CBCR भरू या ना भरू, उसके लिए आपको last year का 2021 का global turnover देखना पड़ेगा, अगर global consolidated turnover मेरा 6400 क्रोर क्रोस होता है, तो मुझे current year में CBCR भरना पड़ेगा, तो global turnover ढूंते हैं समय, बहुत सारे देशों का turnover अलग-अलग currency में होगा, तो उसको convert कैसे करूँआ, पिछले साल के last day के TTBR के साफ से convert करोगे, जैसे के आप यहाँ पर देख सकते हो, ठीक है, यह लिखा गया है पेरेंट इंडिया का resident है, तो उसको बेर न पड़ेगा, यह昨समلاर्ट MARि का को sorry parent ने अगर किसी constituent entity को designate किया है कि 2CBCR बार हम लोग नहीं बरेंगे तो वो बन जाएगा alternate reporting entity बहुत बहुत से सुनना अगर कोई parent में suppose अगर Sony Japan में अगर अपने constituent entity को Sony Japan ने अपनी constituent entity को designate किया है कि 2CBCR बार हम लोग नहीं बरने वाले तो पिर Sony Japan जो है वो अगर इंडिया, Sony India को designate कर देता है कि 2CBCR इंडिया में बार तो वो भरेगा, ठीके सवाल योटेगा what do you mean by constituent entity, तो constituent entity को भी government रिफाइन किया है, कैसे रिफाइन किया है, सुद लो, constituent entity में इसका बहुत चोटा साइज है, इसलिए company उसको CFS का पार्ट नहीं बनाती है, तो वो भी government की नजर में constituent entity है, तीसरा, अगर एक foreign company का इंडिया में branch है, PE है, permanent establishment है, तो वो भी एक constituent entity, ये सबको government बना दिया, तीन लोगों को, जो मैंने अभी आपको बताया, ठीके, तो अब फिर से सुर लो, ये सब section 2 क्या बोलता है, कौन-कौन responsible है, एक को parent जो इंडिया के अंदर है, वो तो responsible है, CBCR भरने के लिए, अगर वो नहीं है, तो और भी अगर कोई parent भार है, जिसने इंडिया में कोई alternate reporting entity है, जिसको बोलाए के भाई, तू CBCR तो वो भी responsible है, कब तक भरेंगे, within 12 months on the end of the financial year, तो previous year 21-22 के लिए, 31st March 2023 तक का time है, कौन से form में बरेंगे, form 3CAB, और किसको बरेंगे, join director designated by the principal director general of income tax system, और director general of income tax system as the case में भी, तो यहाँ पर दे को already board में दिया गया, ठीके, सबसेक्शन बन की तरफ बढ़ता हूँ, सबसेक्शन बन में क्या करना है, सबसेक्शन बन में सिर्फ और सिर्फ नोटिफाई करना है, यहाँ पर कोई CBCR report नहीं बरना है, क्या नोटिफाई करना है, जितनी भी इंडिया में consequent entity है, जो इंडिया की resident है, उनको joint director, designated by principal director, एक 2023 तक जो इंडिया में constituent entity है, उसको government को notify करना पड़ेगा, क्या notify करना पड़ेगा, दो में से एक चीज़, क्या मैं तो alternate reporting entity नहीं हूँ, अगर मैं हूँ तो government फिर मोट से CBCR मांगेगी, और अगर मैं नहीं हूँ, तो बताओ से तुम कौन से देश से हो, तुमारा parent कौन से कौन CBCR भरने के लिए responsible है, ताकि हम उस देश से CBCR मंगवा ले, ठीके, तो ये point यहाँ पर सिर notification की बाते चल रही है, point number 3 के अंदर, subsection 3 के अंदर, बस आपको सिर break up दिया, क्या क्या detail होता है, revenue का detail होता है, profit before tax होता है, tax paid होता है, capital का detail होता है, यह होता है, बहुत सारा भा नेक्स्ट, नेक्स्ट, सर अगर सोनी जपान वहाँ पर CBCR भरता है, तो फिर इंडिया में नहीं भरवाने का, तो फिर इंडिया में नहीं भरवाने का, तो इंडिया को कैसे मिलेगा, इंडिया और जपान के बीच में, एक automatic exchange of information agreement हो जाएगा, और सोनी जपान में, जो भी नहीं भरवाय जाता है, सिर्फ उसी देश में भरवाय जाता है, कोई भी एक देश में, ठीके, नव सुन लो भी ये, सपोस्ज इंडिया यहाँ पर है, और सोनी जपान, सोनी में, जपान में, अब यहाँ पर दिक्कत हो लिए, इंडिया में सोनी की एक subsidiary है, जिसको हम बातों, उसी दिक्तर नहीं, जपान में CBCR का कॉंसेट है, लेकिन जब भी हम देखने जाते हैं, तो हमारा और जपान के लीच में Automatic Exchange of Information Agreement नहीं है, तो, या जपान में CBCR का कॉंसेट भी है, Automatic Exchange of Information Agreement भी है, लेकिन जपान वाले हमको साले, कभी जिन्दगी में समय पे documents दे देते नहीं, Automatic Exchange of Information तो बहुत दूर की बात है, मांगने पर भी नहीं देते हैं, तो, उन team case हम क्या करेंगे, उन team case में government ने बोला, जो इंडिया में entity है, उसी से हम लोग CBCR भरवाए नहीं, Sony India से, कौंसे team case में, अगर जपान में CBCR का concept नहीं है, CBCR का concept हैं, लेकिन हमारे clear आपको, I hope it is clear, ठीक है, अगर इंडिया में एक से ज़्यादा constituent entity है, तो फिर कौन भड़ेगा, अगर इंडिया में एक से ज़्यादा constituent entity है, तो group को nominate करना पड़ेगा, ये भाशन दिया गया है, यहाँ आपर, तो, इंडिया में team constituent है, Sony का, तो Sony बताएगा कि कौन सा constituent इंडिया में CDCR बढ़ने के लिए obligated है, ठीक है, next, next अभी team देशों की बात है, सब वो Germany, Japan, India, सब वो Germany की company है, उसने जपान की entity को बोला, तो alternate reporting entity है, जर्मानी की company ने जपान की entity को बोला, तो alternate reporting entity है, ठीक है, और जपान से हमको सारा information मिल जाता है, जपान के साथ हमारा automatic exchange of information agreement जपान से हमको सब information मिल जाता है, there is no system, a failure, nothing, तो ऐसे case में, अगर जर्मानी का बंदा जपान वाले को बोलता है, कि तुम CPCR बढ़ो, और हम तो जपान से सारा CPCR का detail मिल जाता है, उस Germany company का, तो इंडिया वाली company से हम CPCR नहीं भरवाओगे, ठीक है, ये बंशन दिया गया information देते न, ने तो आपके penalty penalty लगाने की सोच सकते हो, ठीक है, ना, CPCR नहीं भरने की कितनी penalty है, सुन लो अच्छे से, CPCR आपको कब तक बरना है, within 12 months on the end of the financial year, अगर नहीं भरा, तो जैसे ही period खतम होता है, उसके अगले एक मैने तक आपको 5000 पर डे की penalty लगी, उसके अगले आप CPCR नहीं भरते हो, तो आपको 50,000 पर डे की penalty लगना शुद होता हैगी, ठीक है, तो पहले एक मैना 5000 पर उसके बाद 15,000 का मीटर चलता रहेगा, notice आने तक, notice आगे उसके बाद 50,000 पर का मीटर चलता रहेगा, कब तक, जब तक आप बरते नहीं हो CPCR, next, अभी यहां प 60 नहीं, तो 30 डेस के अंदरी, अगर नहीं दिया रखें, तो 5000 पर डे की penalty लगी, उसके बाद लोग नोटेस भीजेंगे, उसके बाद भी नहीं दिया, तो direct 5000 पर डे की penalty, यहां पर 5000 पंद राग नहीं, direct 5 और 50, बाप रे बाप, एक और पर पनाल्टी, जिसमें आपको 5 नहीं था के गलत है, रिपोर्ट पर दिया, लेकिन बाद में पता चला के गलत है, और 15 दिन में आपने rectify नहीं किया उसको, रिपोर्ट पर दिन में आपको गलती है, पता नहीं था, बाद में यह knowledge में है के गलती है, और 15 दिन मसको rectify नहीं किया, 5 लाग की penalty, थर्ड, अगर यहां पर जो यह documents मंगवा रहे है यह officer लो यह बड़े-बड़े officer जो मंगवा रहे है highest authority है इंक हम taxi है यह आपसे documents information मंगा रहे है आप इनको inaccurate information देरो पास लाक रवी की penalty अब यह सारी penalty जो आपने पड़ी यह एक यह दो यह तीन यह सारे अगर आप reasonable cause दोगे तो बच सकते हो ठीक है मतलब आपको एक opportunity of being hard मिलेगी इसके बाद आते हम लोग मास्टर फाइल पर मास्टर फाइल यहां से शुरू होता है मास्टर फाइल किसके लिए applicable है सबसे पहले मास्टर फाइल उसके लिए applicable है जिसका global turnover of the current year अभी past year नहीं देखने का तो पहला condition क्या है आपका consolidated global revenues should exceed 500 क्रोर रुपीज and दोनों में से second में से कोल भी एक condition फुरू पर नहीं होता है तो भी चलेगा purchase, sale, transfer, needs, use, कुछ भी अगर 10 करोर क्रोश होगा तो भी आपको master file भरना पड़ेगा तो this plus this और this दोनों में से कोल भी a condition फुरू जागा तो भी चलेगा tdbr लेकर इसको convert कर देना जैसे आप cbcr के लिए करते ठीक है next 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 sir master file के अंदर भी देखो एक चीज है master file के अंदर भी दो पार्ट होता है part a part b part a सबको बढ़ना है सबको सबको और उसके अंदर बहुत basic information होता है part b सिर्फ उनी को भरना है जो ये conditions fulfill करेंगे पार्ट भी और पार्ट भी में थे कोई लंबे चोड़े information है जिसके मैं पढ़नी रहा obviously मैंने class में भी नहीं पढ़ाता है सब शीज को इन मतलब नहीं बनता है इतना पढ़के exam ना आता है तो देखके लिख लिख लो और पेपर ओपन बुक है अब नीचे कुछ definitions है जो मेरे को ज़रुवत लगे मैंने आपको एक एक करके explain कर दिया जैसे आपको मैंने बता दिया पे यह अपना सौरी alternate reporting entity क्या होता है consultant entity क्या होता है etc etc जो भी relevant definition से हो मैंने आपको address कर दिये ठीक है एक बार go to कर लो फिर आगे बरते हम लोग now let us go ahead with transfer pricing के assessment के sections now transfer pricing में दो assessment के sections है दो जगे पे transfer pricing में arm's length price निकालने में एक बार assessing officer टांग अराता है एक बार TPO टांग अराता है section 92C subsection 3 और TPO कहा टांग अराता है सबसे पहले assessing officer के बारे में बात करते है assessing officer आपका arm's length price निकाल सकता है कब निकाल सकता है जब उसको लगेगा कि during the pendency of the assessment जब assessment चल रहा है तभी उसके पास कुछ evidence है evidence यह है कि इन चार्ड में से कोई एक चीज हो रही है क्या एक चीज हो रही है यह चारों चीज के बारे में बोलता हू यह उसको लगता है during the pendency of the assessment उसके पास कुछ material information है उसको लगता है कि आपने जो arm's length price निकाला है वो बराबर से नहीं निकाला है दूसरा उसको लगता है कि आपने जो documents और information उनको जातर नहीं देते हो यह चार में से अगर कोई भी reason उसको लगता है तो वो arm's length price निकाल सकता है और वो आपका arm's length price बढ़ा सकता है suppose आपने अगर किसी को payment किया था और royalty 150 rupees दिखाया था तो वो उसको घटा कर 100 rupees कर सकता है और आपकी income तो re-compute करने का पोरा power रखता है वो आपको opportunity of being advanced देगा हो सब अलग बात है ठीक है वो सब करेगा हो now अब यहाँ पर ध्यान से सुनना suppose आपने किसी को 150 rupees की royalty पे की तो आप arm's length price यह चार में से कोई भी एक कारण के वज़े से assessing officers को घटा कर 100 rupees कर सकता है अगर assessing officers को घटा कर 100 rupees कर रहा है इसका मतलब assessing officer आपकी income में 50 rupees का add back कर रहा है क्योंकि वो आपका खर्चा कम करवा रहा है कम का खर्चा कम कर रहा है मतलब 50 दे का dislarvence कर रहा है तो यह जो dislarvence कर रहा है ना गौर से सुन ले ना कान खोल के, यह जो डिसलावेंस कहता है ना, 50 रूपीस का, आपकी इंकम जो बढ़ा रहा है ना, उस बड़ी भी इंकम पे जो A बढ़ा रहा है, उस पर आपको Chapter 6 से और 10 डबले का deduction नहीं मिलेगा अगर आपका मान लो कोई Profit Link Deduction ATIE, ATIE, ATIC के अंदर 10 डबले के अंदर SEZ का deduction है, तो आपको जो A बढ़ा रहा है ना, उसके बज़े से जो टोटल इंकम बढ़री ही ना, उस पर आपको 10 डबले और Chapter 6 से का deduction नहीं मिलेगा Similarly, आपने आज सामने वाले को घटा कर अंदरेट कर दो और मुझे बचे हुए पचास रुपे पे रीफंड दे दो, आपको उस पर रीफंड नहीं मिलेगा, यह आपको साफ साफ लिखाए यह जो पॉइंट बहुत साथ important है, जो 92 C, सबसेक्शन 4 के अंदर दिया गया है और एक बार EO ने अपना कंप्यूटेशन कर लिया EO ने अपना आंफने पास निकाल दिया, उसके बार EO उसी आंफने पास के basis पर अपनी इंकम कंप्यूटेशन करेगा मैं फिर से बता रहा हूँ, इंकम कंप्यूटेशन करते समय है वो आपको कोई चैप्टर 6 से का डिदक्शन एक्स्ट्रा इंकम पिनी देगा जो आपने already लेकर रखे, उस पर तो मिलकर रहेगा एक important global concept है bright line test लेकिन यह concept इंडिया के अंदर नहीं है सोनी का बहुत advertisement करो, marketing करो, promotion करो उसके लिए जितना भी खर्जा करना पर सकता है करो तो सोनी जर्बान पर बाहर बैटा है, सोनी इंडिया में बैटा है उसने यहाँ पर 500 करोट रुपे का खर्चा कर दिया on advertisement of सोनी brand तो अब यह जो 500 करोट रुपे का खर्चा कर रहा है आपसर सिंग officer क्या बोल रहे है कि इसको हम लोग अब इस पर arm's land price लगा कर इस पर transfer pricing लगाएगे अब मेरा आप से सवाल है क्या इंडिया में ऐसा कोई concept है क्या सोनी इंडिया जो खर्चा कर रहा है advertisement promotion का क्या वो international transaction नहीं international transaction के definition में बैठता है बाहर के देशों में एक concept अपली के बले उनके कानून में लिखा इस concept को बोला जाता है bright line test बड इंडिया में ऐसा कोई कानून नहीं है इस ने डेली हाई कोट ने बोल दिया in case of sony ericsson कि बाई ऐसा कोई कानून इंडिया में नहीं है और इंडिया में ऐसा कोई कानून नहीं है तो आप जबरदसी बाहर से उठा के ऐसा कानून इंडिया में मत फोखो जब आएगा तब जाकर ऐसे कानून के उपर आप बीम international transaction बोल बोल के जो भी उस पर tax लगाना लगा सकते हो आज की तारीक में इस पडिकलर चीश के उपर आपको tax नहीं लग सकता है आज की तारीक में इस पडिकलर चीश के उपर tax नहीं बोल रहा हूँ इस पर ट्रांसरप्राइजिंग के प्रोशिजन से अपली के बनी होते है जड़ा बराबर से सुन लेना, बाहर कंपनी बैठी है, उसके इंडिया में सब्सित्री है, वो उसके बियाफ पे इंडिया में प्रमोचिन कर रही है, जब तक बो नहीं आएगा, तब तक उसके टैक्स नहीं लग सकता है, डेली आहिकोट ने अपना वर्डिक दे दिया, ठीक जब A.O. का दिमांग खराब हो रहा है, मतलब उसको समझ में नहीं आ रहा है, अंडिलन प्राइस कैसे निकालो, तो वो T.P.O. को refer कर सकता है, एक बाद T.P.O. को refer कर रहा है, T.P.O. को को लग रहा है, it is necessary to refer to T.P.O. तो क्या अससी भी जा सकता है T.P.O. के पास, अससी के पास यह option नहीं है, अच्छा, T.P.O. के पास जाने के पहले कोई A.O. को अप्रोल लेना है, yes, Principal Commissioner of Income Tax या Commissioner of Income Tax उसको अप्रोल लेना पड़ेगा, बिना अप्रोल ले वो A.O. के पास नहीं जा, वो T.P.O. के पास नही करेगा, ठीक है, और T.P.O. क्या करेगा, T.P.O. अससी को नोटिस साओ करेगा, उससे सवाल पूछेगा, अच्छा, T.P.O. उससे सवाल पूछेगा, क्या कुछेगा, बाई बताँ अपने आम्सलेंट पैस कैसे निकाला, etc. अच्छा, T.P.O. खुद से भी कोई दूसरे ट् binding है, और assessing officer उसी order के साब से income computation करेगा, अपनी मर्जी से assessing officer income computation नहीं कर सकता, ये चीज़ दिमाग वरेगा, ठीक है, अच्छा, T.P.O. कब तक order pass करेगा, सुनलो, जो भी assessing officer का time limit है, assessing officer का 143, 144, 147 का जो भी time limit है, उससे कम से कम 60 days पहले T.P.O. को order pass करना पड़ेगा, सबोज assessing officer क time limit 31st December है, तो T.P.O. को 1st November के पहले order pass करना पड़ेगा, ये कम से कम 60 days पहले T.P.O. को order pass करना पड़ेगा, यहाँ पर एक बहुत important point है, जिसके मैं आपको भाशन प्लास में लिखवाया था, बहुत अध्यान से सुना, मैं ज़्यादा detail में उसके बोल नहीं पाहूँ हूँ, अगर दो कारण की वज़े से अगर आपका assessment रुख जाता है, पहला कारण, कि court ने आपके assessment पे stay डाल दिया, दूसरा कारण, आपको foreign authority से कुछ information ले रहा है, इसलिए आपका assessment रुख गया, तो आपका assessment रुखने के लेकर आपका assessment वापस शुरू होने तरह, जितना सना बरबा और वापर शुरू हो जाता है कुछ महीनों बाद, तो जितना सना बरबाद हो उतना तो extra time TPO और assessing officer को मिले गई, लेकिन उसके बाद भी, अगर 60 days कम से कम नहीं मिलता है, तो government उसको कम से कम 60 days का time देगी, next, TPO जो अपना order पास करेगा, क्या अपना mistake हो सकती है, हो सकती है, त जाता है, तो मंगवा सकता है, और साथ साथ में, अब government ने TPO का जो proceeding ही, वो भी पुरा का पुरा faceless करने का mood बना दिया है, ठीक है, चेक कर लो फिर आगे बढ़ते, सबसे पहले, अपने कोई आपर भाशन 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 दिया है, वो भाशन के अंदर जाना मन, क्यों OECD ने सब को इस वह रेकमेंड किया था, अलग अलग कि समके form of secondary adjustments होते, constructive dividend, constructive liquidity, constructive loans, etc, उन सब चीजों के अंदर जाके कोई मतलब नहीं, concept के पहर बात करते हैं, कि यह concept है, यह concept यह है, कि जो भी आप primary adjustment का मतलब किया होता है, जो आपका difference है, आपका actual transaction price और armzland price में जो difference है, वो आपका बन जाएगा क्या, वो आपका बन जाएगा primary adjustment, अगर होगा, तो primary adjustment को government बोलती है, एक किसम का डीम लोने, मिसाल के तोर पर अगर आपने अपने associate entity को 150 rupees का payment किया, जबकि उसका armzland price सिर्फ 100 rupees है, जो दो आप extra 50 rupees पे कर रहे हो, वो तो आड़ राक होना ही है, तो वो जो extra 50 rupees आड़ राक हो रहा है, उसको हम लोग बोलेंगे primary adjustment, अब यह जो extra 50 rupees आड़ राक हो रहा है, वो आपने सामने वाले को दिया है ना, एक तरीके से, तो जो extra 50 rupees government क्या बोलती है, इंडिया के अंदर, उसको बोलती है, यह dream below ने, अब हम इस पर आप पे interest लेंगे, कब तक interest लेंगे, जब तक यह पैसा वापस इंडिया में repart rate नहीं होता है, repart rate मतलब वापस में लाया नहीं जाता है, जब तक इंडिया में वापस नहीं लाओगे, तब तक आ . सबसे पहले याँ पर point number a में primary adjustment fishיתי खुट. और असाइसी उसको चैलेज़ कर रहा है, मतलब सी आइटी अपील में जाकर अपील कर रहा है तो secondary adjustment possible निहीं है लेकिन अगर primary adjustment neo ने किया और असाइसी उसको appeal नहीं कर रहा है. असले हम पर accepted by बहुत important है. इसलिए याँ पर अगर accept कर लिया तो फिर secondary adjustment होने के भी chance है तीसरा primary adjustment अगर advance pricing agreement में अगर CBT के साथ करते हो CBT decide करती है कि arm sales price इतना होने वाला है CBT उतना price आपका बढ़ा देती है तो उसके वज़े से भी primary adjustment हो सकता है Now next primary adjustment कितना होएगा तो secondary adjustment करने का primary adjustment अगर एक करोड से ज़्यादा होगा पूरे साल का तो ही secondary adjustment करना है अगर पूरे साल का primary adjustment एक करोड तक है exact one課 भी है तो भी आपको secondary adjustment करने की कोई जर RAWत नहीं secondly अगर primary adjustment AY 16-17 या उससे पहले हुआ है तो फिर आज उसका secondary adjustment करनी की जरुवत नहीं है, moral of the story, primary adjustment, ay, 17, 18, या उसके बाद दुआ, तो ही secondary adjustment करना है, न तो नहीं करना है, ठीक है, ना, पैसा इंडिया में कब तक वापस लाना है, पैसा इंडिया में गुवर्मेंट ने बोला, पैसा इंडिया में लाँगा, तो मैं बच जाओंगा, मुझे से केंड बापस लाना चीए, क्या मैंने जिसको पैसा दिया, वही वापस लाए, या कोई और लाएगा, तो भी चलेगा, देखो, गुवर्मेंट ने रिलाक्सेशन दिया है, अगर तुमने अपनी असोसेट एंटिटी को पैसा एक्स्ट्रा दिया है, तो बोलो कि सबसे पहले कि वही वापस भेजे तो अच्छा है, लेकिन गुवर्मेंट ने एक और ऑप्शन दिया है, कि अगर कोई और दूसरा non-resident associate enterprise भी भेजेगा, तो भी चलेगा, associate entity होनी चीए आपकी, और non-resident होनी चीए, अगर उससे भी पैसा वो 50 रुपीज का वापस इंडिया में आता है, तो बच जाओ गया आप, आप ते secondary adjustment का concept नहीं लगएगा, ठीके, now what is the time limit to bring back the money to India, इंडिया में पैसा कभी तक वापस आ जाना चाहिए, तो इंडिया में पैसा 90 days के अंदर आ जाना चाहिए, 90 days, 90 days कहां से count होईगा, तो अलग-अलग circumstances के लिए अलग-अलग होई, तो अगर assessi खुद से करता है, तो 90 days on the due date of filing of return, मतलब अभी यहाँ पर थाना अलग-अलग circumstances में, कौन-कौन primary adjustment कर सकता है, तो अभी इस सारे circumstances में 90 days कहां से count होईगा, वो अपने को पणने कर, अगर assessi खुद से करता है, तो 90 days on the due date of filing of return, अगर AO करता है, या affiliate authority करता है, तो 90 days on the date of order, पैसा इंडिया में आ जाना चाहिए, अगर 90 days में पैसा नहीं आया, तो interest कहां से count होईगा, interest will be counted including the 90 days, मतलब अगर due date से 90 days के अंदर पैसा नहीं आया, तो interest due date से ही लगना चालो हो जाएगा, 90 days के बाद मीटर नहीं चालो होगा, due date of filing of return के पहले, ITR भरने के पहले ही advance pricing agreement कर लिया है, तो 90 days हम जा due date of filing of return, और अगर ITR भरने के बाद advance pricing, APA has been entered into on or after filing of ITR, तो फिर आपको 90 days count होगेगा, from the end of the month in which the APA has been entered, say APA is December में entered होगा, तो December के end से आपको 90 days के अंदर पैसा इंडिया के अंदर आजाना चाहिए, ठीके, यह जिए दिमाग होगा है, Safe Harbor के case में भी वही date है, वही date है, वही date है, due date of filing of return, तो आपको main दी नहीं पहली दो date पे जादा फोकस करना है, तीसरा भी important हो सकता है, अगर आपको बता दिया, 90 days कब से count होगा, और अगर 90 days में पैसा नहीं आया, तो interest भी including 90 days count होगा, सिर्फ APA में बराबर से देख लेना, अगर APA return भरने के पहले होगा, तो due date of filing of return से 90 days, और APA भरने के बाद भुआ, तो फिर बाद में जब APA भरा, उस मंथ के 90 days के अंदर पैसा आजाना चाहिए, ठीक है, now, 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 interest कितना लगेगा अगर पैसा नहीं भरा तो, rate of interest भता हो, उसके लिए government ने बोला है, कि आपका international transition कौन सी currency में denominated है, वो बताओ, अगर आपका international transition Indian रूपी में denominated है, तो आपको लेना होगा SBI का NCLR plus 3.25% 17%, SBI का NCLR as on the 1st April of the previous तो जिस साल में भी आप interest चार्ज कर रहे हो, उस साल के पहले दिन का NCLR देखो, उस पे 17%, 3.25% अगर आई या नार में आपका transaction है, अगर आपका transaction foreign currency में है, तो foreign currency में अगर आपका transaction है, सबसे पहले transaction को convert करो रूपीज के अंदर, तो उसको पहले रूपीज में करना पड़ेगा न आपको, तो उसको रूपीज में करने के लिए आपको, जिस साल में आपका international transaction अंडर डिक हो आता, जिस साल का वो transaction है, उस साल के last day के TTVR के साब से उसको पहले convert करो, और अगर international transaction है, और MCR कप का लेना है, 1st April का लेना है, और Libor कभी का लेना है, 30th September का लेना है, ये भी दिमांग रहना है, तो आपको 3% प्लस आइड करना Libor के अंदर, प्लस या सेकेंड वाले में एक और exercise करना पड़ेगा, हाँ, जिन्दगी भर तक लगा, सर, कुछ तो option बता दो, option है, option यह है कि 92 CE subsection CEA, जहांपर एक option दाल दिया है, ठीक, यहांपर subsection दी लिखा हो, 92 CE के अंदा subsection 2A, करके एक option दाला है, इसमें क्या बोला है, आप one time tax बर दो, आपने जितना भी access money सामने वाले को दिया है, से 50 क्रोड एक्स्टा दिया है, हाँ, वो दिसला हुआ है न आपका, हाँ, उतना एक्स्टा दिया है सामने आपको इसके एक one time tax बर दो, कितना, 20.9664 का one time tax बर दो, जिस दिन से tax बर दिया, उसके उस दिन से, आपका interest का मीटर बंग, लेकिन जिस दिन तक tax बरा, उसके पहले तक आपको interest लगेगा, इसके आपने 1st October को भर दिया one time tax, तो 1st October से interest का मीटर बंग, लेकिन उसके पहले तक आपको interest लगता रहेगा, कैसा लगी है वैसी जैसा ओपर लिखा है प्लस यह जो tax भर रहे है यह one-ton tax जो बढ़ रहे हो इसका कोई deduction नहीं मिलेगा PGPP है किसी भी head of income में प्लस इसका कोई credit भी नहीं मिलेगा यह मत सोचना कि यह TDS advance tax जैसा आप credit ले लो गया दिजाकर कुछ नहीं मिलेगा ठीकिए this is what the concept of secondary adjustment is all about इसके ओपर नीचे बहुत अच्छा question दिया आप देख सब की उसको ठीकिए फिर आगे बढ़े ले लेकर एंड तक आपको सिर्णी के बारे में पढ़ना है और कुछ नहीं आने वाला ठीकिए तो अलाग अलाग dispute resolution panel के बारे में हम लोग पढ़ेंगे कुछ detail में कुछ उपर उपर जे क्योंके वह सब चीज़ पेपर 7 में ज्यादर 11 है पेपर 6 में इतना relevant नहीं है ठीकिए बहुत detail में डाला है mutual agreement procedure पर भी थोड़ा बड़ दाला है तो अभी हम लोग एक एक कर करके सब के बारे में बात करेंगे सब से पहले dispute resolution panel क्या होता है dispute resolution panel के बारे में government of india ने दिया गया है section 144c के अंदर 144c के अंदर dispute resolution panel के बारे में बोला गया है और यह panel क्या होता है जब ज्यान से सुना It's a group of three commissioner तेन principal commissioner कमिशनर की committee मिलकर एक dispute resolution panel बनाते इसमे eligible assessi कौन इसके लिए जा सकता है eligible assessi दो किसम की होते एक तो non resident या foreign company हमेशा जा सकते है और बाकी लोग भी जा सकते है resident लोग भी जा सकते है अगर उनके case में TPO ने कोई prejudicial order पास किया है prejudicial order मतलब assessi के against कोई order पास किया है तो resident लोग भी जा सकते है तो कोई दिक्कत नहीं है इसमें क्या आप अग्घाक्लि assessi officer direct assessment order नहीं पास करता है एक draft order बनाता है पहले assessi को देगा किसको इन एलिजिबल अससीज को, सारे अससीज के लिए तो नहीं है एडियार्पी का कॉंसेट, इन एलिजिबल अससीज को वो ड्राफ ओडर देगा, उसके बाद में एलिजिबल अससीज के पास दो अप्शन है, या तो उसको accept कर लो, अगर accept कर लोगे, तो फिर assessing officer एक मैने के नहीं, नहीं reject, तो अगर 30 days में accept बोल दिया, तो अगर अपना final assessment order पास करेगा, एक मैने में matter close, और अगर आप बोल तो reject, नहीं, मैं accept नहीं करता हूँ, तो फिर आपको क्या करना पड़ेगा, objection raise करना पड़ेगा, assessing officer और DRP के पास जाके 30 days के अंदर, और फिर matter DRP के हाथ में draft order देखेगा, DRP of valuation officer की reports देखेगा, assessi का stand सुनेगा, AO का stand सुनेगा और अपने इसाप सा order pass करेगा, ठीक है, हाँ, अगर DRP को ऐसा order pass करता है, which is prejudicial to the interest of assessi, और prejudicial to the interest of revenue, तो उसको assessi और assessing officer को opportunity of being hurt देना पड़ेगा, ठीक है, DRP अपने order को कैसे pass कर सकता है, या तो confirm कर सकता ह AO के order को, या तो reduce कर सकता है, या तो enhance कर सकता है, DRP अपने order को, AO के order को set aside नहीं कर सकता है, जैसा power आईता है तो कमिशनर के पास होता है, 263 और 264 में, वो power नहीं है, DRP में तीन लोग है, difference in opinion हो तो majority के इसाफ से decision दिया जाएगा, DRP जो भी बोलेगा, वो binding है, और DRP अपना order क पास करने के बाद, assessing officer को order देदेगा, और assessing officer अपना final assessment order एक मेने के अंदर पास करतेगा, ठीक है, अगर DRP के order से आप दुखी हो, DRP ने order पास किया, AO को दिया, AO ने order पास किया, आप को दिया, आप उसने दुखी हो, तो आप क्या करोगे, आप direct eye type जाओगे, अब आप CIT appeal के आप करोगे, तो आप निकल गया है, कितनी बार बोला हूँ, 154 अपील करोगे, 92C3, CD subsection 3, जो आपका advanced pricing agreement का order है, उसके बाद 30 days में आप appeal करोगे, fees भीज भरना पड़ेगा, etc. ठीक है, इस सब चीज पढ़ा है, अब यहाँ पर एक important चीज देखने लाए कि हमानों का distinction, बहुत अच्छा beautiful distinction institute ने डाला है, DRP versus CIT, DRP में तीन लोग होते है, CIT में एक लोग होते ह ठीक है, condemnation, क्या DRP में 30 days के beyond, क्या condemnation मिलेगा, क्या delay अगर हो गया, तो मुझे option मिलेगा, नहीं मिलेगा, क्या CIT appeal आपको 30 days के beyond allow कर सकता है, कर सकता है, अपने पढ़ा इसके बारे में, ठीक है, चौता, filing fees, क्या DRP में कोई filing fees है, कोई filing fees निया, CIT appeal के लिए filing fees होते है, हाई फिर appeal करना पड़ेगा, ठीक है, next, time limit के DRP करते हो order pass करा है, मैंने अब आपको बता है, 9 months on the end of the month, the draft order is forwarded to the society, ठीक है, और CIT appeal, 1 year from the end of the financial year, in with the appeals file, penalty proceeding, DRP में क्या penalty, assessment खतम ही होता है, तो penalty का सवाल ही नहीं होता है, लेकिन यहाँ पर क्या assessment खतम होता है, उसके बाद अपील क रख देता है, ठीक है, last but not least, DRP जब अपना order pass करेगा, CIT अपना order pass करेगा, दोनों अपना order AO को देंगे, और AO उस order का अपने, अपने order के अंदर effect देगा, और उसके उपर जो भी tax liability, liability, जो भी आएगे, refund आएगा, उसको पास कर देगा, ठीक है, now, appellate tribunal, okay, वो ही है, आप अजो आप सीए, फानल direct tax के अंदर पढ़ रहे है, उसी का सब का रपली का है, यहाँ पर और कुछ नी, 60 days के अंदर आप अपील करोगे, department की, department की, पहली tax, appellate authority, etc, etc, यह सब भाशन है, इस पर कुछ बात करके मतलब नहीं, similarly, high court के अंदर आप जाओगे, high court के अंदर कम से 2 judge होंगे, high court के अंदर सिफ substantial question of law जाता है, substantial question of act, facts के लिए, कोई जगे नहीं है, वहाँ पर सिफ question of law जाता है, similarly, यहाँ पर time limit के है, high court के अंदर 120 days का time limit है, Supreme Court के अंदर तो यहाँ पर कुछ लिखा भी नहीं है, 90 days का time limit, etc, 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 हाँ, यहाँ पर यह आखरी चीज है, जो बह बोलते tax effect, tax effect का मतलब क्या है, यहाँ पर कुछ लिए, उत्रा भी निखा नहीं है, यहाँ पर, क्योंकि वो सब चीज के बार में, institute को आपको पढ़ाना ही नहीं, paper 6 के अंदर, बस एक, बताना था कि इस सारी remedies available है, इसलिए list down कर दिया, बस, वो सब चीज syllabus में नहीं रखा, institute नहीं, तो tax effect क्या होता है, आज कितना tax आता है, और department जीतेगा, तो कितना tax आएगा, difference का दोनों को बोलते tax effect, तो अगर tax effect 50 लाग क्रास होता है, तो high court में अपील करो, tax effect 2 क्रास होता है, तो supreme court में अपील करो, ठीक है, तो यह है आपके, पहले, appeal, appeals related authorities, now, coming to safe harbor, मैंने आपको safe harbor आपके syllabus में नहीं, institute में नहीं से डाल दिया देखो, safe harbor आपके syllabus में नोटिफाय होगा, जब भी notify होगा, तो आपके syllabus में applicable होगा, May 22 के लिए तो 100% applicable नहीं है, November 22 के लिए आगे जाकर, अगर आगया 30th April 2022 तक, तो applicable हो जाएगा, और अगर नहीं आया 30th April 2022 तक, तो आपके लि पार सब्सक्राइब करेगा, अगर उतना डिकलेऄ तो आपके कोई arms lend price, arm lend price कोई question नहीं उठाया जाएगा, ठीक है, एक बार देखनो फिर आगे बढ़ते तो चलिए आगे बढ़ते towards the next part, and one of the most important part of this chapter that is transfer pricing, that is advanced pricing agreement, and उसके बाद उसी से related concept, that is roll back provision, ठीक है, अब advanced pricing agreement के पहले प्राइस हर साल सेम ही रहे हर साल आपके आमस्रेंट प्राइस पर गौश्चन ना उठा सके इसलिए हम क्या करते हैं CBD के साथ जाकर एक Advanced Pricing Agreement कर लेते हैं तो एप्रिकेंट को ने अससी है और सामने वाला बंदा को ने साली सामने वाला बंदा CBD के साथ जाकर एक Agreement कर लोगे ठीक है तो यह भाशन दिया गया है पहले पेश के उपर चलो कितने किसम के Advanced Pricing Agreement होते हैं इंडिया में CBD और Assasi के बीच में Agreement होगा और Foreign Country में भी ऐसा एक सिमिलर प्रोग्राम होगा और इंडिया की Tax Authority और Foreign की Tax Authority क्या करेगी दोनों Agreement को मैच करने की कोशिश करेगी ठीक है कि suppose अगर यहाँ पर Arms Land Price 100 रुपीज है और मैं यहाँ से वहाँ पेग कर रहा हूँ तो मुझे 100 रुपीज का डिदक्शन मिल रहा है तो सामने वाले देश में भी Assasi को 100 रुपीज की Income Consider की जानी चाहिए इसलिए APA को Bilateral Level और Multilateral Level पे भी किया जाता है ठीक है इंडिया में ज्यादा फेमस किया है Unilateral APA, Bilateral और Multilateral APA पे Institute भी आपके लिए इतना जादा कुछ syllabus में रखा नहीं है आपके syllabus में सिर्फ और सिर्फ और सिर्फ और सिर्फ और सिर्फ और सॉरी Unilateral APA ही है That is the first one, second and third one पे इतना जादा बात इंसीटूट ने नहीं किया है Now, advantages क्या है, why we enter into an APA, APA करने के advantages क्या है Exam में दिखुआ, ऐसे कोई question नहीं आने वाले, write advantages on APA अगर ऐसा question अगर elective paper में आ जाएगा, तो student तो इस page पर आकर चाप डालेगा, पूरा का पूरा ठीक है, तो फिर तो क्या मतलब है But ये एक better understanding देने के लिए आपको सही है, ठीक है तो सबसे पहला advantage क्या है, यहाँ पर आपको एक certainty मिल जाती है किस चीज की certainty के आपका हर साल arm's land price कितना होने वाला है Department को और ASAC को, दोनों को flexibility मिलती है किस चीज की flexibility, flexibility इस चीज की कि अभी हम लोग complex advance pricing issues पर जाधा ध्यान से दे सकते है क्योंकि जो advance pricing agreement में cover हो गया, वो तो sort out हो गया है अगर unilateral APA करे हो तो double taxation का risk हमेशा रहेगा, लेकि multilateral और bilateral APA करोगे तो double taxation का risk भी कम हो सकता है Compliance cost कम हो जाएगा, क्योंकि हर साल arm's land price निकलने का, audit करवाने का, यह सब चीज का नातक निकल जाएगा burden भी सब कम हो जाएगा, record keeping, record documents, record information रखो 8-8 साल तक यह सब नातक भी बंद हो जाएगा तो हर तरीके से फायदा ही फायदा है सब के लिए ठीक है, SSC के लिए और department के लिए ना Coming to the section now, section अभी भी शुरू नहीं हो रहा है, section थोड़ी दिर बाद शुरू होगा, यहाँ पर कहीं तो शुरू नहीं हो रहा है, हाँ यहीं से शुरू हो रहा है या तो आपको आपका arm's length price बता देगी, कि आपका arm's length price इतना होने वाला है, या तो CBT आपको manner बताएगी, कि manner क्या होने वाला arm's length price निकालने का, सर तो manner क्या हो सकता है, manner वो हो सकता है, जो 6 methods, income tax के अंदर आपको 92C में दिये गए वो 6 method, या कोई और method, अगर CBT अपने authorities को भी binding है, in short, उसके बाद assessing officer को जो power दिया गहा है, ना 92C के अंदर के arm's length price निकालो, वो power उसे छीन लेगी, government, और जो TPO को power दिया गहा है, ना 92C के अंदर, वो power भी government TPO से छीन लेगी, ठीके, now agreement कितने साल के लिए valid होता है, agreement is valid for a period mentioned in the agreement, agreement के अंदर लिखा होगा कितने साल के लिए valid देगा, एक साल भी हो सकता है, दो साल भी हो सकता है, तीन भी हो सकता है, चार भी हो सकता है, लेकिन maximum 5 साल होगा, 5 साल से जादा नहीं होगा, और भी 5 साल कैसे होंगे, consecutive 5 साल, back to back 5 साल maximum, उस से जादा के लिए agreement नहीं हो सकता है, आप यह बढ़ रहा हो, agreement किस पर binding ह FTS और दूसरे transaction के लिए binding नी होगा साथ साथ में Commissioner, Income Tax Authorities ये सब भी binding हो जाएगा कुछ cases में ये binding नी होगा अगर आपने आज APA एंटर कर लिया और आगे जाकर there is a change in law or there is a change in facts of your case आपका factual cases बदल जाता है तो फिर ये binding नहीं होगा और एक case में binding नी होगा आगे जाकर अगर डिपार्टमेंट को पता चलता है that you have obtained in earlier years the APA by fraud or misrepresentation of facts आगे जाकर अगर डिपार्टमेंट को पता चलता है कि आपने fraud or misrepresentation करके अपना APA लिया था डिपार्टमेंट से और sign करवाया था सब गलत गलत information fraud करके sign करवाया था तो आपका APA will be void of any issue और डिपार्टमेंट का जितना भी समय बर्बाद हुआ है agreement sign होने से लेकर ये fraud पकड़े जाने तक agreement sign होने से लेकर ये fraud पकड़े जाने तक जितना भी department का समय बर्बाद हुआ है उतना department को extra मिलेगा to do any proceedings under this law ये सारा भाशन इदर दिया गया है यहां तक point number 7A77C के अदर ठीक है अब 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 बढ़ते APA के rules के अंदर ये तो section 92 CC था rules के अंदर भी बहुत सारी चीज़ भी repeat होगी सब से पहले rules के अंदर ये बुला गया है कि कौन application देगा who is the person eligible to apply any person जो international transition करता है कोई भी SSC जो international transition करता है वो apply कर सकता है कोई दिख कर दी लेकिन यहां पर एक लंबा procedure है application देने के पहले एक pre-consultation करना ज़तूर बस आप final application दोगे fees भरोगे उससे पहले pre-consultation करोगे उसके लिए भी एक application दोगे पहले CBT के साथ बैट कर consultation कर लो फिर देखो बराबर लगता है क्या बराबर लगता है तो फिर आप क्या करो final application दो ने तो final application मत दो प्री-consultation file आपको देना पड़ेगा in writing to director general of income tax international tax in prescribed form prescribed form और मैंने आपको scope of agreement क्या होगा transfer pricing issues को कौन-कौन से issues पर लोग बात करेंगे कौन सा method आपके लिए सब से best है और discuss करेंगे broad terms अच्छा pre-consultation का मतलब यह बिल्कुल भी नहीं है कि आपने agreement एंटर कर दिया है बिल्कुल नहीं आपने application दे दिया है pre-consultation का मतलब यह बिल्कुल नहीं है कि आपके जबर्दस्थी की जाएगी कि अभी आपको application देना ही पड़े बिल्कुल भी ऐसा कुछ नहीं थी हाँ एक बार pre-consultation करने के बाद आपको लगता है कि हाँ भाई आपको जाना चाहिए आगे तो फिर जाओ आगे आप आगे जाओ आप actual application दो आप proof of payment of fees दो director general of income tax को देना पड़ेगा in case of unilateral agreement और in case of bilateral agreement, multilateral agreement आपको competent authority in India जो भी होगी उसको देना पड़ेगा सर फीस कितनी है सर अगर आपका international transaction का value 100 करोड़ तक है तो 10 लाग है अगर value 100 से जादा है 200 करोड़ तक है तो 15 लाग है यहाँ पर लिखा नहीं है फीस लेकिन exam में पूछते हो लोग rule 10 I में फीस दिया गया है जो मैं आपको बता रहा हूँ 100 करोड़ तक transaction है तो 10 लाग फीस है शुरू होने के पहले देना पड़ेगा लेकिन अइगर आपको जो transaction है वो continuing nature कर नहीं हो नया transaction है तो आपको क्या करना पड़ेगा transaction शुरू होने के पहले आपको application दे देना पड़ेगा के दरवाद 바뀐 नाउट एक बार एक बार application कर सकते हो तो आपकी मर्जी लेकिन यह चीज आधा है तो दस पंद्रा बीसलाग रुपे की फीस देखे बैटे हो ना वो रीफंड नी मिनने वाली यह चीज दिबांग रहना ठीक है करना है तो उसका definition लिखा होगा agreement के अंदर critical assumptions लिखे होंगे critical assumptions मतलब इतने important assumption कि अगर यह assumption हम लोग नहीं करते अगर कुछ और assumption करते तो transferizing agreement कोई और तरीके से बनता इस तरीके से नहीं बनता जिस तरीके से अभी बना है agreement के अंदर rollback provision के बारे में भी लिखा हो सकता है और कोई और conditions मी लिखी हो सकती है जो दोनों के बीच में decide होगी CBD और SSC के बीच में ठीक है now क्या agreement binding है agreement binding होगा सब पर दोनों पर binding होगा लेकिन अगर critical assumptions change हो जाते है आगे जाते है तो फिर agreement binding नहीं होगा ठीक है और अगर critical assumptions change हो रहा है या department को लगता है critical assumptions change हो रहा है तो दोनों को एक दूसरे को notice देना पड़ेगा notice दिए बगर agreement को हम लोग क्या कर सकते है हम agreement को वह cancel रैंसल नहीं कर पाएंगी ठीक है तो और critical assumption हो गए चेंज चेंज हो गए, बतलब agreement के critical assumption चेंज, जैसे एक assumption लेकर हमने agreement बनाया था, मैंने class में भी आपको बला था, कि अगले 5 साल तक मैं कम से कम हर साल एक लाफ unit goods बेचूँगा, ये basis पर CBD ने, कि हर साल आप एक लाफ unit goods बेचोगे, ये basis पर CBD ने आपका arm's land price निकाला, अब आगे जाकर आप 20,000 इंट भी नहीं बेच पारे हो, 10,000 इंट भी नहीं बेच पारे हो, तो आपका critical assumption change हो गया, तो ऐसे case में या तो आपका agreement अब revise हो जाएगा, या तो revise करके उसको क्या arm's length price को change करना पड़ेगा, या तो agreement को cancel करना पड़ेगा, ठीक है, दोनों में से एक Now, अभी और भी procedure and requirement है या पर जोई टिक करके आपको देखना पड़ेगा, सबसे पहले, ASSEE को, जो critical assumptions उसने किया है, और जो conditions उसने बोला है, मैं फुल्फिल करूँगा, वो फुल्फिल कर रहा है के नहीं कर रहा है, उसके लिए ASSEE को क्या करना पड़ेगा, हर साल एक annual compliance report परनी पड़ेगी, annual compliance report आप कितनी copy में पर होगे, 4 copy में पर होगे, किसको दोगे, director general of income tax, international tax को आप annual compliance report दोगे, कब तक दोगे, time limit क्या है, it is within 30 days of the due date of filing of return for that year, जिस साल के लिए annual compliance report पर रहे हो, उस साल के due date of filing of return के 30 दिन के अंदर, या जब agreement एंटर रहा हो, उसके 90 दिन के whichever is later, ठीके, तो ये annual compliance report आपको भरना पड़ेगा, annual compliance report आपने पर दिया, उसमें क्या लिखोगे, आप सब लिखोगे, कि मेरे, मेरे, जो भी conditions मेने बोले थे, department को agreement करते समय, वो सारे में फुल्फिल करो, अब वो आप ठीक से फुल्फिल कर रहे हो, कि नी कर रहे हो, कैसे पत करेगा, ठीके, और audit करेगा, अससी सवाल पुछेगा, बोलेगा, कि बताओ, critical assumptions meet कि ये, उसका condition फुल्फिल करो, बताओ, आप सारा data दो, सारा information दो, documents दो, और ये annual compliance audit, compliance audit, जो report हो, आपने बढ़ा, उसका अब audit होगा, वो report कब तक भढ़तेगा, TPO, within six months of the end of the month, in which the annual compliance report is received by the transfer pricing officer, तो जब उसको ये वाली report मिली, उसके end से 6 मिने के अंदर, वो अपनी audit report बनाते दे देगा, ठीके, आगे बढ़ते हम लोग, अब last दो पाट है, यहाँ पर, advanced pricing agreement में, एक agreement क्या revise हो सकता है, हाँ हो सकता है, दूसरा agreement क्या cancel हो सकता है, हाँ हो सकता है, अब सवाल ये उठ सकता है, सबसे पहले ये चीज़ इमाग में रहा हो, सबसे पहले, या तो board CBDD कोद revise कर सकता है, या तो assessi request कर सकता है, या तो competent authority request कर सकती है, तो या तो board revise कर सकता है, या तो assessi request कर सकता है, CBDD कुद revise कर सकती है, या तो assessi request कर सकता है, या competent authority revise कर सकती है, अगर multilateral और bilateral agreement हो, चौर या there is a change in law, law में ही बदलावा आ जाता है, law कानून में ही बदलावा जाता है, और there is a request from competent authority in other country, bilateral agreement में सामने वाले देश की competent authority हैं, request किये कि agreement को revise करते हैं, चलो, revise करने के पहले लोग opportunity of being hard, being hard दे देंगे आपको, और फिर बात में revised agreement के अंदर ये लोग लिख देंगे, कि original agreement किस date तक अप्लिके बले, और revised agreement किस date से अप्लिके बले, ये दोनों वो लोग लिख देंगे, इन point number C यहाँ पर देख सकते हो, agreement cancel भी हो सकता है, हाँ हो सकता है, for what reason, क्यों cancel होगा, multiple reasons के वज़े से cancel हो सकता है, पहला reason देख वो, अगर compliance audit report के अंदर पता चला कि आपने बहुत ज़्यादा failure किया है, to fulfill with the terms of agreement, agreement के अंदर जो terms दिये गए, वो आप fulfill नहीं करे हो, compliance audit report के अंदर PPO ने find out करके दिया है, या आपने compliance audit report भरा ही नहीं है, ठीके, compliance audit, compliance, annual compliance report जो होती है, आपकी ये बारे पेश पर, अगले पिछले पेश पर जो यहाँ पर थी, वो आपने भरी ही नहीं, within 30 days, within 90 days वो भरना ही भूर गए आप ठीके, या आपने जो annual compliance report भरी है, उसमें material error है, material error है, material error है, और चौता और आखरी point ज़रा ध्यान से सुनना, प्लीज, यहाँ पर अगर CBD कुछ revision करती है, तो assessi को उसको agree करना चीए, अगर assessi उसको agree नहीं करें, CBD को जो revision करना है, करो, department को जो revision करना है, करो, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिर अगर assessi उससे agree नहीं करता है, तो assessi के पास power है, कि वो बोल सकता है, फिर मैं agree नहीं करता हूँ, तो agreement cancel कर दो, तो agreement cancel हो सकता है, यह point number 4 के अंदर दिया गया है, बराबर से देखना, agreement cancel होने के पहले, वही पुरान अगिज़ा पिटा भाषन, जो मैंने आपको पिछले, पिछले pages पे बताया है, ताकि अगर CBD को आगे जाकर पता चलता है, कि आपने कोई fraud या misrepresentation of facts किया है, तो भी CBD आपका agreement cancel कर सकती है, और वोइड आपे नहीं कर सकती है, कि आप transfer pricing के सारे provisions apply नहीं करोगे, जब तक agreement sign नहीं होता है, आपको transfer pricing के सारे provisions apply करने पढ़ेंगे, सिर्फ application देने से कुछ नहीं होता है, agreement sign होने के बाद, advance pricing agreement enter होता है, जब तक agreement sign नहीं होता है, तब तक आपको chapter 10, मतलब transfer pricing के नहीं होता है, दाट इस रोल बाक प्रोविशन की तरफ ठीक है क्लास में मैंने आपको उसी ओर में पढ़ा था और वो है 92CD 92CD के बारे में अगर आप नहीं पढ़ोगे तो आपको रोल बाक प्रोविशन कोई पल्ले नी पढ़ने वाला 92CD क्या बहुता है ठीक है बहुत जाध्यान से सुनना 92CD talks about the effect of APA एक बार अपने APA एंटर कर दिया उसी बाद उसका effect क्या होने बादा ठीक है जाध्यान से सुनना इसमें मैंने आपको क्लास में बहुत सारे एक्जामपल एक्जामपल भी लिक्वायत है और आपको बताया था पर के matter close करना पड़ेगा तो अब 30 नवेंबर आ गया तो 30 नवेंबर आ गया तो 30 नवेंबर आ गया तो मैंने ITR बर दिया ITR कैसे बढ़ा अपने इसाब से बर दिया अब CBD ने जब साइंग ही नहीं किया तो मैं एडवांस पाजिंग अग्रिमेंट के साब से ITR नहीं बर सकता हूँ तो मैंने अपने इसाब से ITR बर दिया अब उसके 6-8-9-10 मैंने बाद CBD ने अग्रिमेंट साइंग किया तो अग्रिमेंट जब साइंग किया तो पिछला एक साल चला जा चुका है जिसके लिए अग्रिमेंट आपनी केबल है यह चीज़ दिमाब रह अपने इसका ITR भी बढ़ दिया तो आप क्या करने का जिस मन्त में आपका अग्रिमेंट साइन होगा उस मन्त के एंड से तीन मैने में मौड़िफाइट रिटन वरो जिस मंत में agreement sign होगा उस मंत के end से 3 मैंने के अंदर modify date number अगर सब्पोस अगर सप्टेमबर में return सप्टेमबर में agreement sign होता है तो सप्टेमबर के end से 3 मैंना 35 December का modify date number पिछले साल का और modify date number में क्या change करोगे जो आपने तहले arms land price निकाला था वो हता हूँ और जो अभी नया CBDDD arms land price बता है उस हिसाब से आप modify करो सो बस दूसरे modifications allowed नहीं सिर्फ उतना है modification allowed है जितना APA में दिया है पहरे वाल arms land price हता हूँ नया वाल arms land price लगा हो क्योंकि आप पिछले साल के रिए भी APA अपली के बने CBDDD ने sign करने में late कर दिया तो तीन मैंने के दर 3 months from the end of the month in with the agreement was signed you have to file the modified return आपने वो भर दिया तो फिर आपका assessment modified return के हिसाब से होगा ठीक है यह पहला case है दूसरा case की आप possible है पता है तो ध्यान से सुनना दूसरी case की possibility क्या है यह गौर से सुनना दूसरे case में क्या हो सकता है बता है कि for example पिछले साल का return मेंने भर दिया जो agreement के अंदर cover है वो साथ और आज agreement साइन हुआ आज agreement जब साइन हुआ तो assessment अल्रेडी शुद हो चुका है या assessment खतम हो चुका है in fact AO ने assessment खतम कर दिया तो अभी पिछले सालों का agreement आज साइन हो रहा है और AO इकनी घाई में था कि assessment ही खतम कर दिया तो आप क्या होगा अगर assessment खतम हो गया don't worry फिट से government बोलती है जिस मन्त में agreement साइन हुआ उस मन्त के end से तीन मैंने के अंदर आप modify data बर दो अगर उस कोई टेंशन वाली बात नहीं है तीसरा point पिछले साल का return मैंने अल्रेडी भर दिया जो APA में covered है लेकिन CBT sign करने को तयार नहीं CBT ने आज sign की जब CBT sign कर रही है तो मैं modified return भर रहा हूं तीन मैंने के अंदर और जिस दिन मैं अपने असाब से करेगा और उसको assessment करने के लिए यहों को अब एक साल extra मिल जाएगा government की तरफ से एक साल एक साल मिल जाएगा तो यह तीन cases जहां पर तीन case क्या signify करते है पहला case कि आपका पिछले साल का return अल्रेटी भर गया है लेकिन अभी assessment शुरू भी नहीं हुआ है जुसरा case आपका assessment खतम हो गया तीसरा case आपका assessment pending है मैंने आपको class में examples लिखाए हूँ और बराबस जाकर उसको देखना तो यह आपको clarity आईगी ने तो आपको clarity नहीं आने वाली है ठीक है आगे बढ़ता हूँ मैं towards what rollback provision rollback provision क्या बोलता है प्रोपर process है प्रोपर application है separate fees है सब कुछ separate है ठीक है और सब कुछ आपको लगसे करना पड़ीगा ठीक है तो सबसे पहले rollback provision के बारे में CPTN notification लाए 2015 में 2015 के पहले rollback provision नहीं था जबकि APA 2012 में ही आ गया रहा बढ़ रोल्बाक बूलमा तो समझ लेना में past years की बाद कर रहा हूँ ठीक है now applicant कौन है जो भी application देता है वो अप्लिकेंट है और क्या हो उसमें कौन सी बड़ी बात है rollback year का मतलब क्या होता है rollback year का मतलब आगे के 5 साल को छोड़के जो पीछे के 4 साल है 4 consecutive years वो हो जाएंगे rollback year check करो आगे के 5 साल को छोड़के जो पीछे के 4 साल है उसके immediately पीछे के 4 consecutive years है वो rollback years हो जाएंगे check करो rollback agreement का मतलब क्या होता है ठीक है तो अग्रीमेंट में प्रोवाइब इतरमाइब निगालना है बस और कुछ नी ठीके अब रोलबबब करने की कंडिशन के हैं बहुत सारे कंडिशन से कंडिशन नमबर वन आपका इंटरनेशन ट्रांडेशन सेम होना ची है सेम मतलब जो future के 5 साल का transaction का नहीं चाहरे वो भी सेम होना चाहिए और पीछे के 4 साल का transaction का रेचल भी सेम होना चाहिए तो ही आप rollback कर रहे हो पता चल रहा है, आप आगे के चार सालों के लिए royalty के लिए कर रहे हो, और पीछे के चार सालों के लिए FTS के लिए कर रहे हो, तो rollback नहीं हो पाएगा, not possible, टीके, international transaction अंडर्टिक किया है या तो ना करो या तो किसी भी एर्स के लिए ना करो पांच बट नौट फिस्ट बट नौट लिस्ट आपको rollback के लिए specific application देना पड़ेगा इन form 3CEDA 3CEDA form 3CEDA ठीक है यह कुछ conditions आपको फुल्फिल करने पड़ेगे इन सारे conditions पे बहुत सारे आगे जाकर clarification आएंगे मैं के clarification पे बात करोगा थोड़ी देर के अंदर ठीक है next point प्यार हो मैं कब कब rollback applicable नहीं होगा दो conditions में rollback applicable नहीं होगा पहला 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 अगर आपका matter already अगर आपका international transaction को change करने के बाद अगर आपकी income घड़ जाती है या अगर आपका loss बर जाता है तो आपके लिए rollback is not possible मतलब rollback से तब possible होगा जब rollback करके आपका tax बर जाता है या आपका loss घड़ जाता है तो यह rollback possible है मतलब rollback से तब possible है जब department को monetary फाइदा होगा मैं तो rollback is not possible इसका logic मैंने आपको क्रास में बताया था मैं एक बाद फिर से बोल देता हूँ that is rollback करने का intention असरसी के पास कभी भी tax बचाना नहीं होता है rollback करने का असरसी के पास intention यह होता है कि महज मारी जिंदगी से कम हो जाए बले थोड़ एक्टा आपका manner ऐसा होना चाहिए तो वह manner ऐसा होना चाहिए जैसा future years के लिए हो रहा है मतलब आपका जो manner of computation of arm plan price for future years and for what and for rollback should be the same it should not be different यह भाचन दिया गए point number four में उसके बाद आपको application देना पड़ेगा fresh application proof of payment of fees देना पड़ेगा फीज कितनी पांच लाग रुपे के additional fee देना पड़ेगी वहाँ 10 लाग 15 लाग 20 लाग future years के लिए तो देखे बैठे अभी 5 लाग और देना पड़ेगा आपको अगर rollback के लिए जाना है तो ठीके आप आगे के पांच सालों का modified return जब बर रहे हो ना within 3 months on the end of the month in with the APA was signed तो future past के तीन सालों पांच के चार सालों का return भी आप तभी पर होगे within 3 months on the end of the month in with the APA was signed उसके ती दुनों का time limit से में या आपर वह बाच्छन दिया गया ठीक है उसको अपील किया है तो वह भी आपको विढ्रौ करेगा उसको थिखे LIKE डवयाद को कभी विड्रौ करने पड़ीगी तो को you are being that making an application before furnishing the modified it or department कभी विट्रौ करेगा within 3 months on the filing of modify identified, फिखे like ओन के रोखे so आपको moeten हिआठ पहले विट भीट्रौ करने पड़ीगी तो आपका agreement will stand cancel, आपका agreement पूरी तरीक से क्या हो जाएगा, यह जो provision आपने पढ़ा, इस page पर, इस page पर, और यह लगबख आदे page पर, लगबख two and half side, धाई page के जो provisions है, उसमें इतनी साधा clarity नहीं है, तो इन सब पे clarity देने के लिए, CBDD ने क्या किया, CBDD ने पूरा FAQ का पूरा समंदर लेकर आ गया, जिसमें 14 FAQs CBDD ने एक एक करके decide की, अब मैं 14 के 14 FAQs पे एक करके बाद करता हूँ, exam के अंदर mostly same to same FAQs exam में आ जाते, तो आपको बस पराबर से identify करना पड़ेगा, कि question exam में कौन से FAQs पे पूछा गया, ठीके, सबसे पहला FAQ क्या बलता है, सबसे पहला FAQ बोलता है, कि one of the condition in rollback provision is that, that आपको rollback years का return समय पे भर return, तो चाह मुझे rollback करने मिलेगा, तो can't fold के सुन लो, CBD ने क्या clarify किया, अगर आपने rollback years का return 1394 में बराता, मतलब related बराता, तो आप rollback की कहानी भूल जाओ, rollback आपको करने नहीं मिलेगा, क्योंकि अब आप related return बर रहे हो, तो rollback नहीं मिलेगा, लेकिन अगर आपने revise return बरा पड़ेगा, और अगर आप revise कर रहे हो, तो आपको rollback करने का मौखा मिल जाएगा, ये दिया गया, point number one के अंदर, ठीक है, question number two, इसमें क्या बोला गया है, जाध्यान से सुनना, one of the important conditions in rollback, जो बोला गया है, that the transaction of future years and rollback year has to be same, has to be same, तो यहाँ पर government से सवाल पुछा गया है एक condition है ना आपर, कि future years का, आगे के 5 साल होता, और rollback years का transaction same होना चाहिए, international transaction same होना चाहिए, तो सवाल यहाँ पर CBD से पुछा गया, same का मतलब क्या, same का मतलब, same का मतलब of same nature, nature same होना चाहिए, और same associate enterprise के साथ होना चाहिए, अगर आगे X limited के साथ गड़ा है, तो पीछे भी X limited के साथ होना चाहिए, अगर आगे का transaction royalty होना चाहिए, तो पीछे का transaction भी royalty होना चाहिए, यह मतलब होता है, same, क्या far analysis भी same होना चाहिए, क्या functions आगे के और पीछे के same होने चाहिए, क्या assets employed आगे और पीछे के same होने चाहिए, क्या risk assumed आगे और पीछे के same होने चाहिए, तो CBD करो चारो सालों के लिए करो जिसमें इंटरनाशनल ट्रांजेक्शन हुआ है ने तो मत करो ठीक है तो यहां पर सवाल उठा से असाजी की तरफ से क्या मैं चार साल में से कोई साल यह चूज कर सकता हूँ तो पहले तो से बहुत क्लियर भी बोल दिया अगर आपको रोल बाक कर दिये जैसे पिछले चार साल में से किसी एक साल में आपने आई टीर लेट बढ़ा तो वो साल तो आप डिस्कॉलिफाई हो गया तो वैसे भी अगर आप करोगे तो वह केस में आप बच्चे होगे तीन साल के लिए कर सकते हो ठीक है तो कब कर सकते हो अगर पिछले चार में अगला question बहुत intelligent question है, question number 4, देखो दो पेज़ पे दो अलग provision दिये गए, एक page पे दिया गया है, मतलब जो two and outside का provision है, उसमें second page पे दिया गया है, कि roll back आप नहीं कर सकते हो, अगर tribunal ने अपने end पे order dispose off कर दिया, और third page पे लिखा गया है, कि अगर आपकी appeal tribunal में pending है, तो आप roll back नहीं कर सकते हो, अगर आपकी appeal tribunal में pending है, तो आपको जाकर, tribunal में जाकर, वो अपील को withdraw करना आपड़ेगा, तो यहाँ पर सबसे पहले CBDDD से पूछा गया, क्याए second page और third page के provision में कोई mismatch है, तो CBDDD ने बोला कोई भी mismatch नहीं है, एक जगे बोला गया है, कि अगर tribunal अ पास and order disposing of such appeal, अगर tribunal ने अपने end पे order को dispose of कर दिया, तो आप rollback नहीं कर सकते हो, अब इसका मतलब क्या, अब इसका मतलब यह है कि अगर tribunal ने खुद ने अपने end पे matter disposed of कर दिया, खुद ने, मेरे बहुर्ण को सुनना आगा, त्राइब ने खुद ने अपने end पे matter disposed of तो ये खुद के end पे कर दिया, या ट्राइबिनल दूसरी चीज़ करता है, कि खुद के end पे नहीं करता है, direct back करता है, remind back करता है case A.O. को, तो यहाँ पर क्या बूलागे, अगर ट्राइबिनल खुद dispose of कर देगा, तो फिर आप rollback का रास्ता बंज हो जाएगा, इसका मतलब, अगर ट्राइबिनल A.O. को remind back करेगा, तो आप rollback के लिए जा सकते हो, ये भाशन दिया गया, इस particular page के ओपर, बहुती important और बहुती intelligent question है, next question, question number 5, one of the condition of rollback is, हरे conditions पर अपन के आगर एक question उठा रहे है, severity इसको clarify कर रहा है, और कुछ नहीं, one of the condition of rollback is, ये rollback is not applicable, अगर rollback कर के आपकी income घड जाती है, या loss बर जाती है, कितने से घड जाती है, आपने जितना ITR में डेक्लेर किया, उससे भी घड जाती है, तो आपके rollback आप लिके बनी होगा, मिसाल के तरबर आपने ITR में income 100 रुपीस डेक्लेर की ती, अब roll, उसके बाद TPO ने उसको बढ़ा कर 120 र करके वो 90 रुपीस हो रहा है, लेकिन अगर आप accept करते हो कि नहीं 90 रुपी रहने दो, तो आप पे ये rollback applicable होगा, because then you are saying that we don't want the income to be lower than the income declared in the return, return से कम income हमको नहीं दिखाना है, क्योंकि हमको rollback का फायदा होगाना है, तो हम आपको rollback का benefit लेक्र रहेंगे, सुन लो, आपने सा इससे बोलतो कि रहें 100 duties पे income दिखा दो, rollback apply करतो, as simple as that, check कर लो, next, सबसे आखरी में जो rule था ना, सबसे आखरी पेच पेच पर last rule था, उसमें बोलाता कि अगर उपर के rule का, rule 10 RA का effect नहीं दे पाओगे, तो agreement cancel हो जागा, अब सवाल हो रहा है, उसमें क्या दिया गया था, क आपको ITR बरना पड़ेगा, modified return बरना पड़ेगा, आपको tax बरना पड़ेगा, additional tax हर साल का, आपको appeal अगर फाइल किया था, तो अगर आपको appeal फाइल किया था, pending appeal है, तो pending appeal विड्रॉग करना पड़ेगा, वो सब चीज थी, अब यहाँ पर सवाल हो रहा है, चार साल में से, agreement is not for a one or two year, it is for a block of four years, और अपने अगर कोई भी condition violet, अगर एक साल के लिए भी किया, तो आपका चार साल का agreement, violet हो जाएगा, और agreement पूरा cancel हो जाएगा, चेक कर लो, next question, question number seven, question number seven में दो question है, पहला question, अगर आप जिस सालों के लिए rollback करने जा रहे हो, अगर उन years का map already pending है, map मतलब अगर mutual agreement procedure कुछ CBDT और सामने अली authorities आपस में decide कर दिए, अगर उनी मुद्दों पर, same मुद्दे पर map proceeding pending है, तो क्या मुझे map proceedings लेना चाहिए, या मुझे rollback provision ले pending है, मतलब खताम नी होया, pending है, तो फिर आपके बाद option है, या तो आप map के ले जाओ, या तो आप rollback के ले जाओ, आप दोनों ही ले सकते हो, अच्छा, दूसरा सवाल यहां पर यह है, कि अगर map proceeding मेरा already conclude हो चुका है, खतम हो चुका है map proceeding, तो क्या मेरा rollback के ले जा सकता हो, या तो arm 악овать का manner बताएगा, सब rule 4 क्या बता है, बता है बता है कि manner से मोना चाहिए, अब sub rule 1 बमूलता है, amount भी बता सकता है, manner भी बता सकता है, मानर भी बता सकते है, सब right 4 बमूलता है कि manner से मोना चाहिए, इसका मतलब कि amount अलग हो सकता है, तो यहाँ पा Sobags MP delete ने बोला amount हो गया तो नहीं चलेगा और फिर comparability analysis अलग हो गया तो नहीं चलेगा arms land price में difference आज जाएगा तो चलेगा that is all fine वो चलता है ठीक है अगला question question number 9 क्या यहाँ पर भी rollback years के लिए कोई compliance audit होगा क्या यहाँ पर भी critical assumptions अससी fulfill कर रहा है के नहीं कर रहा है वो चक किया जाएगा देखो यहाँ पर ना थोड़ा सा अलगसी ने क्योंकि आप past years के लिए कर रहे हो future years के लिए नहीं कर रहे हो future years के लिए कर रहा हो तो compliance audit audit का concept आता है past years के लिए क्या past years तो चला गया आपने देख लिए आप उसमें क्या हुआ है आपको past के बारे में तो पताईए तो past के बारे में जब आपको पता है तो जब आपने rollback agreement एंटर किया होगा तो सब आपके सामने ही था ना question number 10 क्या assessi का rollback provision के लिए application देने के बाद withdraw कर सकता है the answer is yes withdraw कर सकता है ठीक है अगर वह application देदेगा तो withdraw कर देगा लेकिन withdraw करेगा तो उसको fees refund नहीं होगी यह ची दिमाग पर ना जैसे आपके अपके application देते हो फिर withdraw कर सकते हो और withdraw करोगे तो आपने जो fees भरी थी वो refund नहीं होगी यहाँ पर भी 5 लागर पर refund नहीं हो और दूसरा क्या assessi सिर्फ rollback के लिए जा सकता है बिना future years के लिए गुवर्मनन ने मना कर दिया बोला कि बिना future years के लिए बिना APA के लिए rollback possible ही न सवाल यह उट रहा है कि आपने already अगर future years के लिए agreement कर लिया है और उसके बाद आप जाकते हो कि बाई चलो APA भी कर लेते हैं तो फिर आप क्या नया agreement करोगे rollback के लिए आपने APA already कर लिया है future years के लिए agreement already कर लिया है और एक दो साल बाद आप आप जाद रही चलो rollback भी करत करना APA के agreement के अंदर प्रपोस एक one of the proposed point in the agreement of APA फरस अचारपक पे पीछे जाकर चेक करना जब हम लोग APA का discussion कर रहे थे one of the point over here is was that कि उसमे rollback के बार में भी लिखा हो सकता है दिखना आपको दिखा देता हूँ भी दिख रहा है terms of agreement में rollback के बार में भी लिखा हो सकता है I hope it is clear to you यह था question number 11 question number 12 आप effect कैसे दोगे rollback provision का आपको modified return बरना पड़ेगा किस के साथ जब future years का आप APA बर रहे हो तो future years का जब modified return बर रहे हो तो past year का modified return भी साथ में बरने का ऐसा rule 10 आरे में दिया है लेकिन सवाल यह उठ रहा है अगर आपने future years का agreement already भर दिया है और future years का modified return already भर दिया है और past year के लिए 2-3 साल बाद जाग रहे हो तो फिर आप 3 मैने का time limit कैसे count करोगे तो उस case में 3 months will be counted from the end of the month in which the revised APA is sign check करो जब से revised APA sign होगा तक है लास्ट दो question are on similar lines लेकिन बहुत जाथ important question है कि अगर merger हो जाता है तो फिर क्या rollback का मौका मिलेगा कर नहीं मिलेगा तो डॉर्में ने बहुत simple rule है इसके अंदर logic बहुत simple है जो applicant ने future years के लिए application दिया था वोई applicant rollback कर सकता है जो applicant ने future years के लिए application दिया तो अससी अभी भी है तो अससी A रोलback कर वा सकता है क्योंके अभी भी है अब एक ससी A है A है एक ससी B है एक company A कंपनी B है और company A और B मिलकर मांच होके company C बनते है अब C application देता है अब अगर C application देता है तो A और B rollback नहीं करवा सकते है क्योंके applicant A और B नहीं है applicant C है और C का कोई पास नहीं है क्योंके C अभी बना है तो rollback existing company को पिछले सालों के लिए भी मिलेगा और future address के लिए तो मिल नहीं वाला ठीक है अगर दो देश के विश में लफड़े होते है विध रिस्पेक्ट टू टैक्स तो उसको हम कैसे रिजॉल करेंगे यहां का अससी वहां की tax authority से दुखी होगा तो हम उसको कैसे रिजॉल करेंगे तो उसके लिए आर्टिकल 25 के अंदर पारा 1, पारा 2, पारा 3 डाला गया है पारा 1 & 2 में क्या होता है पारा 1 & 2 में अससी इनिशेट करता है एक प्रोसीडिंग जिसमें अससी को लगता है टैक्स पेर को लगता है कि यह सामने आली tax authority इस treaty के इसाब से मेरा treatment नहीं कर दिए तगर अससी को नहीं कर सकते है और foreign country से बात करो फिर foreign country क्या करेगी उसको solve करने की कोशिश करेगी Indian economy के साथ मतलब foreign की competent authority और India की competent authority दोनों मिलकर बैट के बात करेंगे और दोनों decide करने की कोशिश करेंगे exactly अब इस particular case में क्या करना से ही ठीक है यह हो गया एक way of solving in article 25 दूसरा article 25 क्या बात कर रही है कोई paragraph समझे में दिक्कत आ रही है कोई paragraph के interpretation में दिक्कत आ रही है कोई term का definition समझ नहीं आ रहा है तो दोनों देश की tax authority एक दूसरे से बात करके उसके interpretation उसके application को क्या कर सकती है simplify कर सकती है और consistent बना सकती है तीसरा एक और चीज़ है जंडरनी जो DTAA के अंदर relief मिलता ना article 23 के अंदर मिलता है आपको exemption method में relief मिलता है या credit method में relief मिलता है यह दोनों जो relief दी गई है न DTAA में यह दोनों के दोनो relief कान खोल के सुनो यह गी गई है only in case of jurisdical taxation jurisdical double taxation के बारे में दी गई है economic double taxation के relief generally DTAA है नहीं देता है Sir what is Jurisdical double taxation? Jurisdical double taxation means when the same income is taxed twice in the same hands into different countries एक ही बंदे के हाप में एक ही इंकम दो बाह tax हो रही है दो अलग देशों में वह है Jurisdical double taxation और economic double taxation क्या होता है? When same income is getting taxed twice not in same hands but in two different hands but in two different countries तो हातों का परक है Jurisdical double taxation में एक ही बंदे के हाप में दो बाह tax हो रही है और economic double taxation में एक ही बंदे के हाप में दो बंदे के हाप में नियए on resident basis और economic double taxation का मैंने example दिया था कि एक company है वो आपको dividend देती है तो dividend distribution पर tax लगेगा और सामने shareholder के हाथ में भी tax लग सकता है ठीक है यह है economic double taxation now the problem और गयर इस जो DT double होता है न वो generally article 23 के अंदर सिर्फ और सिफ juristical double taxation के बारे में relief देता है exemption method और credit method economic double taxation के बारे में नीदेता है तो यह जो map proceeding है यह आपको economic double taxation के बारे में भी क्या देती है benefit देने की कोशिश करती है ठीक है तो यह सारा भाशन यहांप लिखा गया है economic double taxation क्या होता है jurisdictional double taxation क्या होता है यह map proceeding पहला case तो सरसी specific case उठाएगा दूसरा case उनका interpretation के वज़े से अगर दूसरे से बात करना चाते और तीसरा case not covered in that is in respect of what? Elimination of double taxation because of all economic double taxation. यह सारी बात है जो मैंने आपको आपको दो मिनेट पर बोली वह सारे पहले पेश पर covered है. Now, अगर आप दुख्यों किस से? सामने अली देश की tax authority से. तो आप सामने अली देश की tax authority को नहीं, अपने देश की tax authority को बोलो. वो लो उसको solve करने की कुशिश कर देंगे. अगर unilateralis solve कर लिए तो बहुत अच्छी बात है और अगर नहीं solve कर पा है तो सामने अली देश की tax authority से फिर consultation लेना पड़ेगा, ठीके? अब मैप में steps क्या होगे? जब आप मैप proceeding के ले जाओगे तो steps क्या होगे? सबसे आप पहले आपको क्या पढ़ना पड़ेगा as an SEC, brief facts और background देना पड़ेगा कि आपका case exactly क्या है? फिर इंडिया के अंडर Indian revenue authorities का, मतलब इंडिया की income tax authority का क्या contention है? फिर आपका कितना tax आने वाला है by virtue of this particular adjustment, फिर आपको सिर्फ एक एक country का data देना पड़ेगा, आपको अगर चार country से दुखी हो तो सबका एक साथ मत दे दो, क्योंके government of India को सामने चार अलग देशों से, चार अलग matter पे, चार अलग matter पे, चार अलग तरीकी से बात करना प्रस, इंडिया में अगर आपके favor में आपके आगे हैं, जो भी है, कोई judicial decision से, Supreme Court, High Court के अगर कोई decision से, तो वो सब भी आपको देना पड़ेगा यहाँ पा, ठीके, एक बार चेक कर लो, फिर आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, और बात करते हैं, कि इंडिया के अंद इंडिया के बारे में बोला है, ठीके, अगर इंडिया के बंदे के साथ, अगर उके में कुछ गलत होता है, तो उस प्रोसीडिंग के बारे में, इंडिया कैसे बोल सकती है, उस प्रोसीडिंग के बारे में, तो उस प्रोसीडिंग के बारे में, तो उस प्रोसीडिंग के ब तो पहला वाला point क्या बोलता है कि अगर कोई इंडिया का resident foreign tax authority से दुखी है तो वो क्या करेगा foreign tax authority को जाकर नहीं बोलने हाला है वो इंडिया की competent authority को जाकर बोलेगा इंडिया की competent authority पहरे unilaterally solve करेगी और फिर बाद में unilaterally solve नहीं होता है तो foreign tax authority से बात करेगी बस point number one इतने पर खतम हो जाता है point number two से लेकर enter सब कुछ foreign के बंदे को जो इंडिया में दिक्कत हो रही है कि बोला इसका matter solve करो अब इंडिया की competent authority की मजी accept करना accept करेंगे reject करेंगे accept करेंगे बहुत अच्छी बात है matter आगे बड़ेगा reject करेंगे बोलेंगे नहीं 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 पर close हो जाएगा एक बार accept कर लिया तो फिर इंकम tax authority से अससी से और उसके authorized representative से documents लगाएगी कि इसका case पढ़ना है ये UKS authority ने बोलाएगी ये बंदे के साथ गलत हो रहा इसका case पढ़ो तो इंडिया की competent authority है वो income tax authority को बोलेगी बाई क्या किया आपने क्या action लिया इसके against बता हो हमको वो सब detail देना पड़ेगा ठीक है और ये लोग solve करने की कोशिश करें अचिए just like advance pricing agreement और rollback provision के अंदर जो provision था exactly वैसा ही resolution एक बार हो जाएगा उसके बाद में resolution अब लोग assasi के साथ writing में क्या करेंगे share भी कर लेंगे ठीक है don't worry about it अब एक बार resolution assasi को communicate कर दिया अब assasi की क्या जिमेदा दिया assasi उसको accept भी कर सकता है reject भी कर सकता है जो भी करना उसको 30 days के अंदर करना पड़ेगा of the communication of the resolution जैसे उसको resolution मिला 30 दिन के अंदर assasi की अभी मर्जी उसको accept करना accept करेगा reject करना reject करेगा ठीक है साथ-साथ नगर assasi ने अल्रेडी पिछले सालों की कोई appeal करके रखी है ठीक है जिसके लिए वो appeal करके रखा है तो उस appeal को भी उसको क्या करना पड़ेगा उस appeal को भी उसको withdraw करना पड़ेगा ठीक है उसके बाद में competent authority अगर assasi ने accept कर लिया accept कर लिया गया I agree with the resolution ठीक है तो competent authority वो resolution प्लस approve of withdrawal of appeal वो सब कुछ चो भी है वो किसको देदेगी वो forward कर देगी प्रिंसिपल डिरेक्टर जनरल डिरेक्टर जनरल प्रिंसिपल डिरेक्टर जनरल या प्रिंसिपल चीफ कमिशन चीफ कमिशन इस सब को forward कर देगी और वो सब ल from the end of the month in with the communication was received उसके बाद Assasi को इमानदारी से जो भी उसको extra tax आ रहा है वो बरना पड़ेगा साथ-साथ में अजर Assasi ने कोई AO ने कोई appeal किया था अपनी तरफ से तो AO भी अपनी तरफ से appeal withdraw करेगा चेक कर लो बराबर से ठीक है उसके बाद ये बाला order जो बनाया है यह बापर जो एक मेंने में order पास किया ना वो मैंने इस पर class में भी जादा बात नहीं किया था और यहां पर भी मैं उस पर जादा बात नहीं करा हूं section 93 यह कभी आज तक आया नहीं इसले इस पर बात नहीं करें और यह redundant हो चुका है mostly आज की तारिक में ठीक है ना अगला provision important है छोड़ा सब provision लेकिन इंपॉर्टन है N.J N.J.A. N.J.A. का मतलब क्या होता है full form क्या होता है N.J.A. का full form है Notified Jurisditional Area Sir Notified Jurisditional Area मतलब क्या मतलब गवर्मन ने कुछ देशों को बोलाए कि हम ऐसा declare कर देंगे as Notified Jurisditional Area कि हम हमारे देश के लोगों को बोलेंगे कि ऐसे नालायल देशों के साथ आप transactions मत एंटर करो अगर तो एंटर करोगे तो हम आपके ओपर भयांकर प्रोविशन लगा देगे Sir क्यूं लेकिन Sir क्यूं क्यूं क्यूंकि वो देश हमारे साथ कोई information exchange नहीं करते हम उनसे जब भी को information मांगते तो और एक्सेंग नहीं करते there is no effective exchange of information between India and that country so that country can be declared as what N.J. government उस देश को N.J. declare कर सकती ह चलो अची बात है तो N.J. declare करने हैं प्राइडिरिया समझ लो गॉर्मेंट सिर्फ उसी देश को N.J. declare करेगी जिसके साथ हमारा effective exchange of information agreement नहीं है जिसके साथ हमारा effective exchange of information agreement है उसको गॉर्मेंट N.J. declare नहीं करेगी अब N.J. के साथ अगर इंडिया का कोई बंदा transaction करता है तो ने किसी को N.J. declare किया है हाँ गॉर्मेंट ने सिर्फ एक territory को N.J. declare किया था 2013 में टाइडिया साइपरस वह भी territory को गॉर्मेंट ने एंजे के definition से खीच कर भाहाँ निकाल दिया लेकिन अभी आज की तारिक में इंडिया ने किसी भी देश या territory को N.J. declare नहीं किया है सिर्फ एक टेरिक टेरिक को टेरिक लेकिया था वह साइपरस थी उसको भी गुर्मेंट ने खीच लिया ठीक है चलो ठीक है अगर इदर इदर इस लाक ओफ एक्शेंज ऑफ इंफॉर्मेशन गॉर्मेंट नोटिफाय डाइड कंट्री और टेरिक अजे अब एक बार एक डेश एज लोगेड़ने मुझे máximo वहां आइगानये ओन की। यहां लिखा हूँ अगर कोई बंदा एंजेज का रेजिटेटे न तो वह पर्सेल, अगर को एंटीटीडिये का ओधर वह एंग्ये में आन्जा भी एंग्जेए रेव्णिक कोई वह आँपने अनौर्फेंट तो वो भी NGA में located माना जाएगा तो NGA में ये तीन लोग आते हैं यहाँ पर लिखे गए एक बार government ने किसी देश को NGA डिकलर कर दिया अब इंडिया में बैटे बैटे अगर आप उसके साथ कोई transaction करते हो तो government बोलते है कि आप और वो सामने वाला NPD is deemed to be a source in enterprise प्लस अगर आप बहुत सारे डिस्टिक्शन दा ले प्लस अगर आप वहाँ से कुछ लोन लेते हो और कुछ पेमेंट करते हो interest का तो आपको CBD को power देना पड़ेगा कि CBD उस financial institution से अगर चाहे तो questions बूच सकती है कि यह पैसा कहां से आया क्या आया ने तो आपको deduction नहीं मिलेगा प्लस interest का deduction आप्लेंट प्राइस पे मिलेगा उससे जादा नहीं मिलेगा भले आप दोनों associated नहीं हो तो भी हम दीन तो भी associated है एंजे वाले लोगों के साथ transaction किया ना ट्रांसर पाइजिंग लग गया प्लस आपको कुछ और documents information देने पड़ेंगे वहां से कुछ पैसा आया तो आपको information देना पड़ेगा वहां के लोगों को अगर आप payment कर रहे हो तो TDS भी देखो बहुत हाई rates पे जो भी rates income tax law में दिये गए वो प्लस rates in 4 जो finance act के अंदर rates दिये रहते प्लस 30% विच्छे वर इस higher पे TDS कातना पड़ेगा तो सर अगर मैं सामने वाले बंदे को royalty पे कर रहा हूँ तो भी आप 30% पे TDS कातोगे और फिर सामने वाले को क्या बोलने का बहुत अच्छे से सुन लो यो बहूँ वह फेमस कोशन है इन्चीटूट का तो आप TDS तो 30 पी कातोगे लेकिन अगर ड्ट रखले में का है कि royalty is taxable एर FTS is taxable ए 5% between this country and that country तो फिर सामने आले को बलो ITR bar ITR bar के income disclose कर और फिर income का refund ले ले और फिर उसमें 5% tax दिखा के 25% का refund ले ले यह बाचन यहाँ पर दिया गया और यह example यहाँ पर नीचे दिया गया है पूरा पूरा बराबर से देख लेगा ठीक है clear है तो यह है आपका NJ का provision important provision example है one last thing for the day and this will complete our first chapter का comprehensive revision comprehensive, बहुत comprehensive revision है ऐसा revision पूरे इंडिया में आपको कही नहीं मिलेगा एक guarantee के साथ बोलता हूँ मैं paper 6 के लिए ठीक है और paper 7 के लिए आप यूज़ कर सकते हो वैसे paper 7 के लिए ने अलग से revision बनाया हो transfer pricing का non-resident का बढ़ सिल यह भी use कर सकते हो आपको दिक्कत नहीं ठीक है now limitation of interest, deduction in certain cases, यह क्या है यह government ने आपको बुलाई कि आप बहुत ज़्यादा loan मत लो भास है अगर loan लोगे तो हम आपके interest को limit कर देगी यह क्यों बुलाई, क्यों शॉक आया government को गौर्मन को शॉक इसलिए आया क्योंकि है, अपर action plan 4 of BEPS ने recommend किया है BEPS project जो है na OECD का जो 2015 में आया था October उसके action plan 4 ने recommend किया है क्या recommend किया है, कि बाई ज़्यादा loan ले रहे हो तो interest को limit कर दो, कितने पर limit करो, किस के लिए applicable है क्या है, so on and so forth तो पहले इस section की applicability समझते borrower कौन होना चाहिए, वो सुन लो borrower या तो Indian company, सिर्फ Indian company के लिए provision है, या तो अगर foreign company का इंडिया में permanent establishment है, तो ही ये provision applicable है, ये borrower है borrower या तो Indian company, या foreign company का इंडिया में permanent establishment, ठीक है लेंडर कौन होना चाहिए, लेंडर team के समझते हो सकते पहला, अग non-resident मेरा associate enterprise, वो lender, अगर मुझे loan देता है मैं उसको interest देता हूँ, तो वो cover है, दूसरा को third party मुझे loan देता है और मेरा non-resident associate enterprise उसको guarantee देता है, और मैं third party को पांच करोड देता है, मतलब matching deposit देता है there is a matching deposit और मुझे loan के तर प्यारा है तो वो भी interest में cover हो जाएगा 94B में अचा, third party में अगर उसको 10 करोड दिया और उसने मुझे 5 करोड दिया, तो उसमें 2 view institute का institute बोलता है, आदा तो match होता है ना अधा interest disallow करो, और एक view institute ये लेता है कि कुछ match नहीं हो रहा है, 10 और 5 is not matching it's not exactly matching, तो ignore करो ये दोना view है, जेकर पांच दिया और यहां पांच आया, तो पूरा interest cover होगा 94B में 10 दिया और पांच दिया 10 उदर से deposit हो आओ, मेरे तक 5 आता है अब एक case यहां पर नहीं cover है, कि अग्या non-resident का इंडिया में P.E. है और वो एक banking business है, और वो अगर आपको loan देता है और आप उसको interest देता है, तो non-resident का इंडिया में P.E. है, वो banking business में involved है वो banking business वाल आपको loan देता है, आप उसको interest दे करते हो, तो वो 94B में cover दी होगा, ठीके साथ-साथ, 94B में threshold है, कितना एक करोर से जादा पूरे साल में interest दे करोगे, तो ही 94B में cover है, ने तो नहीं cover है, ठीके, पूरे साल का interest amount has to be exceeding 1 crore, plus that should be deductible under the P.E. अगर वो PGP में deductible नी है, तो वो और जो भी differential amount है, point number 1, point number 2, जितना भी associate entity को payment किया, point number 2, तो पहले EBITDA का 30% निकालो, compare with total interest, differential amount, point number one, second, association entity को जो interest payable है, मतलब जितना deductible है, वो point number 2, whichever is less, अब point number 1 में भी 2 view है, point number 1 में 30% of EBITDA निकालके, आप total interest से भी compare कर सकते हो, ये एक view है, और point number entity को जो interest payable किया, उससे भी compare कर सकते हो, और दूसरा view है, जो नीचे लिखाएंची तो, don't know view में से कोई भी एक view से आप answer solve कर सकते हो, exam में, government की तरफ से कोई clarification नहीं आया, कि कौन सा सही है, कौन सा गलत है, government सोर ये, पता नहीं क्या कर रही है, and last but not least, जितना भी interest दिसला हो रहा है, don't worry, वो आपको carry forward करने मिलेगा, और आपको अगले सालों में, आपकी income के against, PGP, कोई भी PGP income के against, set off करने मिलेगा, subject to the limits mentioned है, 94B, 94B के limit के हसाब से, मतलब अगले साल की total interest में add होगा, फिट 30% of EBITा होसम में calculation करना परेगा, और आपको 8 साल के carry forward करके set off करने मिल जाएगा, last but not least, sorry, एक और point यहाँ पर maxing है, अगर borrower, banking और insurance company है, तो यह section applicable नहीं है, check कर लो, borrower अगर banking और insurance company है, तो यह section applicable नहीं है, ठीक है, तो यह section applicable नहीं है, और दूसरा अलपान मैंने आपको पहले बोल गया, तो नौन-President का इंडिया में PEA है, और वो banking business में involved है, वो आपको लोन देता है, आपको इसको interest देते हो, तो भी यह section applicable नहीं है, ठीक है, so this is what the first topic is all about, यह आपका पहला topic है, with respect to the revision of paper 6C, so let us start with the revision of our first chapter in the international taxation that is non-resident, तो सबसे पहले यहाँ पर आपको क्या बात करना है, there are two basis of taxation, one is residence-based taxation and another is source-based taxation, residence-based taxation में क्या होता है, अगर आप इंडिया के resident है, तो आपको इंडिया में tax बना पड़ेगा, source-based में क्या होता है, अगर income इंडिया में accrue होई है, deem to accrue होई है, receive होई है, deem to receive होई है, तो आपको इंडिया में tax बना पड़ेगा, otherwise इंडिया में tax बने की जरूरत नहीं है, फिर यहाँ पर आपको कुछ important definitions है, जिसमें सबसे पहले assessi का definition है, assessi का मतलब क्या होता है, जो भी बन्दा deemed to be assessi है, जैसे कोई representative assessi है, किसी के भी आप पे, या बन्दा assessi default है, तो वो भी assessi कहला आजाएगा, ठीके, तो यह सब basic definition है, इतना ज़्यादा important नहीं exam के अंदर, person का definition है, यहाँ पर मैंने आपको बला था, person के अंदर, company, firm के अंदर, LLP भी आ जाएगा, और फिर बागी सब, trust, बाश, cooperative society, यह सब कुछ, last वाले point के अंदर cover हो जाएगा, बागी individual, HOF, company के अंदर, सारी companies आजाएगी, domestic company, foreign company, Indian company, ठीके, assessment यह बहुत simple है, एक बारा मैने का period है, जो previous year के बाद में रखना, अच्छा, अगर आप इस साल कोई नया source of income कमाते हो लेकि, like HP, IFOS, CG, या salary, तो फिर आपका previous year will start from the date of what the source of income comes into existence, उसके बाद domestic company का मतलब क्या है, दो किसम की company, हमेशा domestic company, एक, Indian company, हमेशा domestic company, एक, जो Indian company नहीं है, तो भी domestic company बन सकती है, अगर वो इंडिया में income कमाती है, और उसने prescribed management किया है, including for payment of preference dividend, including the for payment of preference dividend और equity dividend as the case में भी, foreign company कौन होती है, वो company जो domestic नहीं है, ये निए कि foreign company वो होती है, जो Indian नहीं है, जो domestic नहीं हो, foreign company बन जाएगी, उसके बाद इंडिया का definition है, इतना सथा important नहीं है, liable to tax जो है, वो आपको काम आएगा कहाँ पर, आगे residential status के अंदर, लेकिन यहाँ पर बोल देता हूँ, liable to tax का मतलब ये है, कि foreign country में आपको tax लगता है, तो वो भी liable है, और अगर tax लगता है, लेकिन वो exempt है किसी कानून के अंदर, तो वो भी liable to tax माना जाएगा, ठीके, उसके बाद resident का मतलब क्या होता है, जो section 6 के अंदर, non-resident का मतलब क्या होता है, जो section 6 के अंदर, resident नहीं है, वो non-resident है, लेकिन कि तीन section income tax law में, like section 92B, 93 and 168, इन तीन section के अंदर, government ने क्या बुला है, वो भी resident माना जाएगा, sorry, ये तीन sections के अंदर, जो ordinary resident है, सिर्फ वो ही resident माना जाएगा, जो not ordinary resident है, वो resident नहीं माना जाएगा, वो non-resident माना जाएगा, उसके बाद आपर transfer का definition है, जो आपने capital gains के revise करने लाएग, इसमें सिर्फ इतना देखना जरूरी है, कि foreign company का tax rate क्या है, 40 तक का, और अगर 1 करोर से जाधा total income है, तो 2% surcharge है, 10 करोर से जाधा income है, तो फिर कितना surcharge है, 5% surcharge है, 4% से है, समेशा लगेगा, marginal relief का concept, यहाँ पर भी applicable होगा, उसके बाद में, individual के tax rates के बारे मे नहीं taxable हो जाती है, assessment year में taxable नहीं होती है, उसके बाद हम लोग residential status पर आते है, सबसे बले individual इंडिया में कब resident बनेगा, जब वो इंडिया में पहले 182 days के लिए रहता है, तो बन जाएगा, या तो current year में 60 days और पिछले 4 साल में 365 days रहता है, तो भी वो इंडिया का क्या बन resident बन जाएगा, ठीक है, अब क्या ये बंदर ordinary resident भी हो सकता है, हो सकता है, ordinary resident वो कब बनेगा, जब पिछले 10 में से कोई भी 2 साल में resident है तो और पिछले 7 साल में वो इंडिया में कम से कम 730 days के लिए रहेगा, तो भी वो resident बन जाएगा, ठीक है, ordinary resident बन जाएगा, ये दोनों condition fulfill होगा तो, उसके बाग कुछ assessies है, जिनके लिए, सिर्फ और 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 सिर्फ condition number one applicable है, अब वो खुशनसीब assessy कौन है, सबसे पहले, अगर Indian citizen, India छोड़ कर जाता है, employment के लिए, और as a crew member of Indianship के लिए, तो वो क्या माना जाएगा उसके लिए से 182 days का criteria applicable है अगर business के लिए जाता है तो उसके लिए ये criteria applicable नहीं है उसके लिए फिर दोनों condition check करना पड़ेगा उसके बाद अगर Indian citizen तो sir क्या ये बंदा भी ordinary not ordinary हो सकता है दोनों हो सकता है उसके बाद next sir Indian citizen और person of Indian origin अगर India में वापस आता क्या है अससी खुद या उसके माबाप या उसके दादा दादी नाना नानी चारों में से कोई भी undivided India में पैदा होना चाइए undivided India में पैदा होने का मतलब क्या आता है मैंने आपको class में बुलाता आपको पूछा आता मैंना है तो आप लोगों ने इसमें mistake कर दिया था ठ इंडियन सोर्सेस में वो income भी आ जाएगी जिसमें business and profession इंडिया में setup है बाहर कर रहे हो business और control इंडिया से हो रहा है वो भी Indian source मानी जाएगी बले इंकम बाहर अकुर हो रही लेकिन setup इंडिया में control इंडिया से हो रहा है तो वो भी Indian sources मानी जाएगी अगर कोई Indian person of Indian origin और Indian citizen इंडिया में visit के लिए आता है और वो इंडिया में 120 दिन से लेकर 181 days रह जाता है और पिछले 4 साल में 365 days रह जाता है और उसकी पंदर लाक रोपर से ज्यादा की income है तो वो हमेशा resident and not ordinary resident मानेगा हमेशा not ordinary माना जाएगा ठीक है उसके बाद जो Indian citizen है जो ship में जाता है as a crew member of friendship अगर वो इंडिया छोड़का जा रहा है तो उसका number of days कैसे count होगा उसके लिए government ने क्या बनाया rule 126 rule 126 में क्या बोला है कि जिस दिन continuous discharge certificate में sign in वा है और जिस दिन continuous discharge certificate में sign off हो है वो period उतना period 365 days में से exclude करतो balance period माना जाएगा वो इंडिया में है और इसका voyage कैसा होना चाहिए? eligible voyage का मतलब क्या होना चाहिए? यह तो origination इंडिया से होना चाहिए या destination इंडिया में होना चाहिए अगर इंडिया से शुरू होता है और भाहर से शुरू होता है तो इंडिया में आना चाहिए, इंडिया के इंडिया में घुमेगा, तो यह provision applicable नहीं है, उसके बाद deemed resident का concept क्या है, यह सिर्फ और सिर्फ इंडियन citizens के लिए applicable है, वो भी कब applicable है, जब उनकी इंडियन sources से इंकम 15 लाक रुपे से जाधा है, और they are not liable to tax in any other country, by reason of his domicile residence और any other criteria of similar nature, not by reason of his source, residence के वज़े से किसी और देश में taxable नहीं है, तो इंडिया में deem resident नहीं है, तो इंडिया में deem resident बन जाएगा, ऐसा concept नहीं है, ठीके, then comes, यहाँ पर ordinary resident का concept है, और यह वाला बं इंडा भी ordinary resident नहीं बन सकता है, तो यह दोनों amendment जो 15 लाक वाले है, वो दोनों अससी resident तो बनेंगे, लेकिन वो हमेशा और हमेशा कैसे resident बनेंगे, not ordinary resident, उसके बाद, we move on to the residential status of what, of HOF, HOF और firm और AOP, VOI, यह लोग सब resident बनेंगे, जब control and management is holy in India, और control and management is partly in India, तो यह लोग non resident company है, जब control and management is holy outside India, ठीक है, उसके बाद, क्या यह लोग भी ordinary बन सकते है, हाँ, सिर्फ HOF ordinary बन सकता है, अगर करता दो, additional condition फुल्फिल करता है, तो, उसके बाद यहाँ पर control and management इस सब पर भाशन है, then we came to the discussion of resident of company, company कब resident बनेंगे, Indian company हमेशा resident, और अगर Indian company छोड़ कर किसी और company को भी resident बनाना है, तो उसका poem in that year should be in India, poem मतलब क्या, it means a place where the control, it's a place where the key management and commercial decisions are taken in substance, एक ऐसी जगा, जहाँ पर बैट कर company अपने key management और commercial decisions लेती है, day to day business activity के decisions ली, commercial decision, लेकिन इसको और जार detail में government ने decide करने के लिए, क्या लाया, CBD का circular, circular के अंदर government ने सारी companies को दो category में divide किया ह एक A-B-O-I, अगर उसका active business outside India है, प्लस उसने एक और condition फुल्फिल किया, तो उसका poem भारे, poem भारे को non-descendant और active business outside India नहीं है, तो some guiding principles are given later on, तो सबसे पहले, active business outside India है, तो उसके लिए क्या condition फुल्फिल करना है, सबसे पहले, उसकी passive income should not, is not more than 50% of total income, मतलब उसकी passive income should be what, less than equal to 50% of total income, अब passive income में दो सिसन की income आती है, पहली income क्या, अगर कोई income, associate enterprise से खरीद कर, associate enterprise को बेचने पर, जो income कमाएगा, खरीदने का भी associate से, बेचने का भी associate से, तो उससे जो income कमाएगा, वो income मानी जाएगी passive income, ठीक है, second, rent, royalty, interest, dividend, capital gains, यह associate से कमाएगा, non associate से उससे फरक नहीं income ही मानी जाएगी, साथ-साथ में, banking industry के लिए, जो interest है, वो हमेशा क्या माना जाएगा, active income, वो passive income नहीं मानी जाएगी, total income कैसे निकालने का, वो foreign country के tax loss के हिसाब से, tax loss नहीं है, तो उनके accounting loss के हिसाब से, अच्छा, second condition, less than 50% of total assets are situated in India, अब total assets कैसे निकालने का, sir, total assets, देख criteria होगा, अगर आप individual assets maintain करते हो, तो उसका average ले लो tax purpose के हिसाब से, अगर block of assets maintain करते हो, तो उसका average ले लो tax purpose के हिसाब से, और बाकी जो other than depreciable assets है, उसके लिए आप value of books up accounts ले लो, ठीके, third, less than 50% of the employees are situated in India, और are resident in India, अब ये employee का count कैसे करने का, at the beginning of the year and at the end of the year, और इसमें, सिर् जो employee है, उनको आप payroll expense कितना दोगे, at least, less than 50% of the total expense, तो ये employee है, जो भी इंडिया में resident है, या इंडिया के situated है, उनको आप payroll expense से 50% से कम दोगे, तो ये criteria applicable है, अगर ये सारे conditions फुल्फिल कर दोगे, तो आप ABUI test pass कर दोगे, उसके बाद आपको सिर्फ एक चीज़ करना है, कि आपको majority board meetings भाहर रखना है, लेकिन सिर्फ majority board meetings भाहर रखने से कुछ नहीं होता है, board के पास power भी होना चीए, पता चल रहा है, board meeting भाहर रख रहे हो, लेकिन सारा सारा decisions इंडिया से लिया जा रहा है, कोई holding company, या जो person इंडिया में resident है, से location money, या relance industry, तो फिर बाद में ABUI test fail हो जाएगा और poem इंडिया में आ जाएगा और resident बन जाएगा, हाँ, लेकिन उसमें भी एक twist है, और एक turn है, कि अगर एक holding company, एक general policy release कर दे, like HR के लिए, like management के लिए, like finance के लिए, और सब के लिए applicable and not specific to any particular entity, तो फिर बाद में ये नहीं माना जाएगा, that board of directors does not have power, और board of directors are standing aside, then comes, कि ये सब चीज़ करने के लिए, अगर आप इसका misuse करके, अगर आप कुछ tax evasion करोगे, तो general anti-awardness rules के provision government आपके उपर apply कर सकती है, then comes what, then comes, आपको ये सब calculation करने के लिए, बहुत important point है, तो student ये exam में miss कर देते, ये सब calculation करने के लिए, आपके पास कम से कम 3 साल का data होना च अगर अगर सामने आली company, अगर follow करती है accounting period, तो फिर आप क्या करोगे, तो फिर जो accounting period इस साल खतम होता है, वो और पिछले 2 सार आपको लेना पड़ेगा, वो मैंने आपको class में लिखवाया हो, अगर company ABY test fail कर देगी, तो फिर क्या करना पड़ेगा, तो फिर second right area, that is identify the person who takes decision second, identify the place where the decision is taken, the place where the decision is taken, that is more important and not the place where decisions are implemented, और इसके बाद कुछ additional guiding principle जो यहाँ पर CBTT ने आपको दिया है, जैसे आप देखो के board of directors कहां मिलते हैं, और कहां decision लेते हैं, यह सब इतना ज़्यादा important point नहीं है, तो exam में इतना ज़्यादा focus नहीं करना, board of directors कहां मिलते हैं, कहां decision ल decision लेते हैं, उसके बाद में, executive committee को अगर board of directors ने कोई power delegate किया, तो executive committee के लोग कहां बेस दे, वो लोग कहां पर बैठते हैं, वो चेक करना पड़ेगा, location of head office, location of head office आपको चेक करना पड़ेगा, head office में भी आपको पहले है, identify करना पड़ेगा, कि company head office centralized है या decentralized है, decentralized है, तो बहु भी बैठ कर से, जैसे किसी student ने example question पुचा था, sir वो तो मैं बर्मुडा में जाकर meeting करनूँगा, तो फिर वो important नहीं है, बर्मुडा में जाकर meeting कर रहे है, director कहां recite करता है, वो important है, उसके बाद circular resolution कौन पास करने का power रखता है, और किसने initiate किया, वो चेक करो, वो बंदा जिद operational expenses, day-to-day routine operational expenses कहां लिए जारे है, वो important नहीं है, what is important is, key management and commercial decisions कहां लिए जारे, तो day-to-day routine operation expenses कौन ले रहा है, उससे मेरे को कोई लेना दना है, commercial decisions कौन ले रहा है, में कोई से लेना है, अगर यह सब कर राइड़ियास से भी आपको कोई conclusion नहीं हो रहा है, तो फिर secondary factor की तरफ बढ़िए, secondary factor में आप पता लगाए, आपका substantial activity कहां पर हो रहा है, और आप books of accounts कहां रख रहे हो, where you are keeping books of accounts, और यह सारे कर राइड़ियास के बाद में भी CBTT बोलता है, कि यह कोई guiding principle है, कोई एक fact के ओपर dependent मत रहना, कोई isolated facts पर dependent मत रहना, बहुत सारे facts एक साथ दिखना, और यहां पर isolated facts का कुछ example दिया, जैसे, just because a foreign company is owned by Indian company, that does not mean the poem is in India, just because a foreign company has a permanent establishment in India, इसका यह निए उसका poem इंडिया में, just because इसका local management इधर है, इसका मतलब यह निए उसका poem इंडिया में, just because इसकी कोई call center या service center या preparatory और auxiliary activity इंडिया में करता है, इसका मतलब यह निए उसका poem इंडिया में, यह सब guidance purpose के लिए है, यह सब snapshot approach मत follow करो, over the period, series of events आपको देखना पड़े तीन commissioner का collegium रहेगा, वो उसको approval देगा, और उस collegium को कौन बनाएगा, chief CIT बनाएगा, यह सब के बाद कुछ examples है, यहाँ पर आप देख सकते हो, जो अपने class में, DT में discuss किये थे, IDT में इतना, international tax में, हम लोग ने सब example पे इतना बात नहीं, क्योंकि बहुत चिंदी examples है, उस उसके बाद 115JS आता है, 115JS के अंदर इतना कुछ खास नहीं है, what is important is 115JS का notification, यह notification के अंदर क्या बोला गया है, कि यह जो company पहली बार इंडिया में क्या बनी है, इंडिया में पहली बार resident बनी है, because of POEM, अब उसके बहुत सारे सवाल है, पहले सवाल, क्या उसको depreciation मिलेगा नहीं मिलता है, तो फिर आप depreciation का deduction निकालो, और फिर WDV ढूंडो, वहाँ tax नहीं है, तो फिर accounting purpose के असाब से आपको WDV लेना पड़ेगा, अच्छा, अगर foreign company का इंडिया में पहली बार resident बनी, उसका जो loss है और UAD है, उसका क्या करो गया, तो उसका जो loss है, वो UAD इंडि rectify हुआ तो, तो इंडिया में भी आपको loss को rectify करना पड़ेगा, ठीक है, अच्छा, ये loss में को किसके अगें set off करने मिलेगा, सिर्फ उसी income के अगें, जो poem के वज़े से taxable हो रही है, मतलब उस income के अगें, जो इंडिया के भार अकुरू हो रही है, इंडिया के भार receive हो र मतलब उस foreign company का financial year और हमारा financial year अलग है तो, मतलब भो foreign company अगर calendar year फॉलो करती है और हम लोग अगर financial year फॉलो करती है, हम तो financial year इर भी fow Historical करेंगे, तो 21-22 हमारा financial है और ये पहला साल है जिसमें foreign company क्या बनी है resident बनी है और वो calendar year follow करती है तो आपको क्या करना पड़ेगा तो आपको देखना पड़ेगा financial है 21-22 और उसका calendar है उसके बीच का जो period है अगर वो 6 मैने से कम है तो उसको पिछले साल में add कर दो और अगर वो 6 मैने से जादा है तो उसको separate financial है और उसके पीछे के years को separate financial year मान के चलोगे बराबर ये चीज़ अपने आपर डिसकुस के थी वितन example तो आपको बीच के interim period को कौन से period को जिस साल में वो resident बना और उसका पिछला fund है उसका account पिछला accounting है बीच का period चेक करो 6 मैने से कम है जादा है 6 मैने 195 195 सारे 195 के provisions applicable करा होगे आप और 195 में जो procedure 15C ये 15C ये भी बरवाओगे और 195 के अंदर जो अगर आपको assessing officer को application देना पड़ता है for appropriate portion तो वो भी करना पड़ेगा आपको ठीक है क्या इस foreign company को हम लोग unilateral और bilateral relief देंगे ज़रूर देंगे ठीक है अगर उसने foreign country में जाके कुछ tax बरा है तो उसको हम लोग relief भी देंगे साथ साथ में अगर उसने उसकी income over the years tax है तो उसको relief भी over the years ही मिलेगा non applicability of certain other provisions कुछ और provisions आपके ओपर applicable नहीं है इसका मतलब ये बहुत simple है कि just because you are foreign company and not become Indian resident इसका मतलब आपके ओपर दूसरे provisions applicable नहीं है इसके बाद कि applicability of notification where the foreign company becomes हाँ अब इस साल अगरा अप resident बन गए आपने सारा benefit ले लिया पिछले साल का loss rate of कर लिया अब UAD set off कर लिया यू WDV लागए depreciation claim कर लिया अब अगले साल की WDV क्या होगी इस साल की closing अगले साल की opening अगले साल की loss क्या होगा इस साल का closing UAD इस साल का closing loss अगले साल क क्लोजिंग ओपनिंग यूट अगले साल का ओपनिंग लॉस ठीक है नो एफेक्ट और ट्रांजेक्शन किसी और ट्रांजेक्शन पर आपका कोई एफेक्ट नहीं होगा बाता है यह अपको क्या करना पड़ेगा ये सारा बाशन आपका यहां पर खतम हो जाता है विट रिस्पेक्ट तुवर्ड रेसिदेंशल स्टेटस एक बाद रसिदेंशल स्टेटस करतम हो जाता हो उसके बाद आपका शुरू होता है scope of total income, scope of total income section 5 में क्या दिया गया है, कि आपकी total income इंडिया में क्या basis पे taxes है residential status की basis पे tax होती है place of accrual, receipt of time, point of accrual और ये सब चीज़ पे basis पे tax होती है in short, इंडिया में non-resident की income 4 basis पे tax होती है, या तो accru होना चीए या तो deem to accru, या तो receive, deem to receive अब इन चारों पे हम लोग एके करके बात करेंगे लेकिन उससे पहले CBD का clarification है जो हम लोग बात कर लेते है, सबसे पहले कि अगर कोई C farar है, C farar मतलब जो C में travel करता है, crew member of an india ship अगर उसको NRE account के अंदर कुछ salary मिलती है, इंडिया के bank account में तो उसकी salary exempt हो जाएगी, उस पे हम लोग tax नहीं लगाएंगे, चेक कर लेना, C farar है NRE account के अंदर, इंडिया के अंदर salary मिलती है, तो उसकी salary पे हम लोग उसको tax नहीं लगाएंगे, वो यहाँ पर लिखा गया है, ठीके then comes income received और deemed to receive सबसे बला income receive का मतलब क्या है, receive मतलब जब आपको पहली बार receive होगा न, receive मतलब वो होता है suppose पहली बार आपको UK में receive आपको समझ लो it is received in UK, उसकी बाद subsequently इंडिया में remittance करते हो उसका कोई importance नहीं है, subsequent remittance is not important अच्छा, deemed to receive का मतलब क्या होता है deemed to receive में तीन चीज़ है, अगर 12% के ओपर अगर employer आपके लिए contribution करता है, RPF में या सारे 9% के ओपर interest अकुरू होता है आपका तो वो माना जाएगा deemed to receive अगर central government का employee हो आप और central government आपके लिए contribute करती है कोई और employer आपके लिए contribute करता है, pension scheme के लिए अटर ATCCD, वो deemed to be received है या under recognized provident fund से recognized provident fund में transfer करते हो, लेकिन सिर्फ employer का contribution और उसका interest तो वो आपके हात में deemed to be receive है as per section 7, accru का मतलब क्यों होता है accru और due के बीच में बहुत slight difference है accru means right to receive और due means right to enforce payment, accru over the period होता है और due एक particular दिन हो जाता है जिस दिन दिन होगा उस दिन से आपको पैसा लेना पड़ेगा even though the word accru and word due is not defined under income tax law similarly the word receive is not defined but the word deemed to receive is defined under section 7 उसके बाद, एक बाद एक बाद आपकी income accrual basis पे tax हो गई, तो फिर से वापस है receive basis पे tax नहीं हो सकती है और एक बाद, अगर आपने foreign branch के अंदर उस पे इंडिया में tax नहीं लगा सकते हो and then comes what section 9 section 9 के अंदर आपको 911, 912, 913, 914 इन सब चीजों के बादे में बात करना पड़ेगा सबसे पहले हमने किस पे बादे में बात किया 911, अगर आपका इंडिया में business connection हो जाएगा आपको इंडिया में tax भरना पड़ेगा business connection का simple मतलब क्या है कोई भी business activity जो इंडिया में करते हो through a person is known as business connection therefore यहाँ पर government ने कुछ बहुत ही detail example डाले, सबसे पहले अगर कोई non-resident, इंडिया में कोई agent बिठाता है dependent agent बिठाता है, जिसका day to day काम नहीं है सिर्थ वो मेरे लिए काम कर रहा है dependent agent बिठाता है, जो मेरे लिए authority रखता है, contract करता है on behalf of non-resident, तो उसको हम लोग मानेंगे as business connection और उसकी income इंडिया में taxable होगी लेकिन अगर वो कोई दूसरे agent को बिठाता है जिसके पस कोई authority नहीं है, लेकिन वो इंडिया में से goods deliver करता है मेरे बहाँ पे वराउस में, उसको भी हम लोग मानेंगे as deemed to be accrued in India because that is also business connection या तीसरा बंदा जो मेरे लिए authority भी नहीं रखता है, मेरे लिए goods भी deliver नहीं करता है लेकिन इंडिया मेरे लिए order secure करता है order secure करता है लेकिन mainly or wholly मेरे लिए करता है mainly or wholly मेरे लिए करता है और किसी दूसरे बंदे के लिए भी करता है और दूसरा बंदा पहले बंदे को control करता है पहला बंदा दूसरे बंदे को control करता है significant economic presence अगर non-resident का इंडिया में है तो वो भी माना जाएगा as deemed to occur or arise in India significant economic presence का मतलब क्या है अगर aggregate payment इन financial है दो करोर क्रोस होता या तो number of users तीन लग से जाधा है तो वो significant economic presence माना जाएगा और एक बार significant economic presence हो गया उसके बाद यह फरक नहीं पड़ता है agreement इंडिया में हुआ या नहीं हुआ उसका इंडिया में place of residence है या नहीं है उसने services इंडिया में render किया या नहीं किया परक ही नहीं पड़ता है facebook का इंडिया में office है google का इंडिया में office है वो services इंडिया में render कर रहा है या वहीं से कर रहा है इंडिया के साथ इंडिया में किसी की साथ agreement किया या नी वो सब चीजों से कोई फरक नहीं परता है ठीक है then comes कुछ चीजे जो business connection में नहीं आईगी पहली if you are all the operations are not carried out in India then only an appropriate portion will come to taxable in India suppose आपने सारे operations इंडिया में नहीं किये तो आपका proportionate income इंडिया में taxable हो का और वो proportionate income generally duty double A के अंदर लिखा जाता है लेकित तीन income हमेशा आपकी इंडिया में आईगी अगर आप कोई advertisement से income कमाते हो जो इंडियन customers को target करती है वो income हमेशा इंडिया में आईगी ये तीन income हमेशा इंडिया में attribute होगी और इंडिया में taxable होगी ती है हाँ अगर आप इंडिया में आके सिर्फ goods purchase करते हो एक्सपोर्ट करने करते हो पर्चेज और एक्सपोर्ट नहीं होगी नेक्स या आप इंडिया में आते हो film shoot करने के लिए film shoot करने के लिए इंडिया में आते हो और उसमें भी criteria अगर आप individual हो तो आप citizen नहीं होना मंगता है और non resident होना चाहिए अगर आप partnership firm हो तो आपका कोई भी partner citizen या resident नहीं होना मंगता है या अगर आप company हो तो आपका कोई भी shareholder citizen या resident नहीं होना मंगता है उसके बाद next वाला section स उनकट और उनपॉलिष डियमंड इन अस्पेशल नोटिफाइड जोन भारत डियमंड बहुष बीडीवी देन दाट इंकम इस अल्सो एक्जेंट ओवर यह उस पर आपको टैक्स में लगेगा उसके बाद नेक्स 912, 913 यह 911 का ही पार्ट है अगर इंडिया में कोई असर्ट अब यह वाला क्यापेटल गेंज का पार्ट हम लोग किसके साथ कर लेंगे वोड़ाफोन केस लोग के साथ ठीक है वह अभी रवाइस भी नहीं कर रहा हूं नेक्स अल्टरी इंकम 912 इंडिया में कब अक्रू होगी जब इंडिया में अर्न होगी इंडिया में अन जा सकता है अगर सर्विसर प्रिभोर्ण इंडिया में रेंडर करता था तो इंडिया में अन मानी जाएगी सर् रेस्ट पीरेड़ और लीफ पीरिड़ की सालरी भी टैक्स से बलो जाएगी यस पीर्ड फीरेड और सब्सप्राइब ऑर लिखा विए अगर गोवर्मेन इंडिया के को इंडिया के भार कुछ सैलरी देती है तो वो भी इंडिया में दीम टू अक्रूर राइज हो जाएगी हाँ लेकिन अगर उनको अलावेंट परक्रोसित देती हो तो सेक्शन 10-7 के अंदर एक्जेम्ट है चेक कर लो डिविडेंट पे करती है इंडियन कंपनी किसी को भी वो रेसिडेंट में लोन लिया ठीक है रेसिडेंट में लोन लिया और वो पैसा अगर इंडिया में यूज कर रहा है for business and profession या other purpose तो ही वो income इंडिया में अक्रू होगी ने तो नहीं अक्रू होगी next अगर non resident एक non resident दूसे non resident से लोन लेता है और इंडिया में invest करता है business के लिए तो वो interest इंडिया में अक्रू होगा non resident अगर एक non resident दूसे non resident से लोन लेता है और इंडिया में invest करता है other than business के लिए business को छोड़ कर किसी और purpose के लिए तो फिर वो income इंडिया में अक्रू और arise नहीं हो सकती है ठीक है यहाँ पर चेक कर लेना यह बहुत important point है interest का definition section 2 clause 28 के अंद यह interest मतलब interest और साथ साथ में any other charges of similar nature which is which can be covered over here like guarantee fee etc. वो भी service fee guarantee fee then comes अगर इंडिया में कोई foreign bank का branch है अगर वो अपने HO से loan लेता है या अपने दूसरे foreign branch से loan लेता है like City bank like Bank of America तो वो अगर अपने HO से loan लेते है उनको interest देते है तो क्या उनके HO के हाथ ने वो interest facts है वोले the answer is yes उनके हाथ में interest deemed to accruarize है और यह Indian branch को उस पर tedious videos कारतना पड़ेगा ने तो वो अससीन default माना जाएगा ठीक है royalty royalty कब taxable होगी 916 के इसाब से taxable होगी 916 के अंदर क्या बोलागा है अगर royalty government pay करती है तो हमेशा taxable royalty अगर resident pay करता है तो हमेशा taxable लेकिन उसमें भी twist है अगर services वो different from interest इंडिया में एक अनर दूसरे अनर को service render कर रहा है और दूसरे अनर इंडिया में service utilize कर रहा है अब बिजनस के लिए उस करेगा या other purpose के लिए भी तो दोनों case में taxable है interest के case में other purpose नहीं cover था in case of non-resident यह चीज़ याद रखना फिर यह नमसम royalty royalty इस सब इतना important नहीं actually 1986 का provision है अभी आज की तरिक में तर 11 नहीं है उसके बार meaning of royalty के अंदर लंबा चोड़ा भाशन है हम लोग उस पर जादा बात नहीं करेंगे हम लोग इस पर आ जाएंगे कि computer software क्या royalty माना जाता है हां माना जाएगा लेकिन इस पर बहुत सारे twist है पहला twist क्या है यहाँ पर य काटा है या विप्रो का TDS काटा है 194 जे में Microsoft का TDS काटा है 195 में और फिर बाद में Infosys ने कुछ नहीं किया ऐसा ही बेच दिया without any modification और AJNX ने उससे उसका plan लिया सारा details लिया TDS काटा ही नहीं काटा है तो जब AJNX Infosys को payment करेगा ना तब उसका TDS AJNX नहीं काटेगा यह notification के अंदर दिया गया है फिर जहाँ पर यह Supreme Court के judgment के अंदर 2021 के यह बोला गया है Engineering Analysis Center of Excellence Private Limited कि क्या यहाँ पर सारे किसम के software कवर्ड है सारे क बनाने का rights खरीदते हो अगर आप software खरीदोगे और खुद के लिए उस करोगे यह software खरीद के आप बेज़तोगे वैसे के वैसे तो वो royalty नहीं कहलाए जाएगी लेकिन अगर आप software बनाने का rights खरीदते हो तो वो royalty नहीं जाएगी यहाँ पर वो भाशन दिया गया था पूरा काड़ स्वाइप करते हैं तो वो credit काड़ कहा जाता है से Germany जाता है क्यों जर्मनी में सर्वर से स्वाइप करेंगे तो जर्मनी में जाकर अपरूर आता है तो जर्मनी से जो अपरूर आ रहा है SBI को scale उसको payment करना पड़ेगा तो SBI उसको जो payment कर रहा है जो card कहाँ swipe हो रहा है जर्मनी में swipe हो रहा है तो SBI जो उसको payment कर रहा है न तो उसके क्या वो royalty माना जाएगा the answer is yes क्योंकि Assasi का यह argument था कि server तो इंडिया के बाहर है server तो pair के possession में भी नहीं और pair server को use भी नहीं कर रहा है तो government ने बोला whether or not यह सब चीजों से कोई फरक नहीं पड़ता है चेक कर लो next but last but not least explanation 6 इसमें क्या बोला गया है इसमें यह बोला गया है थादा सबर कर लेता हूँ ठीक है बहुत fast बूर रहा हूँ लेकि नहीं बोलूगा तो खतम ही नहीं होएगा 15-25 गंटे हो जाएंगे तो 25 गंटे का revision मतलब नहीं है छे-साथ गंटे में पूरा असले बस रिवायज हुचाना चाहिए तो ही मज़ाएगा आपको exam के दिन 2-3 बार देखने लाइग हाँ next क्या है अगर इंडिया की कोई television company से उनको अपना program-program transmit करना है तो उनको satellite करना यूज करना है satellite यूज करने के लिए foreign company के पाँ satellite है तो foreign company का satellite उन्होंने क्या क्या यूज किया उनको payment किया तो क्या वो royalty माना जाएगा yes माना जाएगा वो process के definition में आ जाएगा royalty means process and process includes this ठीक है then FTS FTS कब अक्रू होगा exactly like royalty तो जैसे royalty अक्रू होता है वैसे FTS भी अक्रू होगा कुछ भी अलग नहीं है हाँ अब FTS के अंदर भाशन क्या देखना पड़ेगा आपको FTS के अंदर ये भाशन देखना पड़ेगा common point है ये तीनो income कैसे अक्रू होगी 915, 916, 917 के साब से ये तीनो income को इंडिया में अक्रू करवाने के लिए या tax करवाने के लिए बिलकुल भी ज़रूरी नहीं है कि non-resident का इंडिया में place of business होना चाहिए business connection होना चाहिए कोई जरूरत नहीं ये तीनो income के लिए बिलकुल नहीं है special income से साथ साथ में ये बिलकुल भी जरूरत नहीं है कि non-resident इंडिया में आके services render करे services भार भी render कर सकता है सर्फ इंडिया में services utilize होना चाहिए तो ये दोनों point बहुत important है इस पर बहुत सारी questions exam में बन सकते है ठीक है उसके बाद अगर कोई resident ने किसी non-resident को कुछ payment किया resident ने non-resident को पैसा दिया property नी दिया India के बाहर इंडिया में पैसा दिया तो चलेगा इंडिया में तो property दिया तो भी tax होगा लेकि एक resident ने non-resident को इंडिया के बार पैसा दिया 50,000 रुपे से जादा तो उसके हाथ में गिफ टैक्स टैक्स से बोले जाएगा ठीक है उसके बाद नेक्स्ट इस सेक्शन 9A जिसमें बोला गया है कि अगर eligible investment fund की income अगर eligible fund manager manage करता है तो eligible fund की income इंडिया में taxable नहीं होगी subject to 17 conditions अब गो 17 conditions क्या है पहला condition सबसे पहले fund इंडिया के भार in corporate होना चाहिए दूसरा condition fund इंडिया का resident नहीं होना चाहिए तीसरा condition funding ऐसे देश का होना चाहिए जिसके साथ इंडिया का या तो डीटी डबल है या तो लेकिन उस 5% में आप कुछ चीज नहीं लोगे वो क्या है अगर fund manager पहले तीन साल में 25 करोट रपे तक डालता है तो वो उस 5% में count नहीं होगा उस पर मैंने आपको example भी दिया है हाँ fund जिस देश में वहाँ पर investor protection and regulation के जैसा कोई provision होना चाहिए मतलब वहाँ पर ऐसा कोई कानून होना चाहिए जैसा यहाँ पर सेभी का कानून है तो protect the rights of the investors fund के अंदर कम से कम 25 non connected person होना चाहिए fund के अंदर कोई भी member along with the connected person 10% से ज़्यादा stake नहीं होना चाहिए fund के अंदर कोई 10 बंदे along with the connected members should not own more than 50% अब यह इफजी यह तीन condition कुछ लोगों लिए applicable नहीं है जो अगर foreign government का fund है तो उनके लिए applicable नहीं है sovereign fund है तो applicable नहीं है foreign central bank का fund है तो उनके लिए applicable है जो आगे आप देखोगे अब fund किसी भी company में 20% से ज़्यादा invest नहीं करेगा fund किसी भी associate entity में interest नहीं करेगा associate entity का मतलब बता है जिसमें 15% से ज़्यादा उसका stake है ठीक है तो उसमें invest नहीं करेगा हाँ उसके बाद fund का monthly average 100 क्रोर होना चाहिए अगर fund नया है इस साल शुरू आए तो जिस महने में शुरू आए उस महने के end से 12 महने के अंदर 100 क्रोर हो जाना चाहिए अगर December 21 में शुरू आए तो November 22 तक उसका क्या हो जाना चाहिए December 21 में शुरू आए तो December 22 तक उसका 100 क्रोर हो जाना चाहिए फिर monthly average की जरुवत नहीं है और अगर fund इस साल बंद हो चुका है bound up हो चुका है तो in that particular case fund को क्या करना पड़ेगा ये condition फुल्फिल करने की जरुवत नहीं ठीक है फंड इंडिया के अंदर कोई भी business control नहीं करेगा कैड़ी नहीं करेगा fund ऐसा कोई काम नहीं करेगा या manager ऐसा कोई काम नहीं करेगा जिससे इंडिया में क्या हो जाए business connection और fund manager को जो remuneration मिलेगा वो CBD प्रिसक्राइब करेगी उतना मिलना चाहिए ठीक है उसके बाद जो तीन condition अपली के बलनी होंगे वो यहां पर दिखा गया वो यहां पर आप देख सकते हो ठीक है उसके बाद fund manager के लिए क्या क्या conditions है fund manager सबसे पहले है एक fund का employee नहीं होना चाहिए और fund के connected person का भी employee नहीं होना चाहिए fund manager एक registered fund manager होना चाहिए क्या AMC will be considered as fund manager yes asset management companies can be considered as fund manager person should be acting in the ordinary fund manager अपने ordinary course of business में काम करना चाहिए मतलब वो एक employee नहीं है वो एक normal business उसका वो बहुत साही लोगों के लिए ऐसा fund manager करता है plus fund manager along with his connected person should not get more than 20% of the profits from the fund उसके बाद यहाँ पर आपको prescribed form भरना पड़ेगा कि आपने सारे conditions कौन भरेगा eligible fund भरेगा fund भरेगा manager नहीं भरेगा fund को भरना है condition fund को फुलिफिल करना है income fund की exempt होने आ लिए तो fund को साल खत्म होने के बाद 90 days के अंदर एक prescribed form में आपको class में लिखवा है आप चेक कर लेना कि prescribed form का number क्या होता है ठीक है तो वो आपको भरके देना पड़ेगा नई भरोगे तो क्या होगा पांच लाग रुफिल करते हो तो आपके income exempt हो जाएगी income इंडिया में taxable नहीं होगी plus fund manager और fund दोनों की दूसरी अगर कोई income इंडिया में तो वह वैसी taxable होगी जैसे बाकि सबके लिए taxable होती है उसके बाद यहाँ पर कुछ condition डाला है अगर fund manager IFSC के अंदर located है 2024 के पहले यह finance act 21 commitment है fund manager IFSC के अंदर located है 2024 के पहले अपना business चुडू करता है तो fund की income तो उसके लिए कुछ conditions point number 3 और 5 में से government non applicable करवा देगी है वो कौन सी conditions non applicable करवाएगी वो मुझे नहीं पता वो government आगे जाकर बोलेगी तो यहाँ पर आपका यह discussion खता हो जाता है इसके बाद हम लोगने क्या शुरू किया था इसके बाद हम लोगने शुरू किया था exemption of non-resident चलो देखते है फड़ा फड़ यह भी सबसे पेले इसमें क्या है एक अगर individual है जो एक individual उसको अगर interest आता है कहा से interest आता है NRE account से NRO account से और कौन से बैंक से बैंक इंडिया के अंदर है और वो बंदा non-resident है किसके इसाफ से income tax के इसाफ से नहीं फेमा के इसाफ से non-resident है या उसको RBI ने permit किया तो उसकी income क्या हो जाएगी उसकी interest income exempt हो जाएगी ठीक है साथ साथ में अगर उसका joint account एपनी wife के साथ तो दोनों की income exempt ह जाएगी यह नहीं माना जाएगा कि दोनों मिलाकर एक एओपी है नहीं दोनों मिलाकर एक individually माने जाएगे joint account की इंकम exempt जाएगी ठीक है उसके बाद 104C बहुत सिंपल है कि अगर कोई Indian company कोई या business trust किसी foreign company या non-resident को rupee denominated bonds issue करती है between 17 September 2018 to 31st March 2019 और इंडिया के बाहर से पैसा हो जाएगा exempt हो जाएगा चेक कर लो ठीक है उसके बाद यह बहुत भयांद कर point है specified fund specified fund की चार income government exempt कर रही है अब वह specified fund की चार income कौन सी वह बाद में देखेंगा उससे पहले fund क्या होता है specified fund का मतलब क्या है specified fund में दो point है point number one point number two point number one में कौन आएगा सबसे पहले एक ऐसी company एक ऐसी LLP एक ऐसा trust या body corporate जो इंडिया में registered है जिसके पास category 3 AIF का certificate है जिसके जिसका location IFSE के अंदर है जिसके सारे unit holders non-resident है सिर्फ sponsor और manager को छोड़कर sponsor कौन होता है sponsor वो होता है जो promoter होता है या तो company जो शुरू किया था उस time पर जो main था वो अगर company है तो उसका शेरोल्डर या डिरेक्टर या अगर वो partnership firm या LLP है sorry तो उसका designated partner manager कौन होता है जो company को फूरे fund को manage करता है उसको बोलते manager ठीक है second criteria क्या है investment division of an offshore banking unit investment division of an offshore banking unit के बा चाहिए उसको बोलते investment division of an offshore banking unit वो कहाँ पर होना चाहिए IFSE के अंदर ठीक है अब उसके बाग कौन सा certificate होना चाहिए category 1 FPI certificate होना चाहिए और कुछ और conditions fulfill होना चाहिए यह specified fund का मतला है अब specified fund के जो यहाँ पर किसकी income exempt है specified fund की income exempt है आगे जाकर हम specified fund के unit holders की इंकम को exempt करेंगे चाहिए उन लोग आगे के section में देखेंगे जहाँ पर fund की income exempt है आगे unit holders की exempt है जहाँ पर fund क्या-क्या ट्रांसफर करेंगा क्या क्या-क्या income exempt है सबसे पहले उसकी point number one or two में capital gains income exempt है सबसे पहले वो किससे capital gains कमा रहा है इंडियन कंपनी के bonds बेच कर capital gains कमा रहा है या तो public sector company के इसे वैसे नहीं है जो यह सारी चीज यह चीज यह चीज यह चीज इसे के अंदर लोकेटेड एक रेकरगनाइज टॉक एक्षेंग के अंदर लिस्टेड होना चीज और इसमें भी साथ-साथ में अगर कोई ट्रांसफर कर रहा है उससे कोई अगर इसमें अगर कोई इंडिया में तो यहां पर कवर नी सेमिरल अगर सेक्रिटाइजर इंटरस से कुछ पीजी भी इंकम कमारा तो वह भी माफ है अब यह कितना माफ है क्या पूरा माफ है नहीं अट्रिबिटेट बड टू अब यह जो स्पेसिफाइट फंड ए उसमें रेसिडेंट यूनिट होल्डर्स भी होंगे नॉन्ली टू और नॉन्डर्स इंकम्स को चार क्या इवाट किया इय। छहां इन चार का प्रपोश्छन सेंग बहुत सिंपल है तो पहले इंकम लेलो मल्डिप्लाइज कितना फंड के अंदर नॉनी बाय कितना पॉर्म का टोटल पैसा है बस यही आपको formula apply करना है इन 4 case के अंदर यह अगर अप्लाइ करोगे तो आपका discussion complete हो जाएगा then comes next one अगर कोई non-resident कुछ income कमाता है transfer करके non-deliverable forward contract transfer करके और किसको transfer कर रहा है offshore banking unit जो IFSC के अंदर है उसको transfer कर रहा है तो यहाँ पर बड़ाबर से दिखो transfer कौन कर रहा है non-resident कर रहा है क्या transfer कर रहा है non-deliverable forward contract किसको कर रहा है offshore banking unit को कर रहा है वो कहाँ पर है IFSC उससे जो भी income कमाएगा वो exempt है तो मैं कोई non-resident कुछ income कमा रहा है royalty या interest कैसे कमा रहा है हमको किसी IFSC के अंदर located unit को lease पर दे कर aircraft lease पर दे रहा है उसके बाद next अगर कोई US embassy का बंदा इंडिया में बैठा है अब यह जो 10-6 है इसके अंदर 4 clauses है यह 4 clauses किसके लिए अपनी के बहले not a citizen, not a citizen, not a citizen, not a citizen यह मत बूलना ठीक है तो सबसे पहला क्या है सबसे पहले कोई बहार की country है उसका इंडिया में embassy है UK embassy, US embassy उसके employee को अगर हम लोग कुछ remuneration दे रहे है तो वो exempt है subject to some condition उसके देश में हमारे employee का भी हमारे embassy के लोगों का भी remuneration exempt होना चाहिए प्लस वो बंदा क्या resident, non-resident दोना हो सकता है हाँ ये बंदा resident, non-resident दोना हो सकता है उससे फरक नहीं परता है citizen नहीं होना अमंगता है resident, non-resident उससे government को फरक नहीं परता है secondly, वो जो staff है वो अपने respective country को यहाँ पर represent करता है प्लस, इंडिया में कोई और business कोई और profession या कोई और employment नहीं करना चाहिए दूसरी और चीज़ से पैसा कमाएगा तो चलेगा दूसरी और चीज़ क्या होती है मैंने class में आपको बोला है उसके बाद यहाँ पर example से बहुत simple है अभी कोई foreign national है शिर से not a citizen of India resident, non-resident दोने चलेगा इंडिया का citizen नहीं होना मंगता है और कुछ conditions भी इसमें उसकी जो company है जो foreign national है जो employee है जो इंडिया में आ रहा है 90 दिन के लिए या उससे कम के लिए उसकी company इंडिया में कोई business या trade नहीं करना चाहिए प्लस उसको जो remuneration उसकी company दे रही है वो exempt है जो non-resident है और non-resident है उसको कुछ salary मिलती है उसकी ship इंडिया में आती है वो इंडिया में ship आती है और वो थोड़े दिन इंडिया में लेता है और चले जाब रहा तो उसकी salary exempt हो जाएगी provided 90 days से जाधा इंडिया में मत रहना है वो employee, resident, non-resident दोनों हो सकता है तो ये चारो cases बहुत जाधा important है उसके बाद 1023FC जैसे मैंने आपको हो दिदे पहले बोला 104D के जैसा ही है कि बहाँ पर fund की income exempt थी यहाँ पर unit holder की income exempt है बराबर then comes यह वारा point अभी अपनने revise नहीं किया या बाद में revise कर लेंगे इसको this will revise after some time ठीक है अब यह सब चीज बाद की सब common ही है यह सब चीज हमाना होई चुका है अल्रड़ी यह पीछे revise कर लिया आपने ठीक है कहां तक 106, 11 तक अभी 106, BB इसमें क्या covered है इसमें covered है कि अगर कोई foreign government है या कोई non-resident है जो किसी Indian company को lease पर देता है क्या aircraft और उसका agreement 97 से 99 के बीश में हो रहा है या तो 2007 के बाद हो रहा है तो अगर ऐसे case में अगर जो Indian company उसके लिए जो tax bear कर रही है ना तो वो tax सामने वाले के हाप में exempt हो जाए tax exempt होगा पूरा lease rental exam नहीं होगा lease rental कब exempt हो जाएगा वो यहाँ पर दिया गया है 10-15 के अंदर वो यहाँ पर 10-15 A के अंदर यहाँ पर lease rental exempt हो जाएगा पूरा लेकिन यहाँ पर period देखना यहाँ पर वो period जो period वहाँ covered नहीं है पराबर आप देख सकते हो यहाँ का पर पर देख सकते हो यहाँ का परीड एक सकंद और वहाँ का परीड में फरक है यहाँ आप देख आप देख सकते हो so now let us go ahead with the revision discussion which we have left in the last section that is next is section 10-6c now this is only for foreign company not for all non-residents इंडिया के लिए इंडिया के लिए से क्या पर करती है तो यहां पर क्या है एक्जंट है फुली एक्जंट है next is non-resident foreign company सब के लिए covered है और वो इंडिया में एक organization है जिसका नाम है NTRO National Technical Research Organization यह wrong के लिए काम करती है तो अगर कोई foreign company non-resident NTRO को कोई service देती है बदले में NTRO उनको royalty FTS पी करती है तो यह fully exempt हो जाएगा ठीक है next is क्या बाहर की government है वो इंडिया में कुछ लोगों को मदद के लिए भेज रही है in cooperative technical assistance program में आपको class में example दिया था कि suppose भगवान ना करें इंडिया में क्या आजाए earthquake आजाता है और फिर हम US government से मदद लेते है तो US government वहां से जो लोगों को यहाँ भेजती है मदद के लिए तो वो उनको US government जो उनको remuneration देती है वो यहाँ पर क्या है exempt है प्लस उनकी foreign income भी exempt है foreign income का मतलब क्या होता है थोड़ी देर के अंदर बोलता हूँ next दो section भी इसी से related है बस फ़रक क्या है कि यहाँ पर उनको कौन भेज रहा है US government खुद भेज रहा है remuneration कौन दे रहा है US government दे रही है तो जो भी remuneration US government उनके लोगों को दे रही है इंडिया में आके लोगों की मदद करने के लिए वो fully exempt है section 10.8 के अंदर सारे इनका residential status क्या होगा residential status कुछ भी हो सकता है resident non-resident उससे परक नहीं परता है क्योंकि यहाँ पर उनका residential status नहीं लिखा गया है अच्छा यहाँ पर क्या हो रहा है यहाँ पर इंडिया मदद मांग लिए किससे से US से इंडिया में भूकम पाग गया तो इंडिया US से मदद मांग लिए तो US के अंदर एक international organization है international agency है US उनको funds provide करती है और वो fund consultant को fund provide करती है और फिर consultant इंडिया में आके लोगों की मदद करता है तो यहाँ पर directly US government individuals को पैसा देती थी वो इंडिया में आके लोगों की मदद करते थे लेकिन यहाँ पर US government एक agency को पैसा देती है वो agency consultant को पैसा देती है और consultant इंडिया में आके लोगों की मदद करता है, ठीके, अब वो consultant का मतलब क्या है, consultant individual भी हो सकता है, other than individual भी हो सकता है, अगर individual है तो citizen नहीं होना मंगता है, और अगर citizen है तो ordinary citizen नहीं होना मंगता है, not ordinary चलेगा, और any other person है, firm, company, AOP, B.O.I. तो फिर non-resident होना ज़रूरी है, ठीक का employee कैसा होना चाहिए, वो भी अगर individual है, individual है तो उसका क्या है, इंडिया का citizen नहीं होना मंगता है, और अगर citizen है, तो इंडिया का resident नहीं होना मंगता है, ठीके, अब चौता, इन सब की foreign income, foreign income भी exempt हो जाएगी, foreign income मतलब क्या आसर, मतलब ये तीनों लोग, पहले case में जो individual ड tax नहीं हो सकती है, हो सकता है, इंडिया में आने के बाद ये लोग इंडिया में 180 दिन से जाधा रह ले, 182 days से जाधा रह ले, तो उनकी income इंडिया में tax नहीं होगी, don't worry about it, उस पे इंडिया में tax नहीं लगेगा, लेकिन उसके कुछ conditions डाल के रखे, कि वो income इंडिया के भा होगी, साथ-साथ में उनके family member जो उनको कंपनाई करते हैं इंडिया में आने के लिए, उनकी income भी हम लोग इंडिया के इंदर माफ कर देंगे, next section, section 1015 plus दिरिये, यहाँ पर क्या है, बाहर की एक central bank है, जो इंडिया में deposit कर रही है, कहां पर deposit कर दिये, schedule bank में deposit कर रही है, कौ है, तो not ordinary residence है, अब यह दोनों के लिए, यह provision common है, ठीक है, इसके लिए भी है, इसके लिए यह दोनों के लिए, अब यहाँ पर पहला कौन है, यह deposit कर रहा है, किस के अंदर, schedule bank के अंदर, schedule bank के अंदर, यहाँ पर cooperative bank include नहीं है, कैसा deposit कर रहा है, foreign currency में deposit कर रहा है, अच्छा, offshore banking unit, offshore banking unit का मतलब मैंने आपको class में लिखाया था, SCZ unit, SCZ unit of a branch, SCZ unit of a bank is known as offshore banking unit, अगर आप SCZ unit में पैसे लगाते हो, से SBI के SCZ unit में पैसे लगाते हो, उदर से interest कमाते हो, यहाँ पर exempt है, ठीक है, next, अगर एक non-resident है, जो IFSC के लोगों को पैसा देता है, मतलब IFSC वाला non-resident से borrow कर रहा है, from first September 2019, from first September 2019, तो जो भी interest कमाएगा, कहां से कमाएगा, IFSC वाला इससे borrow करेगा, यह IFSC वाला इसको interest ले करेगा, तो यह पूरा का पूरी तरीके से exempt जाएगा, ठीक है, next, यह lease rental के बारे में मैंने आपको पहले बोल दिया, कहां पर, पीछले section के साथ, आप जाकर च कर लेना, सार्क अगर कुछ कमाती है, तो वो पूरा का पूरा exempt है, ठीक है, उसके बाद यह unit holder के बारे में मैंने आपको पहले बोला था, कि पिछले provision से वो relevant है, कि वहाँ पर 10,4D के अंदर specified fund की income exempt है, और 10,23FBC के अंदर unit holder की income exempt है, if you can understand that, 10,23FE, यह हम लोग में section बाद में बात में understand किया था, कि इसमें अलग-अलग-अलग point है, सबसे पहले specified percent का मतलब तुमको समझना पड़ेगा, specified percent में तीन लोग आते, एक तो UAE government, Abu Dhabi Investment Authority की holy on subsidiary specified fund है, एक sovereign welfare fund भी specified fund है, और एक pension fund भी specified fund है, इन सब के बारे में ज़्यादा detail में जानना है, तो आपको यहाँ पर थारी भी, वो वाहर की resident होना चाहिए, और प्लस वाहर की government उनको पैसा देना चाहिए, यहाँ पर कौन आता है, sovereign welfare fund में, यह बाहर की government उसको control करना चाहिए, बाहर के law में regulate होना चाहिए, इसकी कोई भी earning government को छोड़ कर किसी और को नहीं जानी चाहिए, इसका कोई भी asset dissolution पे government को छोड़ कर और कहीं नहीं जाना चाहिए, लेकिन अगर creditors या loaners जो loans दे रहे हमको, उनको repay करना पड़े तो repay कर सकते हो, प्लस इंडिया में किसी भी किसम का management नहीं, investing के business में टांग नहीं अलाना चाहिए, इंवेस्टी मतलब जिसमें आप invest कर रहे हो, उसके business में टांग foreign country, यहाँ पर, यहाँ पर एक addition point है, जो यहाँ पर और यहाँ पर नहीं था, यह pension fund should not be liable to tax in foreign country, और liable to tax का मतलब क्या होता, मैंने आपको पहले भी बुला था, tax भरता है तो भी liable है, और tax exempt है तो भी liable माना जाएगा, कुछ और conditions उसको fulfill करना है, यहाँ पॉइंट exactly same है, यहाँ पॉइंट exactly same है, central government दोनों को notify करना चाहिए, तो यह हो गया आपका specified fund, अब specified fund की कौन कौन सी income यहाँ पर government ने exam कर दिये, चलो देखते है, सबसे पहले government ने उनकी dividend income exam कर दिये, interest income exam कर दिये और long term capital gains, यह 3 income exam कर दिये, कब exam कर दिये, अगर वो इंडिया में, किसी dead में invest करते है, share capital या unit में invest करते है, कब invest करते है, यह 4 साल के बीच में, 2020 से लेक suffering, 2024 के बीच में, और investment तो कम से कम 3 साल के लिए hold करना पड़िगा, अच्छा investment कहां करना है, या तो business trust के unit में invest करना है, या तो किसी así company में invest करना है जो infrastructure facility का का काम करती है, या तो किसी ASPInsकम अपना 50 क का infrastructure company में invest करता है या तो किसी domestic company में invest करना है जो 1-4-2021 के बाद set up हुई है और 75% investment या तो category C या तो category B वाली companies में invest करता है एक domestic company जो अभी अभी फर्म होगी है 2020 में जो अपना 75% investment कहा करते है infrastructure company में या तो एक ऐसी MBFC में invest करो जो अपना 90% lending किसको देता है infrastructure company को देता है अब यह 50% 75% 90% government वलती है उसके prescribe करेंगी कि उसको कैसे compute करने का उसके बाद government ने एक provision लाए power to remove difficulty अगर कोई difficulty आती है provision के application में तो हम power to remove difficulty के तो उसको निकाल सकते है ठीक है अब आगे जाकर अगर आपने कोई condition fail किया वाइलेट किया तो जो भी capital gain जो भी interest जो भी dividend पहले exempt हो है वो सब अभी taxable हो जाएगा ठीक है जैसे one of the condition which you can violate इसके आपको तीन साल तक investments को hold करना है अब आपने दो साल बाद बेज दिया तो दो साल बाद अगर बेज दोगे तो provision violet होगा जो भी capital gain जो भी interest जो भी dividend पहले exempt होगे तो आपको exemption मिलेगा अगर 75% से जादा invest करोगे तो बज़ जाओगे आपको exemption मिल जाएगा अगर 50% से जादा invest करोगे तो बज़ जाओगे exemption मिल जाएगा लेकिन यहाँ पर government ने एक additional condition डाला है अगर आप 75% 90% और 50% से जादा invest करते भी हो या लेंड करते भी हो तो आपका पूरा capital gains या पूरा interest या पूरा dividend exam ली होगा प्रपोस्नेट ही exempt होगा अगर आप 100% investment करते हो तभी जाकर आपका पूरा capital gains से interest exempt होगा ठीक है यह सारी चीज़ें यहाँ पर लिखी गई है this is what section 1023 FE is all about ठीक है आगे बढ़राओं में प्रे अटेंशन प्लीज next section talks about what 1023FF यहाँ पर क्या दिया गया है कि अगर कोई non resident है वो क्या कमाता है capital gains कमाता है और यहाँ पर कौन किसको transfer कर रहा है यह भी मैंने आपको शायद पहले बता दिया original fund से resultant fund में जाएगा resultant fund से original fund यह मैंने discussion पहले करी लिया है आपको गर याद है तो next 1048, 1048, 1048 भी यह 3 section back to back एक दूसरे को compare करते है कैसे एक दूसरे से काफि सिमिलर है उसमें जो second और third है तो almost एक दूसरे को मतलब follow करेंगे और जो पहला वाला है वो अलग section है अब पहला वाला section क्या बोलता है foreign company, दूसरा section भी foreign company तीसरा section भी foreign company तीनों मैं similarity बताता हूँ अब पहले वाले section में क्या होने वाला है आप crude oil sell करोगे या कोई और goods भी notify करोगे तो वो भी goods or services भी sell कर सकते हो प्लस पहले वाले section के अंदर you should not be engaged in any other activity दूसरे और तीसरे section में आप दूसरे activity में engage कर सकते हो अब दूसरे वाले section के अंदर आप क्या करोगे सिर्फ crude oil बेचने वाले और कुछ नहीं वो भी कैसे और agreement terminate हो जाता है तो भी exempt है तीसरे वाले के अंदर यह सारी चीज़े covered है यहाँ पर यहाँ पर क्या difference है यहाँ पर पैसा इंडिया में receive होना ज़रूरी है इंडियन currency में receive होना ज़रूरी है और यहाँ पर central government आपको notify करेगी ठीक है जहाँ पर पैसा इंडिया में receive होना ज़रूरी नहीं है इंडियन currency में receive होना ज़रूरी नहीं है सिर्फ income इंडिया में अक्रू होना ज़रूरी है और यहाँ पर तो sale of leftover stock की बात चलती है leftover stock मतलब जो leftover stock है agreement खतम हो गया उसके बाद अगर left over stock है, तो उसका क्या होगा, वो भी exempt है, agreement बीच में से terminate कर दिया, उसके बाद अगर कोई left over stock है, तो उसका क्या होगा, वो भी exempt है, उसके बाद आते हैं हम लोग अपने presumptive scheme की तरफ, presumptive scheme में सबसे पहले आता है non resident का shipping business, जब मैं non resident बोलूँगा, तो उसम higher income tax law, जैसे कि आप यहाँ देख सकते हो, 172 poor income tax law का override कर देता है, लेकिन 44 भी 6 section 28 से लेकर 44 तक override करता है, अर उसमें आप कैसे चलोगे, previous year में, जब foreign की ship इंडिया में आती है, non resident की, और वो ship जब इंडिया छोड़ कर जाएगी, तो जो भी पैसा कमाएगी, जो भी including dimmerage charge and handling charges वो include करके, उसका 60 तक का will be dimmed income, और उस पर tax rate आप लगा दोगे, बिना कोई deduction के, किसी किसम का deduction नहीं मिलने वाला आपको, सीधा, इंडिया में ship आई, ship इंडिया छोड़ कर जाएगे, इंडिया छोड़ कर जब जब जाएगे, जब जो भी पैसा कमारा है, उसका 60 तक का dimmed income, उस पर 40% tax, surcharge is applicable, and size of 4%, surcharge depend करता, उसकी total income कितनी है, एक बार वो लग जया, लग जया, tax बारो निकल जाना अच्छे, ठीक है, और फिर बार में, अगर आपको लगते हैं, आपको लगते हैं, आपको लगते हैं, आप इंडिया जो लो, इतना साथा tax rate क्यो है, तो आप फिर assessment year में आओ, और आप return भरो, return भरो, और section 44 भी follow करो, 44 भी follow करने से क्या होगा, 44 भी follow करने से आपका अप सिर section 28 to 44 override होगा, इसके लिए आपको आपको PGP के expense नहीं मिलेगे, आपको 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 आपका अंडिया में, उसका setup ले सकते हो, chapter 6 का deduction ले सकते हो, और आप slab rates भी enjoy कर सक और फिर आपको जो भी tax आएगा, वो आप tax भरोगे, और जो पहले tax भराता 172 में, वो आपको credit मिल जाएगा in the form of advanced tax, और government आपको refund देते ही along with the interest अगर आपको यादे तो, अब ये income तो common है, 172 में पहले tax होगी, फिर 44 भी में आपके बाद option है, आपको offer करना है करो, नहीं कर पुरिया, सिंगापुर से दुबई जारी, और पैसा इंडिया में receive होगे, तो फिर वो income directly 44 भी में आप 7,5% के हसाब से दिखाओगे, और फिर बाद में वह भी, वहाँ पर भी आपको PGVP के expense नहीं मिलेंगे, UAD मिलेगा, नहीं मिलेगा, set of loss ले सकते हो, chapter 6 से ले सकते हो, I It is clear to all of you, ठीके, आगे बढ़ रहा हूँ है, यह सब भाशन है फिर यहाँ पर, आपको कब तक सर वो tax भरना है, ship छोड़ने तक, अगर नहीं भर सकते हो, तो फिर आप एक बंदा इंडिया में पॉइंट करो, जो एक मैने के अंदर आपका tax भरे, return भरे, उसके बाद आपका assessment होगा, यहाँ पर अगर आप देखो, 9 मिने में आपका assessment होगा, यहाँ पर सब भाशन दिया है, एक normal assessment होगा, फिर बाद में port clearance देगा government आपको, जब तक आप tax नहीं भरोगे, आपको जाने नहीं देगा, जंडा नहीं दिखाएगा, green जंडा के जाओ भाई, यह सारा भाश resident, इंडिया में क्या कर रहा है, इंडिया में non-resident आ रहा है, और लोगों को क्या दे रहा है, service दे रहा है, facility दे रहा है, किसके connection में, service दे रहा है, facility दे रहा है, या तो plant and machinery hire पे दे रहा है, यह 3 में से कुछ भी teach दे रहा है, क्यो दे रहा है, service क्यो दे रहा है, facility क्यो दे रहा कर सकتे हो अब चैटर शिक से ले सकते हो वह सब जीज आप एंजॉइ कर सकते हो उसमें कोई लिक्कत निया ठीक है में PE है हाँ क्या यहां पर हम 10% से कम कमाते हैं तो lower profit दिखाने का मौका है है अगर आप books up accounts maintain करते हो audit करवाते हो तो यहां पर lower profit भी रिखा सकते हो पिछले section में यह possible नहीं था shipping वालों के लिए option अवेलेबल नहीं है फिर यहां पर प्लांट का प्लांट के अंदर drilling units दालना पड़ेगा scientific apparatus etc यह सब दालना पड़ेगा और mineral oil का मतलब petroleum नाचुरल गया से ठीक है नेक्स यह बात में airline business airline business भी 44 bb है non president के लिए अपनी के बहले यहां पर 28 to 43 कुछ नहीं मिलेगा बाकिसारे deductions आप ले सकते हो जो beyond 28 to 43 है अच्छा यहां पर क्या है हमाने deemed income 5% है कब लगेगा अगर flight इंडिया से उड़ती है तो 5% deemed income यह flight दो अलग देशों में उड़ रही है पैसा इंडिया में receiver रहा है तो 5% deemed income लग जाएगा ठीक है सब यहां पर भी 5% से कम income है तो lower profit दिखा सकता हो नहीं दिखा सकते हो नहीं दिखा सकते हो नहीं दिखा सकते हो क्योंकि यहां पर कोई भी specific provision उसके बारे में नहीं दिया गया है उसके बाद एक question है जो अपने class में क्या था next presumptive income 44 BBB यह वाला section इंडिया में आके civil construction करेगी या इ्रेक्शन और प्लान्टन मशिनेर या testing with respect to a turn की project turn की project का मतलब मैं आपको class में बताया था यहां पर deep income कितना है 10 दक का flat 10 दक का deep income है उसके income दिखाना है तो आप दिखा सकते हो यहां पर दिखा सकते हो आपको government ने दिया है तो चार में से दो section में government ने आपको option दिया है दो section में आपको option नहीं दिया गया है ठीक है next 44C यहाँ पर क्या है अगर foreign company है या foreign associate है या non resident है उसका इंडिया में branch है तो वो HO के कितने expenses इंडिया में claim कर सकता है एक second आ हाँ हाँ अगर कोई non resident है उसका इंडिया में क्या ब्रांच है ब्रांच है तो वो HO के कितने expense इंडिया में claim कर सकता है तो government ने उसके लिए 44C लाया है government ने बोला 5% of adjusted total income या 5% अगर loss है तो 5% of average adjusted total income and compare with actual whichever is less तो 5% of adjusted total income क्या होता है adjusted total income यहाँ पर government है define किया definition दिया है इसका मतलब है total income और उसमें यह सारी चीज़ आड कर दो क्या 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 अलावेंस आड कर दो unabsorbed depreciation आड कर दो family planning का capital expenditure आड कर दो फिर बाद में business loss आड कर दो फिर बाद में speculation business loss आड कर दो long term capital gains loss आड कर दो capital gains long term short term जो भी हो और फिर बाद में 74 एका जो horse race का loss आड कर दो chapter 6 से भी आड कर दो ठीक है कुछ चीज़ आड नहीं कर दो जो मैंने आपको class में लिखवाया है बराबर से check करना जैसे horse property का loss आड नहीं होगा है ठीक है check कर लेना बराबर और भी एक दो चीज़ जो आड नहीं होगी बराबर से देखने ना अच्छा यह सब आड करने के बाद जो भी amount आएगा वो होगा adjusted total income उसका 5% ले लो तो आपको क्या मिल जाएगा आपको point number one point number one को point number two से compare करो whichever lower उतना reduction मिलेगा ठीक है हाँ अगर आपका adjusted total income करने के बाद loss आ जाता है तो फिर आपको इसके बार यहां पर आता है next section is about 44DA 44DA काब apply के वढ अगर कोई non-president या foreign company जिसका इंडिया के अंदर agreement है SSE के साथ agreement approved है agreement होना बहुत ज़रूद है agreement approved होना बहुत ज़रूद है किसी government या Indian concerned focused service दे रहा है बदले में royalty और FTS कमाता है और उसका इंडिया में permanent establishment है P है तो 44 DA P नहीं है तो 115 A में जाना पड़ेगा तो 40-40 A में PA तो आना पड़ेगा और PA तो उसको सारे खर्चों का deduction मिलेगा उसको books of account maintain करना पड़ेगा उसको audit भी करना पड़ेगा उसको ROI भी बढ़ना पड़ेगा उसका tax rate भी normal होगा उसको सारे deductions मिलेगे chapter 6 से मिलेगा उसको losses का deduction मिलेगा उसको PGPP के deductions मिलेगा उसको unabsorbed depreciation का deduction मिलेगा लेकिन कुछ चीज़ आपको दिमाग भी रखनी पड़ेगी अगर कोई कर्चा वो partially India के करने करता है और partially भार के लिए करता है तो नहीं मिलेगा fully India के लिए करेगा तो ही मिलेगा अगर वो अपने HO को कुछ payment देता है तो उसका deduction नहीं मिलेगा लेकिन अगर अपने HO को reimbursement देता है और HO किसी और को payment करता है तो उसका deduction उसको यहाँ पड़ मिल जाए रहा है यह बहुत बारी difference से बराबर से दिमाग भी रखना इंपोर्टन पॉइंट है एक्जाम में आता रहता है बागिस के अलाव और कुछ नहीं है डूटेट तो वही होगी जो नॉर्मली वन था इनाइन वन के अंदर सबकी डूटेट होती है इनकी भी वही होगी अब आँगे बढ़ते हम लोग capital gains for non-resident non-resident के capital gains के बार में बात करेंगे सबसे पहले हैं आपर फाल्टू चीजे होगी सब चीजे मैंने class में भी नहीं बोला था 45-1 क्या होता है capital asset का मतलब क्या होता है इस सब चीज आप खुद से देख सकते हो DT के अंदर पढ़ोगे तो यहाँ पर cover होई जाएगा यहाँ पर आता हूँ असली चीज़ों पर यहाँ पर आता हूँ short term के capital asset क्या होता है जो asset 12 मैंने तक होल देख 12 से जाधा है तो यह long term हो जाएगा exact 12 है तो भी short term है कुछ asset 24 मैंने के बाद long term हो जाते है that is कौन unlisted share and immobile property that is land and building और कुछ asset 36 मैंने के बाद long term होते है उसमें क्या आता है उसमें आता है listed securities security listed in a recognized stock exchange units of UTI units of equity oriented fund and zero coupon bond यह सारी चीज़ और बागे सब क्या हो जाएगा बागे सब कुछ 36 मैंने के बाद long term हो जाएगा यह आपर कुछ शब्दों का मतलब एक वीडियो oriented fund का मतलब होता है 65% investment करेगा तो भी चलेगा ठीक है और इसका आपको क्या करना है मन्तली आवरेज निकालना है लेकिन unit के case में आपको मन्तली आवरेज नहीं throughout आपको यह percentage maintain करना पड़ेगा I hope you remember that I have written I have made you underline this particular thing in the class 0 open bond चलो इतना important definition है चलो जाने दो उसको इतना जादा ध्यान मत दो फिर यह period of vaulting यह सारी चीज़े हम लोग किसके साथ discuss करेंगे यह सारी चीज़े हमने आगे जाका discuss किये JDR, VDR के discussions के साथ अब यहाँ पर हम लोग आ जाते इस transactions not considered as taxable transfer तो उसमें सबसे पहले यहाँ पर क्या आएगा यहाँ पर क्या है सबसे पहले 47 के बारे में बात करेंगे क्योंकि अपने को capital gains का discussion करना है तो 47 के बारे में बात करना परेगा 47 के अंदर इसमें क्या और है अगर एक foreign company का दूसरे foreign company के साथ amalgamation होता है और वो पहली foreign company दूसरी foreign company को Indian company के shares transfer करती है तो वो exempted दो condition fulfill करना चाहिए पहली foreign company के 25% share order दूसरी foreign company में चले जाना चाहिए और यह foreign company पहली transaction पहली foreign company मतलब amalgamating foreign company के देश में यह transaction subject to tax नहीं होना चाहिए अगर वहाँ tax लगेगा तो यहाँ पर भी माफ कर देंगे यह जो condition आपको fulfill करना पड़ेगा अब एक बार asset यहाँ से वहाँ transfer हो गया asset क्या Indian company के shares है यहाँ से वहाँ transfer हो गया तो दूसरी foreign company के आत्म उसका cost क्या होगा cost to the previous owner इसके बारे में लोग आगे जाके पढ़ा है अगर आपने cross linking किया है तो ठीक अपने की shares है बागी चीज़ कवर नहीं है तो इसके 75% shareholders in value transfer होना चाहिए वहाँ पर इन number था यहाँ पर इन value है और यह transaction फिट से वहाँ पर taxable नहीं होना चाहिए चेक कर लो बढ़ाबर से दोनों provision same ही है ठीक है सिर्फ एक में 25 एक में 75 है एक में percent है और एक में value है एक में percent सने एक में value है next 477 है हाँ बिटा next 477 है यह क्या बुलता है अगर एक NR को इंडिया के बाढ़ ट्रांसफर करता है क्या ट्रांसफर करता है bond transfer करता है कैसे bond Indian company के bond जो notified by central government है या public sector company के bond जो sold by government है या GDR अगर एक NR को इंडिया के बाढ़ दो किसम के bond और एक GDR transfer करता है जो 115 AC में mention है और 115 AC में कौन सा GDR mention है मैंने आपको बुला है civilisted company का GDR mention है unlisted company का GDR वापर mention नहीं है याद करना next section अगर एक NR दूसरे NR को इंडिया के बाढ़ ट्रांसफर करता है अच्छा तो एक NR अगर दूसरे NR को इंडिया के बाढ़ ट्रांसफर करता है अच्छा तो एक NR अगर दूसरे NR को ट्रांसफर करेगा तो ही माफ है तो अच्छा अगर वो NR maturity में company को वापस देगा तो क्या exempt होगा नहीं एक्जाम नहीं होगा तो taxable हो जाएगा तो अगर उसमें अगर वो currency fluctuation के वज़े से रुपी appreciation के वज़े से अगर वो taxable होता है तो तो रुपी appreciation के वज़े से जो gain होता है ना वो government ने माफ कर दिया है in fifth provisor to section 48 if you remember आपने आगी दागर लिखा होगा ठीक है रुपी appreciation के हाँ अगर वो गेन होता है तो tax बरना पड़ेगा लेकिन अगर रुपी appreciation के लिए देखो अगर एक एक एनार दूसरे एनार को transfer करता है तो exam यह tax implication number one सुनलो यह सारे assets transfer करता है कहां transfer करता है इना recognized stock exchange located in IFSE तो यहाँ पर transfer कर रहा है recognized stock exchange located in IFSE यह सारे assets कौन से जो उपर परा था वो ही सारे assets है bond GDR extra assets क्या है रुपी denominated bond derivative और any other notified security covered by the government तो यह सारे assets तो पहला आसमें bond है bond में कौन से दो bond है जो उपर Indian company के bond के और public sector company के bond है GDR कौन सा है 115 AC वाला यह चौता point क्या है रुपी denominated bond of an Indian company फिर पांच वा क्या है derivative और any other security as notified by the central government ठीक है next 477 AC यहाँ पर क्या covered है यहाँ पर relocation होता है किसका relocation relocation एक original fund बाहर है वहां से हम लोग उसको खीश के इंडिया में ला रहे तो अगर बाहर से कोई fund उठा के इंडिया में खीश के ला रहे हो तो उसमें अगर कोई asset transfer हो रहा हो capital gains माफ हो जाएगा चेक कर लो similarly अगर उसके unit holders बाहर के units sacrifice करके इंडिया में units ले रहे है तो वो भी example जाएगा चेक करो फिर बात में यहाँ पर इन्हों ने क्या दिया है definition दिया original fund का मतलब क्या होता है उसके बाद relocation का मतलब क्या होता है और उसके बाद में resultant fund का मतलब क्या होता है जो उसको regulate करता है और such other conditions as may be prescribed उसके बाद में resultant fund का हाँ पर है इंडिया में है इंडिया में किस form में है trust के form में कंपनी के form में LLP के form में है और उसके पास category 123 AIF का certificate होना चाहिए और वो IFSC के अंदर located होना चाहिए तो बाहर से fund उठाकर IFSC के अंदर ला रहे हो उसको बोलते हैं हम लोग transfer of original fund to a resultant fund उसमें जो भी assets transfer हो रहे हैं वो महाँ पे और जो भी unit holders अपने units transfer करके नए fund में units ले रहे हैं वो भी exempt हो जाएगा ठीक है is everyone clear I hope everyone is clear next one is यह बहुत ही simple है इसका non resident से को लेना देना नहीं है अगर कोई asset transfer करते हो आप by home India infrastructure finance limited to an institution established for financing infrastructure development setup अंडर पालने में तो यहाँ पर transfer हो कौन है इंडिया infrastructure finance company limited transfer ही कौन है आप transfer किसको कर रहे हो आप transfer कर रहे हो एक ऐसी financing institution को जो set up किया central government ने तो exempt है ठीक है उसके बाद अगर कोई capital से transfer होता है एक public sector company दूसरी public sector company को transfer करती है या central government या state government को transfer करती है तो वो भी exempt है चेक करो अगर एक एनार दूसरे एनार को government की security transfer करता है इंडिया के बाहर through a intermediary मतलग through a foreign broker जिसके अंदर periodic interest लगा हुआ है periodic interest ज़रूरी है तो वो भी exempt है section 47 के अंदर and last but not least अगर आप bonds को shares and adventures में convert करते हो कौन से वाले bonds वही bond जो 115 AC में covered है और 115 AC में कौन से covered है Indian company के bonds covered है notified by central government या public sector company के bonds covered है which is sold by central government ठीक है यहाँ पर देखना यह सारी चीज़े covered है उसके बाद आता है section 48 mode of computation यह बच्चे लोग को भी पता है इसमें कोई बहुत खास चीज नह नहीं मिलता है inflation कैसे लेने का etc उस सब चीज़ सबको पता है bonds और debentures का आपको index session नहीं मिलता है लेकिन दो किसम के bonds का index session आपको मिलता है capital index bonds, sovereign gold bond यह सब paper 6 में इतना ज़दर 11 नहीं है उसके पाद index session का chart है current year का index session 370 है यह आता है हमारा अगला important point first provider to 48 number मत बुलना बहुत important है read with rule 115 a sir first provider to 48 क्या बोलता है first provider to 48 बात करता है कि अगर कोई non precedent यह foreign company है वो Indian company के shares, debentures, bonds करीती है foreign currency में तो calculation कैसे करने का जैसे मैं बोलूँगा मैं मतलब rule 115 a और rule 115 a क्या बोलता है बोलता है कि sale consideration को convert करने का on average of ttbr and ttsr on the date of transfer expenses on transfer को भी same rate पे convert करने का cost of acquisition को convert करने का average on the date of purchase और फिर जब final capital gains आएगा उसको re-convert करने का INR में on ttbr on the date of transfer final capital gains के time पे average नहीं लेने का just ttbr on the date of transfer इस तरीके से calculation करने का किसलिए non resident fund company India के अंदर Indian company के bonds, debentures, shares करीपती है foreign currency में तो यह सब करना पढ़ेगा, first proviso applicable है हां आगे जाकर आप reinvest करते हो तो तब भी है यह applicable है, अच्छा यहाँ पर government company के bonds covered है, government company के bonds नहीं covered है, government company के bonds कुछ गौर्मेंन कंपनी भी Indian company होती है, ठीक है, तो state government, central government के bonds नहीं covered है, RBI के bonds नहीं covered है, आगे जाकर reinvest क यह shares बेचा आपर से करीड़ा, तो फिर से नाटक करना पढ़ेगा तिरको और एक बार first proviso applicable हो गया, तो second proviso applicable नहीं होगा, मतलब तेको यहाँ पर index section applicable नहीं होगा, और एकर तो 112A में covered है, कहां covered है, 112A में covered है, तो तेरे लिए यह proviso applicable नहीं है, 112A वालों को index section भी नहीं मि तो आपको sale consideration को compare करना पड़ेगा, fair market value and whichever is higher, 50D क्या है, अगर आपको sale consideration determine करने में दिक्कत हो रही है, then 50D क्या बोलता है, the fair market value of asset transfer, अगर आप बोलते हो, sir में को पता है नहीं चल रहा है, sale consideration कैसे निकालू, तो फिर आपका fair market value of asset transfer will be considered as what, as your sale consideration, and last but not least, जो point मैंने आपको discuss कर लिया, already आप चेक कर सकते हो, कि bonds, bonds कौन से company के cover है, उसके बाद यहाँ पर कुछ questions कवर है, यह rupee denominated bond का 5th provision मैंने आपको already cover कर लिया, rupee denominated bond के discussion के साथ, कि यहाँ पर आपको currency appreciation के वज़े से जो gain हो रहा है, उसमें आपको profit मिल जाएगी, ठीके, then comes, the next, section 49 में, यह सारे ची और यहाँ पर बोला गया है, अगर cost to the previous owner लेते हो, तो period of holding भी आप clock कर दोगे, और index session लेते हो, आप दो view ले सकते हो, normal income tax का view भी ले सकते हो, जिसमें आपको जब asset मिला तब index session लो, या आप जब previous owner ने asset करीदा था, मन्जुला जेशा के हिसाब से, Bombay High Court का judgment, उसके हिसाब से भी आप index session ले सकते हो, यहाँ पर वो भाशन दिया गया है, ठीके, then comes यह conversion of bonds, bonds, etc, यह सब चीज़े हम लोग cost to the previous owner के साथ cover कर लेंगे, मतलब यहाँ पर अगर पहले shares था, वो dimensures में convert हो गया, या bonds में convert हो गया, तो cost क्या होगा, उसका cost जोता हो, उसका cost हो जाएगा, और इसके बाद GDR के discussion के साथ, हम लोग यह पूरा को पूरा point discuss कर लेंगे, triple one है कब अपली के बले है, अगर कोई भी SSC, अब यह किसी non-resident, resident के लिए है, सब के लिए अपली के बले, कोई भी SSC, अगर equity share करिता है, या unit करिता है, business trust, या unit करिता है, equity oriented fund, जिसके अंदर unit की units भी आ जलता है, ठीके, 112A में खरिकते बेशते, दोनों समय STD बरना जरूरी है, ठीके, अब IFSC के अंदर located हो, और STD नहीं भरते हो, तो भी चलेगा, क्योंकि IFSC के अंदर STD लगता है नहीं, तो बरू कहां से, तो IFSC बालों को relaxation है, कि बिना STD भरे भी, वो लोग triple one है का benefit ले सकते सर क्या basic exemption limit का benefit मिलेगा, हा, मिलेगा, अगर आप resident हो तो, resident हो तो आपको benefit मिलेगा, 95 laug उरुपे, 95% चैपना खर ना, ठीके, please, chapter 6 से का reduction नहीं मिलता है, प्लस, divine ये और 1128 की income पे 25% वो 37% सर्चारद नहीं लगता है, भले आप 2 करोड से ज्यादे income कमाऊ या 5 करोड से ज्यादे income कमाऊ या 100 करोड से ज्यादे income कमाऊ, 1128 की income पे 25% से 12, 15% से ज्यादा सर्चार नहीं लगएगा, मतलब enhanced lecture of 25% and 37% is not applicable तो आपको दो ऑप्शन दिया है क्या 10% without indexation 20% with indexation whichever is more beneficial जो भी आपको लगता ले लो यह किसके लिए सिर्फ लिस्टेड सेक्यरिटी और जिरो कुपन बांड के लिए उनिट्स के लिए निया है तो बांगी सब के लिए कितना है 10% without indexation और other than other capital asset land, building, building जो भी है तो उन सब के लिए क्या है 20% with indexation with indexation benefit government ने आपको दे दिया है next triple 1A के बाद 112A, 112A किसके लिए अपली के लिए उनिए अपली के लिए जिनके लिए triple 1A अपली के लिए दोनों से इमें फ़रक क्या है यहाँ पर आपको 10% tax rate है वहाँ 15% tax है दूसरा फ़रक यहाँ पर आपका 1,00,000 तक का साल में capital gains exempt है सबके लिए exempt है resident non-resilent से फ़रक मी बरता है सबके लिए exempt है 1,00,000 तक का capital gains पूरे साल में ठीक है और यहाँ पर तीसरा फ़रक क्या है यह सरचार्ज का चार्ट तो obviously मैं नहीं देखने आ लाओ यह तो आपने duty में भी देखा होग उसमें भी दो exception है पहला अगर 2004 October के पहले खरीदा था तो STD नहीं भरेगा तो भी चलेगा क्योंकि तभी STD था है नहीं तो भरूँ आजासे और 2004 के बात खरीदा है तो भी अगर आपने STD नहीं भरा है तो चलेगा अगर आप government के दिये गए इस notification वाले exception में आते हो तो जिस अगर इस column में आपका exception cover हो जाता है तो खरीदते से में STD नहीं भराता तो चल जाएगा तो इस column में कौन cover है चेक कर लो इस column में कि आज की तारिक में आपकी company listed है जब आपने खरीदा था तब वो frequently traded नहीं था तब frequently trade नहीं होता था और आपने preferential issue के 2 खरीदा था ये 3 point covered है तो अगर आपने ऐसे situation में खरीदा था और आपने खरीदते से में STD नहीं बराता तो आपको आज की तारिक में trip 1-1-2-A का benefit नहीं मिलेगा हाँ लेकिन अगर आप यहाँ पर exception में cover हो तो आपको 1-1-2-A का benefit मिल जाएगा अगर आपको central government ने अपरूव किया सॉरी Supreme Court ने, High Court अपने NCLT ने, SEBI ने या RBI ने अपरूव किया था तो चल जाएगा आप बिना STD भरे दी exemption ले सकते हो, relaxation ले सकते हो, non-president की FDI guidelines में खरीदा तो चलेगा, investment fund that is AIF ने खरीदा तो चलेगा, preferential issue के तूपर ICDR की guidelines applicable नहीं है, उस हिसाम से खरीदा तो चल जाएगा, ठीक है तो यहाँ पर चार exception है, वैसे ही यहाँ पर आज आपने खरीदा तो आज listed है, लेकिन जब खरीदा था तब वो listed नहीं था, ठीक है, the transaction is acquisition is listed company, is not entered through, sorry, is not entered through, आज listed है, लेकिन जब खरीदा था तब listed नहीं था, वैसे ही यहाँ पर आपको बहुत सारा exception दिया, obviously you are सब exception में one, इतना important है भी नहीं exam के लिए, और third वाला case, यहाँ पर कोई exception नहीं, मतलब यहाँ पर अगर आप आते हो, तो आपको STT भरना ज़रूरी है, STT नहीं बराओगा तो आपको relaxation नहीं मिल लेगा है, यहाँ पर क्या है, आपने ऐसे बदनसीब समय पे खरीदा था, जब आपका share dealist हो गया, और list होने के पहले, उस 20 के period में आपने खरीदा था, और आपने STT नहीं बराता, नहीं बराता, तो आपको relaxation नहीं मिलेगा, ठीक है, जहाँ पर frequently trade का भाशन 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 दिया है, कि कम से कम 10% volume अगर होगा, आपके share का total volume का 10% अगर trade होता है, तो आप माना जा सकता है, कि frequently trade करते हो, otherwise नहीं करते हो, ठीक है, then comes महाँ पर, यहाँ पर भी IFSC वाला relaxation है, कि IFSC वालों के case में, अगर आप IFSC के recognize stock exchange से shares खरीदते हैं, बेस्ते हो, STT नहीं भी बरा, तो भी आपको relaxation मिल जाएगा, तो बेसिक exemption का benefit मिलेगा, मिलेगा, 112 में मिलेगा, 112 में मिले करते हैं, आपको class में भी बुलाता, सिर्फ एक extra provision यहाँ पर वो यह है, कि अगर 31st Jan 2018, कि 31st Jan 2018 या उससे पहले shares करीदा था, तो फिर आपको 31st Jan की FM भी निकालना पड़ेगा, और फिर compare करना पड़ेगा, कि आपका cost क्या है, आप directly actual cost नहीं ले सकते हो, ठीक है, तो यह सारा यहाँ पर दिया गया है, आप देख सकते हो, so let us take the discussion ahead now with the next part, that is chapter 12 which is applicable to NRI, so सबसे पहले आप पूछो के who is an NRI, NRI का मतलब होता है, जो income tax के इसाफ से non-resident है, और India का citizen है, या person of Indian origin है, इंडिया का citizen, person of Indian origin माना जाएगा NRI, जैसे ही question में NRI आ जाएगा, दिमाग के अंदर रि बाते चल सकती है, ठीक है, उसमें कुछ शब्दों का मतलब पहले आपको समझना पड़ेगा, convertible foreign exchange का मतलब क्या होता है, उससे पहले आपको समझना पड़ेगा, specified asset का मतलब क्या होता है, specified asset में 5 किसम के asset आते है, Indian company के shares, अब ये Indian company के shares कैसे, private public दोनों covered है, लेकिन अपनी का नहीं चलेगा, उस case में भी आपके लिए chapter 12 है applicable नहीं है, आपके लिए normal provision applicable हो जाएगा, फिर any security or central government और कोई asset अगर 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 इंकम में recurring income आती है, dividend interest, और long term capital gains के अंदर आपका सिर्फ एक ही ये ने, long term short term capital gains यहाँ पर नहीं cover है, उससे अगर आप कुछ income कमाते हो, तो यहाँ पर आपको taxable हो जाएगा, ठीके, यहाँ पर आपको क्या taxable हो जाएगा, कितने पर taxable होगा, क्या deductions मिलेंगे, क्या नहीं नहीं मिलेंगे, वो सब चीजों के बारे में बात करना है, सबसे पहले, investment income जो आप कमाऊगे, अब आप NRIO, आप chapter 12, एक अंदर cover है, investment income जो कमाऊगे, उसमें से कोई deduction नहीं मिलेगा, कोई PGP का deduction नहीं, कोई IFOs का deduction नहीं, कोई chapter 60 का deduction नहीं, हाँ, setup of loss लेना चाते हो, तो ल दे सकते हो, you are free to do that, ठीके, अब tax rate क्या होगा, investment income पे flat 20%, flat, कोई basic exemption limit नहीं मिले ला रहा है, और long term capital gains पे flat 10%, हाँ, short term capital gains है, तो वो फिल नॉर्मल ही tax होगा, triple बने बाला है, तो triple बने के साब से, और other than triple बने है, तो उससे साब से, ठीके, अब यहां पे सबसे बढ़ा advantage क्या ह देते हो, तो हम आपका capital gains exam कर देंगे, कितना exam करेंगे, उतना exam करेंगे, जितना 54F में करते है, proportionate exemption करेंगे, अगर पूरा exemption कर चाहिए, तो पूरा आपको net consideration invest करना पड़ेगा, अगर net consideration से come invest करोगे, तो इतना आपका capital gains exam कर दाएगा, multiply by new asset divided by net consideration, ठीके, यह सब करने के आपने उसको बेच दिया, तो जो पुराने asset का exemption claim किया था, वो तो taxable हो गई, साथ-साथ पे जो नया asset आप बेच रहे है, उसके भी capital gains लग सकता है, ठीके, उसके बाद यहाँ पर एक बहुत अच्छा question था, यह दोनों को आप exam के दिन एक बाद देख सकते हो, ठीके, next is, option to file income tax return, sir, क्या income tax return भरना है उनको कि नहीं भरना है, हाँ, उसमें को condition है, अगर आप income, यहाँ से कमाते हो, investment income और long term capital gains कमाते हो, या दोनों कमाते हो, और आपका TDS कर चुका है, तो ideal भरने की जर्वत नहीं है, अगर आपका TDS नहीं करता है, दोनों में से कोई भी condition अगर valid होता बराबर से यहाँ पर चेक करना, investment income के लिए आप यह benefit उठा सकते हो, capital gains income के लिए benefit नहीं उठा सकते हो, उसके बात क्या सभी option मेरे लिए mandatory है, नहीं, option है तो option ही होगा, mandatory हो नहीं सकता है, यहाँ अप्शन, either to opt this or you do not opt this, अगर आपको opt करना है, तो आप ITR ने उसको disclose कर दो कि I want to opt chapter 12, और अगर नहीं opt करना है, तो आप बोल तो ITR के अंदर भाए, मुझे नहीं opt करना है, I want to govern by the normal provision, then you will be governed by the normal provision, तो यह आपका chapter 12 है था, जो सिर्फ और सिर्फ और सिर्फ NRI के लिए था, अब जो chapter 12 है वो सिर्फ और सिर्फ और सिर्फ नॉन रेसिदेंस के लिए, वो किसी Indian company में invest करती है, shares करेती है, उससे dividend कमाती है, 20% उसको क्या लग जाएगा, tax लग जाएगा, हमेशा है रखना, non-president और foreign company का dividend का tax rate हमेशा 20% flat, 5 लाग कमाता है 20% tax, 1 करोड कमाता है 20% tax, 10,000 कमाता है 20% tax, flat 20% tax, that's it, ठीक है, second, second में कौन है, non-president और foreign company, किसी Indian government या Indian concern को प 20%, TLS कहां करेगा, इसका DLS 195, इसका DLS भी 195 section में करेगा, दोनों के लिए को special section नहीं है, ठीक है, third, non-president और foreign company, किसी infrastructure debt fund को पैसा देती है, loan के तोर पे, किसी currency में, कोई भी currency में, और infrastructure debt fund उनको interest का payment करता है, TLS कितना करेगा, 5%, surcharge says depend करता है, वो आपको include करना है कि नहीं करना ह हमेशा TLS उस हिसाब से include होता है, says तो हमेशा include होगा, non-president के case में, surcharge depend करता है, the quantum of income, हाँ, तो जब आप payment करोगे, तो TLS 5% कार्ट हो, कौन से section में, पहले, अलग से section है, 194LB, ठीक है, आगे, उसके बाद provision है, कब कार्ट होगे, payment or credit, whichever, जले है, अभी बोल देता हूँ, तो वापस आगे जाके बोलेगी, जर्वत ना पड़े मुझे, 194LC, इसमें का है, इसमें बहुत सारे multiple points है, सबसे पहले, loan कौन दे रहा है, पैसा कौन दे रहा है, non-resident foreign company common है, यहाँ पर भी पैसा non-resident foreign company नहीं दे रही है, कोई और अलग SSC नहीं दे रहा है, ठीक है, अच्छा long term infrastructure bond के तौर के ले रहा है, 2012 से लेकर 2014 के बीश में, या long term bonds, या long term infrastructure bond के तौर के ले रहा है, 2014 से लेकर 2014 जून के बीश में, यह सब तरीके से अगर वो loan ले रहा है, पैसा, एक तरीके से एक तो loan के तरह वैसा ले रहा है, एक तो bond issue करके पैसा ले रहा है, यह period आपको demand में रखना पड़ेगा नहीं दिया खोगे तो चलेगा पेपर शेक्स के अंदर को इतना इशू निया पर सेवन आपको शाहिए रखना पर सकता है यह वह इंपॉर्टर रिखाएगा अगर कोई इंडियन कंपनी के रुपी डिनॉमनेटेड बॉन्स खरीगता है तो वह भी यहाँ पर कवड़ है इस पीरेट से लेकर इस पीरेट के बिच में अगर आपने वह पैसा रेस किया है तो आपको इस पर्टिक्लर पार्ट के उपर एक्जेंशन मिलेगा 10-4-C के अंदर जो पीछ टिप बुक के अंदर चेक कर लेना ठीक है इसके बाद अगर कोई नॉन डेसिटन फॉरण कंपनी क्या खरीटता है बॉन खरीटता है रुपी डिनॉमनेटेड बॉन करीटता है लॉंग टम बॉन करीटता है 2020 से लेकर 2023 के बीच में तो उसको चार परसेंट ता टीलियस रिल लिस्टेट है और यह दो चीज़ करीटता है बाउंड या लॉंग टम बॉन या रूभी डिनॉमन दिनॉमन फॉर परसेंट उसका टीलियस हो जाएगा ठीक है नेक्स्ट नेक्स्ट मैं अभी अससी बदल जाता है अब यहां पर सारे नॉन पर सारे नहीं कवरें यहां पर स वह सब्सक्राइब के बीच में इन्टरेस पेडल यह चीज़ दिमान पे रखना पिछले सेट्शन के इंदर उस पीरिट के अंधर पाँ लोन बोरूर रोना चैटा है यहां पर इंटरस्ट पेडल है और यह लोग पैसा पैसा कैसा रेस कर रहे है इस डस साल के बीच में दो 2020 2020 से लेकर 2030 के बीच में यह नहीं सिक्रेटी गौर्वर्मन ने अट किया ठीक है अब इन दोनों में इक अडिशनल पॉइंट भी है इसका रीडियस कहा करें सब्सक्राइब इन दोनों में अपको क्लास में नोट की तरह भी लिखाया था आप चेक कर सकते हो कि इन दोनों सेक् तो गौर्मन इस सक्षन से आपको बहार निकाल देगी प्लस आई से के स्टडी मटल में एक मिस्टेक भी था होगी मैंने आपको क्लास में बताया था जाकर चेक कर ले ना ठीक है में पास उतना समय नहीं है यहां पर रिविशन वीडियो में उसके बात करनेगा नाओ नेक् dec सबसे पहले मात करता हूं मतलब हो कन्सेषन रेट पर रहा है तो और टैक्स यगा घाएगा अगर SPV 115 BBA नहीं follow वरता है तो investor के हाथ में वो dividend exempt है यह भाशन यहाँ पर दिया गया last but not least अगर non-resident या foreign company इंडिया के mutual funds से foreign currency में खरीट के mutual funds या UTI के net से कुछ income कमाते है उस पर 20% tax लग जाएगा ठीके उसके बाद non-resident या foreign company किसी Indian government या किसी Indian entity के साथ Indian concern के साथ non-resident या foreign company क्या करती है कोई services देती है बदलें उनका agreement agreement is approved by central government यह सब words होना चाहिए और उस non-resident foreign company का इंडिया में PE नहीं है अगर PE है तो वो चला जाएगा 44 DE में BA में और PE नहीं है तो आ जाएगा 115 A के अंदर और 115 A के अंदर का tax rate कितना होगा 10% और DTW whichever is more beneficial to the SSC जो BSSC के लिए ज्यादा beneficial है तो दोनों के भीश में agreement होना चीए येस agreement के अप्रूव होना चीए central government के तो अप्रूव होना चीए ना कुछ special बाते करते हैं जो interest, dividend, royalty, FTS सबके लिए applicable है कोई भी PGPP और IFOs का deduction आपको मिनने नहीं वाले chapter 6 A का deduction आपको interest के against chapter 6 A का deduction नहीं मिलेगा except one deduction 80 LA का deduction मिलेगा लेकिन आपको royalty के अगें chapter 6 A का deduction FTS के अगें chapter 6 A का deduction आपको मिल जाएगा ठीक है अगर इसकी बाते सर अपना return बना ज़रूरी है यहां बहुत important है अगर आप सिर्फ यह income कमाते हो interest, dividend, royalty, FTS और अगर आपका TDS इस section में जितना लिखा है 10% इस से कम rate पे नहीं करता है at least 10% पे करता है तो आपको IDR भनने की जरुवत नहीं है अगर 10% से कम rate पे करता है तो आपको IDR भनना पड़ेगा अपको IDR भनना पड़ेगा जब आपका DT डबल एक साफ साथ DDS करते हा ना तो आपको IDR भनना पड़ेगा क्योंकि उस case में government check करना चाती है आपने DT डबल एक प्रोविशन बराबर से apply किये की नहीं किये फिर यहां पर इंस्ट्रूट ने compare किया है कि भाई 44 लिए कब applicable है जब टी है और 115 लिए कब applicable जब टी नहीं है ठीक है यह जिए दिमाग में रखना हमेशा next 115 AB किसके लिए applicable overseas financial organizations के लिए applicable है और यह लोग कहां इंवेस्ट कर रहे है यूनिट्स खरीद रहे है यूनिट्स खरीद रहे है यूनिट्स तो उससे अगर उनको कुछ long term capital gains होता है कुछ income होती है short term capital gains फिर से नहीं covered है तो long term capital gains और सब कुछ सारी income इनकी 10% पे tax हो जाएगी ठीक है फिर से क्या कोई benefit of index session मिलेगा index session का benefit मत मांगना 28 to 44C मत मांगना और chapter 6 से भी मत मांगना losses का deduction अगर लेना चाहते हो तो ले सकते हो हाँ उसमें भी अगर आपका जो unit है वो अगर 115 12A sorry या triple one A में covered है तो उस हिसाफ से tax होगा अगर triple one A में covered है तो आपका 15% 112 A में covered है तो 10% subject to exemption of 1,000,000,000 रोपीज ठीक है 115AC again a very important section इसमें बहुत सारी बाते नीगी ति हमने वो सारी बाते मां भी कर देता हूँ सबसे पहले यह section किसके लिए आपनी के पहले non-resident गरा ऐसे non-resident it will by default include what foreign company also वो implied बात है non-resident जब बोलूँ हा तो foreign company भी include हो जाएगा अब non-resident यहां पर क्या खरीद रहा है Indian company के bonds खरीद रहा है which is issued by which is issued by central government notified by central government ऐसे words आजाएंगे समझ जें ना 115 ACA या public sector company के bonds खरीद रहा है which is sold by government and purchased in foreign currency तो Indian वो bonds करीद रहा है तो Indian company के bonds करीद रहा है जो notify कर रही है government या public sector company के bond करीद रहा है जो government sell कर रही है और purchased in foreign currency या GDR खरीद रहा है इन सब के उपर अगर उसको long term capital gains होता है या कुछ income होता है तो इसको 10% का tax लग जाएगा ठीके deduction मिलेगा कोई PGP का deduction नी कोई Apex का deduction नी, कोई abstract का deduction नी loss का deduction वो ले सकता अगर है तो इंडेकसेशन का benefit नहीं मिलेगा नहीं मिलेगा नहीं मिलेगा ठीके indexation का benefit उसको नहीं available IDR बहने की सर्वत है? IDR बहने की ज़रूरत सबस्क्राइब कर चुका है तो इसको जरूरत नहीं है तिक इसके बाद इसके बारे में बात करते हैं उसका प्लूरा ऑवर्वीव आपको देज़े थे आँ उससे मैं इंडियान कंपनी है सबसे तले कौन से लिए इंचेंट के सबस्क्राइब करती है तो अगर कोई लिस्टेट कंपनी है, मैंने क्लास में आपको इसांपल जा रहा है, इन्फोसेस, उसने GDR इशू किया, इंडिया के भार, तो अब पहला tax implication, अगर कोई non-decedent, वो GDR, किसी दूसरे non-decedent को ट्रांसफर करता है, इंडिया के भार, तो section 47 के अंदर वो exempt है, ट्रांसफर करता है, तो exempt, जिस रा tax implication, अगर वो GDR, वो convert करता है, किसमें convert करता है, इंडियन कंपनी को देता है, और बगले में shares देता है, तो जो जो exchange कर रहा है, वो exchange exempt नहीं है, उसमें tax लगएगा, तो उसमें sale consideration क्या लेनेगा, FMV of the share on the date on which request for redemption was made, और cost of acquisition, वो तो उसको पता ही है, उसमें JDR कितने में खरी राता है, वो तो cost of acquisition हो जाएगा, अब उसके बास क्या आगया, shares आगया, shares आने की बाद आगे जाकर, उसमें shares बेचा, shares का, वो उसका FMV बन जाएगा, और period of holding कांट से कांट होएगा, period of holding की बहीं से कांट होएगा, जिस दिन का आप FMV लेते हो, ठीके, so this is what we have done in the concept of GDR, with lot of examples which I have given in the class, next is 115 AD, यह किसके लिए अप्लिके बाल है, यह specified fund के लिए अप्लिके बाल है, तो अगर कुछ income कमाते हैं लोग, securities से, यहाँ पर कौन से securities करण हो जाएगी, other than 115 AB, other than 194 LD, 194 LD में जो covered हो यहां covered नहीं होगा, 115 AB में जो covered हो यहां नहीं covered होगा, तो यहाँ पर आएगा क्या, यहाँ पर preferentials आ सकता है, एक video से आ सकता है, dimensions आ सकता है, यह सब चीज़ से पहले के sections में covered नहीं है, तो यह इस पर अगर कुछ income कमा रहा है, income मतलब कुछ revenue, income, dividend कमा रहा है, interest कमा रहा है, तो 20% FII को taxable है, 10% specified बन को, specified बन को further relaxation है, 194 LD में कमाते हैं, अगर FII कुछ, तो 194 LD में तो 5% का concession tax rate है, पर अभी 115 के ने देखाई था, फिर बाद में अगर short term capital gains, normal वाला है, triple वने वाला नहीं है, तो 30%, short term capital gains, triple वने वाला है, तो 15%, जो इससे सब के लिए, long term capital gains, normal वाला है, triple वने वाला है, 10%, triple वने वाला है, तो 1 lakh exemption, बाक के 10%, और other income, उनकी कितने पर प्रेंस हुदा ही, पर मैं ज्यादा बात भी फिलाल नहीं कर रहा हूँ, उसके बाद यहां पर सर्चार, सर्चार के लिए यहां पर 194 LD वालों के लिए, यहां पर 115 AD वालों के लिए, सर्चार के लिए special provision है, generally क्या होता, triple वने और 112A की capital gains के उपर, आपको 15% से ज़्यादा सर्चार नहीं लग सकता है, कौन से capital gains पे, दिमाग पर रहना, triple वने और 112A वालों, लेकिन इन लोगों के लिए, चारो capital gains, triple 1A वाला हो, 112A वाला हो, normal capital gains हो, STCG, normal capital gains हो, LTCG, चारो के चारो capital gains पे, इनको क्या है, इनको 15% से ज़्यादा सर्चार नहीं लग सकता है, यह special recognition है, यह special treatment दिया है, गौर्वर्मेंट ने किसको, 115 AD वालों हो, so that FIIS का investment इंडिया में hit नहीं हो, FIIS अपना investment इंडिया से withdraw नहीं कर सके, ठीक है, यह इसलिए उनको दिया गया है, next, वोई UCPT का नहीं क्या, कोई deduction नहीं मिलेगा, कुछ नहीं मिलेगा, कोई PGP नहीं कोई IFRS नहीं, कोई chapter सिक नहीं, नहीं, loss का deduction लेना साथ हो, तो ले सकते हो, first and second, प्रोई जो 48 दोनों नहीं मिलेगा, first प्रोई जो मतलब हो TTSR करने का नातक नहीं है, second प्रोई जो मतलब आपको index session का benefit भी नहीं मिल ला रहा है, उसके पाद यह बोई the definition से जो आपने पहले ही पढ़ दिया है, next, 115 BBA, यह किसके लिए applicable है, यह applicable है non-resident sportsman और not a citizen of India, एक non-resident है, जो sportsman है, जो sportsman है और इंडिया का citizen नहीं है, और अगर वो इंडिया में participate करके कुछ कमाता है, कोई game में, कोई spot में participate करके कुछ पैसा कमाता है, तो वो यहाँ पर cover है, advertisement से कुछ पैसा कमाता है, वो cover है, या article वार्टिकल, magazine, magazine लिखे कुछ पैसा कमाता है, तो वो यहाँ पर cover है, कितना tax लगीगा सब 20%, देखो याद रखना, non-resident भी होना ज़रूरी है, not a citizen भी होना ज़रूरी, BCCI ने उनको कुछ guaranteed amount दिया है, तो वो भी इंडिया के अंदर taxable हो जागा 20%, या non-resident, not a citizen, not a citizen, entertainer, अगर कुछ इंकम कमाता है, सिर्फ performance से, advertisement और contribution और फार्टिकल से नहीं, तो वो भी इंकम यहाँ पर उसकी taxable जागी 20%, कोई deduction मिलेगा, कोई भी income tax का कोई भी deduction नहीं मिल ला नहीं आएंगे, umpire and referees are not sportsmen, they are professionals, therefore they are not called as sportsmen, they are professional, in general, but they cannot be called as sportsmen, they will be covered under the normal provision and the slab rates, they cannot enjoy the exemption of, they cannot enjoy the relaxed rate of 20%, which is available to normal sportsmen, they are not called as sportsmen, now, इसके नीचे सारे questions थे आपने class में कियेंगे, applicability of mat on foreign companies, foreign companies पे क्या mat लगता है, कि नहीं लगता है, उसके लिए government ने बोला है, कि भाई, आपको यह पूरा पूरा भाषन पढ़ना पड़ेगा, आपको देखना पड़ेगा, foreign company कौन से देश की है, अगर वो foreign company कैसे देश की है, जिसके साथ हमारा DTAA है, DTAA है, तो उस पे mat नहीं लगेगा, अगर उस foreign company का इंडिया में permanent establishment नहीं है, तो आपने लिखा भी होगा, DTAA plus no P is equal to no what mat, अगर उस country का हमारे साथ DTAA नहीं है, तब भी mat नहीं लगेगा, अगर वो company, foreign company, जिस देश की है, जिसके साथ हमारे DTAA नहीं है, वो अगर इंडिया में किसी ली कानौन में registration के लिए applicable नहीं है, ठीके, उसके बाद जहां पर 115 JV का linking था किसके साथ, advanced pricing agreement और secondary adjustment के साथ, अ advanced pricing agreement, secondary adjustment अपने पढ़ लिया है, class के अंदर मतलब जब मैं revision videos record कर रहा हूं, तब तो हमारा ये चीज हुई चुका था, ठीके, ये concept हो चुका था, advanced pricing agreement क्या होता है, आप एक agreement करते हो for future transaction, जहां पर आप abide हो जाओगे, क्या मैं follow करूगा, secondary adjustment क्या होता है, secondary adjustment ये होता है, कि आप कुछ ज़्यादा payment करते हो, सामने वाली entity को, अपने associate entity को, तो आप क्या करते हो, उसके लिए आप एक loan create करते हो, beam loan, उसके ओपर interest पर होगे, जब तक वो पैसा वापस इंडिया में नहीं आ जाता है, तो CBDD ने यापर एक provision लाया है, इससे क्या अगा harshness ODTSC के अपर, तो इस relief मिलेगा, कितना relief मिलेगा, A minus B minus D minus C, पहले A minus B निकालो, फिर D minus C निकालो, फिर दोनों को minus कर दो, और फिर A का मतलब क्या होता है, D का मतलब क्या होता है, C का मतलब क्या होता है, D का मतलब क्या होता है, वह मैं आपको orally नहीं explain कर सकता है, हम really sorry, उसके लिए आपको क्या दे कि इंडिया में Standard Chartered Bank का branch है, अब Standard Chartered Bank का branch अभी एक subsidiary में convert करने जा रहा है, तो इसके बहुत सारे सवाल है, अगर मैं एक subsidiary में convert हो जाओंगा, तो क्या मुझे बहुत सारे relaxation मिलेंगे, relaxation number one, क्या मैं subsidiary में अगर अपने assets को transfer करता हूँ branch से, तो क्या capital gains करने देंगे, क्या इन सब चीजों के बारे में यहां पर भाषन दिया गया है, ठीके, तो सबसे बहले, capital gains exemption के लिए आपको क्या क्या conditions फिल्फिल करनी पड़ेगी, सबसे पहले आपको, क्या करना पड़ेगा, एक RBI का जो scheme है, उसके हिसाब से काम करना पड़ेगा देखूं सबसे पहले देखूं यह इस प्रविजिजन सिर्फ फ्र फॉरन बैंट के लिए बागी सब लोगों के लिए नहीं है So, only for foreign bank, foreign bank, foreign bank, not for any other assets. So, सबसे पहले, Indian branch को Indian subsidiary के साथ क्या करना पड़ेगा, amalgamit करना पड़ेगा, और इन शोड़ी approved by shareholders. उसके बाद सारे के सारे assets and liability transfer करने पड़ेंगे, और सारे के सारे assets and liability should be transferred at the values appearing in the books of accounts. Books of accounts के साब से, आपको value appear करना पड़ेगा, उसके बाद कोई revaluation का effect नहीं देना आपको और उसके बाद जिस साल में आप ये conversion कर रहे हो उस साल में कम से कम इस साल के end तक 100% shares उसके होने चाहिए और उस साल के end के बाद बराबर से देखो उस साल में उस साल सबोस आज हो रहा है तो December ये मन्त में हो रहा है तो March 22 पर 100% shares तुमारी company के तुमारी company के तुमारे holding company के पास होने चाहिए और उसके बाद अगले 5 साल तक कम से कम 51% share holdings आपकी company के पास ही होनी चाहिए किसी बाहर वाले entity के पास नहीं होना चाहिए प्लस आपकी foreign company को कोई और consideration नहीं मिलेगा except shares from Indian company के वो Indian company से shares लेगा और कोई consideration मतमागना महरबानी करके ठीके उसके बाद बहुत सारे सवाल उठेंगे अभी branch का बीच में conversion हो गया किसमें conversion हो गया एक company में तो सवाल उठेगा सब depreciation क्या होगा कोई कुछ नहीं होगा normally depreciation compute करो ऐसे सोचो कुछ हुआ ही नहीं और फिर बाद में दोनों के बीच में बात लो किस के बीच में ब्रांच के बीच में और नहीं company के बीच में number of days के बिसास में बात लो sir set off और carry forward of loss का क्या होगा क्या carry forward करने मिलेगा हां मिलेगा कितने साल के लिए another eight years के लिए बढ़ाबर से देखना मैंने आपको class में भी बोला था items of depreciation का तो कोई time limit है लेकिन loss का another eight years है next sir block of asset का क्या होगा sir block of asset मतलब actual cost कैसे determine करूँगा actual cost of a block of asset in case of Indian subsidy company shall be written down WDV उसका जो WDV है वो तेरा actual cost है हाँ अगर उसके पास कोई 3580 का asset है तो वो तेरे के इसमें actual cost मिलो जाएगा क्योंकि उसने उसका पूरा deduction लेके बादा है अच्छा sir अगर अगर depreciable assets का actual cost नहीं तो actual cost क्या होगा कुछ नहीं cost to the previous होना suppose उदर से कुछ jewelry transfer हो रहा है उदर से कुछ investment transfer हो रहा है और मैं आगे जागे बेश नहीं तो मेरे हाँ में actual cost क्या होगा तो उसके आपने जो actual cost था वही तरह आपने actual cost actual cost to the previous होना sir mad credit का benefit मिलेगा हम मिलेगा कितने साल के मिलेगा another 15 years के लिए sir amortization का BRS का खर्चा अगर उसने कुछ किया जो पांच साल तक sir apply होता है accumulated provision for bad debt को compare करना परता है actual bad debt और फिर देखना होता है अगर actual bad debt जादा है provision for bad debt accumulated provision for bad debt कम है तो फिर हमको bad debt का deduction बिलेगा तो sir accumulated में sir वह पहले वाली entity का भी consider करना है करना है आपको sir वहां से हमको कुछ वह शेयर ज्वैंज मिल रहा है तो sir हम लोगों को gift tax हो नहीं लग जाएगा कोई gift tax नहीं लगएगा कोई attention लेने आली बात नहीं sir accumulated loss का मतलब क्या होता है सिर्फ और सिर्फ section 72 वाला business loss और कोई loss इसमें covered नहीं है मतलब और कोई loss आपके अरी फारोड करके set up नहीं कर सकते हो यह similar to what income tax law है sir unabsorbed depreciation चलो unabsorbed depreciation तो ही वो जो है वो और क्या जो सबके लिए वो आपके लिए जिसमें unabsorbed depreciation तो कोई definition नहीं नहीं है प्रिवेस ओनर मतलब वो प्रिवेस ओनर जिसने उसको पैसा देके खरीदाता उसको बोलता है प्रिवेस ओनर ठीके प्रिवेस ओनर को भी अगर जाकर conditions वाइलेट किया यह सारे conditions वाइलेट किया जैसे पांच साल तक आपको 51% होल करना आपने वाइलेट कर दिया तो जो भी exemption आप क्लेम कर रहो ना पहले साल में जो भी loss was set off कर रहे हो जो भी credit लेके जा रहे हो न सब सब deemed to be wrongly allowed हो जाएगा और आपके ओपर income tax लग जाएगा और अफिर AO आपका order rectify कर देगा within four years जब से आप गलती करते हो चेक करना जब से आप गलती कर रहे हो वहाँ से आप आपका चार साल के अंदर order rectify कर देगा आगे बढ़ रहा हो में withholding tax provisions for non-resident क्या ऐसा इसके अंदर इसके अंदर बहुत सारे withholding मतलर TDS के provisions की बात करना उसमें से बहुत सारी चीज़े हमने अल्रेडी बात कर लिए with the respective section 115a and other provisions जैसे यहाँ पर सबसे बहले हम लोग 192 के बारे में बात करेगा 192 में किसका TDS करेगा employee का employee के सा होना चाहिए resident on resident डोनों चलेगा क्या rate पर करतेगा rates in force rates in force कहां से मिलेगा जाओ pocket income tax act वहां मैंने बताया ता आपको वहां से मिल जाएगा ठीक है सर ढूंड़नेंगे हम वा से तो सर TDS कौन काटेगा employer काटेगा ठीक है resident on resident सबका TDS करता है आप ठीक है क्या rate पर करता है average rate पर करता है उसके बाद sweat equity shares वाले case में अगर startup company है उनका उनको sweat equity shares अभी नहीं कटेगा उनका deal is कम से कम यह तीन में से कोई जो earliest date होगी ना वो date जो भी relevant year में आप उनको क्या दे रहे हो sweat equity shares उसके ay के end से 4 साल तक wait करो और उस पर 14 दिन add करो यह पहला due date या अगर वो उससे पहले dates देता है sweat equity shares तो जिस दिन बेशता है उस पर 14 दिन add करो 14 दिन सब में add करना पड़ेगा या जब वो employee company छोड़के चला जाता है तो जिस दिन छोड़ता है उसमें 14 दिन add करो तीनों में से जो भी पहली date आईगी उस date के year में आपको क्या करना है उसका TDS काटना है और लेकिन rate कौन से साल का होगा rate लेकिन आपके आगे के साल का नहीं होगा चार साल बाद का rate नहीं इस साल में उसने क्या किया है जिस साल में उसने आपको allotment किया है of shares rate उसी साल का होगा TDS का लेकिन deferment हो रहा है tax deduction का tax के rate का deferment नहीं हो रहा है deduction को defer कर रहा है उसका logic बताया था start up लोग स्टार्टिंग में सब अपने employee को क्या देते वो shares ही देते हैं क्योंकर हम क्या पैसा न non-monetary item हा रहा है उसको tax बरने के लिए पैसा नहीं उसके पास तो government उसको exemption दे लिए relaxation दे लिए deferment दे लिए next अगर आप किसी को salary pay करते हो foreign currency में तो आप TDS तो रुपीज में काटोगे कैसे काटोगे आप TDPR लोगे पिछले मन्त का जिस मन्त में आप salary pay करते हो advance में या इसके पिछले मैंने का last day का TDPR लोगे ठीक है अब आप employer हो और अगर आप premature withdrawal कर रहे हो मतलब 5 साल के अंगर आप विड्रौ करते हो PF तो आपको TDS काटना पड़ता है ठीक है कितना परसंट TDS 10% काटना पड़ता है क्योंकि वो taxable है 5 साल के बाद विड्रौ कर रहे तो exempt है औ अच्छा सामने वाले ने पांड नहीं दिया अगर सामने वाले ने पांड नहीं दिया वैं इन बाट केस क्या होगा तो देन इन बाट केस आपको MMR कारना है 20% पर नहीं कारना है I hope everyone is clear with this so next is winning from lottery etc यह बहुत चिंदी सा प्रोविशन है इसमें भी resident non-resident दोनों का TDS करता है winning from lottery horse race सबके लिए 10,000 का threshold है 30% tax rate है और TDS कभी करते का payment basis पे payment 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 यहां आप भी TDS आपका accrual credit basis पे नहीं करता है 194E किस से साथ पर लोग है 115BBA के साथ exactly 115BBA ज़र non-resident sportsman को आप उस पैसा देते हो 20% TDS कारते हो TDS का section यह है कब करनेगा credit और प्रोविशन उसी के उपर है अब यह सब चीज रिपीट होगी बहुत सारी चीजे जो अपने नहीं पढ़ाया पहले वो हम लोग बात कर लेंगे यहां पर क्या हो रहा है कप कार्ट होगे payment credit whichever is up लिया चेक कर लो ठीक है नेक्स 194LBA अपने पढ़ लिया पहले infrastructure debt fund के साथ 194LBA मैंने आपको पहले ही बता दिया with what with the discussion of 115A जहां पर एक इंकम बाकि है सिर्व है rental income इन दोनों इंकम के बारे में मैंने आपको पहले बोल दिया रेंटर इंकम क्या है अगर business trust को कुछ रेंट आता है उसने property में इंवेस्ट किया वहां से रेंट आया वो rent pass on कर रहा है किसको इंवेस्टर को तो किस पर कड़ेगा rates enforce यहाद आ रहा है बेटाई सब कुछ टीक है time of deduction वही payment credit which is यह दोनों पॉइंट अपन ने देख लिया पहले है dividend कुछ cases में कर देगा कुछ cases में नहीं कर देगा वो डिपेंड करता है SPV 115 BWF फॉलो करता है कि नहीं करता है ठीक है और interest के ओपर कर देगा किसका non resident का interest कर दिया आएगा 5% ठीक है next is 194 LBB यह है investment fund इसके बारे मैंने पहल अब अगर PGBP income कमाता है तो वो AIF के खुद के हाथ में taxable इंवेस्टर के हाथ में exempt है अगर investor के हाथ में exempt है तो TDS काटने का सवाल ही नोटा है therefore जब AIF PGBP income investor को transfer करेगा no TDS क्योंकि हो सामने आले के हाथ में exempt है लेकिन AIF अगर other income transfer करता है HP transfer करता है CG transfer करता है तो वो सामने आ तो उसके बाद सिकरेटाइशिजन ट्रस्व है वह क्या करता है एक सेपरेंट एंटीट एंटीट है निदुक्ष मेंक को पैसा करती है वह पबलिक से म्दोग को पैसा उठाइगी ऑगले मैंने से एमाइ खुद लेना चालू कर देगी, बैंक को अप्टरं पैसा देगी, ठीक है, अब सिक्रिट आजिशन ट्रस्ट को क्या, इन्वेस्टर को पैसा कमा के देना है, इन्वेस्टर को जब पैसा कमा के देगा, तो इन्वेस्टर अगर non-design rate TDS कारना पड़ेगा, कारना पड़ लेकिन अगर 194 LC वाला ससी है, और अगर वो bond खरीद रहा है, long term bond, long term bond खरीद रहा है, और अगर वो pan नहीं दे रहा है, तो चलेगा, उनको relaxation है, pan नहीं देने का, नहीं देगा, तो भी चल देगा, ठीक है, उसके बाद 194 LD पुरा का पुरा हमारा discussion हो चुका है, 115 A के साथ, ठीक इसको, bank को, अब सामने वाला bank account उंदर कौन है, resident, non resident कोई भी हो सकता है, ठीक है, अच्छा, TGS कितने amount पे खड़ेगा, excess amount पे, अगर एक करोर तीस लाग पे खड़ेगा, पूरे amount पे नहीं खड़ेगा, ठीक है, और अगर non resident को payment करते हो, तो सरचार से इसका भी देख लेना, डालना है के नहीं डालना है, ठीक है, अब कुछ लोगों के लिए government ने stricter provision डा है, अगर सामने वाला recipient, पिछले तीन साथ का ITR नहीं भड़ा है, यह is not found ITR for three years, last three years, तो फिर उसके लिए stricter limit है, बीस लाग के लिमिट है, बीस लाग से लेकर एक करोर तक two percent, और एक करोर के उपर five percent, ठीक है, stricter limit डालके रखा है, plus government ने बुला है, हम अगर चाहे तो कुछ लोगों को relaxation दे सकते हैं, कुछ लोग में कौन है, सबसे पहले, अगर bank withdraw करता है, corporate society withdraw करता है, post office withdraw करता है, तो चलेगा, उनके उपर यह tedious नहीं करेगा, या bank का को banking correspondent withdraw करता है, तो चलेगा, उ बहुत सार लोगों को relaxation दे सकती है, तो RBI ने किसको दिया relaxation, cash replenishment agencies और franchise agent of WLATMOs, तो यह लोग क्या है, bank है, और यहाँ पर ATM के franchise agent है, ATM किसका है, franchise का है, उसका खुद का है, bank का नहीं है, तो bank का उसके साथ understanding है, कि तेरे ATM में हमारा पैसा होएगा, ठीक है, तो उसके लिए पैस reconcile करना पड़ेगा, कि bank में इसके separate account में एक करोड़ रपे डाला और इसने एक करोड़ रपे ATM में डाल दिया, यह आपको proof देना पड़ेगा, तभी जाकर आप पे TDS नहीं कटेगा, अगर पैसा withdraw भी करते हो, तो, कि जैसे ही bank उसके account में पैसा डालेगी, उसको withdraw करना पड़ ATM में डालने के लिए, तो, जैसे withdraw करेगा ATM में डालने के लिए, ताकि bank के customers वो पैसा withdraw कर सके, वो withdraw उसको TDS नहीं कटेगा, उसको proof देना पड़ेगा, रिकंसिलेशन का, ठीके, उसके बाद, अगर commission agent है, उसके भी नहीं TDS कटेगा, क्यों, कि अगर वो प्रूव करता है, कि पैसा जो withdraw कर रहा हूं, वो मैं farmers लोगों से agriculture product खरीदने के लिए withdraw कर रहा हूं, उसको TDS नहीं कटेगा, चेक कर लेना, ठीके, और, अगर आप authorized dealer हो, या full-fledged money changer हो, आप bank से पैसा withdraw करते हो, क्योंकि आपको foreign currency exchange करना, etc, etc, अपने customer के साथ, आप पे TDS नहीं कटेगा, ठीके, नहीं कटेगा, दो circumstances में, पहला, आपको foreign currency खरीदना है, किस से? foreign tourist से, उससे foreign tourist से foreign currency करीद के, उनको INR देना है, INR देने के लिए, बैंक से withdraw करना पड़ेगा, तो bank से आपने तीन करोड रता withdraw किया, क्योंकि आपको माली में, आपको बहुत बार INR देना पड़ता है, डॉलर non-resident से withdraw किया, non-resident को देना, इंडिया में non-resident आया, उसको देना है, वो visit करना है, या हमारे देश के resident बाहर गहते है, वो वापस इंडिया आ रहे, तो इनके पास कुछ डॉलर बच गया, तो वो वापस मेरे पास आया, मैंने रॉलर भेलिया, मैंने cash दे दिया, वो cash देने के बैंक से withdraw किया, चलेगा, ठीके, अब ये सारे relaxation गॉर्मेंट ने आपको यहाँ पर दिया गया, last but not least, 195, TDS, 195 में आप किसका डियास काट होगे, कोई भी non-resident foreign company, जिसकी income इंडिया में chargeable to tax है, ये चिस दिमाग भी रखना, इंडिया में income chargeable to tax होनी चाहिए, otherwise नहीं, पेयर पेयमेंट को पेयमेंट करेगा, तो TDS काट सकता है, काट सकता है, अगर सामने वाले की income इंडिया में chargeable to tax है, तो एक resident non-resident को पेयमेंट करेगा, तो TDS काटेगा, यहाँ पर पेयर का status कुछ भी हो, पेयर का status non-resident होना चाहिए, are you clear, ठीक है तो यहाँ पर लिखा है, पेयर मे पेयर मेंट करेगा, तो पेयमेंट काट हो, जो इंकम इंडिया में चाहिए, तो उसके बाद, उसी चीज़ पेयमेंट काट हो, जो इंकम इंडिया में चाहिए, अगर चाहिए, तो आप TDS मत काट हो, उसके बाद क्या सामने वाला पेयर को देगा, उसको पेयमेंट करते से हमें TDS मिल काट देगा, ठीक है, परसन रिस्पॉंसिबल फर पेयिंग अनी सम तू, अगर नॉन डेसिज़न को आप कोई भी सम पेय कर रहे हो, भले फिर आप पेयमेंट पे TDS काट रहे हो, या नहीं काट रहे हो, don't know case में आपको form 15C form 15CV और दूसरे procedures follow करने पढ़ेंगे जो log के अंदर लिखे गए ठीके उसके बात rule 37 BB क्या बोलता है rule 37 BB बात करता है यहाँ पर कुछ procedures के बारे में थी कि कुछ class of cases के अंदर आपको कुछ procedure follow करना पड़ता है जैसे अगर आपको लगता है कि सामने वाली की income इंडिया में पूरी तरीके से taxable नहीं है तो फिर आपको क्या proportionate चाहिए कितना taxable है बता तो सामने वाले को क्या बनेगा बाई दिख मैंको exactly तो पता नहीं तेरी कि इतनी इंकम पे tax लगेगा लेकिन कुछ तो लगेगा अतना मुझे बता लेकिन वो प्रपोर्शन मुझे नहीं बता तो यह को अप्लिकेशन दो यह डेटरमाइन करेगा 1952 के अंदर appropriate proportion और उसमें अगर Vodafone case law है तो उसमें तो हमेशा यह को अप्लिकेशन देना mandatory है कि Vodafone case law अंदर बहुत लफड़ा होता है इसलिए government ने उसके लिए mandatory कर दिया है कि Vodafone case law अंदर आपको देना ही पड़ेगा यह application जहाँपर 247, 214 retrospective amendment 2012 का अधा और यह application देना mandatory है बागी other cases में आपको लगता है कि application देना जरूर यह तो दो नहीं लगता है तो मत दो ठीक है उसके बाद CBDD ने आप पूरा procedure लिया है कि आप application कौन से farm में बरोगे digital signature के साथ दोगे farm 15E के अंदर बरोगे उसके बाद यह सब चीज़ों पर मैं इतना ज़दा बात नहीं कर रहा हूं अगर आप किसी को सामने वाले को net of tax मतलब अगर आप सामने वाले को TDS नहीं काटते हो और भर देते हो ठीक है तो आपको क्या करना पड़ेगा gross up करना पड़ेगा यही भाषन दिया है और कुछ नहीं दिया है आपको 10 लाग पे करना है minus 10% 9 लाग आपने आपको पुरा का पुरा दस लाग पे कर दिया तो आपको gross up करना पड़ेगा और क्या है as simple as that यह बुलना चाहता है अब यह 196 A क्या है 196 A यहाँ पर अगर आप mutual fund company आप mutual fund company हो यह specified company है तो mutual fund company अगर आपको कुछ dividend देती है ठीक है तो उस पर TDS करतेगा कितना 20% चेक करो कप करतेगा 20% कप करे क्योंकि पहले dividend exempt हा लेकिन आप तो taxable है taxable है तो provision बनाना पड़ेगा at the time of payment और at the time of credit whichever is earlier आपको TDS करतना पड़ेगा ठीक है लेकिन अब यहाँ पर non resident का मतलब ना थोड़ा लगे हर कोई non resident इतर नहीं कवड़ है यहाँ पर non resident का मतलब सिर्फ इंडिया का citizen है वही कवड़ है या person of Indian origin सारे non resident नहीं कवड़ है यह चीज़ दिमांग में रखना दिख रहा है तुमको यहाँ पर non resident का मतलब क्या हो गया यहाँ पर नहीं कवड़ है यह सारी चीज़ है मैंने आपको और यहाँ पर कटेगा आप कर्सपॉंडिंग ली कंपैर करके चेक कर सकते हैं यू कें चेक लेकिन सिर्फ यहाँ पर 115 AD के अंदर कुछ relaxation दिया है जो आपको पहले नहीं पढ़ा था तो आपको यहाँ से पढ़ना पड़ेगा क्या relaxation है कि कुछ cases में 115 AD में TDS नहीं करेगा वह कौन से cases है अगर 194 LD में अगर पेमें TDS पेमें कर रहे हो तो यहाँ पर मत काट हो section 10 4D में specified one की income है तो यहाँ पर TDS मत काट हो और यहाँ पर capital gains की income पर TDS नहीं करेगा मतलब यहाँ पर सिर्फ फर सिर्फ कौनसी income पर करेगा interest या dividend income पर क्या capital gains वाली income पर TDS मत कात्मा उस पर TDS नहीं करेगा उसके बाद यहाँ पर 197 certificate for deduction of tax at lower rate यहाँ पर क्या non resident पेई जो है सामने वाला ससी क्या वो यह argument कर सकता है सर मेरी income basic exemption limit से कम है या मेरी income 10% नहीं 5% पर tax होती है 15-20% नहीं 10% पर tax यह argument कर सकता है कर सकता है प्रूफ देना पड़ेगा income का assessing officer के बाद जाना पड़ेगा यहाँ पर वही procedure follow करना है जो आप नॉर्मली direct tax के अंदर करते हो ठीक है कि आपको assessing officer का application देना है अब application देने के बाद आपका application consider करेगा और फिर वो decide करेगा क्या decide करेगा कि भाई इसकी income सही में basic exemption limit से कम है या ज अच्छे से अगर मैं आपका tax काट रहा हूं तो जो tax काट रहा है वो भी आपकी income है सबोज मैं 10 लाग में से 1 लाग माइनस करके आपको 9 लाग देना हूं तो आपकी income दस लाग है ठीक है लेकिन दो sections के अंदर जो मैं tax काट रहा हूं वो आपकी income नहीं मानी जाएगी अगर अगर मैं employee के तोर पे आपके non-monitory perquisites पे tax भर रहा हूं तो वो आपकी income नहीं मानी जाएगी कि वो पूरा का पूरा पूरा प्रक्योसित आपके हाथ में exempt हो दूसरा अगर 194N के अंदर cash withdrawal पे जो मैं आपका tax काट रहा हूं वो भी आपकी income मानी नहीं जाएगी क्योंकि actually speaking आपकी income थोड़ी है यार देओ कुफी हो जाएगी अगर आप उसको income दिमा दोगे तो next अगर मैं tax काट रहा हूं और government को भर रहा हूं तो किसी ना किसी को credit को देना पड़ेगा credit किसको दोगे payee को दोगे payee को हो सकता है जिसका आप टीडियस का पेई हो सकता है owner of security का पेई लेकिन सवाल यहां पर important क्या है क्या आप जिसको payment करते हो उसको छोड़कर किसी और को भी credit दिलवा सकते हो दिलवा सकते हो जैसे कि मैंने आपको बलागा bank minor को payment कर रही है minor बच्चे को तो बच्चे को credit भी है क्योंकि बच्चा tax नहीं भरने आ रहा है बच्चे का tax उसका बा इसके लिए आपको CBT को क्या करना पड़ेगा रोल्स बनाया CBT ने आपको उसके लिए क्या उनको जाकर declaration करना पड़ेगा पैं देना पड़ेगा यह सारा भाशन आपको यहां पर दिया गया ठीक है then CBT will give you the credit to other person also I hope it is clear to you ठीक है अब आते person responsible for paying taxes क्या होता है अब हर जगे इतना important point नहीं है ठीक है एक्जाम के लिए नहीं जी देखो के तो चलेगा लेकिन फिट भी मैं एक बार बोल दे रहा हूं ठीक है पर पर सामने अलगर पांड नहीं देटा है तो आपको टैक्स कितने पर काटना है थूज़र इस डबले क्या बलता है प्रिस्क्राइब रेट पर काटो यहां जो फानेंसे इंकम टैक्स के अंदर रेट तिया उस पर काटो या 20% 194 की के किसमें इस 5% विच च्वर इस थाई ह जो भी आइब हो अगर पैंड नहीं दिया तो उसको 197 का लोगर सेटिफिकर्ट बेनेफिट भी नहीं मिल सकता है ठीक है अगर पैंड दिया लेकिन गलता है या किसी और का दे दिया तो भी उसके साथ वोई सजा उगी जो यहां पर होने वाला है नॉर्मल अससी के साथ जो नहीं देता है उसके साथ, फिर यह मैंने आपको पहले बोल दिया, 194 LC वालों के लिए Bonds के लिए PAN देनी की जरुवत नहीं है, अगर उनको Bonds से कुछ Interest मिलता है, बिना PAN के भी Benefit ले सकते हैं, अब और कुछ Category अपसर सी है, Non-Resident Foreign Company के लिए Benefit है, चार Provision which is brought by Financic 2021, very dangerous provision, what is that provision? अगर आप सुन लो, ठीक है, आप का TDS twice rate पर करतेगा, जो भी rate पर कर twice, अगर आप specified person हो तो, अगर deductee specified person है, by a person, deductee to a specified person, अब कौन specified person भाई यह कौन है, एक ऐसा बंदा, जिसमें पिछले दो साल का return भरा नहीं है, ठीक है, अगर सामने वाला बंदा, पिछले दो साल का return नहीं भरता है, और उसका TDS, 50,000 यह उससे जादा है, दोनों साल में, in each of the two years, ठीक है, तो वो specified person है, प्लस इदर लिखा है, तो यह specified person का यह definition समध लो क्या है, सामने आरा बंदा return नहीं भरता है, और दोनों साल में 50-50,000 का TDS है, अगर 50-50,000 का TDS है ना, तो definitely उसका ITR तो obligatory है, actually में, क्योंकि अगर 50,000 का TDS करता है, तो income तो होगी है, पांदस लाग रपा कम से कम, ठीक है, तो वो obligatory है, लेकिन फिर भी नहीं भर रहा है, ठीक है, और लेकिन इसमें एक बंदा है, specified person does not include a non-president who does not have a P in India, यह बंदा है, इसमें specified person में नहीं cover है, एक non-president जिसका इंडिया में P नहीं हो, वो specified person में नहीं होगा, बागी सब specified person है, जिसने दो साल का ITR नहीं बढ़ा है, और जिसका दोनो साल में 50,000 का TDS है, डबल पाट उसका TDS, डबल मतलब, at the higher of the two, twice of the rate specified, वहाँ जो तीन rates थे ना उसका double, twice the rate specified in the relevant provision, मतलब 194J है, 10 है तो 20, 1 है तो 2, 2 है तो 4, 5 है तो 10, या finance act में जो rate है, वह उसका double, या 5%, whichever is higher, higher rate है, लेकिन ये provision, किसके लिए अप्लिकेबल है, सिर्फ specified person के लिए, और उसमें भी ये सारे sections के लिए अप्लिकेबल नहीं है, ठीक है, I'm sorry, कौन से sections ये सारे sections, ये सारे sections कौन से 192 salary, 192 A, pre-nature withdrawal of salary, 194 B lottery, horse race, 194 LBC, वो तुमारा उघटिया सा securitization trust का कुछ provision है, 194 A, जो bank withdrawal करते हैं, उन सब के लिए applicable नहीं है, ठीक है, या आपका specified provision, उसके बाद यहाँ पर salary के list दी के, ये मतलब TDS, videos, काउन, कौन से section में करता है, ये पुरी list दी के, ये, it's a good, good page to have a bird's eye view, यार, एक पूरा view चाहिए, कि exactly provision, कौन से provision में कहां TDS कट रहा है, कितना कट रहा है, तो ये page आपके लिए beneficial है, ठीक है, नेस्ट, इस लिए इस provision ITR के non-resident of foreign company, आप income कहां से कमाते हो, और IFSC से कमाते हो, IFSC में investment दरके रखे हो, वहां से कुछ पैसा कमाते हो, और आपका TDS भी कर चुका है, ठीक है, 142, 1748 से relaxation आपको नहीं दिया है, आपको इस case में आपको idea भरना पड़ेगा, next, who may be regarded as a representative associate, representative associate आप किसको मालोगे, सबसे पहले representative associate सिर्फ एक non-resident रख सकता है, और resident नहीं रख सकता है, मैं resident हूँ, मैं अपना agent इंडिया में नहीं रख सकता हूँ, और सारी इस पर नहीं थोप सकता हूँ, सिर्फ एक non-resident एक agent इंडिया में appoint करेगा, वो agent उसका representative associate होगा, वो agent कौन हो सकता है, वो non-resident होगा, इंडिया के अंदर होगा, जिसको non-resident नहीं या तो employee किया है, या तो non-resident का उसके साथ business connection है, या तो वो non-resident को कुछ income कमा के देता है, इंडि can a broker be called as agent, no, a broker who is independent, who is doing this business in ordinary nature, independent of one non-resident, उसको पता भी नहीं हो, non-resident कौन है, उसको पता भी नहीं हो, किसके लिए काम कर रहा हो, काम कर रहा हो, उसके लिए बिजनस है, तो वो broker एक agent नहीं माना जाएगा, यहाँ पर agent मतलब एक ऐसा agent होली आपके लिए बिठाया गया है, एक non-resident में इंडिया में उसको उसी के लिए बिठाया गया, सारे responsibility, सारे procedures कम्प्लीट करने के लिए, वो ही agent बोला जाएगा, एक normal broker, जो दूसरों के लिए भी काम करता है, आपके लिए भी काम करता है, in the ordinary course of business, वो agent नहीं बोला जाएगा, अच्छा, किसी को भी agent बोलने के पहल ज़रुर देना जाएगा, नेक्स, आपके लिए पहलेशन बेलो एक लिए पैरेसेटिव ससी, उसके लिए इसके लिएट्या और एकार ठीन बोला ज्टेक्ट आपके लिए गोई, प्र मतलब त zij के लिए जो ब Бा consonants के ङहां, इसके साथ रहे हो, उसके ह ihmग प्तूल गलाक, तो इंडिया में फेह कर देगा नोइटेशडन के लिए अपर और बाद में उसके पास राइट है कि उसका अगर नोण डेशडन एजिञेंट के पास रहा है तो वो उसमेंस पैसा काट के अपने पास राइट है यह अगर पैसा पढ़ाय नहीं है तो वो उसमेंसamentos मंगवाने क सकता है अच्छा अगर इतना टैक्स थोड़ी आता है तो अगर डिस्प्यूट हो जाता है किसके एजेंट के बीश में इतना टैक्स आ जाए तो फिर वो बंदा जो इंडिया में बैठाव रिस्पॉंसिबल नहीं है कि वो तो अपनी जिम्मेदारी स्क्रीक से कर दिया दोनों के बीश में डिस्प्यूट होगा वो यह के पास गया यह उने बड़ा दोला खर्बाटा टैक्स आता है उसमें बर लिया और उसके बार अगर तीन लाग आता है तो फिर वो रेपरसेंटेंटिव एससी उसके लिए इसका मतलब यह कि अगर वो नॉन डेस्टेंट शायत कभी इंडिया में आ जाता है तो इसका मतलब यह नहीं है कि उस नॉन डेस्टेंट को गश्न नहीं कर सकती गवर्मेंट चाहे तो वो एजन्ट को छोड़ेगी डाट अगली नॉन डेसिटेंट पी जहपक्ता मारेगी कर सकती है कि यहां तक कि जो ऑसेडिया में नॉन डेसिटेंट को हैंगे उससे पोई इसका स कर सकती है ह की कोई इकाप्ट मेंब्स इसक्थी साकती है अब इसमें प्रोबिजन है अगर इंडियन गोर्मेंट को कुछ रिकावरी करनी ही कहां से फॉरें गोर्मेंट से इंडिया और फॉरेंट को इसमें डीटी रबल होना ची उसके बगए रिकावरी इस इंपोसीबर वान अप्टेंट अब्जेक्टिव एंटारी इंटु डीट सकते हो तो इनको सिविल्यटी को बोलना पड़ेगा से इनको स्से को प्रोपर्टि को अटेप्स करेगा अप्रिजन में भी जाल सकता है अपॉयंट कर सकता है मैंजर करते का और से सामने वाले संदी को देएगी ठीके last but not least submission of statement by license office a non-desident might have a license office in इंदिया लाइसन आफिस के रहता है नॉर्मल आफिस है वो कोई पर्मनेंट इस्टाब्लिश्मेंट नहीं है वो तुम्हारा को बिजनस की जगे नहीं है वो सिर्फ एक प्रिलेमिनट एक्टिविटी करने के लिए इंसान इंडिया के अंदर एक ओफिस खोलता है जैसे फेस्बुक का लाइसन आफिस है तो कोई पर्मनेंट इस्टाब्लिश्मेंट नहीं है वो सिर्फ इंडिया में बिजनस करने के लिए तो इंडिया में अगर आप लाइसन आफिस बढ़ते हो तो आपको फॉर्म फॉर्म नंबर इस इंपॉर्टन कब तक बनना पड़ेगा साल कटम होने कि 60 डेस के अंदर बराबर 60 डेस के अंदर मतलब 31 में तक आपको भरना पड़ेगा अगर नहीं भरोगे तो कुछ पेनल्टी पनाल्टी भी लगती है आपको ठीक है जिसके बादे में आगे जाकर बात करूंबा अगर आगे प्रोविशन आता है तो ठीक है जो आपके सिलेबस का सबसे बड़ा चैप्टर है आप अगर देखो तो सबसे बड़े चैप्टर में से सबसे बड़ा चैप्टर नॉन रसेडेंटर उसके बार ट्रांस पाइजिंग अच्छे से पढ़ लो तो आपका 60 मोक्स का सिलेबस और आपमेटीकली कवर अप होई ज और यह 14 चीज आपके study material में अलग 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 जगों पर लिखी गई है ठीक है और class में मैंने आपको यह 14 की 14 चीज एक जगे पर लिखा के दिया था वो आप जाकर अपने respective notebook चेक कर लेना ठीक है तो नाओ यहाँ पर board of audit example क्योंकि आपके study material में example example यह सब कुछ नहीं है मैंने आपको सारा example के साथ लिखवा के दिया था पूरा board of a case law start से लेकर एंट तक वो 14 के 14 चीज ए नाओ यहाँ पर क्या हो रहा है यहाँ पर एक Indian company है H.E.L. यह CGP करके एक Mauritius company इसका लगबख 67% Indian company में hold है और यहाँ पर एक Hong Kong की company उसका 100% holding यहाँ पर CGP के अधर है ठीक है अब क्या हो रहा है पता है कुछ समय के बाद इसने board पे देखना मैं color अलग कर देता हूँ इसने इसने इसके सारे shares इसको sell कर दिये ठीक है बदले में इसने इसको payment किया जब इसने इसको payment किया तो उसने TDS नहीं काथा ठीक है अब Vodafone International Holding को government ने notice बेज़ दिया शोकाउस नोटिस बेज़ दिया और बोला के section 195 के हसाब से अपने TDS क्यों नहीं काथा तो Vodafone International Holding का बोला क्या पता है कि मैं TDS क्यों काथा हूँ HDL की income के इंडिया में accrue होती है, dim to accrue होती है, arise होती है, receive होती है, नहीं होती है जब सामने वाली non-resident की income इंडिया में dim to accrue or arise होती ही नहीं है तो मैं TDS क्यों काथा हूँ तो फिर आप proportion दो कितनी income उसकी इंडिया में चार्ज़ेबल टॉ टाक्स है, अप बॉम्बे हाइपको इंडिया में चार्ज़ेबल टॉ टाक्स ही नहीं तो आप TDS किस बात की काथने की बात कर रहे हो यह argument था Vodafone International Holding का, अब Bombay High Court में matter गया, Bombay High Court में matter जाने के बद Bombay High Court ने क्या बोला, कि भाई देखो इसकी income इंडिया में चार्ज़ेबल टॉ टाक्स होती है, कैसे चार्ज़ेबल टॉ टाक्स होती है, बता Bombay High Court बोलता है, Bombay High Court बोलता है कि आप shares तो foreign company के बेच रहे हो, no doubt, आप shares किसके बेच रहे हो, CGP के बेच रहे हो, जो foreign company है, लेकिन उस foreign company के shares की आर में आप Indian company, H.E.L. का right and control and management ट्रांसफर कर रहे हो, और ऐसा अगर आप करोगे, तो हम आपको इंडिया में team to accrue rise बना दीगे, ठीक है, Bombay High Court ने judgment दे दिया, department के favor में, अससी चला गया, Supreme Court, Supreme Court ज जो 2012 में Government of India के कानून में नहीं था, 2012 के पहले income tax law में ऐसा कोई कानून नहीं था, जो international level पे इस particular transaction को India में deemed to accrue बोले, और उसमे tax लगा दे, therefore Supreme Court ने ये judgment को override कर दिया, Bombay High Court के, और SSC के favor में judgment दे दिया, और बोला कि ऐसे income इंडिया में tax से बननी हो सकती है, और ये land month judgment आया, 2012 12-20 January को, ठीके, तो this is the first thing which we have to discuss, which I have discussed, अब ये judgment जैसे आया, असाजी के favor में आया, जैसे असाजी के favor में judgment आया, डिपार्टमन का दिमांग ख़़ाब हो गया, डिपार्टमन ने 2012 में ही amendment लेके आ गया, वो भी retrospective amendment लेके आ गया, और वो retrospective amendment क्या है, इतने सारे amendment अभी अगल capital asset means property of any kind held by an SSE, और तो government ने property word को define कर दिया, government ने बुला, property includes and shall always include any rights in relation to any control in relation to any management in relation to an Indian company, अगर Indian company का rights transfer करते हो, control transfer करते हो, management करते हो, तो वो भी property बारा जाएगा, क्या HTIL Indian company का rights control management transfer कर रहा है, तो वो भी property माना जाएगा, इसका मतलब ये माना जाएगा, क्या capital asset, तो transfer कर रहा है, तो HTIL को India में हम लोग खीच सकते है, ठीक है, ये पहला amendment किया, government ने, दूसरा amendment section 247, transfer का definition amend हो गया, transfer का definition क्या है, transfer के definition में क्या है, अभी के, मतलब 2012 के पहले क्या था, transfer के definition में, transfer के definition में था, transfer includes sale, exchange, delinquishment, extinguisement, compulsory acquisition, conversion of capital asset into stock and trade, ये सारी चीज़े, transfer के definition में था, अब government ने एक भयंकर explanation डाना, transfer के definition में, जो बोला, के transfer includes giving away or parting of any rights in relation to any person, अगर आप किसी को कुछ part away करते हो, कुछ give up करते हो, तो क्या HTIL, Vodafone के favor में कुछ part away कर रहा है, कुछ give up कर रहा है, yes, with agreement और without agreement, government ने बोला, transfer के definition के अंदर ये टाल दिया, कि अगर आप किसी को कुछ part away करते हो, कुछ give up करते हो, with agreement करते हो, तो भी चलेगा, without agreement करते हो, तो भी चलेगा, इंडिया में agreement करते हो, तो भी चलेगा, इंडिया के भार agreement करते हो, तो भी चलेगा, और अगर वो transfer आप directly Indian company के shares का करते हो, तो भी चलेगा, या, सुन लो golden verse, या किसी foreign company के shares को आर में लेक अगर Indian company के shares को transfer करते हो तो वो भी transfer के definition में आ जाएगा इतना exhaustive definition बना दिया transfer includes parting up with an agreement or without an agreement in India और outside India directly और indirectly through a shares of a foreign company like CGP that is also subject to tax in India government ने भयान का amendment लेकिया आगे तो government ने बोला जो HTIL कर रहा है वो transfer of a capital asset है क्योंकि transfer का definition भी amend हो गया है capital asset का definition भी amend हो गया है लेकिन सिर्फ transfer और capital asset से कुछ नहीं होता है आपको सबसे important चीज़ क्या करना ज़रूरी है पता है ये prove करना पड़ेगा कि ये जो capital gain है वो इंडिया में deemed to accrue or arise हो रहा है ये prove करना भी बहुत ज़रूरी है उसके लिए government ने क्या किया explanation 5 to section 9 1 क्योंकि transfer और capital assets से क्या होता है क्या UK में property transfer नहीं हो रही है क्या UK में capital asset transfer नहीं हो रहा है क्या इसका मतलब आप इंडिया में income charge कर लो क्या उससे कोई परत नहीं परता है आपकी जो capital gain है वो इंडिया में दीन तो अकुरू भी तो नहीं चाहिए उसके लिए explanation 5 to section 9 1 1 लाया उसमें क्या बोला उसमें क्या बोला government ने government ने क्या बोला मैं examples के साथ समझाओंगा सब कुछ ठीक है ये example इसलिए सामने रख रहा हूँ ताकि आपको समझना है क्या चीज चल रही है revision में भी तो government ने explanation 5 to section 9 1 1 amend कर दिया उसमें एक नया explanation डाला sorry amend नहीं किया है कि नया explanation डाला दो सार बारा में और बोला अगर कोई foreign company के shares transfer करता है जैसे यहाँ पर CGP के share साब transfer कर रहे हो CGP के कर रहे हैं अगर कोई foreign company के shares transfer करता है इसके नहीं CGP के मेरा हाथ वहाँ तक जान नहीं सकता है बीच में कड़े आता है देखो मैं तो मैं वहाँ तक लेके जाता है अगर कोई foreign company के shares transfer करता है सुन लो अच्छे से और अगर वो foreign company के shares अपनी value substantially Indian company से derive करती है तो यह deem किया जाएगा के वो foreign company foreign में नहीं बलकी इंडिया में है अगर आप CGP के shares बेशते हो CGP के shares derives its value substantially from assets located in India then it is deemed that CGP is not located in Mauritius but it is located in India और उसको बेचने पर जो भी capital गेंस आएगा हो इंडिया में इंपो accrue or rise हो जाएगा तो क्या prove करना है जितनी भी दुनिया भर में foreign companies है अगर वो अपने shares की value Indian assets से substantially derive करते है substantially derive करते है तो यह deem किया जाएगा कि वो foreign company के share बार नहीं है बलकि इंडिया में located है और उसको बेचने पर इंडिया में tax लग जाएगा सवाल जोटेगा substantially मतलब क्या है substantially का मतलब क्या है government ने define क्या है government ने कैसे define क्या है सुनो कि CGP के total assets में से जितने भी assets है total उसके पास उसमें से कम से कम Indian assets 10 करोर के होने चाहिए पहला condition साथ साथ में total assets के से at least 50% has to be Indian assets मतलब value में कम से कम CGP के total assets के 10 करोर Indian assets होने चाहिए और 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 percentage में CGP के total assets के अगर at least 50% Indian assets है तो यह माना जाएगा the shares of CGP derive its value substantially on assets located in India तो सर यह चो CGP की values आप बोड़ रहे हैं यह कौन सी values होने चाहिए balance sheet value या fair market value यहाँ पर government ने बुला है जब आप 10 करोर की total value ढूनते हो 50% of total assets है यानि उसकी total value देखते हो तो उसमें आपको fair market value लेना पड़ेगा CGP के assets की that to without reduction of liabilities बिना liability को reduce करे fair market value लेना पड़ेगा ठीक है सर तो बिना liability को reduce करे CGP की total fair market value निकालो assets की उसमें से देखो Indian assets कितमे और चेक करों Indian assets 10 करोड है क्या साथ साथ में देखो कम से कम 50% of total assets है क्या अगर एक दोनों condition fulfill हो जाता है तो समझ लो the shares of CGP derive its value substantially from assets located in India सर ये जो 10 करोड है और ये जो 50% of total assets है या नहीं है वो तो आपने बोल दिया FMB लेना है सर without reduction of liability लेकिन किस दिन का लेना है तो वो दिन भी government ने define किया और बोला वो दिन specified date होना चीए उसर specified date क्या होता है specified date government ने दो बोलिए पहला specified date preference में जाएगा पहले पहला होगा फिर दूसरा होगा जोनों मेंसे जो आपको beneficial होगा वो नहीं उठाना है पहले पहला पहला date क्या है सबस्याज ट्रांसफर हो रहा है shares आप ये HTL जो भी कर रहा है कान इधर बैट के ठीक है ये आज़ ट्रांसफर कर रहा है ठीक है आज तो देखो CGP की पिछली balance sheet date कौन सी है सुनो गौर से पिछली balance sheet date कौन सी है ठीक है, CGP की पिछली balance sheet date कौन सी है, ठीक है, वो balance sheet date हो जाएगी specified date, सबस्थ आज क्या है, मार्च 2022 चल रहा है, CGP की पिछली balance sheet date December है, तो मार्च 2022 को transfer हुआ shares और CGP की पिछली balance sheet date है 35 December 2021, तो 31 December 2021 की आप क्या ले लोगे, आप ले लोगे FMV 10 करोर, 20 करोर जो बो specified date बन जाएगा, ठीक है, अब दूसरी specified date, आप 31 December 2021 की book value of asset देखो CGP की, और आज date of transfer की book value of देखो, और अगर उन दोनों में 15% का difference आ जाता है, या उससे जादा आ जाता है, मतलब 31 December 2021 को book value of CGP's asset was 100 करोर, and now on the date of transfer, the book value of CGP's asset इससे 130 करोर, मतलब दोनों में 15% से जादा difference आ जाता है, तो फिर उस पहली वाली, 31 December वाली date specified date नहीं होगी, फिर ये date of transfer बन जाएगी specified date, लेकिर अगर तभी 100 value थी, तभी मतलब date of balance sheet, 31 December 2021, और date of transfer पे 110 है, तो फिर वो ही बन जाएगा specified date, तो specified date पता लगाने के लिए, आपको book value compare करना है, और एक बार specified date पता चल गया, उस दिन को फिर आपको देखना है कि क्या 10 करोर value है, क्या 50% से जादा है कि नहीं है, पूरा example मैंने आपको detail में class में लिख वाया है, जाकर चेक कर लेना, ठीक है, एक बार ये conditions fulfill होगा है, आपको इंडिया में income tax लग कर रहे, लेकिन क्या पूर अगर ट्रांसफर भी करेगा, तो उसको अगर ट्रांसफर भी करेगा, तो उस पर tax नहीं लगेगा, क्योंकि अगर 2-3%, 1-2% शेर्स ट्रांसफर भी कर देगा, तो कौन से इंडियान कंपनी का control और management ट्रांसफर होने वाला है, तो 2-3%, 1-2% अगर HTIL ट्रांसफर भी करता है 5% से जादा शेर्स कभी भी होल नहीं करता है, देट अगर ट्रांसफर आज है, तो आज से पिछले 12 मैने में, अगर कोई अससी CGP में, 5% से जादा शेर्स कभी नहीं होल करता है, तो maximum 5% प्लस किसी भी किसम का कोई control, management, कुछ भी नहीं था, उसका CGP के अंदर, तो फिर ये म का शेर्स इंडिया के असेट से डिराइव करता है, अपनी वालियू, ठीक है, लेकिन 100% डिराइव नहीं करता है, मिसाल के तोर पर, ये CGP की बैलेंच शीट है, फॉर एक्जामपल, ठीक है, और इस बैलेंच शीट के अंदर, उसके शेर क्यापिटले से 10,000, 10 करोर, जा 10,000 करोड ही लेता पड़ेगा, क्योंकि 10 करोर, 10 करोर, चोटे अबाउंट पर यहां पर कुछ टैक्स नहीं लगने वाला है, और यहां पर है, असेट्स इन इंडिया, इंडिया में असेट्स है, से 7,000 करोड, और अधर कंट्रीज में है, 3,000 करोड, तो क्या, शेर्स और CGB डिर असेट्स है, वो उसका 70% इंडिया असेट्स है, तो इसकी इंकम इंडिया में इंडिया में इंडिया में होता है, तो फिर पूरे क्यापिटल गेंस पे टैक्स लगा दो, इसलिए गवर्मेंट ने एक प्रपोस्ट एग्जम्शन का भी concept लाया, इसमें ठीक है, जिसके उप इसके बाद आगे आले points बहुत आसान है, next, अगर CGP इसको dividend declare करेगी, तो क्या वो भी इंडिया में team to accrue arise हो जाएगा, CBTT का circular है, और बोला dividend के उपर हमको taxbacks नहीं लगाना है, अगर CGP जैसी company, CGP जैसी company, जो अपने shares की value derived करती है substantially from asset located in India, वो अगर dividend declare करती है, HDL जैसी company को, उस पे हमको बिल्कुल भी tax नहीं लगाना, dividend income is exempt in this case, ठीक है, next, तो यह हो गया हमारा अगला point, any relaxation given by government of India, yes, government of India ने बोला है, अगर CGP कोई FII है, जिसको सेभी ने क्या किया है, approval दिया है, अगर CGP जैसी कोई FII है, और फिर HDL ऐसी FII के shares बेशता है, तो उसकी उपर इंडिय हमें income tax नहीं लगेगा, government ने relaxation दिया है, बहुत अच्छी बात है, ठीक है, next, मान लो के HTIL और इसका amalgamation हो जाता है, या HTIL टूटके de-merger हो जाता है, तो amalgamation मे भी तो यह company के shares transfer होंगे, तो क्या amalgamation और de-merger में भी tax लगाते बैठोगे, अगर HTIL का Vodafone के साथ amalgamation होता है, और amalgamation में HTIL ने CGP shares Vodafone को दे दिया, बोला ले दे जा amalgamation में, तो क्या तब भी tax लगेगा, government ने बोला नहीं लगेगा, amalgamation de-merger को हमने exception में डाला है, subject to two condition, पहला condition, amalgamation का condition और de-merger की condition में थोड़ा सा फ़रा के, पहला condition, HTIL के 25% shareholders Vodafone में चले जाने चाहिए, दूसरा condition amalgamation का बता रहा हूँ मैं, de-merger का बाद में बोलता हूँ, amalgamation में HTIL के 25% shareholders Vodafone में चले जाने चाहिए, second, this transaction is not subject to tax in HTIL country, that is Hong Kong, Hong Kong, country of incorporation, जहाँ amalgamating company incorporated है, उस देश में ये particular transaction tax नहीं लगना चाहिए, ये amalgamation के दो conditions आप फुल्फिल करोगे, तो आपको amalgamation में जो भी assets transfer कर है, वो माफ, similarly de-merger के अंदर थोड़ा सा अलग condition है, कि HTIL का de-merger होता है, और वो आगे दाता है, resulting company को कुछ assets transfer करता है, तो 3-4th of the shareholders in value should become the shareholder of the resulting company, तो de-merger company के जितने भी shareholder है, उसके 3-4th of the shareholders in value shall become the shareholder of the resulting company, तो हम लोग de-merger में भी माफ कर देगे, subject to those two conditions which I have said you just now, that is, पहला condition, 3-4th वाले, यहां से वहाँ चले जाए, और यह transaction फिर से Hong Kong में subject to tax नहीं होना चाहिए, next, अगर amalgamation में HTIL अपने CGP के shares Vodafone को दे देता है, तो वो माफ है, तो Vodafone अगर आगे बेचे का, तो उसके हाथ में cost to the back position क्या होगा, cost to the previous owner, तो आगे जागे अगर Vodafone CGP के shares ब 49, ठीक है, तो यह point भी हमने address कर दिया, और यह point भी हमने address कर दिया, now last two point, ठीक है, इस particular transaction का सारा tax कहा लगेगा, सबसे important सवाल, क्या India में accrue हो जाएगा, तो India में लग सकता है, लग सकता है, लेकिन जो transferr company है, वो तो Hong Kong की है, और Hong Kong government भी उस पे tax मांग सकते है, क्यों मांग सक है, कैसे पता चलेगा, उसके लिए आपको इंडिया और Hong Kong का DTW देखना पड़ेगा, इंडिया और Hong Kong की क्यों सर, क्योंकि इंडिया is a source country जहां पर income accrue हो रहे है, and Hong Kong is a resident country जहां पर assessi transferr रहता है, therefore, इंडिया Hong Kong का DTW आपको देखकर पता लगाना पड़ेगा, article 13, जिसमे capital gains के बारे में लिखा गया है, और उसमें जाकर आपको generally para 4 के अंदर होता है ये particular discussion, para 1 of article 13 is for immobile property, para 2 is for business mobile property, para 3 is for ships and aircrafts and boards and etc, and para 4 is for generally shares and securities, तो article 13 का para 4 आपको देखना पड़ेगा और decide करना पड़ेगा, ऐसे transaction में tax source country में लग रहा है या resident में, ये सब मददमारी करने के बाद पता चलता है, इंडिया और सामने वाले देश का DTW बोलता है, ये transaction तो resident country में tax होगा, तो फिर इंडिया tax ले सकता है, ने तो इंडिया tax ने ले सकता है, तो इंडिया tax ने ले सकता है, ये चीज दिमा पता से लेगा, इसलिए Indian government ने 285 section के अंदर, 285A section के अंदर reporting requirement लाया है, किस पर reporting requirement लाया है, इस पर इंडिया ने है, है इसको रिपोर्ट करना पड़ेगा, कि बाहर कौन-कौन ऐसा transaction कर रहा है, तुमारे group companies के साथ, ये सब group companies नेक दूतरे की, तो ऐसा कौन-कौन group companies के साथ transaction अब को रिपोर्ट करो, और नई रिपोर्ट किया तो penalty 271 GA के अंदर, कितनी penalty, अगर एक normal transaction report नहीं किया, तो 15 लाग उन भी की penalty है, लेकिन अगर एक बारा transaction जिसके वज़े से Indian company का right and control and management transfer हो जाता है, तो 2% of value of transaction की penalty आपके उपर लग सकती है, इतनी भयान कर penalty, ये चीज़ भ अंगर लगना, is it clear, this is what the Vodafone case law is all about and this is what the revision of this great topic of paper 6c non-resilent for your exam. Hello all my dear students, I hope you all are doing good, now meet karta हो, अफ़ बहुत बढ़ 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 बढ़ा होंगे, So let us start with the third part today for your paper 6c international taxation revision for May 22 and November 22 directly from the ICI material and today we are going to revise two topics and that is double taxation avoidance agreement that is DTAA and the second one is advanced ruling, ये दो topic हम लोग आज revise करने के बारे में सोच रहे हैं, ठीक है, इससे पहले हम लोग ने जो सबसे दो बढ़ी topic थी वो अल्रेदी रवाइज कर दी है, that is अपना transfer pricing already revise हो चुका है और non-president taxation भी already पूरा का पूरा revise हो ही चुका है, ठीक है, तो अभी हम लोग आगे बढ़ते हैं towards the third topic and the fourth topic that is double taxation relief and then the advance holding का topic, ठीक है, सबसे पहले double taxation के बारे में एक basic concept दिया गया है, कि double taxation होता क्यों है, double taxation होता है because of the source rule and the residence rule, अगर एक country अपने अससी को tax लगाने के लिए source rule भी apply करती है, residence rule भी apply करती है, तो double taxation हो कर रहेगा, और अगर double taxation हो कर रहेगा, तो उसको eliminate करना बहुत जरूरी है, ने तो यह undue hardship हो जाएगा ससी के उपर, यह business को impact करेगा, यह लोगों को impact करेगा और बहुत ज़्यादा too much excessive taxation is not good for economy, therefore there should be ways to give relief, यही भाशन दिया है पहले paragraph में obviously, यह भाशन आपको कोई exam में पूछने नहीं वाला है, why double taxation came in India that every student should know, यार, now what is the provision, provision क्या है ना उस पर बात कर सकते हैं हम लोग, ठीक है, तो government relief कैसे देगी, दो किसम से government relief देगी, एक तो bilateral relief, bilateral relief मतलब जहाँ पर Indian government will enter into an agreement with the foreign government, उसको बोलेंगे bilateral relief, और इंडिया ने अब तक 100 से जादर देशों के साथ agreement कर लिया है, और bilateral relief में भी दो method है, आपको relief देने के, एक exemption method है, एक credit method है, exemption method में क्या होता है सर, कि tax सिर्फ एक ही country में लगता है, मतलब इंडिया का बंदा अगर भार की country में tax भर कर आता है, और इंडिया और बारवाली की देश के साथ हमारा DT Double A है, तो फिर tax सिर्फ भार की country में लगेगा, इंडिया उसको fully exempt कर देगा, उसको बोलते है exemption method, दूसरा होता है credit method, credit method में क्या होता है, दोनों देश में tax लगता है, इंडिया में भी tax लगेगा, और बाहर जाकर आपने जहां गुल खिला है, जहां बाहर जाकर पैसे कमाए है, वहाँ पर भी tax लगेगा, और फिर इंडिया गवर्मेंट, आपने उधर जितना भी tax बारा है, उसमें से यहाँ पर इंडिया गवर्मेंट आपको कुछ रिलीफ देगी, ठीके, तो bilateral relief के अंतर भी दो method है, जो आपको credit देने के लिए, मदद देने के लिए government ने बनाए, exemption method, only tax in one country, credit method, tax in both country, and the resident country will give you what, will give you the relief, okay, now, unilateral relief भी क्या होता, unilateral relief वहाँ पर दिया जाएगा, जहां पर हमारा सामने वाले देश के साथ DT डबल है नहीं है, अगर हमारा सामने वाले देश के residents को भी relief तो देनी पड़ेगी, हां, अगर सामने वाले देश के साथ, अगर हमारा agreement है, तो हम लोग by letter relief दोनों देश आपस में बात करके provision बनाएंगे, और DT डबल है के साब से relief देंगे, लेकिन अगर DT डबल है नहीं है, तो Indian government को relief देना पड़ेगा, और income tax law में relief कहां दिया जाता है, unilateral relief is given under section 91, ओके, ना, और आगे जाकर अपने को rule 128 भी पनना पड़ेगा, कि आपको FTC, मतलब foreign tax credit का relief कैसे मिलता है, उसका तरीका क्या, etc, etc, वो हम लोग इस chapter में भी बढ़ेंगे, और आगे जाकर annexure के अंदर भी देखने वाले, ठीक है, ना, तो अभी अब लग शुरू करते हैं, सबसे पहले अपना bilateral relief, bilateral relief section 90 के बारे में बात करता हूँ मैं, और unilateral relief section 91 के अंदर दिया गया, bilateral relief in fact दो section में दिया गया, section 90 में भी दिया गया, section 90 capital A में भी दिया गया, दोनों में कोई भी परक नहीं है, सिर्फ एक मामूली परक है, उन क्या परक ह यह 90 और 98 के अंदर, हाँ 91 obviously यह अलग है, क्योंकि वो unilateral relief है, अब bilateral relief हमको क्या बुलना चाहता है, ठीक है, सबसे पहले section 90 subsection 1 आपको objective बताता है, कि government of India हमारी देश की government, दूसरे देश की government के साथ treaty क्यों करती है, अब हमारे देश की जो government है, the central government, not only enters treaty with foreign countries, but it also enters treaties with foreign authorities, मतलब स हमारी देश सिर्फ बाहर के countries के साथ treaty नहीं करती है, बलकि चोटी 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 बहुत सारी territories है, like Bahama Island, like Bermuda Island, like for example Macao, like for example Hong Kong, like for example Isle of Man, और ऐसे बहुत सारे चोटे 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 आइलेंड है, जो एक country नहीं है, बलकि एक territories है, specified territories है, government उनके साथ भी DT AA कर सकती है, और government करती भी है, so government of India will enter into a DT AA with foreign country, or a specified authority outside India, for what, for granting a relief, आपको relief देने के लिए हमने बनाया है, भाई है DT AA, और क्यों बनाया है, यह पहला point है, और क्यों बनाया है, ताकि आपके double taxation ना हो, और क्यों बनाया है, आपके उप abuse करोगे, abuse करोगे, गलत फाइदा उटाओगे, आपको हम गलत फाइदा उठाने नहीं देंगे, किसी भी की सब का गलत opportunity उठाने नहीं देंगे, किसी भी की सका reduced taxation होने नहीं देंगे, non taxation होने नहीं देंगे, 3T shopping होने नहीं देंगे, यह सब बिलकुल भी allowed नहीं है आपको, ह और क्यों करती है DT AA government? Exchange information, क्यों करना information? Tax evasion related information चाहिए हमको, tax surveillance related information चाहिए, तो अगर foreign authority से information चाहिए, तो DT AA enter करना पड़ेगा, उसके बगर आपको information नहीं मिलने वाली है, next, और क्यों करती है government? To recover tax, अगर foreign authority से foreign country से tax recovery करनी है, तो आपका foreign country के साथ क्या होना चाहिए, DT AA, otherwise आप foreign country से tax authority के साथ tax recover करने का सपना छोड़ दो, भूल जाओ सपने को, multiple reasons आपको मैं बता रहा हूँ कि DT AA Q enter किया जाता है, ठीके, next, अब यह independent point है, यह 3-4 point क्या थे, DT AA Q enter रिखिये जाता, next point क्या है, एक बार government of India किसी के साथ DT AA कर लेगा, उसके बाद ASACEE के लिए, DT AA या income tax act, whichever is more beneficial, वो provision apply होगा, so DT AA बढ़ा के income tax act बढ़ा, no doubt DT AA बढ़ा, DT AA overrides the provision of income tax law, but only to the extent they are more beneficial, DT AA cannot be harsh to ASACEE, वो ASACEE के लिए एकदम तकलीफ देने वाला नहीं बन सकता है, it has to be lenient, और अगर harsh बनता है, तो फिर income tax act का provision apply होगा, जो भी जाधा beneficial है, वो ASACEE के लिए अपला होगा, ये लिखा गया है, यहाँ पर section, sub section 2 के अंदर, लेकिन, सुन लो उसमें एक exception है, सिर्फे एक exception, वो exception यह है, by default income tax act or DT AA and whichever is more beneficial, विल अपला है, लेकिन, in case of GAR, in case of G chapter 10A, always GAR will apply, even if GAR is harsh, even if DT AA is more beneficial and GAR is not, even if DT AA is more beneficial and income tax act is not, still GAR provisions will apply on the ASACEE, तो GAR के case में आप whichever is more beneficial, beneficial मत देखना, ठीक है, next, DT AA के अंदर, बहुत सारे शब्द होते है, बहुत सारे शब्द होते है, बहुत सारे शब्द होते है, अगर कोई शब्द DT AA में defined ही नहीं है, और income tax act में भी defined नहीं है, तो इंसान क्या करेगा, act में भी defined नहीं है, DT AA में भी defined नहीं है, तो क्या करेगा, government उसके लिए notification लाएगी, और उसकी applicability retrospective होगी, prospective नहीं, कब से होगी, जब से DT AA बना था, कब से उसकी applicability होगी, और ना कि जब से government ने उस term को define किया through a notification, तो अगर कोई आप दोनों में defined नहीं है, तो उसकी retrospective applicability, government उसका term defined करेगी through a notification, second, अगर कोई term DT AA में ही defined है, तो DT AA के साब से चली होगी, और क्या, अगर कोई term DT AA में defined नहीं है, लेकिन Income Tax Act में defined है, तो Income Tax Act के साब से चली होगी, और क्या, उसमें क्या है, next, government DT AA क्यों करती है, to give relief, कि इंडिया और UK DT AA क्यों करेगी, कि इसको relief देने के लिए, पाकिस्तान के residents को, Bangladesh के residents को, Singapore के residents को, Dubai के residents को, बिलकुल नहीं, अगर इंडिया और UK DT AA कर रही है, तो इंडिया और UK DT AA कर रही है, ताकि इंडिया और UK के residents को फाइदा हो, therefore DT AA is entered to give benefits to the residents of the two nations, and therefore a third country resident cannot come in between and take the benefits, उसके लिए government ने बुला है, कि सामने वाले non-resident को अगर benefit चाहिए, तो उसको एक TRC देना पड़ेगा, tax recovery, tax residency certificate, TRC प्रूव करना पड़ेगा, तो आपको residency प्रूव करनी पड़ेगी, बिना residency प्रूव करे, आप treaty का benefit नहीं ले सकते हो, residency कैसे प्रूव करोगे, TRC, tax residency certificate, कौन सामने देश की government की tax authority देगी, क्या वो sufficient है, sufficient ATRC में क्या क्या information होना ची हो, मैं तोटे ज़र बात बताता हूँ आपको, ठीक है, I'll speak about that in a while, क्या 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 information TRC के अंदर होना ज़रूरी है, तो ही government accept करती है हमारी ने, तो हमारी government उसको valid accept नहीं करती है, मैं बता रहा हूँ, और आके business करती है, उनके साथ discrimination ना करो, हम करते हैं ना उनके साथ discrimination, उनको हम 40 तक का tax rate लगाते है, जबकि domestic company को 25 और 30 तक का tax rate है, तो हम foreign company की साथ discrimination कर रहे है कि नहीं कर रहे है, हाँ कर रहे है, कौन मना करता है discrimination करने से, article 24 परा 3, of the DT AA, तो अब उस cease को overcome करने के लिए government income tax law में और बोला है, और बोला है, कि अगर हम foreign company को tax rate domestic company से ज़ादा लगाते है, तो इसमें कोई discrimination नहीं है, चक करो, charge of a tax of a foreign company at a rate higher than the domestic company, shall not be considered as less favorable, तो हम मतलब moral of the story है, कि foreign company को 40 तक का लगा सकते है, as compared to domestic company, इसमें केजी भी किसमता discrimination, कोई है ही नहीं तो, इसको discrimination माना ही नहीं जा सक ठीक है, I hope it is clear to all of you, ठीक है, तो यह सारे भाशन है, बस repetition है आगे बस, और कुछ नहीं, modern tax convention आगे जागे आप पढ़ोगे OECD, UN दोनों, आपके सेले, बस में नीचे कुछ illustrations है, आप देख सकते हो, पहला illustration यह बोलता है, double taxation avoidance agreement overrides domestic law, yes, but to the extent it is more beneficial to the SEC, EDAA overrides domestic law, but only to the extent it is more beneficial to SSI, उसमें भी गार वाला exception है, यह मत बुलना, यह institute नीचे answer में लिखना बूल किया चाहिए, उसके बाद यह foreign company वाला, यह assessing officer, foreign company को चालिज तका लगा रहा है, SSI बोल रहा है, आपको discrimination कर रहे हो, ठीक है, यह देखो, article 24 का इसने reference दे दिया, बोला तुम तो discrimination कर रहे हो, तो कुछ नहीं समझनेगा, ज्यादा दिल पर मत लो इस सब चीज, ठीक है, और इसके नीचे एक और example है, वो भी आप, simple ही है, इतना कुछ खास नहीं, examples obviously मैं नहीं बोलने आलाओ, उसके नीचे section 90, यह आता है, exactly copy paste of section 90, exactly, except one difference, what is the difference, 90 में कौन enter करता है treaty, Indian government treaty enter करती है, with the foreign government, और specified territory, यहाँ पर Indian government treaty enter नहीं करेगी, बलकि government ने कुछ associations बनाई है, इसका नाम देंगे हम specified association, उन पर responsibility दाल दिये, कि अब आप foreign countries के specified, foreign territories के specified associations के साथ treaty करोगे, तो सबसे पहला difference, यहाँ पर government treaty enter नहीं करती है, government की कुछ delegated association से वो treaty enter करेगी, second difference, बड़ा difference, यहाँ पर किसी देश क के साथ treaty नहीं करोगे, आप सिर्फ specified territories के association के साथ treaty करोगे, country के साथ treaty नहीं करते हो, तो इंडिया की specified association will do a treaty with the specified association of specified territory, not with specified country, countries के साथ के साथ के लिए section 90 नहीं है, उसके लिए section 90 नहीं है, बस रही difference है, बाग इस सादा पॉइंट से हमें चेक कर लेना, सब कुछ copy paste है, जो उध इसे का वैसी डाला है, आप बस यहां पर एक extra information डाल दिया है, जो उधर भी डालना चाहिए था 90 के अंदर, कि government को TRC के अंदर क्या क्या चाहिए, क्या क्या चाहिए देखो, status चाहिए अससी का, individual है, हुआ है, status दो, जूसरा, उसका nationality चाहिए अगर वो company form, AOP भी हो आई है, तो उसका nationality या country of incorporation चाहिए, अगर individual है तो nationality और other than individual है तो उसका क्या चाहिए हमको, हमको data चाहिए कि भाई वो कहा पर incorporated है, उसका tax identification number चाहिए, या ऐसा कोई भी number जिसके through उसके देश की government उसको identify करती है, similar to PAN, which is there in India, period चाहिए, कितने time के लिए certificate applicable है, generally this certificate is applicable for a year, next year आपको वापस से वो certificate लेना पड़ता है, क्योंकि year to year basis पर आपका residential status change हो सकता है, किसी भी देश के income tax law में, फिर address से यह उस SSC का, ठीके, हाँ, अगर यह सारा information already TRC के अंदर है, तो यह सब नहीं चाहिए, अगर नहीं है तो अलग से दो, already TRC में है तो नहीं चाहिए, नहीं है तो अ इसके नीचे कुछ illustration है, वो आप देख सकते हो, जिसके अदर वापस से वो पुड़ा का पुड़ा point repeat किया है, now coming to section 91, this is very important for exam, इस पर 15-15-20-20 मा के question आते exam के अंदर, कोई की पूरी case study आती है, careful रहना, इसके अपर जितनी भी case study है, वो सब अच्छे से करके जाना exam है, ठीकि Indian government को अपनी तरफ से उसको क्या देना पड़ेगा, relief देना पड़ेगा, there is no option with the Indian government, Indian government को अपनी तरफ से relief देना पड़ेगा, कैसे relief देनी, unilateral relief, लेकिन ये section कब अपली के बले, ये section अपली के बले, if the SSC fulfills the following condition, first condition, the SSC should be resident of India during the previous year, second, उसकी income इंडिया में अकुरू नी होनी इंडिया के बाहर अकुरू नी होनी चाहिए, third, उसकी income इंडिया में डिम टू अकुरू भी नी होनी चाहिए, बाहर ही अकुरू नी चाहिए, इंडिया में अकुरू भी नी होनी चाहिए, बाहर होनी चाहिए, fourth, उसकी income should be subject to tax in the foreign country, fifth, उसने foreign country में tax भी बढ़ा होना चाहि कि दोनों के विश में क्या नहीं होना चाहिए, अगर अगरिमेंट हो गया, तो section 90 में bilateral relief मिलेगा, agreement नहीं होना चाहिए, इस सारे condition fulfill हो जाते है, तो इंडिया में assessi को क्या मिलेगा, unilateral relief, कैसा मिलेगा, तब से पहले उसकी income compute करो, सब कुछ include करके income compute करो, average tax rate निकालो इंडिया म जाएगा, इसमें अलग-अलग किसम के अतरंगी question मैं आपको कराया हूँ paper 6 में, paper 7 में इतना कुछ इतना difficult question नहीं आता है, बर इसमें अलग-अलग किसम की question कराया हूँ, कभी-कभी foreign country में एक income assessi ने कमाया, जो वहाँ tax है, यहाँ tax है, जो वहाँ tax है, यहाँ tax नहीं है, जो पहले उसका slab rate से पहले उसका tax निकालो, फिर उसका average rate लो, फिर इंडिया के rate से compare करो, सब थी चड़ी, सब थी चड़ी, इसके लिए आपको बहुत अच्छे से case study देखनी परेगी, तब ही आपको clarity आईगी, ठीक, इससे जादा मैं बोल नहीं पाऊंगा अभी, यहाँ पर पहुत बहुत चोटे concept है, इसमें बीच में कुछ questions है, मिस्टर कमेश वाला question अच्छा है बहुत, यह देख सकते हो, लेकिन इससे की तोड़ा ओर tricky question exam में आता है, लेकिन यह अच्छा question है, यह आपके लिए base build up करने के लिए अच्छा question है, ना, FTC के बारे में बात करते है, आपने forum में जो भी tax बढ़ा है, bilater daily, punilater leave, section 90 में बढ़ा है, section 91 में बढ़ा है, जिसके आपको इंडिया में credit मिलना है, इंडिया credit method follow करता है, इंडिया exemption method follow नहीं करता है, यह चीज़ आतक ना, तो सबसे पहले बहार आपने जो भी tax बढ़ा है, वो आपको इंडिया में credit तो credit कब मिलेगा, उसका पहले सवाल का जवाब यहां दिया गया है, उसका credit तब मिलेगा, जब वो income इंडिया में आप जिस साल में offer करोगे, बाहर आपने एक करोड रुपे के उपर 10% tax बढ़ा है, 10,00, तो इंडिया में जब वो एक करोड रुपे offer करोगे, उस साल में जब यास, दो दोऑ में मिलेगा, डोंट वरी, तोनोग में मिलेगा, ड्यक्यां, नेक्स्षार, credit किस के अगेंस मिलेगा, जो भी आप मैंने से 10 लाग रुपे tax इंडिया के भाहर बरा, वो इंडिया में में किस के अगेंस knock-off कर सकता हो, tax के के अगेंस knock-off कर सकते हो, सर्च क्या गिंज नौक उफ नहीं कर सकती हो, you cannot do that, sir credit कितना मिलेगा इंडिया, वो मैंने आपको पहले ही बता दिया है, ठीके मैं फिर से एक बार बोल देता हूँ, जितना भी tax तुने इंडिया में भरना है, compared with, जितना भी tax तुने बाहर भराए, whichever is lower, lower of the two will be allowed as credit, जब बाहर तुने एक करोड की income कमाया, और बाहर तुने 30%, 20% tax भराए, और इंडिया में 30% tax भराए, तो तेको वहाँ पर 20% tax भराए, इंडिया में 30% भराए, तो तेको इंडिया में tax rate कम है, तो excess is not allowed to be carried for one, इंडिया मोई FTC disallowed है, excess amount should be ignored, ऐसा लिखा है साफ साफ, and one last thing over here, बाहर जो तु टाक्स भरेगा, वो तो तु भरेगा foreign currency में, और इंडिया में जो tax का credit लेगा, वो तु रुपीज में लेगा, तो convert कैसे करेगा, जिस मन्त में भी तुने बाहर बार आए, या जिस मन्त में भी तेरा बाहर tedious करता है, foreign currency में, उस मन्त के पिछले मेने के last decade TTBR के हिसाब स convert करेगा, विसाल के तो पर मार्च, अगर मार्च में तेरा tax India के बाहर बार आए, या मार्च में तेरा tax India के बाहर कटा है, तो 28 February 2022 का तु क्रेडिट लेगा, conversion rate लेगा TTBR, चेक करो, बहुत important है, इसके बारे में आगे जाकर और बोलूँगा, मैं, जब मैं एनेक्सचर के अंदर जाकर, rule 128 पे एक बार और बोल दूँगा, ठीक है, कुछ खास नहीं है, सेन ही और भी, बट एक दो extra point है, अधर क्यारी backward of loss वाला concept है महाँ पर, तो उस पर मैं एक बार बात कर लूँगा, ठीक है, don't worry. Now, there is one or two more small points over here, which I need to address, to complete this topic, concept of permanent establishment. देखो, permanent establishment का जो concept है, यह बहुत wider concept है, और इसके बारे में ज्यादा detail में आप पड़ोगे, अपने आगे model convention वाले chapter में, लेकिन फिल भी मैं आपको बोलना चाहता हूँ, अगर एक non-president की business income को इंडिया में chargeable करना है न, तो उसका इंडिया में permanent establishment होना चाहिए, बर income tax law permanent establishment पे ज्यादा focus नहीं करता है, income tax law क्या बोलता है, non-president की business income को इंडिया में charge करना है न, तो इंडिया में उसका business connection होना चाहिए, तो income tax law किस पे emphasize डालता है, business connection term पे emphasis डालता है और DTAA किस पे emphasis डालता है DTAA emphasis डालता है P.E. पे permanent establishment, तब दोनों में से ज़्यादा wider कौन सा है दोनों में से ज़्यादा wider अगर आप मुझसे पूछो तो वो है business connection the term used in income tax law is more wider is far wider as compared to the term used in DTAA, बस यही फ़रा कि और कुछ नहीं इसके ओपर ज़्यादा detail में मैं आगी जाकर बोलूगा जब मैं आगे जाकर आपको permanent establishment का concept बताने वालो तो ध्यान से देख लेना, DTAA क्या term use करता है? Permanent establishment, income tax क्या term use करता है? Business connection now one last thing in this particular topic not much important the least important part of this topic that is taxation of BPO units in India अब सबस्थ भार कोई foreign company US में कोई foreign company है, उसने इंडिया में एक IT enabled BPO setup किया ठीक है? मतलब एक setup इंडिया में उसका call center है, service center है उसको आप BPO बोलोगी हो क्या? लेकिन company की तरह एक company भार है, इंडिया में कौन है? उसका BPO है अब वो क्या BPO पर tax लगेगा इंडिया में हाँ BPO जो commission कमारा है, उसके तो tax लगेगा इंक क्या उस non-resident पर इंडिया में tax लगेगा उसके लिए CBDT ने बोला है कि IT enabled BPO के लिए हमें एक circular ला रहे है, income tax law में तो उसके कोई clarity नहीं है, कुछ भी नहीं बोलता है लेकिन 2004 में CBDT ने एक circular लाया था उसके इंदर detail में बोला है कि exactly उसकी taxability क्या होगी, अब just एक example लो non-resident भार रेटा है, इंडिया में उसका एक DPO है, जो call center wall center है, ठीक है अगर दोनों के बीच में कोई business connection नहीं है, मतलब यह independent है, वो independent ठीक है, यह सिर्व उसके लिए खोड़ा बग काम करता है, बस छोड़ देता है, दोनों के बीच में अगर कोई business connection नहीं है, तो वो non-resident इंडिया में liable to tax नहीं होगा, और यह resident इंडिया में separate entity की तरह treat किया जाएगा, ठीक है, इसकी income इंडिया में को कमा रहा है, वो tax होगा, और non-resident इंकम इंडिया में liable to tax नहीं होगी, क्योंकि दोनों के बीच में कोई business connection नहीं है, लेकिन अगर दोनों के बीच में कोई business connection establish हो गया, तो फिर वो non-president की income इंडिया में chargeable बो जाएगा, क्योंकि फिर उस non-resident को तो इंडिया में tax लग जाएगा, क्योंकि उसका इंडिया में क्या है, business connection है, ठीके, बस इतना ही है, और कुछ नहीं है, तो आपको दोनों के बीच में पता लगाना है, क्या दोनों के बीच में कोई business connection है, अगर है, business connection कैसे आता है, वो यहाँ पर लिखा गया है, अगर वो non-pres बन कर उसके बेहाँ पर order secure कर रहा है, delivery कर रहा है, याद आता है section 911, तो माना जाएगा business connection, और क्या, अच्छा, एक बार उसका business connection establish हो गया, तो फिर उसको profits attribute करना पड़ेगा, इंडिया के अंदर, और इंडिया के अंदर profits attribute करके, उसको tax निकालना पड़ेगा, tax निकालना BPO है, उसी के लिए दूसरे BPO's के लिए नहीं है, एक non-resident का इंडिया में, अगर IT enable BPO है, तो क्या वो non-resident की income इंडिया में tax होगी के नहीं होगी, वो depend करता है दोनों के बीच के business connection, अगर दोनों के बीच में कोई business connection नी है, तो non-resident separate, resident separate, non-resident की income इंडिया में tax नहीं, अगर दोनों के बिशने बिजने ने के इंडिया में टैक्स हो जाएगी इंकब और इंकब बाइब करना पडेगा, computation करना पडेगा, etc. यह सारा भाशन यहां पर दिया गया, एक बार देखलो, फिर हम लोग आगे बढ़ेंगे towards our next topic. Now let us go ahead with the next topic and that is advanced ruling बोलो या board for advanced ruling बोलो, जो भी बोलना है बोलो, दोनों सही तो नहीं बोलू हूँ, आप Board for Advanced Ruling बोलना जादा सही है, क्योंकि अब Advanced Ruling for September 2021 से निकल चुका है, ठीक है, ना लिसन केरफुली ज़रा ध्यान से सुनना, इसमें बहुत जारी खिशोडी बना दिये गौर्मेंट ने, अब इसमें आपको तीन प्रोविशन पढ़ने है, तीन अलग कानून पढ़ने है, सबसे पहला कानून, 2017 के पहले क्या होता था, उसके बाद 2017 से लेकर 21 के बीच में क्या होता है, और 2021 के बाद क्या होता है, अब यह 3-3 बहुंडर क्या, मैं आपको जास्ट एक ओवर्वियू दे दे था, 2017 के प पेले चार एडवांस रूलिंग की अथोरिटीज अलग अलगती सब अपने अपने लौका सम्वालते थे अब 2017 में गवर्मेंट ने इंकम टैक्स वारा हटा दिया और बोला अब से सब मर्ज हो जाएगा मतलब इंकम टैक्स, सर्विस टैक्स, GST, VST जो भी है सब मर्ज हो के एक बनाएंगे हम लोग और उसको अपने को क्या पढ़ने का है अपने को सम्पन ने इंक है गहिए तो चलो देखें अब क्या है सब से पहले यहां देखो अभी आपका नहीं आने वारा है, ठीक है, सबसे पहले चीज़ यह दिमाग में रखना सबसे पहले एक non-resident application दे सकता है, authority for advance rolling को या board for advance rolling, जो भी नाम बोलना है, बोलो, दोनों के लिए same provision है एक non-resident application दे सकता है, क्यों दे सकता है, विकाज उसको इंडिया में कोई transaction करना है, इसकी tax ability, उसकी question of law, question of fact के बारे में उसको पता लगाना है, वो application दे सकता है दूसरा, एक resident भी application दे सकता है, जब वो किसी non-resident के साथ transaction कर रहा है, और उसको tax liability, etc. पता लगाना है, तो वो भी दे सकता है एक resident फिट से दे सकता है अब वो किसी non-resident के साथ transaction नहीं कर रहा हो और Two transaction कर रहा है मतलब India के अंदर रहा है transaction वो किसी के साथ अब किसी non-resident के साथ transaction करता है फिली में कुछ ठेटरा थे लिए इसी independent transaction है इसी independent transaction है मेरे जैसा आपके जैसा है कभी जाकर तेरे को यहां पर benefit मिलने वाला है ने तो तू नहीं आ सकता है पहले दो case में कोई monetary threshold नहीं है लेकिन तीसरे बाले में monetary threshold आरके रखा है क्या monetary threshold आरके रखा है the tax liability arising from out of one or more transaction valuing hundred crore or more in total तो तेरे transaction का value कितना होना चाहिए hundred crore या उससे जादा होना चाहिए अगर तेरे transaction का value hundred crore या उससे जादा है तो ही clause number three के अंदर वाला resident application दे सकता है ने तो उसके लिए allowed ही नहीं है ठीक है चौते case में कौन आता है चौते case में PSQ आते है public sector undertaking आता है और public sector undertaking भी यहाँ पर application दे सकता है और पांचवे case में कौन आता है सब आते है resident non-resident बट वो वाले कौन से case है वो गार वाले case है तो देख लो बाराबर से वापास है मैं बोल रहा हूँ पहले case में non-resident अपने लिए transaction कर रहा है उसके लिए दे रहा है चौते case में PSU के लिए apply के बिले और पांचवे case के अंदर गार वाले case के लिए apply के बिले ठीक है अब यह जो पहले जो तीन case है और पहले तीन case है और इंसार्ट यह पांचवा case भी बहुत जान ध्यान से सुनना पहला दूसरा तीसरा और पांचवा PSU को छोड़के बाखी सब cases में आपका case कहीं पर भी pending नहीं होना चाहिए कहीं पर भी pending ही मतलब income tax authority के पास अगर pending है तो आप AR के पास नहीं आ सकते हो या तो हाई कोड के पास पेंदिंग है तो आप AR के पास नहीं आ सकते हो लेकिन PSU के लिए government ने special benefit दिया है सिर्फ PSU के ल प्रॉट केस में आपका कीस अगर इंकम टैसरी के सामने Pending है तो भी आप जा सकते हो कोई धिक्कत नहीं ठीक है और जब तक आपका कीस INCM टैसरी के पास Pending है तो यह तब तक अगर आपका मैंटर सोरी एक बार AAR में तो यह point किसके लिए पता, यह point point number 3 के लिए, point number 4 के लिए, that is PSU के लिए, एक बार आपका case, क्योंकि PSU के लिए गुवर्मेंट ने क्या बोला है, बोला है कि आपका case income tax authority ITAT के सामने pending हो सकता है, अब मान दो आपका case income tax authority ITAT के सामने pending हो सकता है, तो भी आप AR के पास जा सकते हू तब तक ITAT और income tax authority बीच में टांग ने राएंगे, therefore, चार में से, पांच में से सिर्फ एक बंदे को government liberty दिया है, कि income tax authority और ITAT के सामने pending हो तो भी जा सकता है, तो भी जा सकता है, को attention वाली बात नहीं है, ठीके, now, authority for advance old income composition क्या होता है, उसके अंदर होता को होन है, भाई, होत पढ़ने जा रहे हैं, वो पढ़ने हैं, हम लोग 245 हो, ये कभी का है, ये income tax act का section है, 245 हो, ये कभी आया है, ये 2017 के पहले वाले cases के लिए अपली के बादे, तो वो भी पढ़ा रही है, institute हाँ, हो भी पढ़ा रही है, पता नहीं क्या है, क्या करना चाहती है, institute आपके सामने तो 2017 के पहले क्या था, 2017 के बाद क्या सब पढ़नेगा, ठीक है, और 2021 के बाद क्या होगी पढ़नेगा, तो अभी हम लोग 2017 के पहले हाला case पढ़ा है, 245 हो, अथोरिटी फोर एडवांस उली, उसके अंदर कौन होईगा, एक चैर्मेन होईगा, चैर्मेन, एक या एक से मतलब अभी present judge नहीं होना चाहिए, मतलब वो past judge, sitting judge नहीं होना चाहिए, और retired judge होना चाहिए, या chief justice of high court, या तो high court का judge, who has been high court judge for at least 7 years, या तीन में से कोई भी chairman बन सकता है, ठीक है, wise chairman कौन बन सकता है, high court का judge, जो judge था, अभी नहीं, सब past वाली बाते, present वाली बाते नहीं है, who has been, who has been, current sitting judge नहीं बन सकता है, high court का, high court का sitting judge अगर होना चाहिए, जो Indian revenue service में काम करता है, ठीक है, काम करता है, या काम करने के लिए qualified है, अब वो present भी चलेगा, देखो who is लिखा है, who is, बहुत क्यारफूल रणा, चौता point में बात नहीं करता हूँ, क्योंकि वो custom excise के लिए relevant है, law member, law member कौन होना चाहिए, who is qualified, who is, or is qualified to be additional secretary to the government of India, additional secretary के लिए qualified होना चाहिए हो, और है अगर additional secretary, तो भी चलेगा, या qualified होना चाहिए, तो भी चलेगा, दोनों में से कोई भी चलेगा, तो ये दोनों case में, पह ये जो provision अभी हम लोग पढ़ रहे है, 2017 के पहले वारे cases के लाप लिए, towns and conditions, हाँ, उनकी service कैसी होगी, salary allowance कितना मिलेगा, government prescribe करेगी, चलो ठीके, central government prescribe करेगी, authorities को कितने employees से, officers चाहिए, obviously, ये सारे authorities, officers और employees की मतद भी तो लगेगी, judge अगेले क्या करेगा, विचार, उसको बह कितना power देना, ठीके हो, सब मामुली चीज़ है, composition of bench, मैंने अभी आपको बता है, chairman, vice chairman, draw member, revenue member, etc, ये सारी चीज़ ने या पर भी दी गई है, हाँ, अभी अगर कोई chairman की death हो जाती है, या कोई chairman resignation दे रेता है, तो फिर क्या होगा, तो फिर vice chairman उसको position को ले लेगा, chairman की, कब जब तक नया chairman appoint नी होता है, chairman मर गया, तो vice chairman will take the position, जब तक नया chairman appoint नी होता है, या chairman अभी मरा नहीं है, बिमार है, इसलिए चुटी पर है, illness के वज़े से चुटी पर है, कोई और reason के चुटी पर है, तो फिर chairman क्या करे, vice chairman बन जाया या chairman, कब तक, जब तक, वो resume नी करता है, पुराना chairman है, तो मैं chairman हो, मैं बिमार पर गया, तो मैं मेरी जगे खाली है, तो vice chairman मेरी जगे बैट जाएगा, कब तक, जब तक मैं वापस नहीं आता हूँ, मैं वापस आ जाओंगो, तो vice chairman को हड़ा दूँ, ठीके, ये कुछ चोटी बात है, अब, जैसे के मैंने बोला, य क्यों बढ़ा रहा है, इस सब चीज, I don't know, I have any idea about it, ठीके, अब 2017 के बाद क्या हो रहा है, 2017 के बाद government सब merge कर दिया, income tax, service tax, GST, VST, जो भी आप नाम दें, बुलना चाहते हो, exercise, custom, सब का एक authority for advance ruling, एक, और वो कौन सा कानून का, उसका कानून होगा, finance act 2017, अब वो income tax में उसक सब से best, central government rule बनाएगी, किस के लिए, उनकी qualification के लिए rule बनाएगी, उनका appointment कैसे होगा, उसके rule बनाएगी, term of office, कितने साल के लिए office में रहा है, उसके लिए rule बनाएगी, terminator solution कैसे होगा, removal कैसे होगा, in सब के livreur बनाएगी, central government, चलो ठीक, अचा term of office कितना होगा, से central government decide करेग पर वो 5 साल से जाधा नहीं होना चाहिए, क्या रूल में 4 साल उनका time of office हो सकता है, हो सकता है, 3 साल हो सकता है, साड़े 3 साल हो सकता है, हो सकता है, साड़े 5 साल हो सकता है, साड़े 5 साल हो सकता है, साड़े 5 साल नहीं हो सकता है, तो यह दिमाग पर नहीं है, यह रूल नहीं है यह maximum ने मिला है maximum government 5 साल के लिए उनको रख सकती है re-appointment के लिए eligible yes एक बात 5 साल खतल हो गया है फिर से अगर conditions fulfill करते है appointment के तो re-appointment के लिए eligible है कोई दिख करती है अच्छा age क्या होनी चाहिए chairman की age government decide करेगी rule में लेकिं chairman की age 70 साल से जादा नहीं होनी चीए और white chairman और दूसरे members की 67 से जादा नहीं होनी चीए वो तो government decide करेगी ठीक है यह rule नहीं है यह maximum cap है अब उसके अंदर decide करना पड़ेगा government ठीक है 5 साल के अंदर decide करना पड़ेगा उनका period age 70 साल for chairman 67 years for others decide करना पड़े government को उसके अंदर रखो ठीक है क्या government नहीं क्या decide किया चलो दिखते अब यह जो पड़ेगा आप qualification सर क्या घड़ी घड़ी पड़ा रहे हो हाँ तो मैं क्या करूँ पहले में 2017 के पहले आला पड़ा रहा था vision बना गया है तो बारी किसे कोई पड़ता नहीं पूर इंडिया में इस चीज में आपको guarantee के साथ बोलता हूं लेकिन हम लोग अपने paper 6 के regular batch के अंदर तो paper 6 में से regular batch ही होता है fast track नहीं हो सकता है इस subject का fast track बनाऊंगा और खिछड़ी बन जाईगी इस subject को detail में ही बनना पड़ेगा जो regular batch है हमार 115 गंटे का उसमें हम लोग इतनी बड़ी से एक एक वर्ड पर focus करते है तो यहां पर कौन चलेगा existing भी चलेगा retire भी चलेगा वाइस chairman कौन होगा फिर से judge of high court existing भी retirement revenue member कौन होगा it should be from Indian revenue service and is qualified to be member of CBD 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 का he has been for 10 years district judge and additional district judge, यह दोनों मिलाता है 10 साल कि उसने काम किया होना थी तब जाकर वो law member बनेगा तो law member का definition देखो पुराने कानून में और नए कानून में भयंतर बदला है अब term कितना होगा term 4 साल, अभी साल आपने पिछले पेच पे 5 साल मैंने आपको फिर से बोड रहा हूँ कि वहाँ पर maximum limit था, अब rule के अंदर 4 साल लिखा है तो मैं क्या करूँ? Maximum 5 साल था, rule बोलता है 4 साल अच्छा, age कितनी हो नीचे है, chairman के लिए 70 साल एज तो वहाँ पर भी maximum 70 साल था, यहाँ पर भी 70 wise chairman के लिए 65, दूसरे members के लिए 65 years की age government ने डाल के रखिए ठीक है? I hope it is clear to you तो यह वाला qualification का अपली के बलोगा 2017 से लिए 2021 के बीच में ठीक है? आगे बढ़ रहा हूँ अब अगर किसी के composition में AR के composition में कौन कोण होना अच्छे में आपको बता दिया chairman, wise chairman, law member, revenue member अब किसी qualification में किसी के कम जादा कुछ होगा तो इसका मतलब यह निए कि AR गलत है तो किसी के qualification में कर कोई defect है या vacancy में कोई defect है एक आद member का में, एक revenue member का में law member का में, एक wise chairman का में तो इसका मतलब यह निए कि AR का ruling गलत है pronouncement का गलत है, बिलकोल भी निए तो government ने अपना आपको बहुत safe रखा है और बोला है कि एक हाथ अगर qualification उपर नीचे हो जाएगा तो AR की ruling पे question उठाना में चालू करते ना, ठीक है next, AR के बाद जाने के लिए आपको application देना पड़िगा, अब यह सब के लिए तो 2017 के बाद वालो के लिए भी менее 2020 के बाद वालो के लिए 2020 के पहले वालो के लिए सब के लिए आपको application देना पड़िगा सबसे application है, fees देनी पड़ेगी, fees कितनी है fees यहां परें, देखो अगर आपका transaction का value 100 crore तक है तो 2,000,000 रुपे की फीज है 100 से 300 crore तो 5,000,000 रुपे की फीज है और 300 crore से जादा है तो 10,000,000 रुपे की फीज है लेकिन PSU के case में PSU के case में और वो जो last वाला case है और यहां पर आप बचा कौन था आपका बचा कौन 2A में कौन साथ है वो अपना 100 crore वाला case तो बच गया कौन PSU वसु बच गया PSU वसु के लिए 10,000 रुपे की फीज लग जाई या प्लाट 10,000 बस तर application देने के बाद विड्रॉव कर सकता हो अब एक बार आपने AR को application दे दिया AR क्या करेगा उस अप्लिकेशन के साथ AR वो application कमिशनर को भीजेगा प्रिंसिपल कमिशनर या कमिशनर उससे रिकॉर्स मंगवाएगा उससे रिकॉर्स मंगवाएगा गोत्रू करेगा और जब भी possible होगा जितने भी समय के बाद वो उसको return कर लेगा ठीके कोई law में समय नहीं दिया AR कमिशनर से documents मंगवाएगा और उसको go through करेगा और उसके बाद अपने हैसाब से उसको return करेगा ये सब के लिए applicable है 2017 के बाद के लिए भी 2017 के बाद भी पेंडिंग है किसी भी authority अगर आपका case income tax authority ITAD या court के सामने पेंडिंग है आपका case reject करतेगा मैंने पहले बोला आपका case किसी भी के लिए सामने पेंडिंग होना चाहिए आपका case reject हुजाएगा और लेकिन PSU के लिए benefit है PSU के लिए अगर आपका case ITAD या income tax authority के सामने पेंडिंग है तो reject नहीं कर सकता है सिर्फ high court और supreme court के सामने पेंडिंग है तो reject कर सकता है क्योंकि PSU के लिए income tax authority और ITAD के सामने पेंडिंग है समझ में आ गया तो बागी सब के लिए कहीं पर भी पेंडिंग नहीं होना चाहिए PSU के case में सिर्फ high court और supreme court के सामने पेंडिंग होगा तो reject कर देगा अगर ITAD को आपने अगर आपने AR को बोला के मेरे को जड़ा fair market value निकाल के दोना तो लाक मार के बगा देगा fair market value निकालने के लिए AR नहीं बैठा है ठीक है third circumstance जिसमें AR आपका application reject कर देगा अगर AR को transaction को go through करके लग रहा है कि ये prima facie tax को avoid करने के लिए बनाया गया AR आपका application reject कर देगा लेकिन अगर आप गार वाले assessi हो तो वो third point के अंदर आपका case reject नहीं कर सकता है गार वाले assessis को यहाँ पर exception दे दिया है ठीक है यार बोलो और यह point public sector company के लिए भी exception दिया है दो exception है आप by default अगर AR को लगता है कि आपका case अग्दम प्रिमा फैसी क्या चल रहा है लापड़े वाला वो reject कर देगा लेकिन public PSU के case में और गार वाले assess में वो reject नहीं कर सकता है यह has to accept the application and go through the entire process ठीक है और reject करने के पहले आपका opportunity of bring heart देगा reason of rejection देगा और अगर आपका application allow हो जाता है allow तो वो 6 मेने के अंदर within 6 months on the receipt of the application it will pass an order ठीक है और वो order आपको दे देगा ठीक है now applicability of advanced ruling advanced ruling एक बार आ गया advanced ruling मेरे सामने आ चुका है हाँ आ चुका है मेरे हाथ में है मेरे हाथ में पढ़ाओ advanced ruling हाँ है मेरे हाथ में तो अब यह ruling किस पर इस पर binding है सुनलो अभी अभी यहाँ पर एक change है 2021 के बाद यह नहीं आप्ली के बले है 2021 तक मतलब जो नया कानून financial 21 में आ है ना उसमें यह applicable नहीं है क्यों applicable नहीं है मैंने आपको DT में भी बोला है मैं यहाँ आप भी बोल देता हूँ सबसे पहले आप कब-कब यह माना जा सकता है कि यह binding है कब-कब binding है और किस-किस पर binding यह ASS-C पर binding है ASS-C को follow करना पड़ेगा यह उस transaction के लिए binding है जिसके लिए आपने AR को application दिया है प्लस यह income tax authority पर binding है commissioner और उसके नीचे की सारी authorities पर binding है ठीक है सारी authorities पर binding है सुन लो अच्छे से application, applicant पर binding है transaction पर binding है और income tax authority पर binding है हाँ आगे जाकर if there is a change in law or there is a change in facts of the SSC then it is not binding अब नए law में यह apply के बनी है यह 2017 के पहने वाले law में था 2017 के बाद वाले law में भी था लेकिन 2021 के बाद वाले law के लिए apply के बनी है कि अब से आप जो board for advance ruling government ने नया बनाया उसकी order को आप appeal कर सकते हो high court में government ने अलाओ किया high court appeal कर सकते हो directly पहले यह binding होता था लेकिन अभी आप भी appeal कर सकते हो assessing officer भी appeal कर सकता है with effect from 1st September 2021 be very careful वो appeal का section मैं आगे जाकर आपको बताता हूँ next क्या advance ruling जो pass हुआ है क्या हो void हो सकता है एक बार pass हो गया आपके favor में क्या हो सकता है अगर आगे जाकर AAR को पता चलता है that the advance ruling was obtained by fraud or misrepresentation of facts अगर advance ruling fraud or misrepresentation of facts लिया गया है तो यह क्या हो जाएगा यह void avenition हो जाएगा अब यह सारे शब्द आपको कहाँ पर मिले थे वालों पहले AAR के साथ-साथ आपको मिले थे advance pricing agreement के अंदर भी जाके देख लेना advance pricing agreement में भी यह शब्द थे यह शब्द थे जो यहाँ पर है change in law, change in fact वाला और यह वाला भी तो यहाँ लिख लेना अगर चाहिए तो also there in advance pricing agreement you can go and check and cross verify interlinking इसको बोलते है वेटा subject next powers of authority क्या powers है इनके पास वही power है जो section 131 में income tax authority के पास power है that is summon issue करने वाला power तो मैं time pass नहीं कर रहा हूँ यह वोई power है जो summon issue करने वाला power है यह 4 point वोई है जो summon issue करते समय काम आता है रटा रटा मार के मतलब नहीं क्योंकि paper 6 में आपको open book में लिखना है अगर पूछता भी है तो ठीक है ठीक है next advance owning authority के पासना एक special power था कि वो अपने procedure को खूद regulate करते थे कोई regulate करने के लिए authority नहीं था लेकिन आप से ये procedure के अंदर पूरा government regulate करेगी अभी authority खूद regulate नहीं कर सकती है from first September 2021 ठीक है वो लोग खूद regulate करते थे अपने पुरे procedure को अब बहुत बड़े लोग थे आप सुप्रीम कोट के जज, चीफ, चेस्टिस, ये लोग सब लोग government वीच में टाग नहीं अडाते के लिए उनको free hand एगी थी आपको जो करने नहीं थे ठीक है next ये पूरा procedure इननोंने अभी यहाँ पे टा रहा है अब government ठक देई क्यों? क्योंके बहुत वेकेंसी होती थी composition of authority में क्यों? क्योंके जज मिलते नहीं थे सुप्रीम कोट के जज कहां से गुंडे इतने इतनी cases pending होती थी कि government ने बुला जज बच के भरोसे अब बत रहो तो अब government ने बुला advance rolling हटाओ, board for advance rolling लाओ और जिसमें अब कौन बैठेगा मालूम? कमिशनर बैटेंगे, चीफ कमिशनर चीफ कमिशनर के नीचे की authority नहीं बैठेगी और देश में अब government ने टीन board for advance rolling बनाया है डेली में दो है और मुंबई में एक है पहले सिर्फ डेली में था, अभी डेली में दो मुंबई में एक और इनका नाम क्या कर दी है, बोर्ट पर advance rolling और इनका composition कैसे होगा? इसमें चीफ कमिशनर बैठेंगे, दो चीफ कमिशनर बैठेंगे कम से कम तो members, each being not below the rank of chief commissioner, chief commissioner यह उसके ओपर की authority हो है तो director, general, etc. जो भी है उसके ओपर आता है ठीके? तो क्या government अपने एसाफ से इसको regulate कर सकती है, याज पूरे, पूरा का पूरा वो supreme color, high court के judges पर dependency निकल जाई ठीके? बागी सब कुछ से में है, कुछ भी अलग नहीं है एक advanced ruling, Delhi में, दूसरी Delhi में, और तीसरी Mumbai में ruling में कौन होगा? दो members होगे, not being below the rank of commissioner बागी सब कुछ से में है, देखो, मैं बताता हूँ, exact copy-paste यह सेम है, 245 RR, पीछे जाकर चेक कर लेना, vacancy वाला point सेम है, पीछे जाकर चेक कर लेना, application वाला point सेम है, piece भी सेम है, पीछे जाकर चेक कर लेना, यह procedure सेम है, कब-कब वो कर सकता है, वो सब कुछ सेम है, सब कुछ सेम है, सब कुछ सेम, फिर यहाँ पर एक्स्टा क्या पताता है, यहाँ पर अभी यह proceedings faceless होने वाली है, faceless, ओंसी वाली, यह पूरी board for advance ruling की proceeding faceless होगी, लेकिन faceless proceeding के लिए government को क्या लाना पड़ेगा, notification जो government ने अब तक नहीं लाया, यह से लाया ना, आपने assessment के order से, किसके board for advance ruling की order से, अगर कोई दुखी है, दुखी है, तो वो appeal कर सकता है, किसको appeal कर सकता है, high court को, असासी भी appeal कर सकता है, department भी appeal कर सकता है, कितने दिन में, 60 days from the date of communication of that ruling, 30 days का और extension दे सकता है, अगर prevented by sufficient cause है, genuine reason है, तो 30 days का और extension मिल सकता है, high court से, तो यह order directly high court में appeal होता ह 20 की authority, CIT appeal, आइट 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 नी, direct high court, तो पहले वाला authority for advance ruling की, वो तो आप पे binding था, department में पे binding था, तो कोई appeal नहीं कर पाता था, तो अपील कैसे करो, यह binding नहीं है, तो appeal हो जाएगा, ठीक है, 245W के अंदर, और यह भी पूरा का पूरा भी faceless होने वाला income tax में, website team list होने वाला यह भी, ठीक है, now, यहाँ पर कुछ illustration से, उसमें से, एक illustration मैं करा नहीं हो, मैं class में कराया है, आपको यह चीज, तो मैं आपको request करूंगा, कि इसको अच्छे से go through करना, ठीक है, यह illustrations कराने का में पास समय नहीं आपर है, इसको अच्छे से go through करना, यह must do illustration है, question number 2 हां, यह पुराने वाले प्रविजन में भी applicable था, नहे वाले में भी applicable है, इसके लिए देखना जरूरी है, ठीक है, now, this is what your advance rolling is all about, the next topic is, let me tell you very clearly, the next topic is, black money law, ठीक है, अब black money law को मैं record नहीं कर रहा हूँ, because black money law में कोई change नहीं आता है, और नहीं कोई change आया है, तो जो recording है, और इस साल का जो recording है, वो same ही होना है, क्योंकि book में कोई change नहीं है, black money law में कोई amendment नहीं है, कुछ भी नहीं है, ठीक है, तो इस lecture के बाद मैं directly black money law शुरू करता हूँ, ठीक है, end में 10 minute के लिए कुछ audio का issue है, वो last year भी था, तो वो सुना ही देता है, ऐसा नहीं है, इ same to same, वापस से एक घंटा record करना, फोड़ी सी बेवकुफी हो जाएगी मेरी तरफ से भी, black money law फूरा का पूरा same है, page by page से में थोड़ा, एक दो line आगे पीछे हो सकती है, मतलब content नहीं आगे पीछ होगा, institute का alignment आगे पीछे हो सकती है, content तो same ही हो पूरा, तो better होगा कि आपक देखने ना, फिक है, important topic इतनी जादा भी नहीं हो, फिक है, एका question कभी कभी आ जाता है, M.C.Q. के तौर के, बहुत जादा critical topic भी नहीं हो, so that I can work on now, the next topic that is model convention, जो आपके लिए बहुत ही अत्रणगी topic, जो critical topic है, फिक है, तो अभी अगला lecture जोगा आपका हो, black money law फूरा, फि ठीक है, तो आज हम लोग जो discuss करने वाले वो क्या है, वो है black money law, black money law पर discussion करेंगे, overview of the black money law and imposition of tax law, ठीक है, बिसके अंदर क्या है, सबसे पहले, ये law कब आया, 2015 में आया, कब से applicable है, AY, 16-17 से applicable है, सबसे पहले, ये law किसके ऊपर लगता है, assessi के ऊपर, assessi के ऊपर कितना tax ल सबसे पहले क्या assessi word defined है, हाँ defined है, नीच है, income tax law का reference मतले ना, यहां पर assessi का definition अलगे, इसको दो पार्ट में बाट अगया है, पहले बुला है, assessi का मतलब वो बंदा जो resident है, दूसरा बुला है, assessi का बंदा वो भी हो सकता है, जो non resident है, आज, या तो not ordinary resident है, आज, लेकिन ज जिस साल में income कमाया था, या जिस साल में वो asset खरीदा था, चुराया हुआ asset, वो तब resident था, आज non resident है तो क्या हुआ, ठीके, उसके बाद, दूसरा term, undisclosed foreign income and asset का मतलब क्या होता है, उसका definition यहां पर दिया गया है, section two clause 12 के अंदर, जिसके अंदर बोला गया है, कि undisclosed foreign income and asset का मतलब यह होता है, एक ऐसी income जो बाहर के source से आ रही है, इंडिया के बाहर की source है, जो आपने disclose नहीं किया है, और undisclosed foreign asset का मतलब क्या है, एक ऐसा asset, एक ऐसा asset जो बाहर है, located बाहर है, इंडिया के बाहर located है, तो undisclosed foreign income मतलब क्या है, जो इंडिया के बाहर से जिसकी source आई बाहर का rent, बाहर की salary, बाहर का business and profession, वो इंडिया में disclose भी किया है, undisclosed foreign asset का मतलब क्या है, asset बाहर located है, भले उसको पैसा कमाने के लिए इंडिया से कमाया था है, बाहर से कमाया था, वो matter नहीं करता है, class के अंदर आपने इन सब चीजों के लिए example लिए चेक करना बराबर से, अब, इसी के अंदर undisclosed foreign asset, undisclosed asset located outside इंडिया का मतलब यहाँ पर है, नीचे, अब इस phrase का मतलब नीचे defined है, इसका मतलब है, एक ऐसा asset जो इंडिया के बाहर है, जो आप hold कर रहे हो, या तो आप beneficial owner की तरह hold कर रहे हो, या तो आप खुद अपने नाम पर hold कर रहे हो, और इ कहां से हुआ, explanation देना पड़े का of the source of investment in such asset, वो अगर आप नहीं दे पाए, तो क्या मन जाएगा, वो asset undisclosed बन जाएगा, ठीक है, तो ये पूरा, ये तो line है, जो बहुत भायानक line है, असासी का मतलब क्या है, resident, या आज जो non resident है, या आज जो not ordinary resident है, एक जमाने में resident है, ज अगले page पर दिया गया, ठीक है, now, इसमें दो चीज़े, बहुत दो चीज़े पर charge है, कि income पर एक asset पर, income पर कब charge लगेगा, जिस साल की income होगी उस साल में, सबस्थ आज पता चला कि 17-18 की income है, तो 17-18 की साल में charge होगा, आज पता चला कि 16-17 की income है, तो 16-17 की income में charge होगा, asset इसी साल charge होगा, चेक करना, asset का valuation तब होगा, calculation will be chargeable in the year in which the AO notices that particular undisclosed asset, AO ने जब वो undisclosed asset को identify किया, उसी साल में asset का calculation charge हो जाएगा, ठीक है, उसके नीचे भाशन दिया है, ये भाशन section 72C का है, लेकिन syllabus में उनने 72C तो रखा ही नहीं है, तो इस भाशन का कोई मतलब नहीं बनता है, अगर आप पड़ोगे तो जिंदगी में कभी समझ में नहीं आएगा, because इनोने section 72C आगे जाकर रखा ही नहीं हो, syllabus का party नहीं हो, next, previous year का definition क्या है, previous year का definition जो income tax law में आप generally use करते हो, ठीक है, क्या definition है sir, ये अगर newly set up business है, तो date of setting up से लेकर कब तक, year end तक, ये अगर business तो उससे पहले खता हो जाता तो उससे पहले तक, और अगर नया source of income आया तो फिर date of source of income से, और अगर आप existing entity हो, existing assessi हो, तो first appearance से लेके 31st March तक, ठीक है, तो ये आपका previous year का definition है, कुछ महाननी income tax जैसा ही है, now, यहाँ पर फिर से लिखाए कि asset पे कब charge लगेगा, चार दो ची section 3, subsection 1, अब यहाँ पर दिया गया है section 3, subsection 2 में, कि जो asset है, अब दो चीजों का computation करना पड़ेगा, income को compute करना पड़ेगा, asset को value करना पड़ेगा, तो अब asset को अब कैसे value करोगे, उसके लिए government रूल्स बनाया है, उसमें अलग-अलग rules दिया है, सबसे पहले bullion, jewelry, precious stone को value कै से करोगे, उसका cost निकाली है, compare केजिए, उसके market value से, as on valuation date, valuation date क्या होता है, 1st April of the relevant previous year, तो अगर आज पता चला, 2019, 2020 में, तो 1st April 2019 का valuation date निकाली है, उस दिन की उसकी FMV, तो FMV compare with cost, whichever is higher, किसके लिए, bullion, jewelry, precious stone, अच्छा यह FMV कौन निकालेगा, बहार की कोई recognized institute निकालेगी, चेक करो, बहार की, जो government recognized है, फिर ये painting, winting, archaeological, collection, ये सब चीज़ का valuation भी exactly उपर के जैसा ही होगा, quoted share का valuation कैसे होगा, quoted shares and quoted मतलब listed shares, cost compare with what, 1st April, 1st April का, उसका average market price on established security, established security का मतलब होता है, जो कोई recognized security होगी, भार की, recognized stock exchange, उसके अंदर 1st April को उसका क्या value है, highest, lowest, निकालो, उसका average लो, sir, 1st April को वो shares trade नहीं होगा, तो उसके पीछे जो फिर, 31st March, 30th March, 29th March, 20th March, कभी ना कभी तो trade होगा, unquoted shares का valuation कैसे करें, sir, यह formula के असाब से, A-B, A-B is, A is some assets, B is some assets, minus L is certain liabilities, PE is paid up equity of capital, denominator में आप, A plus B is asset, L is liability, PE is paid up equities का मतलब कितना equity capital आपका paid up, 10 crore, 20 crore, 30 crore, 50 crore, 7 crore, 1000 crore, PV paid up value, एक share का value कितना है, 10 रुपया, 20 रुपया, 30 रुपया, 40 रुपया, 100 रुपया, 50 रुपया, उस हिसाब से, तो अब A को define क्या है, A के अंदर इन्होंने सब assets रखे, ठीक है, उसमें से कुछ चीज है, minus करने के लिए बोला है, फिर B के अंदर कुछ assets रखे, तो A plus B आपका total assets हुटाएगा, फिर liabilities के list दी गई है यहाँ पर, ठीक है, उसके अंदर नहीं गुछ सकते हम लोग, liabilities के list और फिर बाद में PE और PB को refer कर दिया, ठीक है, अभी uncoated share हुआ तो, क्योंकि यह जो point है ना, यह जो shares है ना, यह valuation जो है ना, यह सिर्फ coated equity, uncoated equity shares के लिए, क्यों, क्योंकि यहाँ पर साफ साफ लिखा है, paid up equity, etc, paid up equity, paid up equity, तो यह जो formula है, यह लंबा वाला, यह uncoated equity shares के लिए, sorry, uncoated preference shares के लिए applyable नहीं है, उनके लिए क्या करना है, वो ही करना है, जो आप jewelry, painting, painting के लिए करते थे, check करो, फिर immobile property India के भारे तो वो ही same, cost और first April का market value, whichever is higher, bank account के लिए क्या करोगे है, ध्यान से सुनना, bank account के लिए, bank account के लिए, जब से bank account खुला है, तब से लेकर अब तक का सारा deposit अड़ करो, वो ही आपका valuation हो जाएगा, say, first April 2005 में bank account खुला था, तब से लेकर अब तक का सारा deposit अड़ करो, वो bank account बन गया, तुम्हारा उसका valuation हो गया, अरे बापरे सर, लेकिन यहाँ नीचे लिखा है कि अगर कोई पैसा deposit करके, उसी में से withdraw करके, फिर वापस deposit किया है, तो फिर dual deduction हो जाएगा, उस amount को वापस चारज नहीं करेंगे, फर्दर अगर 2015 में chapter 6 follow किया था, chapter 6 किया है, मैंने आपको class में बोला था, कि 2015 में जब law आया, तो government ने लोगों को एक मौका दिया था, चैप्टर 6 में आओ, आओ अपनी income disclose कर दो, जो भी disclose कर देगा, उसे माफवाफ कर देंगे, या relaxed tax rate लगा के छोड़ देगे, तो chapter 6 में अगर आपने bank account offer कर दिया था, और उस पे tax भर दिया था, penalty भर दिया था पहले, तो फिर बाद में अभी आपका deposit from the date of opening नहीं काउंट हो तो उसके उपर भी आपको disclosure देना है, नहीं disclosure दोगे, तो आपको यहाँ पर क्या लग जाएगा, आपको यहाँ पर लग जाएगा, tax, 30% on undisclosed foreign asset, तो इसका valuation कैसे होगा, पहले उस firm का net wealth निकालो, उसका net asset निकालो, उसके बाद जितने भी partners है, सबको उनके capital account के हिसाब से, उतना उतना capital account के साब से amount attribute कर दो, suppose 15,000,000 रुपया उनका net wealth है, तीनों का capital 3,000,000,000 तो तीनों को 3,000,000,000 रुपया दे दो, allocate कर दो, बज गया 9,000,000, बज गया 6,000,000, तीनों को allocate कर दिया, अभी बज गया 6,000,000, 6,000,000 को divide करो, अगर dissolution के time पर क्या ratio में सब कुस decide होने वाल firm का wealth निकालो, step number two, सारे partnerों का क्या देखो, assets का valuation देखो, capital account का valuation देखो, और फिर सब को capital account में attribute कर दो, जो भी बच जाएगा, वो dissolution के ratio में या तो PSR के ratio में, और इन सब के अलावा अगर कोई asset है, तो उसका value कैसे निकालोगे, cost और market value, whichever is higher on valuation date, in arms length transaction, अब किसी foreign tax authority या foreign government की क recognize authority से नहीं पूछना है, क्योंकि बागे सब जगे पर देखो, recognize authority से valuation करवा के लेकरा, यहां पर ऐसा नहीं है, clear है, आगे बढ़ते हैं, अगर कोई asset fair market value, asset का fair market value कब निकालना है, first April को, अगर कोई asset first April के पहले ही बेज़ दिया तो, अससी ने, पहले ही बेज़ दिया है तो, और यहों को आज पता चला कि यह भी asset था, 2017 में बिग गया था, तो फिर उसका valuation कैसे होगा, rule 3, sub rule 2 के इसाफ से होगा, rule 3, sub rule 2 क्या कहता है, उसका valuation करते समय आपको क्या करना होगा, उसका valuation करते समय, आपको फिर उसकी first April की FMV नहीं देखना है, उसको आप चेक करोगे, उसक whichever is higher, आज का FMV मत निकालो first April का फिर, लेकिन अगर उसने अगर दो साल पहले, अगर किसी को gift दे दिया या सस्ते में बेचा, तो फिर FMV निकालने का of the asset on the date of transfer, तो थीन अलग किसम का valuation, अगर आज asset है, तो rule 3, 1, अगर आज asset नहीं है, पहले ही बेच दिया है, और genuine price पर बेच whichever is higher, बराबर, अब अगर, जब भी आपको ये old asset को value कर रहे हो, या old bank account को value कर रहे हो, तो उसको value करते समय, अगर आपको ये पता चल रहा है कि उसी में से बाद में कुछ नया asset खरीदा है आपने, तो जितना भी नया asset खरीदा है, उतना value आप old asset में से less कर दो, चेक करो, तो जब B खरीदने के लिए A से ही पैसा गया था ना, तो A के valuation में से B के जितने में खरीदा गया है, वो less कर दिया जाएगा, चेक करना यहाँ पर यह लिखा गया है, इन साचा के, the fair market value of the old asset or the bank account as the case में भी, old asset or the bank account as the case में भी, shall be reduced by the amount of what, consideration invested in the new asset, और इस पर मैंने class में formula भ देखी सकते हो, सर बाहर जो valuation होगा, asset का वो तो foreign currency में होगा, सर उसको convert कैसे करेंगे हम लोग, उसको convert करते समय आपको RBI का reference rate लेना पड़ेगा, अगर वो एक ऐसी currency है, जिसको RBI permit करती है, अगर RBI की permitted currency नहीं है, तो फिर क्या करना पड़ेगा, तो फिर उसको पहले dollar में convert क रुपीज में convert करो, चेक करो, बराबर, और dollar में किस में convert करोंगे, central bank of the rate, उस देश में कोई ना कोई central bank होगी न, उससाब से convert करो, سर उस देश में कING करो, तो फिर उसको dollar में convert करो, कोई ना कोई तो bank होगी उससाब से, चेक करो, और फिर नीचे कुछ़च चीजों के definitions गये गये जो मैंने class में discuss भी किये थे in fact sir valuation date क्या होगी? valuation date valuation date market value निकालने के लिए currency convert करने के लिए अगर asset section 59 में declare कर दिया है 4 साल पहने 2015 में, तो 1st जुलाई 2015 और अगर आज asset है, मिला है, तो फिर 1st April of the relevant PY, जो भी PY होगा उसका 1st April ठीके तो यहाँ पर आपका valuation का discussion खतम हो जाता है, उसके बाद शुरू होता है section 4 scope, क्या cover है आपर तीन चीज़ cover है, पहले अगर आपने income tax return नहीं भरा है ठीके, income from a source located outside India which was not disclosed, income tax return 139.1 में भरा है, या 139.4 या 139.5 में, और उसमे income disclose नहीं किये तो black money law में चार दो जाओगे अगर वहाँ disclose कर दिये तो यहाँ बच जाओगे second, या तो आपने income tax return ही नहीं भरा है तो फिर आप मर जाओगे और आपको black money की notice आ सकती है या पहले दोनों point income के लिए और जो तीसा वाला point है वाँ disclose asset located outside इंडिया के लिए तो अगर कोई income tax return में आपने asset disclose नहीं किया है तो आप यहाँ first जाओगे ठीक है पिर आगे लिखा गया है यहाँ पर और यहाँ पर इन दोनों का अगर मिला दोगे तो इसमें क्या लिखा गया है कि अगर कोई income black money law में चार्ज हो जाती है तो फिर वो income tax law में चार्ज नहीं हो सकती है similarly यहाँ पर उपर नीचे मिला कर यह लिखा है कि कोई income अगर income tax law में चार्ज हो जाती है तो फिर वो black money law में चार्ज नहीं होगी दोनों law में एक ही income एक साथ चार्ज नहीं होगी दोनों में से किसी भी एक law में आपको चार्ज करना होगा इंकम को ठीक है आगे बट रहा हूँ मैं सेक्शन फाइव ये आज का लास सेक्शन उठा रहा हूँ मैं ठीक है क्या है इसके अंदर कम्प्यूडेशन कैसे करो गया आप फॉरन इंकम का असेट का सबसे पहले साफ साफ बोल दिया है कि कोई भी डिड़क्शन नहीं मिलने वाला है किसी भी एक्सपेंडिशर का किसी भी अलावंस का किसी भी सेट आफ का इंकम के अगेंस असेट के अगेंस कुछ नहीं मिलेगा भाड में जाए तुम्हारा income tax law income tax law में मिलता भी होगा तो भी या नहीं मिलेगा माफ कीजेगा ये पहली बात बोलिए सिर्फ एक चीज़ का deduction मिलेगा और वो ये है कि अगर आप कोई asset खरीदते हो ठीके आपका कोई इंडिया के बार asset है और वो पकड़ा गया और अगर आप प्रूव करते हो कि वो asset खरीदने के लिए जो पैसा था उस पे या तो income tax में tax लग चुका है या तो black money law में tax लग चुका है तो suppose अगर आपके पास 2 करोड रुपी की एक property मिली UK में और पता लगा रहा है कि यह 2 करोड खरीदने के लिए 2 करोड की property खरीदने के लिए जो पैसा आया है वो इंडिया के source से आया है वो आपने पहले disclose किया था या अगर आप prove कर सकते हो कि उस property को खरीदने के लिए जो पैसा था वो disclose था तो फिर उतना रुपे की income disclose नहीं की थी और उस undisclosed income से एक asset खरीदा था government ने आज पकड़ लिया तो उसका valuation कैसे होगा imagine करो आज की FMV compare with one lakh whichever is higher तो FMV जादा होने वाली है तो unjust हो जाएगा तो उसको फिर reduction देते समय ना उसने जो एक लाक रुपे का जो value यूस किया है न उसमें तो उस value को भी क्या करना पड़ेगा increase करना चाहिए इसलिए यहाँ पर government ने देखो क्या बोला है आपको एक formula बता है उस formula के हिसाब से आपको क्या मिलेगा reduction मिलेगा reduction यह होगा FMV into foreign assessed income divided by total cost of the asset और उस हिसाब से ने तो आपका reduction कितना होता सिर्फ 35,00,00 का reduction होता अभी देखो आपका reduction double हो गया 70,00,00 का क्योंकि आप अगर कुछ 25 साल पहले कोई income छुपा के कोई asset खरीद रहे हो तो आप asset के valuation को तो बढ़ा दे रहे हो लेकिन जो reduction कर रहे हो आप बोल रहे हो एक लाग का ही less करो वो गलत हो जाएगा तो वो reduction को भी बढ़ना चाहिए तो कि immobile property गैसी चीज़ होती है जो बहुत जादा hype हो जाती है बहुत जादा increase हो जाती है over the years तो यहाँ पर मैं अपना आज का lecture खतम करता हूँ तो आज हम लोग continue करेंगे अपने black money lockout discussion black money lockout discussion हमने कहाँ पर खतम किया था कल section 5 पर तो section 6 क्या मुलता है tax management tax authority कौन होगी यहाँ पर लिखा है वही होगी जो income tax के अंदर authority होती है same to same authority उनके powers भी क्या होंगे वही same powers होंगे तो जो income tax authority की होती है वही authority black money lock के अंदर भी authority होगी कोई authority बदलने वाली नहीं है same authority होने वाली है उसके बाद उनका jurisdiction कैसे decide होगा जैसे income tax के अंदर उनका jurisdiction decide होता है वैसे यहाँ पर भी होगा अच्छा गर किसी assessi का income tax में jurisdiction ही नहीं है तो पहले कभी income tax में अससी नहीं होगा तो अब उसका क्या होगा वो उसका jurisdiction decide होगा based on वो कहां रहता है या तो वो business कहां करता है या तो उसका principle list of business कहां पर है अब change in incumbent of office का मतलब क्या होता है अगर एक officer आपका assessment बीच में से छोड़ कर चला गया अगर आप return request करोगे तो चेक करो आप return request करोगे तो वो नय officer आपको क्या कर देगा एक opportunity of being heard देगा उसके बाद यहाँ पर जो powers दिये गए किसके income tax authority के income tax authority को वो सारे powers दिये जाएंगे यहाँ पर the powers of the tax authority namely the AO, Joint Commissioner, Commission of Appeal etc would have the same power as they have under Code of Civil Procedure 1908 while trying a suit अब यह जो powers अगर आप इसे गौर से देखो तो इस सारे की सारे powers कैसे powers है जो आप section 131 में देखोगे of income tax act जो समन देने के जमें यह power दिये जाते हैं वो सारे powers वह यह चेक करना जैसे discovery करने का power inspection करने का power attendance करने का किसी को forcefully बुलाने का power books of accounts मंगवाने का power issuing commission इसका मतलब मैंने class में आपको लिखवाया और चेक करना फिर investigation कभी भी हो सकती है proceeding pending होगी तो भी नई pending होगी तो भी हो सकती है उसके बद क्या यह books of accounts impound करके लेकर जा सकते लेकर जा सकते उसके ओपर books of accounts impound करने पर restriction क्या है इसको तीस दिन के beyond लेकर जाना है एक commissioner below the rank of commissioner एक tax authority below the rank of commissioner अगर उसको लेकर जाना है तो फिर उसको approval लेना पड़ेगा chief commissioner, commissioner या commissioner का तो commissioner के नीचे वाली authority को दो फुल्फिल करना पड़ेगा condition पहला यह पहले तो reason record करना पड़ेगा कि books क्यों impound करना है दूसरा 30 दिन के beyond रखना है तो फिर आपको क्या करना पड़ेगा यहाँ पर आपको conditions fulfill करनी पड़ेगी अपर लेना पड़ेगा income tax के अंतर यही 30 दिन का period केतना दिन है 15 दिन का time limit है तो अब ultimately इस chart से देख सकते हैं इस chart के अंदर बहुत beautifully उन्होंने दिया है पहले चारो powers और उसके बाद में restriction क्या डाला गया है कि पहले reason record करो और फिर बाद में 30 दिन से ज़्यादा रखना है तो इन चार में से किसी एक authority से आपको approve लेना पड़ेगा उसके बाद यहाँ पर भाषन दिया है कि यहाँ जो भी proceeding होगी वो क्या होगी वो judicial proceeding होगी and as per section 193, section 196 and section 228 of the Indian Penal Code और section 196 क्या बोलता है 193 क्या बोलता है 196 क्या बोलता है 228 क्या बोलता है of the Indian Penal Code बोला जाता है यहाँ पर कि जो भी proceeding black money law में होगी वो एक civil proceeding नहीं होगी वो एक judicial proceeding होगी इसका मतलब यह माना जाएगा कि आप एक criminal criminal law और जैसा criminal के साथ बढ़ता हो किया जाता है वैसा बढ़ता हो आपके साथ किया जाएगा ठीक है अब सब ध्यान से सुनने यहाँ पर Indian Penal Code के कुछ provisions दाले मैं उसके अंदर तो इतना गुस नहीं पाऊंगा क्योंकि मैं regular course के अंदर इसके अंदर गुसा था एक एक point के अंदर बड़ यहाँ पर मैं को revision में शायद मैं restricted हूँ थोड़ा भूल नहीं पाऊंगा असपे जादा यहाँ पर सबसे पहले आपको पता लगाना पड़ेगा कि judicial proceeding क्या होती है तो यहाँ पर उसका मतलब दिया है कि court के सामने जो proceeding है वो judicial या कोई law अगर investigation करने बोलता है वो judicial या अगर कोई court investigation करने बोलता है judicial और अगर आपने judicial proceeding में किसी के सामने कुछ false evidence दे दी है तो आपको सजा हो जाएगी which may extend to three years and which may extend to seven years तो कितने साल से? साथ साल तक की सजा हो सकती है fine के साथ और अगर judicial proceeding में नहीं बल्कि otherwise जूट बोल रहे हो तो तीन साल तक की सजा हो सकती है similarly यहाँ पर बोला गया है कि अगर कोई false evidence यूज़ करते हो तो आपको सजा हो सकती है ठीक है? कितनी जितनी उपर होती है उतनी similarly यहाँ पर बोला है कि कोई public servant को आपने को insult कर दिया उनको मार वार दिया गलती से कुछ उनकी ता हाता भाई कर ली उनका insult किया उनके साथ गलत बरताओ किया तो फिर आपको सजा हो सकती है कितने समय की? 6 मैने की simple imprisonment हो जाएगी with final 1000 rupees जो extend हो सकता है चेक करना बराबर से यहाँ पर फिर अगले बेच पर आते हैं ठीक है? यहाँ से अपना असले discussion शुरू हो जाएगा assessment. A.O. क्या करेगा? आपको notice भीजएगा. A.O. notice भीजएगा notice भीजने के बाद आपसे documents, information मंगवाएगा जैसे कि आप यहाँ देख सकते हो क्या A.O. आपको subsequently notice भीज़ सकता है? हाँ, दूसरी बार भी notice भीज़ सकता है? जरूरी नहीं करेगा और inquiry करने के बाद वो अपना assessment order पास करेगा. और उसमें क्या determine करेगा? order पास करके, वो determine करेगा आपकी undisclosed foreign income or asset और sum payable. Sum refundable तो हो ही नहीं सकता है, सवाल ही नहीं उठता है. और अगर A.O. अगर आप उसको notice का reply नहीं करते हो, तो comply नहीं करते हो सारे terms के लिए, तो फिर वो क्या करतेगा? आपका best judgment करतेगा, जैसे income tax के अंदर, section 144 के अंदर होता है. तो यहां पर सब कुछ section 10 के अंदर ही हो रहा है. Regular assessment section 10, best judgment section 10, tax determined section 10 में ही हो रहा है. सब कुछ यहां पर section 10 में होगा, और फिर A.O. आपको क्या भीज देगा? notice भीजने की बाद, assessment order पास करेगा. अब assessment order कब तक पास करेगा? यहां पर उसका time limit है. Two years from the end of the financial year in which the notice under section 10 1 is issued by the A.O. तो यह वाली notice जब भी issue होगी, उसके आखिर से दो साल के अंदर वो क्या कर देगा? आपको assessing officer order पास कर देगा. ठीक है? चेक कर लेना. फिर आगे जागे जागे ITAD को power दिया गया है. कि ITAD क्या कर सकता है? Remand back कर सकता है case को जैसे income tax के अंदर होता है. तो उसका order कब तक pass हो जाएगा, two years from the end of the financial with the order under section 18 is received by the commissioner. क्योंकि ITAD commissioner को order देगा और commissioner किसको देगा? AO को देगा, फिर AO को को क्या करेगा? वापस से reassess करेगा. तो उस case में two years महाँ से count रहेगा. इवन तो जो section 18 का remand back का point है, वो पीछे उन्होंने डाला नहीं से लेबस में. अगर डाला होता तो मैं बोलता है detail में? फिर यहां पर बोला है कि अगर कोई time limit of two years, अगर कोई code का order आता है 10 साल बाद, 15 साल बाद, 20 साल बाद, और फिर उसका effect देने का है यहोगो, या high code का order, या supreme code का order, उसके लिए भी time limit कितनी है? दो साली है. यहां पर चेक कर सकते हो. अब इन तीनो time limits में से सबस्छादा important time limits आपके लिए यह है. क्योंकि बागी दोनों के बारे में आगे भाशन ही नहीं दिया है, तो उसके पर time limits पढ़के मतलब क्या बनता है? उसके बाद यहां पर देखना सरा क्या है? यह exactly 92 CA जैसा है. 92 CA में क्या होता है? कि अगर आपका proceeding दो कारणों के वज़े से रुख जाता है, कारण number one, court ने state आला है, या authorities के साथ, 92 CA में SAC provision है, तो फिर जितना भी time इसमें बरबाद होता है, उतना time आपको मिल जाएगा, प्लस उसके बाद, उसके बाद, उसके बाद, कम से कम आपको 60 days का time मिलेगा बराबर, 60 days का time, तो अब यहां पर बोला है, जितना भी time बरबाद हो रहा है ना, वो बरबाद हुआ हुआ time, कितना भी नहीं चलेगा, वो एक साल से जादा नहीं होना चाहिए, यह बराबर से देखना है अपर, sorry, कहां चला गया है, हाँ, यह बरबाद हुआ time, या बरबाद हुआ time, या एक साल, whichever is less, shall be excluded, तो एक साल वाला point 92 CA में नहीं था, वो यहां पर है, प्लस, अ apparent mistake, तो चार साल from the end of the financial and with the order sought to be passed, is amended, was rectify, rectify कर सकते हो, और अगर rectify करते समय, अगर SSC की liability बढ़ जाती है, या उसका refund कम हो जाता है, तो फिर क्या हो जाएगा, उसको एक opportunity of being hurt देना पड़ेगा, ठीक है, और फिर time limit for declining an application, तो अगर आप application एक बार दे दोगे, तो उसके बा और ये section 154 है, copy paste, आप क्या rectify करोगे, apparent mistake, किस चीज में rectification करोगे, order में, कब तक rectify करोगे, by default 4 साल, अगर rectify करने पर liability बढ़ जाती है, तो opportunity of being hurt देना पड़ेगा, time limit क्या हो कर rectify करने का, अगर आप application देते हो तो, आप application देते हो, तो कम से कम 6 मैने के अंदर rectify हो जाना चा है, कि अगर कोई matter, already appear your revision में चला जा चुका है, तो हो matter section 12 के अंदर rectification नहीं हो सकता है, इसको बोलते हैं हम लोग technically doctrine of partial merger, बराबर, उसके बाद आपको notice of demand आईगी, notice of demand किस में आईगी, form number 1 में आईगी, check करिए, form number 1 में आपको notice of demand आईगी, आप उस notice of demand को comply कीजिए, बराब क्योंकि जब payable आईगा, तो notice of demand भी तो आना है न, साथ में, उसके अंदर interest tax, जो भी आएगा, वो सब कुछ एक form नहाएगा, form number 1 उसका number है, आगे बढ़ रहा हूँ, no bar on direct assessment, इसका मतलब क्या है, इसका मतलब यह है, कि अगर government चाहे, तो तेरे legal representative को छोड़कर, तुछ पर direct assessment भी कर सकती है, चेक करो, और तुछ है direct recovery भी कर सकती है, चेक करो, उसके बाद आप commissioner को अपील करोगे, कौन अपील करेगा, जो object करता है, कि भाई, मेरा assessment इस लोग के अंदर होना ही नहीं चाहे था, मेरी liability आनी नहीं चाहे थी, मुझ पे penalty लगनी नहीं चाहे थी, मेरा rectification order गलत है, मेरा order refuse कीजिए, प्लीज, मेरा rectification claim आपने refuse क्यों किया, ये सारे लोग क्या कर सकते है, ये सारे लोग अपील कर सकते है, कौन से form में करेंगे, form number two में अपील करेंगे, और इसको sign कौन करेंगा, form को वही लोग sign करेंगे, जो income tax के अंदर section 140 में sign करते है, फीज कितनी object कर रहे हो, जिसके लिए आप appeal कर रहे हो, वह tax मत भरो, बाकी भरो, check करो, no appeal under 15-1 shall be it, unless at the time of filing of appeal, the CAC has paid the tax penalty interest on the amount which has not been objected, इसका अब जो object कर रहे हो, उसको भरने की जरुवत नहीं है, हाँ, कितने दिन में appeal करना है, 30 days के अंदर, 30 days कहां से count होगा, अगर notice of demand आ रहा है, तो date of order से 30 days के अंदर आपको क्या करना है, appeal कर देना है, और अगर 30 days तक आप appeal नहीं फाइल कर पाए, तो क्या extension मिल पाएगा, मिल पाएगा, अगर आप sufficient reason दो, extension मिलेगा, लेकिन एक साल के बाद मताना, एक साल तक का maximum period आपके पास, उसको extend करवानेगा, उसके बाद आप 2 साल मा क्या appeal कर किया, अगर reduce नहीं करेगा, पता चल रहा है, मैं appeal कर रहा हूँ, और enhance कर दिया, तो appeal के लिए कौन जाएगा फिर, उसके बाद, और क्या कर सकता है, आपके penalty order को, वो set aside नहीं कर सकता है, ठीके, set aside करना allowed नहीं उसको, enhance कर सकता है, reduce भी कर सकता है, गलत है यहाँ पर, उसका scope देखो, यहाँ पर बराबर दिया है उन्होंने, he can confirm, reduce, enhance, yes, he can, यह power जो उसके, restriction क्या है, power to enhance कब कर सकता है, अगर opportunity of being hurt देगा तो, penalty order, again he can confirm, cancel, vary such order, enhance, reduce कुछ भी कर सकता है, फिर से opportunity of being hurt देना पड़ेगा, other than to, power to determine the issues arising in the appeal and pass such order as he thinks fit, तो assessment order confirm भी कर सकता है, reduce भी कर स enhance, enrollment का मतलब क्या होता है, यह दोनों के, दोनों order वो reduce कर सकता है, पीछे गलत दिया है, फर्दर नीचे क्या दिखा है, यह भी DT के अंदर cover होता है, the commissioner में consider and decide any matter which was not considered by AO, तो वो उन मुद्दे को भी उठा सकता है, जो AO ने पहले नहीं उठाया था, power है उसके पास, उसके ब तो यहाँ पर assessi apply कर सकता है, जो assessi CIT appeal के order से दुखी है, यह तो assessi appeal कर सकता है, जो CIT के किसी order से दुखी है, जैसे income tax में 263 से अब दुखी होंगे तो appeal कर सकते हो, वैसे यहाँ पर भी revision by commissioner का order है, similarly, यहाँ पर assessing officer on direction received from principal commission, commissioner object into any order passed by the commission, now what is the time limit for filing and appeal, यह कितने दिन में appeal करोग memorandum of cross objection बराबर देखे हैं आपर, और वो memorandum of cross objection, ITAD को discharge करना पड़ेगा, साथ दिनों के अंदर, तीस और साथ दिनों का time में, उसमें extension मिल सकता है, same मिल सकता है, जैसे पिछले section में था, कितने दिनका extension, एक साल तक के अंदर अगर आप आग गए तो extension मिल सकता है, अगर दोनों को, दोनों को sign करनी की authority कौन है, वो ही है जो income tax authority के अंदर sign करता है, fee 25,000, फिर high court में अपील करोगे, आप substantial question of law ए तो अपील करोगे, supreme court में अपील करोगे, substantial question of law ए तो अपील करोगे, 120 दिन के अंदर अपील करोगे, आप fees fees, यह सब कुछ साथ delay extension हो सकता है, हो सकता है अगर court चाहे तो, मैं नहीं बोल पाऊंगा अब, similarly supreme court के अंदर, आप 90 days के अंदर appeal कर सकते हो, यहाँ पर लिखा नहीं है वैसे, लेकिन क्या सब delay extension हो सकता हो सकता है, अगर court चाहे तो, अभी जहाँ पर कुछ भी provision बोला गया नहीं, जैसे income tax के अंदर भी high court और supreme court के मुद् tax में 263, 264, वैसे ही same to same, यहाँ पे दो section है, 23 और 24, 23 के अंदर क्या होता है, commissioner order को revise करता है, किसके order को revise करता है, commissioner के, AO के order को revise करता है, कैसा order AO ने pass किया, which is erroneous and prejudicial to the interest of revenue, और SSC को क्या देदेगा, opportunity of being hurt देदेगा, तो कैसा order है, erroneous and prejudicial to the interest of revenue, order pass कर रहा है, और इसको क्या कर देगा, revise कर देगा, revise करने के पहले, क्या commissioner आपको एक opportunity of being hurt देगा, क्या commissioner आपका order cancel करके fresh assessment के लिए direct कर सकता है, नहीं कर सकता है, income tax law के अंदर ये power है, उसको, यहाँ पर नहीं दिया, देखिए, फिर यहाँ पर क्यों सा power दिया गया, उसको power दिया, उसके power को restrict किया है, बोल from the end of the financial and with the order sought to be rectified was passed, तो जब भी और जो order को आप rectify, revise करना चाहते हो, उसके आखिर से दो साल के अंदर आपको revise कर देना चाहिए, लेकिन अगर कोई high code, supreme code, या ITAT, या किसी और authority के order का effect देना चाहते हो, तो फिर कोई time limit नहीं है, चेक कर लीजा है, यहाँ पर, clear है, तो more or less income tax के तरह ही चलता जाता है, now points to be excluded, computing, जब दो साल का time limit count करोगे, तो क्या count नहीं करोगे, सबसे पहले, अगर assessi को कुछ officer बदलने के वज़े से opportunity of being hurt दिया था, section 7 के अंदर, क्योंकि assessi है request किया था, तो वो दो साल में बढ़ जाएगा, extension मिल जाएगा, उतना CIP को, या अग पास किया, अगर CIP को लगता है, जो order पास किया है, वो बिना inquiry कि किया है, अगर CIT को लगता है, जो order पास किया है, वो CPGT, pure directions के यसाब से नहीं किया है, या उसको लगता है कि order पास किया, वो High Court य़ सुपरीम graduate के judgment के यसाब से नहीं किया है, यह तीन case में, the order shall be deemed to be erroneous and prejudicial to the interest of revenue, अब यहाँ पर section 24, किस की तरह है यह, section 264 की तरह income tax के, इसके अंदर AO एक ऐसा order pass कर रहा है which is prejudicial to assessi, तो यहाँ पर assessi भी application दे सकता है, CIT खुद से भी revise कर सकता है, लेकिन CIT कौन से order को revise नहीं करेगा, जो order already section 23 में चले जा चुके है, वो 24 में revise नहीं हो सकते है, इसी concept को बोला जाता है, doctrine of complete merger, plus जो order already appeal हो चुके है, उस order को वो नहीं touch करेगा, किसी भी मुद्धे पर touch नहीं कर सकता है, plus अगर आज 1st April है, और मेरे पास 30 दिन है समय appeal का, तो मैं इन 30 दिनों के अंदर revision के लिए नहीं जा सकता हो, अगर मुझे इस 30 दिन के अंदर revision के लिए जाना है, तो बोलो घर पे बैटे बैटे जोर से, कि आपको अपना right to appeal क्या करना पड़ेगा, वेव करना पड़ेगा, ये सारा भाशन दिया गया इस page के उपर, time limit for application क्या है, one year from the date on which the order was communicated, fees क्या है, fees जो prescribe करेगी law, लो ने अब तक prescribe नहीं किया, 2020 आ गया, अच्छा मैंने application दे दिया, उसके बाद कब तक order pass होगा, वो यहाँ पर, सरी application का time extend हो सकता है, हाँ एक साल से ज़ादा हो सकता है, बढ़ दो साल से ज़ादा नहीं, अगर reason दोगे तो दो साल तक extend कर देंगे लो, सरी मैंने application दे दिया, उसके बाद कितने समय के अंदर वो order pass हो जाएगा, उसके बाद application देने के बाद, one year from the end of the financial with the application is made, जब भी आज application दिया, तो इस साल के आखिर से एक साल के अंदर, सरी अगर department सुओ मोडर revision करता है, तो फिर कब तक order pass कर देगा, तो फिर order pass करने का time limit यह है, चेक करना, इधर भी वो period exclude हो जाएगा, यह period में one year और यह one year में यह period exclude हो जाएगा, जितना भी CIT ने आपको rehear करने के लिए time दिया है, या तो CIT ने क्या time दिया है, CIT ने आपके code के बीच में टांग अड़ाने के वज़े से उसका जो समय बरबाद हो है, clear है, अभी पूरा भाजन यहाँ पर इन्होंने format के तौर पे दिया है, आगे बरता हूं मैं, tax to be paid pending appeal, अगर आपको high court या सुबनीं court में अपील करना है, तो आपको tax भरना पड़ेगा, आप हार में जाए, आप जीत होगे, हार होगे, वह बात की बात है, लेकिन आज tax भर हो, उसके बाद recovery of tax dues, अब इसके बार में बात करते है, section 30 से लेगे 40 तक recovery of tax dues, देखो आपको ना notice of demand आती है, notice of demand के अंदर लिखा जाता है, यह 30 दिनों के अंदर आपको tax भरना है, और अगर 30 दिनों के अंदर आप नहीं भर सकते हो, तो आप क्या कर सकते हो, आप request कर सकते हो for what, आप request कर सकते हो for installment, या installment के साथ साथ, या तो deferment बोल सकते हो, सर थोड़े दिन का extension दे दो ना, उसके आज reason to believe है कि 30 days आपको देना detrimental to the interest of revenue है, तो वो घटा भी सकता है, और 30 दिन तक अगर आपने payment नहीं किया, तो आप क्या बोले जाओगे, assessing default, assessing default, कौन से section में, section 30 में, income tax में, कौन से section में, assessing default बोले जाते हो, section 201 में, उसके बाद, recovery of tax dues by tax recovery officer, tax recovery officer क्या बनाएगा, statement, statement बनाएगा, in prescribed form, उस statement में, अगर उससे कुछ गलती होती हो, तो rectify कर सकता है, plus tax recovery officer भी आपको क्या दे सकता है, extension दे सकता है for payment, उसके बाद रिकावरी करेगा, कैसे आपके employer से tax मांगेगा, आपके data से tax मांगेगा, एक्सेटर, एक्सेटर, बोलेगा, आपके employer को notice बेज़ेगा, इसका tax मुझे देना, आपके data को notice बेज़ेगा, इसका tax मुझे देना, और sir, कौन सा tax recovery officer मेरी recovery करेगा, जो आपके area का है, जहाँ पर आपकी immobile property situated है, वो area का tax recovery officer आपके recovery करेगा, उसके बाद, इसके अंदर क्या होता है, अगर company default है, black money lock के अंदर, और company liquidate होने जा रही है, तो government को डर लग रहा है, company liquidate होगा, इसाब तितर बितर हो जाएगा, tax कहां से आएगा, तो liquidator की सिम्मेदारी बनती है, कि वो AO को बताए कि मैं liquidator हूँ, और फिर AO liquidator को एक tax liability बताएगा, और फिर tax liability वो government उससे recover करेगी, चेक करना, यहाँ पर यह भाशन दिया है, company के case में कौन responsible है, company तो responsible है, यह साथ में उसके सारे managers, सब कुछ, सब लोग responsible है, सारे managers are jointly and severally liable along with company, लेकिन अगर manager ही प्रूव करता है, कि मेरी गलती से कुछ नहीं हुआ, तो उसको आप personally liable नहीं धहरा सकते हो, joint and severally liability of participant, सबसे पहले participant का मतलब समद जाओ, partner in case of firm, member in case of AOBBY, तो partnership firm के case में partnership firm भी liable है, उसके member भी liable है, AOBBY के case में AOBBY भी liable है, उसके member भी liable है, लेकिन अगर AOBBY के member और partners, ये सब लोग liable है, लेकिन LLP के case में LLP के partner भी liable है, लेकिन LLP के partner अगर ये प्रूव करते है, लेकिन firm के case में तो partners are personally liable हम सबको बता है, AOBBY के case में members are personally liable सबको बता है, लेकिन LLP के case में partners are not personally liable, इसलिए वो LLP है, तो LLP के case में भी partners are personally liable लेकिन अगर उनको एक opportunity दिया है अगर आप prove कर दो कि आपकी गलती के वज़े से नहीं होआ है तो हम छोड़ देंगे आपको और last but not least अगर President of India Governor of State को direction देता है कि President किसको direction दे रहे है Governor को कि आप अपनी State Government को कहिए कि Central Government की मदद कीजिए tax collect करने के लिए तो फिर State Government को Central Government की मदद करनी पड़े की tax collect करने के लिए the way they collect the state taxes चेक करना यहाँ पर यह power Constitution of India से आता है Article 258.1 कौन बोल रहा है? President बोल रहा है Governor of State को कि State Government को बोलिए कि Central Government को tax collect करने में क्या करिए मदद करिए प्लीज और उसके बाद में यहाँ पर बोला गया है कि अगर foreign days से tax recovery करनी है तो फिर CBDT को सामने वाले देश के साथ एक agreement करना पड़ेगा और फिर CBDT सामने वाले देश को क्या करेगी? certificate forward करेगी और सामने वाला देश हमको क्या करेगा? tax recover करके देखा चेक करिए और फिर यहाँ पर लिखा है अगर कोई और law अगर कोई कानून अप्लाई कर रहा है for recovery of tax तो black money law उसको override नहीं कर सकता है फिर यह government और assessing officer के हाथ में है उनको कौन सा law follow करना है अगर उनको लगता है कि black money law follow करवाना है तो black money law follow करवाने तो उनकी मर्जी least में टांग नहीं अला सकते हो and last but not least आज का lecture में इस पे खतम कर देता हूँ ये last वाले पे 234A का interest लगेगा? लगेगा क्या करने के लिए? general यह क्या करने पे लगता है? return नहीं भरने पर यहाँ पर information नहीं disclose करने पर भी लग रहा है चेक करो return नहीं भरने पर तो लगी रहा है information नहीं disclose करने पर भी लग रहा है और 234B का तो interest मैंसे ही लगता रहेगा जैसे income tax law के अंदर लगता रहता है ठीक है? clear है? Hello, I want to see today the day of international taxation paper 6C relevant for May 20, November 20 revision directly from your study material so यह 18 दिन है बीच में कुछ गया पाग गयते है वो इसलिए थी क्योंकि बीच में थोड़ा बाहार चला गया था sorry for that and secondly मैं पिछले एक अपते से direct tax के revision videos बना रहा था उसलिए थोड़ा सा गया पाग गया so अब मैंने direct tax के सारे revision videos दाल दी यह आप चेक कर सकते हो सारे all the revision videos have been uploaded on direct tax and that too we are first in India to upload that comprehensively कुछ लगबग 15 घंटे के videos है सब मिला कर जिसमें पूरा direct tax 500 घंटे का असानी से revise हो जाएगा उसको देखते रहो so let us start with 18 दिन दे revision जहाँ पर हमें विचले lecture में छोड़ा था हम वहीं से इसको continue करते है ठीक है तो now penalty इसके बार में बात कर दे black money log के अंदर penalty कम लगती है सबसे पहला section बोलता है black money log के अंदर penalty के बारे में के penalty लगेगी आपको कितनी penalty लगेगी penalty will be equivalent to कितनी penalty लगाएंगे सर आप हम पर penalty कितनी लगाएंगे तो यह आपर government ने बुला है penalty will be equivalent to three times of tax pay जितना भी आपको tax आने वाला है उसका तीन गुड़ा आपको penalty लगने वाली है क्या बात करो yes जितना भी tax compute हो आई कि इस चीज़ के उपर undisclosed पॉन है उसका उपर तीन गुड़ा पनाल्टी लग सकती है ठीए दूसरी penalty penalty क्या है दूसरी section 42 की यह क्या penalty है penalty for failure to furnish return information in the return तो अगर failure to furnish return अगर आप return नहीं बरते हो कौन से section में 139.1 का कहसाब से अगर return नहीं बरते हो कब तक नहीं बरते हो अगर आप ay खतम होने के पहले तक नहीं बरते हो failure to furnish return income as required on 139.1 before the end of the relevant जैसे 139.1 में बुला गया है बैसा return अगर आप ay कहतम होने तक नहीं बरते हो तो फिर आपको 10 लाक रुबे की बिना दे लगी ठीके और return के अदर आपको क्या डिस्लोस करना है obviously आपने सारे assets located outside India जो भी income है इंडिया के भार वो disclose करना होगी financial interest है वो disclose करना होगा तो अगर आपने ay खतम होने तक 139.1 में जैसा मॉला किया return है वैसा नहीं बरा तो आपको ये notice आ सकती है ठीक है तो ये ay के बात ही आईगी notice उससे पहले नहीं आ रहा हो लिए similarly ये notice किसको आईगी अससी being a resident other than not only a resident similarly section 43 की notice किया है ये भी एक penalty की notice नहीं किसको आईगी अगर आपने अगर आपने return तो घरा है लेकिन उसके अंदर information disclose करने के लिए fail हो चुके हो तो आपको आपको ये 10 लाग भी ये penalty लग चाईगी यहाँ पर अससी ने return रहा है if such a failure is in relation to asset including financial interest in any entity held by an assassin held by a person being a resident other than not only a beneficiary as a beneficial or not otherwise in respect of which such person was a beneficiary or if such failure is in relation to any income from a source located outside India तो return तो पर आपने लेकिन आप उसमें information परनेश करना बोल गए किस चीज़ का information foreign assets का ये foreign income तो आपको ये income लगी अब आपको यहाँ पर अससेंस यहाँ return नहीं भरने पर penalty है यहाँ पर return तो भराए information नहीं भरनेश करने पर penalty लग रही है तो अब ये जो penalty से ये दोनों आपको नहीं लगेगी in respect of a bank account bank account के लिए penalty नहीं लगेगी कि अगर आप bank account disclose करना भोल गए तो आपको ये penalty नहीं लगेगी provided आपका जो value है bank account के अनिडर है वो बुरे साल में पांच लाख रुपे से जादा का नहीं होना चाहिए in short यहाँ पर यह relaxation इस लेती है अगया कि छोड़े bank accounts है अगर आपके foreign country के अंदर तो उसका disclosure मत करवाँ पांच लाख रुपे से उबर का अपका तो यह आपको penalty लगेगी नहीं तो नहीं लगेगी ठीके अब यह पांच लाख रुपे है अब ही अगर balance दिखना है तो कैसे दिखना होगा aggregate balance which does not exceed अगर दो बैंक है तो दूनों का मिला कर 5 लाख पांच बैंक एंडिया के बार तो पांच बैंकों का मिला कर पांच लाख तो पोरे साल में कभी है 5 लाख क्रॉस नहीं होना ची तो उसे यह 5 लाख रुपे के से convert कैसे करेंगे क्योंकि foreign country में जो bank account होगा, वो तो foreign currency में maintain होगा, तो उसको आपको TTPR के हिसाब से convert करना पड़ेगा, TTPR, RBI reference rate नहीं लेना होगा, जाद करो, पीछे valuation करते समय है, हमने RBI reference rate लेना है, लेकिन यहाँ पर, यह bank account का valuation करते समय है, आपको TTPR लेना है, as on the relevant date, that is SBI करें, ठीक है, आगे बरते, यह section 44 की penalty, कौन सी penalty है sir, यह penalty है, कि अगर आपको, देखो, notice बेचते हैं, लोग फिर आपको 30 दिनों के अंदर, वो tax tax बरना है, अगर नहीं भरा, तो उस आशीन default वाली जो penalty होती ना, income tax के अंदर, जो section 221 की penalty है, कितना amount equivalent to tax in areas, उतना penalty लग चाहिए आपको, जितना भी आपका tax in areas, उतनी penalty लग चाहिए, ठीक है, यहाँ पर देख सक्किए, penalty equal to the amount of tax in areas is leviable in case of an associate's default, an association not be seized to be liable to any penalty, mere by reason of the fact that, because, before the levy of penalty, the tax has been paid, ठीक है, just because you have paid the tax, that does not mean that, you will not be imposed your penalty, penalty का अलग implication है, tax का अलग implication, अब कुछ other defaults के लिए penalty लग रही है, आपर other defaults, अब other defaults किया, ठीक है, उस पर 50,000 से लेकर दूला कुर्पे तकी penalty लगी, लेकिन यह other defaults में क्या आता है, जहाँ पर आपसे कोई सवाल पूता जा रहा है, आप उसको जवाब नहीं देरें, जहाँ पर आपको कोई statement sign करने बोला है, इन्होंने, ठीक है, और you are not signing that statement, या तो आपको attend करने बोला है, यह उने section 8 के अंदर, जहाँ पर वो समन मोवन भेजता याद करो, बुक्स मंगवाया, समन मोवन जैसा बेजता है, जैसे section 131 में, जैसे वैसे ब्लैक मनी लोग के अंदर section 8 में समन में बेजा जाता है, वो मंगवाया और आप उसका reply नहीं कर रहे हो, तो यह सब case में 50,000 से 2,000 पर बितर की penalty क्या है, आपको कोई सवाल पूता जारा है, आप जवाब नहीं दे रहे हो, आपको कुछ statement statement sign करने हैं पूल रहे हो, sign नहीं करने हो, और अगर आपको कोई बुलवार है बलो गया, तो आपसे books मंगवार है, लेकिन आप दे नहीं दे रहो समय पर, तो आपको लग जाएगा section 45 का penalty, that is 50,000 से 2,000 पर बितर, अप comment आपको show cause notice बेजे की जैसे penalty लगाने के पहले show cause notice बेज नहीं पढ़ती है, और section 41 वाला जो case है ना मतलब बोजों, सबसे पहली वाली penalty, 300% वाली है 3 times, उसमे show cause notice pendency की time पर देना जरूर है, और बाग के सब cases में show cause notice default करने के तीन साल के अंदर चेक कर लेना, जैसे income tax lock अंदर भी जो income tax की भैंकर penalty ना, 50% से 200% वाली miss reporting, under reporting, उसके लिए भी देखो condition है, कि वो सिर्फ और सिर्पेंटेंशी के दोरां दी जा सकती, पेंटेंशी के बाती, जैसे यह वाली banker penalty से dependency के time दी जा सकती है उसके बात दी, और यह वाली penalty जो दूसरी penalty से, उसके लिए government ने बुला है, जब भी default comment हो है within 3 years of the end of the financial year of that year, तो इस साल अगा default comment हो रहा है, 1920 में तो 2023 तक आप notice दे सकती हो ठीए, यह उसी का चार्ट है यहाँ पर टाइम लिमेट तो इस्यूश हो पाइस, उसके बाद opportunity of being cut देना पड़ेगा असासी को ठीक है, बेपोर इंपोसी के penalty, penalty का order pass करने के पहले असासी का अपर दीजनेबल opportunity of being cut दे दो, और उसके बाद में, प्रायर अपरोलोग जॉइन कमेशना, जॉइन कमेशना, जॉइन डिरेक्टर लेनो कब, कब लेना होगा इंकम टेक्स के अंदर भी यह लिमेट से हैं, लेकर इंकम टेक्स के अंदर यह लिमेट बहुत चोटी से हैं, यहां पर एक लाग और पांच लाग की हैं, अगर एक लाग रुपे से जादा की penalty लगाना है, तो फिर अगर एयो को लगाना है कि इसको इंकम टेक्स आफिजर को लगाना है, तो उनको इन दोनों की penalty का अप्रोल लेना पड़ेगा, और अगर पांच लाग रुपे से जादा का लगाना है, ठीके पांच लाग रुपे से जादा penalty लगाना है, इन दरहेंको deputy commissioner, assistant commissioner, assistant director, तो फिर इनको joint commissioner, joint director का अप्रोल लेना पड़ेगा, तो अगर ITO एक लाग से जादा का penalty लगाता है, तो इनका अप्रोल लेगा, एक जस्ट एक लाग से जादा, लेकिन assistant commissioner, deputy commissioner, और assistant director, deputy director को power दिया है, कि तुम पांच लाग तक भी penalty लगाते हो, तो तो तुमको अप्रोल लेने की ज़र्वाद की पांच लाग से जादा penalty लगाते हो, notice under section 146, sorry notice under section 46 as issued, तो 46 की notice क्या है, show course notice है, वो notice जैसे आई कि उसके आखिर से एक साल के अंदर penalty order पास हो जाना चाहिए, अब अगर आगे जाकर court ने कोई penalty order को क्या किया है, तो revive कर दिया है, या revise कर दिया है, मैंने पुरी कहानी लिखाया उसकी class के अंदर, कि आपके अगेस penalty proceeding शुरू हो गई थी, लेकिन फिर बात में पता चला कि आप assessment proceeding जीद गए हो, तो penalty proceeding रोक गई, फिर बात में आगे जाके पता चला कि नहीं आप assessment proceeding हार चुके हो, हो सकता है, high tag के अंदर आप हार गए, लेकिन फिर बता चलता है, supreme court के अंदर आप जीद गए, फिर हो सकता है कि high court में आर गए, supreme court में जीद गए, यहीं बहुत सारी possibility है, बिसाल के दोर पर पहले आपका AO ने assessment किया, उसमें liability determine किया, और penalty भी लगाना शुरू कर दिया, लेकिन आपने उस assessment को appeal करके, आप high court तक चले गए, और high court में आप जीद गए, लेकिन फिर supreme court के अंदर आप वापस हार गए, तो जब आप हार गए, तो आपको penalty भी फिर से लगेगी न, तो आपका matter बार revive हो जाएगा, यहाँ पर revival possible है, यहाँ पर revision possible है, और उस revival उस revision को करने के लिए, कितना time दिया गया है, six months का time दिया गया है, क्योंकि जैसे assessment, अगर assessi जीट जाता है, तो penalty को drop कर देना पड़ता है, यह assessment अगर assessi हार जाता है, तो फिर penalty को revive करना पड़ता है, तो उस जीज का time क्या होगा, six months, six months, यह जो भी time उनको दिया गया है, पहले एक साला फिर्स बार में छे में न, उसमें से यह दो time निकाल दोगे, अगर कुछ time assessi को rear करने दिया है section 7 के अंदर, याद करो section 7 के अंदर assessi के पास rear का time है, rear का time है, rear का time मतलब जहाँ पर अगर एक assessing officer निकल के दूसरा आता है, तो बीच का समय ज जैसे, जितना भी समय परबाद हो रहा है, उतना extra time मिल जाएगा assessing officer को, या जो भी respective authorities है, जो penalty order पास कर रहा है, अब बात करते, offences or prosecution की, offences or prosecution मतलब आप यहाँ आप ऐसे, jail whale में डालने की बाते करेंगे, सबसे पहले, यह जो chapter 5, section 48 बोलता है, कि this chapter is in addition to all other consequences, this chapter is not a replacement of other consequences, जो दूसरे consequence आप झेल रहे हैं, वो तो jail ना ही पड़ेगा, दूसरे law में भी jail रहा हो, वो भी jail ना पड़ेगा, और यह खानून के अंगर आप over and about जो jail होगे वो है, यह पहले paragraph में यह देया गया है, बराबर से देखना, बराबर, आगे, अब एके करके penalty पढ़ते, तो अगर असासी है, return नहीं भरा, तो हमने पहले देखा है, penalty तो 10 लाग किया है, तो prosecution क्या होगा, not less than 6 months, but up to 7 years, with fine, लेकिन फिर से यह आपर वही condition है, अगर EY के पहले return कर गया, तो बचिया, return नहीं भरा, दूसरा, return तो भरा है, लेकिन information disclose नहीं किया है, तो prosecution क्या है, prosecution again 6 months, but which may extend to 7 years with fine, fine can't decide करेगा, quote of law, penalty for willful attempt to furnish information about, willful attempt to evade tax, अगर आप willfully tax evade कर रहे है, तो आपको rigorous imprisonment होगी, not less than 3 years, but up to 10 years, with a fine, लेकिन अगर matter, quote में जाता है, तो quote उसको 3 साल तक ही सिख कर सकता है, मैरे से 3 साल, at the description of the quote लिखाया गे, तो 3 penalty, पहला return नहीं भरने की penalty, 10 लाग, penalty 10 लाग, prosecution, 6 मैने से 7 साल, return के अंदर information ने disclose करने का भी prosecution same है, 6 मैने से लेकर 7 साल, लेकिन अगर willful attempt to evade tax है, तो tax evasion के लिए, वहाँ penalty क्या है, 3 tax, यहाँ prosecution क्या है, 3 मैने से लेकर 10 साल, अगर court discretion में उसको, उसको 3 मैने से लेकर कितना कर सकता है, तो और 3 साल से 10 साल, court अपने description तो उसको 3 मैने से कितना कर सकता है, 3 साल तक कर सकता है, with a fine, willful attempt का मतलब क्या होता है, तो नीचे described है in an inclusive manner, a willful attempt to evade any tax penalty or interest chargeable or impossible under this act, includes a case where any person, उसके possession में कुछ books है, कुछ control में कुछ books है, और उसके अंदर कुछ false entry है, उसके जो possession में है, उसके false entry उससे पता है, या वो false entry करता है, उसके अंदर assessing officer के सामने, या तो कुछ entry है, उसे delete माता है, omit करता है, या कोई और circumstance, जिसके वज़े से लगता है, कि tax उडाया गया है, या penalty की लगने की chances है, उस सारे cases willful attempt माने जाएंगे, तो ये तीन किसम की बड़े बड़े prosecution से, पहला return नहीं भरने का, दूसरा return तो जूद भूला, गलंद भूला, जान बोचकर बहका है सामने अले को, तो फिर तेन, साथ साल तक के सजा हो सकती है, वित्फाइन, not less than six months, शे मेने से साथ साल की सजा, आप एजे किसम के prosecution के charges समझो, punishment for abatement, abatement मतलब proceeding के अंदर, जब department के साथ आपकी proceeding चल रही है, abatement के मतलब the act of encouraging to do something wrong, इसका मतलब ही होता है, सामने लेको बहकाना, पागल बनाना, के भाई, ऐसा तो कुछ भी नहीं है, ऐसा कुछ भी नहीं हो, बहक गया बिचारा, और आगे जाकी प्रता चलता है, कि इसने अपनी बात हो, मैं बहला फुसला तो उसको बहका दिया है, तो in that particular case, वो कल्पेबल माइन का मतलब क्या होता है, मतलब, कोट ये प्रेजियूम करता है, कि कोई भी बन्दे को सजा देने के पहले, कोट ये पहले पता लगाएगा, चाब बन्दे ने जो क्राइम किया है, वो क्या इंटेंशन से किया है, अगर उसका इंटेंशन खराब है, गलत गलत नहीं था, फिर भी क्राइम हो गया, तो उसको सजा में थोड़ी राहत देनी चाहिए, तो ऐसे यहाँ पर बोला गया है, कि कल्पेबल मेंटल स्टेट प्रेजियूम किया जाएगा, यह माना जाएगा कि अससी ने गलत किया है, और फिर अससी की जिम्मेदारी ही कि वह आ कमिशनर, अपील, एक्सेटर, इन सब लोगों का क्या लेना पड़ेगा, अप्रूबल लेना पड़ेगा, और यह करेगा कौन, अब पर संच नोट भी प्रोसेजिट अगेंज फ़र अपेंस, एक्सेब इतना सैंक्शन और प्रिंसिबल कमिशनर और कमिशनर, जब तक यह को ब्रोसेट करोगे भाई, सबसे पहले कमपनी कर लेते हैं, कमपनी के अंदर कौन कौन आएगा, बराबर दीख लो, कमपनी में एक बोडी कॉर्पेट आएगा, मतलब जो कमपनी है वो तो आईगी, होफ भी आजाएगा, फॉर्म, एओप भी भी आजाएगा, यह कमपनी ह श्रीक्तर हैं, घड़ी-घड़ी एकिट नम यूजस नहीं करना है, पॉर्म न có एटरोपकर देरक्टर लाइगा, भी इचाहना एगा, अबॉर्म, ऑश्रीइगा, यह में एनदर देल्हेगार देल्ड्यक्तर लाइगा, और पार्टर भी आजाएगा, वी आजाएगा, ब् the offense was committed, deemed to be guilty. Therefore, company case में, किसको responsible ठहराएंगे हम, जो भी in charge होगा, उसे responsible ठहराएंगे. लेकिन अगर वो charge person बोलता है, कि भाई, मेरे मज़े से कुछ नहीं हुआ है, भाई, तो फिर उसको छोड़ देंगे, आपर लिखागे है, बराबर से check करना. Director, manager, officer, etc. इन सब लोगों को पकड़ेंगे, इन सब लोगों को पकड़ेंगे. और फिर आगे जाकर लिखाए, कि जो director, manager, etc. उनको तो fine और prosecution दोनों लगाएंगे, और company को सिर्फ fine लगाएंगे, check करना. Company को सिर्फ fine लगाएंगे, check करना. यहाँ पर लिखा है, और यहाँ पर क्या लिखा है? Director, manager, secretary, officer, deemed to be guilty of offenses with consent or conivents. Conivents मतलब किसी के willingness से, director ने बुला, accountant को और है, करना तू मैं हूँ. जो होईगा, दिखा जाएगा, अगर यह पता चलता है, तो director भी पसेगा, और वो accountant भी पसेगा. दोनों मरेंगे. क्या custody में प्रूफ है, जो tax authorities के पास information है, documents है, वो लोग क्या करेंगे, उस प्रूफ को court के अंदर रखेंगे, और उस court के अंदर उसको रखने के बाद यह प्रूफ करेंगे, कि भाई, यह सारे हमारे documents है, जा तो उनकी copies, certified copies under the signature of the assessor or the tax authority, या उसके true copy है, यह court के अंदर tax authority is advisable in evidence, तो वो evidence सब रखना पड़ेगा, आपको court के सामने, तो यह आप prosecution का charge कर पाऊगे, और अगर आगे जागर पता चलता है, कि एक बार यह सारे section हो में सजा काटने के बाद, आप फिर से यही हरकत ही कर रहे हो, second बार कर रहे हो, पहली बार तो एक बार हो चुका है, य पहली बार आप यह गोशित कर दिया गया है, कि आप छोड हो, आपको सजा हो चुके है, फिर से वापस हो ही कर रहे हो, तो फिर आपको तेन साल से दस साल की सजा हो सकती है, और with a fine of 5 lakhs to 1 kronor rupees, इतना भयंकर fine आपके ओपर लग सकता है, तो यह सब चीज़ें से दूर रहना और उसके बाद यहां पर यह उसी चीज़ की समरी बंबडी दी गई है, अब आगे बढ़रा हो में कहाँ पर, section 73 की तरफ, section 73 कुछ नहीं है, जैसे income tax के अंदर section 90 और 90 है, double taxation avoidance agreement, वैसे यहां पर section 73 है, double taxation avoidance agreement for what, for exchange of information and for recovery of tax, that's it, और किसी purpose के ले रहे है, बाकी पूरा को copy paste चेक कर लेना, जैसे यहां पर लिखा गया है, कि अगर कोई term defined नहीं है, तो government of India उसे define कर सकती है, और उसका effect कब से होगा, retrospective basis पर, section 73 के अंदर, यह दो objective है, लेकिन section 90 के अंदर 5 objective है, बराबर, अभी department notice कैसे बेजेगी, यह फाल दुगरी यहां पर लिखा गया है, कि department notice ब for communication क्या होगा, जो plan database के अंदर अवेलेबल है, या income tax returns के अंदर अवेलेबल है, या MCA की website पे अवेलेबल है, यह अपर email address क्या होगा, etc., etc., जो income tax पे अवेलेबल है, MCA की website पे अवेलेबल है, और नीचे लिखा गया, कि अगर SSC request करेगा, तो फे department वाले notice, इन सारे addresses को छोड कर, और किसी address पर बेजेंगे, जहां पर वो बोलना चाहता है, सिर्फ और एक्जामपल, अगर SSC कहीं पर, वो rent event पर shift हो गया, तो etc., वो बोलेगा, मेरे सारे documents आप इस address पर नहीं, MCA की website पर जो address लिखा है वो नहीं, और नहीं मेरे income tax के portal में जो website पर लिखा है वो नहीं, ब करेंगे, print करेंगे, otherwise add-off करेंगे, वो काफी हो जाएगा, वो माना जाएगा कि क्या है, वो authenticated documents से ठीक है, उसके बाद, आगे जाकर, section 76, which is at par with section 292BB of income tax act, 292BB क्या बोलता है, कि अगर कोई notice आपको late होती है, तो आप तभी ही बोलो के late हो गई है, आप पुरा proceeding कहता होने के आप नी बोचकते होगा notice लेट होगे है, कि अगर आप बाद में बोलोगे तो यह deemed किया जाएगा कि आपको समय पे notice मिलिए, यह deemed किया जाएगा कि आपको सही notice मिलिए, यह deemed किया जाएगा कि आपको notice मिली थी, तो यह section 76 के अंदर वैसा ही similar provision को मैं ने डाल के रखाए देख unlike other professor who say that international tax is same as direct tax, जो बिल्कुल भी निया बेटा, यह आपको पढ़ने के बाद ही समझ भाएगा, यह तो आपने depth में नहीं पढ़ाए, यह तो आपने वह उपर उपर से पढ़ाए, यह तो आप बहुत ही जाएगा मासुम है जिन्दगी में, आगे जाकर approved value और कौन हो सकता यह तो आपने list दिया गए कि असाजी अगर चाहे तो valuation officer की मदद ले सकता है, यह authorized representative की मदद ले सकता है, authorized representative की मदद ले सकता है, authorized representative की मदद लेना बहुत जाद ही common sense वाली बात है, ठीके, उसके बाद section 79 मोलता है कि आप round off कैसे करोगे, सबसे पहले आप किसको round off करोगे, undisclosed foreign income and asset को round off करोगे, round off करते समय, undisclosed foreign income and asset को round off करते है, समय, you will multiply, you will round off to the nearest multiple of 100 rupees चेक करना, 100 rupees के multiple पर आप round off कर दोगे, ठीके, उसके बाद, जो एक बार यह हो गया, क्या round off हो गया, यह round off हो चुका है हमारा total income जैसा हमारा round off होता है, 288 A के अंदर, वैसे यह, अभी तुमारा total foreign income, undisclosed foreign income and asset round off हो गया, अब tax को round off करेंगे, tax round off करते समय, payable या refundable जो amount आएगा, उसको multiply करोगे, near as multiple of 10 pay, और जो भी पैसा है, 50 पैसे और more को ignore कर दोगे, income tax से अलग है, बराबर से देख मैं, income tax जैसा नहीं round off, ठीके, आगे, यहाँ पर बुलागे के metropolitan magistrate के नीचे का court अग करेंगा, तो मतलब इस law के अंदर कोई भी offense को अगर file करना है, तो metropolitan magistrate या magistrate of first class के उपर या उस level के court के पास कम से कम जाना पड़ेगा, यह hierarchy of court है, उसके लिए आपको income tax law नहीं बताता है, यह सारी चीज़े, उसके लिए आपको court of law की hierarchy लेखने पड़ेगी, supreme court, high court, उसके ब बगता है, कि अगर notice के अंदर कोई mistake है, छोड़ी मोटी mistake है, जिसके वैसे आप assessing officer या department पे question नहीं उटा सकते हो, कि पूरा को पूर assessment गलत है, अगर पूरा को पूर assessment एकदम सही तरीके से होय, लेकिन notice में महमुली सी mistake है, तो महमुली सी mistake को पकड़कर आप पूर assessment गलत नहीं कर सकते हो, अगर उसने सब कुछ सही faith में किया था, next, section 83, income tax, all the information contain any statement under the income tax, so income tax में जो भी information documents collect किये गए, वो सब कुछ यहां पर use किये जा सकते है, और उसके बाद में नीचे लेको list of income tax के sections दिया है, और बोला है कि इस सारे के सारे sections income tax के, यहां पर भी काम आएंगे, इसमें और यहां पर section 85 है, गलत में, ICA की module में 85 कर देना, कि यहां पर CBTDT ने power दिया है, कि सिवेर से, income tax act ने power, sorry, black money act ने power दिया है, central government को, CBTDT को, क्या आपर रोज बना सकते हो, यहां पर, यहां पर, income tax के अंदा section 2, 95 के अंदा rules बनाने के powers है, उसके बाद, यहां पर 86 के अंदर यह power दिया गया है, कि आपको, यहां पर अगर कोई difficulty होती है, initial years में, तो removal of difficulty के sections होते हैं, हर एक law के अंदर, और removal of difficulty, यहां पर कितने साल तक चलेगी, 2 साल तक, 2 साल तक कोई भी दिक्कत होती है, तो आप उसे remove कर सकते हो, through this particular section, and last but not least, इस law की वज़े से, prevention of money laundering act के अंदर भी कोई amendment आया है, तो पिछले 2-3 पर शायद इतने साधा important नहीं, एक्साम के लिए, इतने साधा important pages नहीं हो, मेरे असाब से, यहां पर आपका black money law फूरा खतब हो जाता है, So, let us start with the revision of the next chapter, and a very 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 important critical topic, that is, overview of model tax convention, तो यहां पर सबसे पिले अपने को क्या बोलना है, कि यहां पर 3 किसम के model convention है, पहले model convention का नाम है, OECD model convention, दूसरे का नाम UN model convention, और तीसरा US model convention, जो हमारे syllabus में नहीं है, इसके अलावा और भी model convention होते है, practical life में, OECD model convention का importance का IE to emphasizes on residence rule, और UN model convention का जादा emphasis किस पर है, सोर सूर पर, OECD model convention कौन follow करता है, जो developed nations है, वो follow करते है, और UN model developed and developing nations जब आपर समें treaty करते है, तो UN model conventions follow करते है, इंडिया कौन सा convention follow करता है, Indian follow करता है, UN model convention, ठीक है, उसके बदे आपर सब भाशन भाशन दिया है, treaty का last list दिया है, कि कौन से article के अपना next important point है, वो है title, हर एक treaty के अंदर एक title होगा, एक preamble होगा, ठीक है, title क्या बताएगा, एक line में आपको बताएगा, exactly treaty क्यों की रही है, preamble कुछ शब्दों में कुछ line में बताएगा, चार पास line में बताएगा, कि treaty क्यों की रही है, तो यहाँ पा देखे, OECD model convention का title क्या बोलता है, कि हम क्यों treaty करते है, दो देख treaty क्यों करते है, double tax को eliminate करने के लिए करते है, और tax evasion और tax avoidance को रोखने के लिए करते है, उनका preamble क्या बोलता है, अब जो, यह OECD, UN model का मैंने आपको class में बताएगा, कितना funny है, इसी को इन्होंने आगे पीछे कर दिया, यहा particular treaty करने जा रहे है, तो यहाँ पर OECD के प्रेयंबल के इसाफ से हम लोग क्यों treaty कर रहे है, economic relationship को improve करना है, cooperation करना है, tax matter के अंदर, eliminate करना है, double tax को, लेकिन किसी भी तरीके से किसी third party बंदे को हम unnecessary फाइदा उधाने नहीं देंगे, हम किसी भी third party residents को हम लोग unnecessary treaty shopping की activity करने का मौ का बिल्कुल नहीं देने वाले, ठीक है, यह माशन यहां पर लिखा गया है, अब UN module का भी पूरा का पूरा almost जो तुम्हारा प्रियंबल है, वो सेमी ही, यहां से तुम्हारे पहले article चुरू होता है, पहले article में दो paragraph है, पहले article में पहला paragraph क्या है, person covered क्या होगा, person covered क्या obviously दो देशों के जो resident से वो covered होगे, या तो आप इंडिया के resident होगे, resident तो आप महां पर cover हो जाओगे, और क्या, थर्ड पारी resident को हमको फाइदा देने की कोई च्छा नहीं, ठीक है, उसके बाद, second पारा जो है, वो technical पारा, कुछ लोग यह lecture नहीं बढ़े तो ध्यान से सुन इसमें क्या होता है, fiscally transparent entity के बारे में बात किया गए, fiscally transparent entity क्या होती है, जिसके income, entity level के नहीं टाक्स होती है, बिल키 ओनर लेvel पी टाक्स होती है, तो जैसे ही बाहर के देशों में, partnership firm को, यंडिया में, इंडिया में, हम fiscally transparent entity नहीं मानते है, उसको हम separate entity मानते है, और individual को options लेकिन बाहर के देशों में क्या होता है, कि जो fiscally transparent entity हम मानते है कि इसको partnership firm को, मतलब partnership firm की कोई हैसे हती है, एक partnership firm है, उसके इंद तीन पार्टनर हैं, और तीनों के तीनों partner भी सारे tax भरेंगे, सारे income उनकी है, partnership firm बस formality के लिए बनाया गया, तो in that case, सब्सक्राइब एक सब्सक्राइब एक सब्सक्राइब होता क्या है सारी की सारी इंकम किसके हाथ में टैक्स हो जाएगी या तो इंडिया में अब मान लोकर यह बोलता है कि वह रेसिदेंस में होगी और अगर पार्टनर उसमें से दो पार्टनर उसके पार्टनर उसके पार्टनर उसके अपने रहा था चूटि हमने यहाँ पर क्या पार्टन के अंडर मुटिपल दूसरे पार्टनर का रफरनसे आथा इसलिए हमने इस पर जादा बात नहीं किया था हमने पार टूप रगए ठोगा बहुत जबान हो सकती ही कि मेरा भी रोच का काम नहीं है सब कुछ आपट को आडिकल को पारा बूल द इसके बाद, टैक्स कोण इंपोस करेगा? कॉंट्राक्टिंग स्टी दोनों देश इंपोस कर सकते, पॉलिटिकर सब दिविजन इंपोस कर सकते, जैसे महारास का गोवर्मेंट, उत्ता पेदिश गोवर्मेंट, डेली गोवर्मेंट या local authorities भी impose कर सकते हैं, कैसे impose करेंगे, उससे फ़रक नहीं पड़ता है, direct impose कर रहे है, health assessment tax के तुर impose कर रहे है, TDS के तुर impose कर रहे है, advance tax के तुर impose कर रहे है, उन सब चीजों से फ़रक नहीं कहता है कि tax कैसे impose हो रहा है, उसके बाद में यहाँ पर भासन दिया है, यहाँ पर नहीं पर नहीं कर रहे है, जैसे social security tax is the example which I have given you in the class if you are able to remember that, next is para 3 क्या होगा, यहाँ पर आपको list down कर रहा है, कि आप कौन कौन से taxes cover करना चाहते है, जैसे मैंने India UK की treaty आपको दिखाया था, उसमें petroleum tax लिता याद आता है, capital tax gain tax अलग था, petroleum tax अलग से mention था, और India के अंदर ऐसा multiple कोई tax नहीं, इंडिया में सिर्फ इतना लिखा था, income tax including subcharge, और कुछ भी नहीं है, ज्यादा multiple classifications नहीं है, उसके बाद treaty एक बार हो गई, sign हो गई, उसके बाद अगर कोई substantially similar tax आया तो, तो क्या मैं treaty बदलते मैं to, कोई धरवत नहीं है, इंडिया के अंदर ये finance act है, इसमें ये changes है, इंडिया के अंदर ये judgment है, ये changes है, ये सारा भाशन नीच्छे आपको commentary के अंदर रिख जाएगा, किसे tax rate में जो change आया हो मत बताओ, एक दूसरे को, दूसरे subsequent development in laws भी बताओ, judicial decisions जो आया है, वो भी बता सकते एक दूसरे को, ठीक है, उसके बाद आते हम लोग general definition की तरह हो, general definition में क्या है, सबसे बहले person का definition है, person का मतलब क्या, individual person है, company person है, और any other body of person है, आप person का definition पता लगान जिसका ownership और management दो अलग हातों में होता है, वो body corporate है, अब क्या partnership firm एक body corporate है, कुछ देशों में body corporate माना जाता है, कुछ देशों में नहीं माना जाता है, तो partnership firm को भी क्या मैं company बोल सकता हूँ, अगर ownership और management दो अलग हातों में है, तो वो माना जाएगा body corporate है, और अगर body corporate है, तो वो क्या है? वो कम्पनी है. तो अगर वो body corporate नी है, तो क्या वो person नी है? वो person बन सकता है. अगर वो company नी बनेगा तो फिर क्या बन जाएगा? Any other body of person में तो cover होई सकता है वो, तो partnership firm को ऐसा कोई चिंता करने की जरुवत नी है. Partnership firm अगर company है, तो भी person है, company नहीं है, तो भी any other body of person में वो person की definition में आई सकता है. उसके बाद enterprise का मतलब क्या होता है? business. और business का मतलब क्या होता है? profession होता है. तो in short enterprise का मतलब business भी होता है, profession भी होता है. right hand side पर यह definition नी है. तो right hand side पर उसका मतलब क्या है? any activity which an intention of earning profits. that is known as enterprise. as simple as that. उसके बाद यह एक पुरा का पुरा phrase है, इतना स्था कोई relevant phrase नी है यह. उसके बाद यहाँ पर competent authority दोनों देश को बुलना पड़ेगा. कोई भी दिक्कत आएगी तो competent authority कौन होगा? तो India के अंदर हमने बोल दिया, ministry of finance and authorized representative will become what? the competent authority. इंडिया के अंदर अभी foreign authority में कौन होग लगे right hand side पर लगे, national को भी दो category में डिवाइड के आए. इंडियुच्टों के लिए national लगे और other than individual के लिए अलए अगे. इंडियुच्टों के left hand side पे national दो category से डिवाइड होता है, या तो अगर आपने इंडिया के national हो, nationality इंडिया की है, nationality की से आती है, birth से आती है, अगर आपको याद है तो क्या होता है अगर कोई टर्म ट्रीटी में नहीं डिफाइंड है तो अपने को इसका परपस बताया था आपको क्लास में कितना जबरदस टैक्सिवेजन परपस एक इंडिया या कोई भी देश एड़ाप कर सकता है कर दो अपने कर सकते हो जब तक आप सामने वाले देश से बात नहीं करोगे यह पूरा का पूरा logic यहां पर दिया गया है बहुत अच्छा paragraph इसको आपको पढ़ना चाहिए before the exam once ठीक है और उससे पहले भी पढ़के अच्छे से clarity रफना चाहिए article 4 पर आते हम लोग ठीक है resident, who is a resident, left hand side पर, right hand side पर कुछ फराखे sir resident कौन है left hand side का बात करता हूँ या right hand side, को भी बात कर लोग जाज़ा फराख नहीं पढ़ता है दोनों में almost same ही है, ठीक है, एकाथ फिर बहट का फराख है left hand side, resident कैसे पता चलेगा you will be resident of a particular state if you derive if, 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 you are liable to tax in that state so liable to tax का मतलब, liable to tax liable to tax, मतलब tax भरेगा, तो भी चलेगा यह exempt entity है, तो भी liable to tax माना चाहेगा so if an entity is liable to tax in a particular country, by reason of this what? domicile, residence incorporation, management, not by reason of this source of income, याद आ रहा है आप लोगों को source of income के वज़े से liable है तो resident नहीं बढ़ेगा, residence के वज़े से liable है तो, domicile के वज़े से liable है तो, incorporation के वज़े से liable है तो management के वज़े से liable है तो तो तू देश का resident बनेगा तो sir मैं इंडिया का resident हो का, Singapur का, दोनों देश का कानून पर और पता लगा, दोनों देश का कानून पर के देगो, पता लगाना पड़ेगा, इंडिया का कानून पर section 6, Singapore का respective section 6 पर और पता लगा, तो क्या तू उस देश में residence के वज़े से, कानून के वज़े से residence के वज़े से, domicile के वज़े से incorporation के वज़े से, management के वज़े से तू residence है क्या, है तो तू resident है Sir और left hand side और right hand side में फरक क्या फरक है आपर बहुत बारी के से highlight करके रखा है, right hand side पर incorporation के वज़े से भी resident बन सकता है, left hand side पर incorporation word missing है, left hand side पर एक extra word है कि pension fund है, right hand side पर वो pension fund का mention नहीं है प्लस, डोनों केस में एक और common चीज़ है, कि Indian government तो हमेशा इंडिया की resident रहीगी, पॉलेटिकल सब्डिवेशन और जो लोकल अथर्टी है, BMC वो तो हमेशा इंडिया की resident होगी, उसके लिए तो चेक भी नहीं करने का liable to tax है क्या नहीं है, वो सब कुछ नहीं चेक करने है, वो सब दूसरे अगर तुम दोनों देश में resident होगे, तो सबसे पहले देखो आपका permanent home कहां पर है, permanent home का मतलब क्या होता है, तो लेट आउट वाला घर चलेगा, चलेगा, आप अगर भाड़े के दिया है, rent कमाने के लिए, वो आपका home नहीं हो सकता है, I hope you remember that particular thing, ठीके, अगर आप खुद भाड़े के घर में देते हो, तो वो home है, लेकिन अपने अपने खुद का घर किसी को भाड़े भी दिया है, तो उसको permanent home नहीं बोल सकते हो, ठीके, तो permanent home देखो, सर, permanent home नहीं है, या दोनों देश में है या नहीं है, तो फिर center of vital interest, personal and economic relations, देखो, वो किदर closer है, सर, उससे बतानी चल रहा है, तो फिर additional abort देखो, सर, उससे भी बतानी चल रहा है, तो फिर national देखो, कौन से देश का है, तो national के लिए para article 3 पड़ो, वहाँ से पता चल देखो, चल रहा है, उससे भी बतानी चल रहा है, उससे भी बतानी चल रहा है, तो इसकी competent authority आपस में बैठ कर, passing the parcel के लेगी, ठीके, चिए बाइट, तुमको चाहिए, कि हमको चाहिए, उस हिसाब से यहाँ पर determined हो जाएगा, next, para 3 क्या बोलता है, company के case में, other than individual के case में, अगर dual residency हो जाती है, company के case में हो सकती है, हो सकती है, इंडिया में भी resident of because of what, incorporation, और भाहर भी resident of because of POEM, तो अब कैसे हम लोग resolve करेंगे, mutual agreement procedure के through case to case approach, case to case approach, दोनो dashboard के table बाइटेंगे, बात करेंगे, एक एक factors determine करेंग जो आप POEM में करते हैं, इतना सारा guiding principles से याद है, POEM के अंदर बहुत सारे, वो सारे यहां पर following होएंगे, और decide करेंगे कि भाई, इंडिया की resident है क्या मार्त है, उसके बात भी solve नहीं होता है, to matter close कर रहेंगे, फिर उसको कोई relief नहीं मिलेगी, check करना हो, वापर बराबर से, treaty के अंदर, ठीक है, this is what article 4 is all about, article 5, article 5 क्या बोलता है, permanent establishment, क्यों जरूर यह permanent establishment, पता लगा ना, क्योंकि एक non resident की PGMP in complete tax India में तब लग सकता है, source country में तब लग सकता है, जब उसका PE है, तो article 1, article 5 का para 1 क्या बोलता है, meaning of permanent establishment, meaning क्या बोलता है, कि there should be an enterprise, that enterprise should do a business, there should be a fixed place of business in the source country, that fixed place of business should be at the disposal of that entity, उस entity को दे तो हो कर रहा है, अपने हैसाब से business, भी में tank मतला हो, यह कुछ condition जगर आप फुल्फिल करोगे, तो आपका India में क्यों आजाएगा, PE established हो जाएगा, PE established हो जाएगा, तो PGPP income taxable हो जाएगी, अब कितनी PGPP income taxable होगी, उसके लिए article 7 परना, उस PE से बेचुगा, वो तो taxable होगी, और force of attraction लगेगा, तो बाहर से बेचुगा, तो भी लग जाएगी, इस तरीके से आपको interlinking करना पड़ेगा, provision का, I hope you understood, यार, PE established हो गया, तो tax लगेगा, कितना tax लगेगा, वो पर, अगले article में देख लेंगे, पारा 7 के अंदर, next, पारा 2 क् होलता है, यह inclusive list देता है, यह सारी चीज़ अगर है, तो यह सब PE है, बस clarity के साथ यह सब कुछ चीज़ लिग देंगे हम, place of management PA, branch PA, office PA, factory PA, workshop PA, mine PA, query PA, any other place of extraction PA, इसके अंदर कुछ addition करना है तो कर सकते, कुछ dilution करना है तो कर सकते, वो आपकी मर्ज है, वो respective country की मर्ज है, अग इस पूरा particle अच्छे से पल देना, मैंने आपको पहले ही बुला है, आपको आगे जाते हैं, तो आपको होल सम पिच्चर देखना है, आपको immediately उसका decision नहीं लेना है, therefore, यहाँ पर क्या बोला गया है, यहाँ पर inclusive list दिया गया है, चलो कर पहरा 1 में आते हो, 2 में आते हैं, त definition of PE in article 4, in para 4, sorry, अच्छा परा 3 क्या बोलता है, इसको लोग ने नाम दिया है, construction PE का, left hand side पे क्या word है, building side, construction, installation, project, right hand side पे कुछ extra words है, assembly और supervisory करके भी words है, left hand side पे, अगर यह सारी activity, construction, instruction के activity, building side के activity, installation के activity, अगर 6 मेने, 12 मेने से जादा अकर चल गई इंडिया में, तो वो मनना जाएगा कि आपको इंडिया में construction PE, आपको इंडिया में tax परना पड़ेगा, और right hand side पे 6 मेने से जादा चल गया, और stricter time limit है, तो इंडिया में PE establish हो जाएगा, आपको इंडिया में tax देना पड़ेगा, plus right hand side पे एक और concept है, service PE का concept, जो OECD model convention में नहीं है, कि बार की कोई entity जो इंडिया में किसी को कुछ service देने आईए, consultancy service देने आईए, कुछ से आईए, या अपने employee के through, और उसके employees या खुद, 183 days से जादा इंडिया में रह जाते है, तो इसको इंडिया में क्या माना जाएगा, permanent establishment हो गया, और उसको इंडिया में tax देना पड़ेगा, so 183 days एक PE में क्या करनी आएगा, सबसे बिल है, OECD UN model पहले point में अलग हो जाता है, left hand side पे लिखा है, क्या लिखा है, अगर आप इंडिया में से storage करते हो, सिर्फ display करते हो, और सिर्फ delivery भी करते हो, तो OECD में PE नहीं माना जाएगा, लेकिन UN में सिर्फ storage करते हो, सिर्फ display करते हो, त point number C, point number C, अगर आप इंडिया में आते हो, क्या करने के लिख, सिर्फ processing के लिख, processing करें निकल गए, PE नहीं माना जाएगा, point number D क्या बोलता है, आप इंडिया में आते हो, सिर्फ goods purchase करने के लिख, या आप इंडिया में आते हो, सिर्फ information collect करने के लिख, PE नहीं माना जाएगा पॉइन नमर फाई क्या बोगता है अगर आप इंडिया में आते हो कोई भी एनि अधर activity के लिए any other activity मतलब any other auxiliary activity और preparatory activity करने के लिए इंडिया में आते हो auxiliary मतलब क्या supportive preparatory मत्या जो business शुरूने के पहले करते हो वो activity करने के लिए इंडिया में आते हो इसमें फिलिप बेकर का व्यू लिए गया उन्होंने बोला तीन चीज देखना पड़ेगा Stability, Dependence and Productivity अगर ये तीन चीज है तो उसका P है तो court ने देखा ये तीन चीज दिखा उनको Stability दिखी, Productivity दिखी, Independence दिखा Dependency दिखा, sorry इस सब्टेस उनको दिखे, court ने बोल दिखे, इनका इंडिया में P establish है, फिर भले वो एक दिन के लिए आए, तीन दिन के लिए या एक गंटे के लिए उससे बड़क नहीं पड़ता है, कितने duration के लिए आते हैं उससे बड़क नहीं पड़ता है उसका इंडिया में P establish हो जाएगा similarly यहाँ पर आगे project office के बारे में कुछ बात क्या है अगर project office है कि auxiliary activity की तरह काम करता है तो वो P नहीं है, अगर main activity की तरह काम करता है तो P है, उसके बाद license office के बारे में बोला है there is divergence view, बहुत view में divergence है जैसे, license office को अपनी हद पता होनी चाहिए अगर license office वो activities कर रहा है जो RBI ने उसको बोला है, अगर वो ही कर रहा है तो वो license office है, वो P नहीं है, उसको इंडिया में tax नहीं लग सकता है लेकिन अगर वो अपनी हद पार करता है अगर इंडिया में आपसे advertisement और promotion के लिए आते हो, याद करो तो यह चीज इंडिया में permanent establishment नहीं माना जाएगा अगर यह पांच exceptions जो देखे आपने, A, B, C, D, E अगर आप यह combination में भी करते हो ना, किसमें? combination, तो भी चलेगा, तो भी आपका PA established भी होगा लेकिन combination करने के बाद भी, आपकी जो activity है न, वो कैसी लगनी चाहिए? auxiliary और preparatory, main नी लगनी चाहिए, I hope you remember that you can do in a combination, you can do 3-4 things तो अब assess ही क्या करने लगा? बाहर एक entity है, वो उसकी चार और subsidy खोडने लगा, और हर एक subsidy को क्या बोलने लगा? आप एक एक करके क्या करो? इंडिया में अलग-अलग activity आप करो एक entity normal business करेगा और दूसरी entity उसको support देगी तो ऐसे cases में क्या हो रहा है? आप अपनी जुडिय भी activity को तोड रहे हो यू आर fragmenting a cohesive activity, तो इस चीज़ को overcome करने के लिए government ने क्या लाया? government नहीं बोलूँगा, OECD ने क्या लाया? क्या लाया? anti-fragmentation rule in point number 4.1 if you can remember that लेकिन anti-fragmentation rule के भी अपनी condition है, इसमें क्या हो जाएगा? इसमें सारी entity जोड जाएगी, सारी activity जोड जाएगी, लेकिन जो activity जोड रही है, that should complement the original activity if you remember, वो bank है, bank को complement कौन कर रहा तो उस example में, वो application processing office, I hope you remember that, तो ये जो complementary activity है, वो भी तुमारे main activity को complement करना चाहिए, तब आप जोड़ो, और फिर उसको analyze करो, क्या ये permanent establishment बन सकता है क्य अब इसमें आपको multiple paragraph देखना पड़ेगा, बार में जाए para 1 and 2, ठीके, लेकिन para 4 आपको दिमाग में रखना पड़ेगा, exception में निया है अचाहिए agent, अरे yes or no, लेकिन para 4.1 में आगया तो उसको फसा दिए, और आगे का para भी देखना पड़ेगा, क्योंकि dependent agent होना भी जरूर अरे yes or no, कौन सा agent इंडिया में taxable है, मैं तीनों को concept को mix करके एक साथ बोलता हूँ, इंडिया में कब team to accrue or arise हो जाएगा, इंडिया में कब permanent establishment हो जाएगा, इंडिया में कब agency B का concept attract हो जाएगा और tax लगेगा, जब एक non resident, इंडिया में एक agent बिठाता है, जो इसके बिहाफ पर इंडिया में contract करता है, who has authority to conclude contract and who habitually enters into a contract, and now you check whether he is dependent or not, dependent भी होना ज़रूरी है, वो agent उस पर इंडिया में contract करना भी ज़रूरी है, और फिर para 4 वाली activities में include नहीं होना चाहिए, क्योंकि वाँ include हो जाएगा, तो फिर वो exclusions में आ जाएगा, I hope you are clear यार, तो सबसे पहले आप चेक करो, agent dependent है क्या, अगर dependent है तो फिर आओ para 5 में आओ और चेक करो, क्या वो contract करने के लिए authority है क्या, authority भी है, फिर चेक करो वो ऐसी activity तो नहीं कर रहा है, जो exclusions में आता है, अगर वो आता है तो फिर भी बच जाएगा हो, यह सारी चीज़ा है as a whole आप maximum insurance premium दूसरी country से आता है, या risk दूसरी country में sure insured है, तो यह माना जाएगा उस country का दूसरी country में क्या है, permanent establishment है और उसको क्या करना पड़ेगा, उस पे tax बरना पड़ेगा, बट बेटा यह नहीं बुलना है, बहुत जबरदस concept है, पहले आप क्या identify करोगे, agents का dependency, क्या वो dependent है, तो आगे बड़ा, अगर independent है तो matter close करो, PAO ही नहीं सकता है, dependent है तो क्या dependent agent by default PA बन जाएंगे, उनके लिए भी test check करना पड़ेगा, पिछले paragraph का, paraphy का, कि भाई अब वो authority है क्या conclude करने की contract, वो भी तो check करना सरूर है, और UN model में एक और बनता भी agent बन जाएगा, कि वो कुछ contract one track नहीं करता है, वो सिर्फ delivery भी करता है ना अगर याद करो, तो UN model में के extra point है, सिर्फ delivery भी करता है, तो वो भी permanent establishment माना जाएगा, जो OECD के अंदर नहीं है, OECD के अंदर क्यों नहीं है, क्योंकि मैं आपको logic बताया था और आपने ही बताया था, OECD में सिर्फ delivery करने को हम permanent establishment मानता ही नहीं है, वो exclusion में आजाता है, OECD UN के अंदर वो exclusion में नहीं हाता है, UN के अंदर वो permanent establishment माना जाता है, then comes the next paragraph, just one or two more paragraph I would like to address and then I will end this session over here, para 7 क्या बलता है, कि just because a foreign company has a subsidiary in India or an Indian company has a subsidiary in foreign country, it does not mean that both of them have got a P in another country, just because apple has a subsidiary in India, it does not mean apple has a permanent establishment in India, permanent establishment का rule has to be determined by the preceding paragraphs, either by para 1 or para 2, by meaning or by inclusive list, either by construction P or service P, और either by dependent agent P, यह concept से ही आप permanent establishment का concept करोगे, बाकी और कोई तरीके से नहीं कर सकते हो, last but not least, यहाँ पर दिया गया, closely related enterprise का मतलब क्या होता है, एक entity अगर दूसरे entity में 50 तक क्या सी जाधा hold करती है, वो closely related enterprise है, और यह क्यों काम आने वाला है, यह आपको anti-fragmentation rule में, point number 4.1 में काम आने वाला है, ठीक है, so this is what this article is all about, ठीक है, बहुत जबर्दस अर्टिकल है और यह सबसे important article है, out of all the articles in this particular chapter, so let us take the discussion of revision ahead with the next article, that is income based articles, now business profit, business profit कहां tax होगा, OECD के हिसाफ से बोलता है, resident country में business profit tax होगा, ULB बोलता है, resident country में tax होगा, लेकिन अगर आपका source country में permanent establishment है, तो फिर source country में भी tax हो सकता है, और फिर कित प्लस OECD को छोड़ो, UN के अंदर आओ, UN का अधा important है, UN के अंदर एक concept उसका नाम है, बहुत important concept, force of attraction, उसमें क्या होता है, एक बार अगर किसी non-resident का source country में एक P.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E. पेचेगा तो भी tax लगए है, ठीके, अच्छा कितना profit इंडिया में tax लगए है, वो लिखा गया है, पारा टू के अंदर, पारा टू के अंदर क्या बोला गया, left-hand side, right-hand side के अंदर कुछ differences है, but more or less same है, wordings में कुछ differences है, मैं क्या differences है, वो भी बोलता हूँ, क्या similarity है, वो भ अगर वो separate entity है और अगर वो अपने HO से नहीं, किसी third party से समान करीदता तो बेचता, तो वो समान कितने में खरीदता, कितने में बेचता, तो वो कितना profit लिखाता, उस हिसाफ से, separate and distinct identity समझ कि अगर वो entity अपने आपको समझे, तो वो कितना profit कमाता, उस हिसाफ से जितना profit कमात क्या asset है क्या risk है वो भी देखो जितना ज्यादा functions जितने ज्यादा asset जितनी ज्यादा risk उस हिसाब से इंडिया मस को आप क्या कर दो उस हिसाब से इंडिया मस को आप attribute कर दो क्या profits ठीक है right hand side पे एक और point बोला गया है कि आपको जब profits attribution करोगे तो आपको subject to para 3 देखना है तो para 3 दी एक बार देखना जरूरी है left hand side पे para 3 है नहीं तो देखोगे क्या तो जब right hand side पे para 3 के अंदर क्या लिखा गया है let us see that what is written in para 3 on right hand side para 3 के अंदर यहाँ पर right hand side पे बहुत सारे UN model के अंदर बोला गया है कि कौन-कौन से खर्चों का deduction मिलेगा कौन-कौन से खर्चों का deduction नहीं मिलेगा तो para 3 के अंदर UN model में बोला है कि अगर कोई इंडिया का P.E. अपने अपने हो को कुछ payment करता है तो उसका deduction उसको नहीं मिलेगा अगर किसी और branch को कुछ payment करता है interest, banking industry का branch है, वो अपने H.O. को अगर कुछ interest का payment करता है, क्योंकि H.O. ने उसको loan दिया है, तो उस loan का उसको क्या मिल जाएगा? deduction मिल जाएगा, ठीक है? clear है? बोलिए? आगे बढ़ रहा हूँ है, ठीक है? तो ये पुरा भाषन यहाँ पर दिया गए आपको in short मैंने आपको दो शब्दों में बता दिया, क्या deduction मिलेगा, क्या नहीं मिलेगा? H.O. को payment किया branch को payment किया, deduction नहीं मिलना आला है, लेकिन अगर reimbursement किया deduction मिलेगा? लेकिन अगर वो ही branch, अगर banking branch है, अपने H.O. को loan का interest देती है, तो उसका deduction मिल जाएगा. अब जिस चीज का आपको deduction मिल रहा है, वो वो चीज सामने वाले के हाथ में income भी होगी. जिस चीज का deduction आपको नहीं मिल रहा है, वो सामने वाले के हाथ में income भी नहीं मानी जाएगी. ठीके, टीके, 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 अस सिंपल as that. Next, प्यारा त्री सिर्फ OECD में UN के अंदर नहीं है. यहाँ पर क्या है? यहाँ पर difference in opinion है. अगर difference in opinion of two nations, उसके वज़े सा अगर double taxation होता है, तो अनों देशों को एक दूसरे से बात करना पड़ेगा, mutual agreement procedure. मिसाल के तौर पर, बहार एक entity है, उसने इंडिया में branch खोला, उसने इंडिया की entity को कुछ समान बेचा, तो अब उसको वहाँ पर वो sales दिखाना पड़ेगा, इंडिया में उसको purchase अब इंडियान गवर्मेंट 90 रुपीज का purchase accept करती है, लेकिन बहार की गवर्मेंट 90 रुपीज का sales accept नहीं करती है, वो बोलती है 110 रुपीज का sale है, तो अब क्या होगा, 20 रुपीज का double taxation किस तरीके से, क्योंकि 120 रुपीज, 110 रुपीज उसको वहाँ sale दिखाना पड़ेगा, वो 110 रुपीज टाक्स लेगा, और यहाँ पर इंडिया में वो deduction 90 पर लेगा, तो double taxation होजाएगा 20 रुपीज पे, इस double taxation को दोनों देश, एक दूसरे के साथ बैठ कर क्या करना चाहिए, रिजॉल करना चाहिए, उसके बारे में बोला गया, इस particular article के अंदर, ठीके, next, अगर रिजॉल नहीं होता है, तो फिर बार में mutual agreement procedure करो, कुछ भी करो, उसको रिजॉल करनी ही कोशिश करो, next, पैरा फोर क्या होता है, कि आप इतनी सब मगजमारी करने में बहुत समय बर्बाद होगा, तो यह लोग बोलते है, अपने customer traditions के इसाफ से, जो सालों से चल रहा है, तो उसमें क्या करो, सालों से चल रहा है, उस हिसाफ से आप profits को attribute कर दो, हाँ, लेकिन उसके भी कुछ कंडिशन से, profits attribute करने के बाद, ऐसा नहीं लगना चाहिए, कि कुछ बहुत अजीब result आ रहा है, कि इतना profit attribute कर दिया, एक particular branch को कि उतना तो उसने कभी जिन्दगी में कमाया नहीं, उतना एक साल में attribute कर दिया, ऐसा अजीब result आएगा, तो फिर यह rule मत follow करो, similarly यह rule अगर follow करना है, तो दोनों देश की tax authorities को accept करना पड़ेगा, यह rule प्लस चेंज करते रहोंगे, तो फिर कोई मतलब नहीं बनता है, तो फिर उसकी income उसी article के हिसाब से tax होगी, इस article के हिसाब से tax होगी, ठीक है, next article interest, interest कहा tax होगा, सब से पहले, interest may be taxed in the resident state, may be का मतलब क्या होता है, source में भी हो सकता है, हो सकता है, और paid का मतलब क्या होता है, पेड का मतलब actual payment ज़रूर नहीं है, अगर set off भी करते हो, तो भी चलेगा, तो para 1 क्या बोलता है, article 11 का, कि rule, यह interest कहाँ tax होगा, resident country में, अब para 2 क्या बोलता है, para 2 बोलता है, source country में भी हो सकता है, OECD बोलता है, source country में भी हो सकता है, अगर आप tax 10% से ज़्यादा नहीं charge करो तो, अगर 10% तक tax charge करते हो, तो source country में भी tax कर सकते हो, right hand side पर क्या बोलता है, source country में भी tax हो सकता है, और दोनों देश decide करेंगे, कि वो maximum tax rate क्या होगा, यहां पर कोई percentage नहीं दिया गया है, ठीक है, para 3 क्या बोलता है, interest का definition, interest का definition में क्या है, सारे किसम के debt आजाएंगे, debt of every kind, whether it is mortgage whether it is not mortgage, whether there is its kind of Islamic banking which I have told you in the class, whether it is in the form of debentures, bonds, etc, लेकिन एक चीज़ बोला है कि penalty को interest के अंदर मत लेना, अगर OECD का recommendation, अगर लेना चाते हो, तो फिर आप ले सकते हो, country is free to do that, but OECD का recommendation के साब से penalty should not be considered as interest, ठीक है, plus interest में वो सारी चीज़े नहीं आईगी, जो traditional interest नहीं माना जा ठीक है, interest swaps will not be covered over here, because उसके पीछे कोई dead नहीं है, non-traditional financial instruments are not covered here, only traditional financial instruments like loan, debentures, bonds, debt, etc, यही सारी चीज़े यहाँ पर covered है, next, अगर कोई foreign entity का, इंडिया में कोई P.E. है, और उस P.E. के तुरु वो किसी को loan देता है, और उससे interest कमाता है, तो फिर वो interest यहाँ tax नहीं होगा, आर्टिकल 7 में business profit कितरा tax होगा, similarly right hand side पर तो force of attraction का भी concept है, अगर city bank का इंडिया में branch है, और वो branch से loan देता है, interest कमाता है, वो तो tax होगा ही, अब अगर कोई directly बाहर से city bank का bank, अगर इंडिया में किसी को loan देता है, तो वो भी force of attraction में इंडिया में क्या हो जाएगा, chargeable to tax हो तो जैसे goods के लिए force of attraction का concept है, वैसे यहाँ पर services और loan के लिए भी force of attraction का concept है, next is, कि कभ ये माना जाएगा, कि interest has arised in a country, सबसे पहले, अगर pair किसी देश का resident है, तो ये माना जाएगा, interest is arised in that country, अगर मैं इंडिया का resident हो और मैं किसी को interest पे कर रहा हूँ, तो ये माना कि वो interest इंडिया में arise हुआ है, और उसका इंडिया में tax लग सकता है, source basis पर तारा 2K साब से, और दूसरा, अगर मैं इंडिया का resident नहीं भी हूँ, तो भी इंडिया में arise हो सकता है, UK के बंदे ने US के बंदे को लोन दिया, US के बंदे ने वो लोन इंडिया के किसी PE के लिए यूज किया, और इंडिया के उस ब्रांच के लिए यूज करने के बाद, वो इंडिया का ब्रांच उसका deduction भी claim करता है, तो यह माना जाएगा, वो interest भले एक non-resident, डूसरे non-resident को pay कर रहा है, लेकिन क्योंकि वो पैसा इंडिया में use हो रहा है, और वो इंडिया का PE के अंदर establish हो रहा है, इंडिया का PE उसका deduction claim करना है, तो वो इंडिया में taxable हो जाएगा, ठीक है, next is last but not least, अगर pair और PE के बीच में कोई special relationship है, like holding subsidiary, like parents, like husband, wife, etc, brother, sister, ऐसा कोई relationship है, pair और PE के बीच में, तो pair को deduction कितना मिलेगा, जितना भी arm's length price का interest दे रहा है, उतने interest पे उसको article 11 का benefit म लेगा, concessional tax rate, जो excess payment कर रहा है, more than arm's length price, उसको पर उसको कोई benefit नहीं मिनने वाला है, ये लिखा गया है, pair 6 के अंदर, ठीक है, next article 12 royalty, royalty क्या बोलता है, left hand side पे royalty बोलता है, कि royalty हमेशा OECD के अंदर, OECD के अंदर हमेशा resident country में ही tax होगा, right hand side पे royalty OECD के साब, UN के साब से resident country मे भी tax हो सकता है, तो right hand side अभी दोनों बाते करता है, may भी बोलता है, तो मतलब source country में भी हो सकता है, तो क्या left hand side पे source का option आ सकता है, सब वाली नहीं उठा है, क्योंकि वहाँ पे तो share बोलके खतम कर दिया है, right hand side पे source का option आ सकता है, क्या option है, वही same option है, जो पिछले article के अंद तो मैं उस पे ज़्यादा बात नहीं करूँगा, पैरा 3 के अंदर आपको definition मिल जाएंगे, royalty के definition में कुछ minor differences है, left hand side, right hand side, जैसे right hand side पे films को डाला है, tapes, broadcasting, etc, फिर right to use industrial or commercial or scientific equipment डाला है, यह कुछ extra points right hand side पे, जो left hand side आपको नहीं दिखेंगे, तो right hand side का definition is more exhaustive as compared to the left hand side definition, उसके article 7 में tax होगा, और ना कि article 12 में, similarly force of attraction concept यहाँ पर भी applicable हो जाएगा, तो इसमें time based करके मतलब नहीं है, similarly यहाँ पर भी same copy paste provision डाला है, कि कब royalty इंडिया में team 2 अकुरू अरज होगा, same to same है, यह exact copy paste है, यहाँ पर यह point आए नहीं सकता है, क्योंकि यहाँ पर OECD के साब से, royalty is always taxable in resident country, so the question of taxing in source country does not arise only, ठीक है, यह paragraph यह paragraph दोनों अग्दम copy paste है, इसमें स्याधा समय बरबाद नहीं करना चाहता हूँ, मैं आ रहा हो article 12 के अंदर, article 12 के किस पर है, FTS के उपर, now this article is very recently introduced in financing, sorry, financing बुलना गलत है, in 2017, updation of UN model convention, this article is not there in OECD, अब यहाँ पर यह article कहा tax होगा, यह income कहा tax होगी, FTS would be taxed by default under para 1, under the resident country, resident country, आप जिस देश के भी resident हो, वहाँ tax होगा, क्या source country में भी tax हो सकता है, हो सकता है, फिर से वही कहानी, अगर, अगर source country एक particular rate तक tax लगाता है, 10%, 15%, जो दोनों देश आपस में decide करेंगे, वो मैं आपको UK की treaty पढ़के बताया था, कि बहुत important है हमारे लिए, interest का definition भी important था, royalty का भी important था, लेकिन FTS का सबसे ज़्यादा important है, FTS में क्या आएगा, कोई भी consideration जो आप किसी service के लिए देते हो, जो managerial है, technical है, consultancy है, यह managerial technical consultancy क्या होता है, बहुत overlapping concept है, managerial consultancy भी हो सकता है, technical भी consultancy हो सकता है, managerial मतलब आप किसी को management स related कुछ service दे रहे हो, technical मतलब आपको कोई broad knowledge एक किसी area का, किसी profession का, doctor हो, lawyer हो, या chartered accountant हो, वो technicality होगी, consultancy service एक general term है, जो overlapping concept है, हाँ, तो यह सारी, यह तीनो वर्ड याद रखना, managerial technical consultancy, यह तीनो चीज़ यहाँ पर covered है, हाँ, लेकिन कुछ चीज़ यहाँ पर नहीं covered है, इंदे के जो लगर अपने परतन लिए उसके लिए कोई payment कर रहा है, तो वो भी FTS के definition में covered नहीं है, बाकि इन तीनों का मतलब overlapping है, वो जो यहाँ पर लिखा गया है, next para, यह para exactly same है, जो अपने पिछले article में पढ़ा था, कि कभ यह माना जाएगा, FTS has horizon in a country, has approved in a country, pair उस इंदिया को charge कर रहा हो, इंदिया में deduction claim कर रहा है, तो वो income इंदिया में अक्रू हो जाएगी, अब यहाँ पर एक extra article है, जो पिछले दो पार के, पिछले पार के, पिछले पार के, पिछले पार के, पिछले पार के नहीं था, वो extra paragraph क्या है, कि अगर FTS, जो आप services ले रहे ह और utilize बाहर के permanent establishment में कर रहे हो, तो वो इंडिया में अक्रू नहीं हो सकता है, उसके पार para 6 वो same है, वो कुछ भी खास नहीं हो, अपना personal relationship वाला point है, यह exactly copy paste है, यह वाला, sorry, para 7, special relationship वाला point, जो पिछले दो article के अंदर भी था, तो इस तरीके से तुमारा article 12, 12a और 11 खतब होत है, now article 13 पे आते है, capital gains, capital gains को इन्होंने categorize किया based on the category of assets, सबसे पहले इन्होंने कौन सा category of assets आता है, immobile property, immobile property का capital gains कहां लगेगा, जहां पर property situated है, जिस देश में भी property situated है, वहाँ tax लग जाएगा, अब immobile property, क्या source resident country में भी लग सकता है, लग सकता है, maybe was used है, तो resident में भी लग स सकता है, source में भी लग सकता है, तो जो भी tax source में भरोगे, resident country आपको क्या देदेगी, उसका credit देदेगी, article 23 के हिसाफ से, ठीक है, now, immobile property का मतलब क्या है, सबसे पहले इन्होंने बुला है, अगर domestic law में immobile property defined है, तो उससे हिसाफ से जाओ, अगर नहीं defined है, तो फिर आप आज six के अंदर आपको उसका definition मिलेगा, ठीक है, जो आपके syllabus में ही है, तो इन्होंने बुड़ा immobile property में बहुत सारी चीज़ आती है, एक तो immobile property में सबसे बड़ा immobile property land है, land के बाद उसके बाद उसका accessory to land, accessory to land क्या बिल्डिंग है, फिर livestock है, अगरिकल से related चीज़े भी immobile property है, उसके बाद में mines भी immobile property है, लेकिन ships, boats, aircraft को हम immobile property नहीं मानते है, यह सारी चीज़े यहां पर दी गई है, उसके बाद यहां पर इन्होंने बात किया है, कि ट्रांसफर में क्या क्या आएगा, ट्रांसफर में सेल आएगा, exchange आएगा, compulsory acquisition आएगा, inheritance आएगा, यह सारी चीज लखा गया है, कि अगर कोई non-resident है, उसका इंडिया में P.E. है, और अगर वो P.E. से कोई mobile property बेचता है, तो वो इसी देश में tax होगा, जहां पर उसका P.E. है, जा तो पूरा का पूरा P.E. बेच देता है, पूरा का पूरा P.E. मतलब पूरा का पूरा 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 पूर 14 independent personal services, not that. इसलिए right hand side पे they will be using fixed base and permanent establishment both, left hand side पे they will be using only fixed base, ठीक है, उसके बाद यहां पर बात किया गए, कि ships, aircraft, यह सब का tax कहां लगेगा, यह सब का tax महां लगेगा, जिस देश के आप resident हो, resident country में आपको tax लगेगा, आपको ज़्यादा सोचने की जरुवत नहीं है, दुनिय हमें किदर भी जाके बेचो, ship, aircraft, यह सब कुछ, आपको tax तो resident country में ही लगने वाला है, उसके बाद यहां पर boda phone case law के बारे में बात किया है, कि अगर एक country है, वो दूसरे company के shares बेचती है, तो if that derive its value more than 50% from another country, then it is deemed to accrualize in that other country, ठीक है, तो यहां पर सिट फरक्या income tax law के in article 13 para 5, ठीक है, तो यहां पर दोनों देश मिलकर एक percentage decide करेंगे, ठीक है, वो कितना percentage है, 50% से कम, last but not least, अगर कोई भी capital asset, अगर पिछले paragraph में cover नहीं है, para 1, 2, 3, 4, अगर वो यहां नहीं cover है, तो वो para 5 में cover हो जाएगा, और para 5 में क्या बोला है, para 5 और 6, जो भी बोलना है, UN में para 6, वो बोला है, बहुत simple words में, अगर और कोई भी asset है, like bonds है, debentures है, jewelry है, कुछ भी हो सकता है, यहां दूसरी चीज़ है, जो capital asset है, जो chargeable to tax है, वो charge होगा country of residence में, ठीक है, यहां पर देखना है, residence rule applicable है, ठीक है, then comes the independent personal service, again this article is only there in UN model convention, और यह किसके लाया है, कुछ professions के बिला है, कौन सी professional services यहां पर covered है, जैसे आप देख सकते हो, independent scientific, literary, artistic, education, teaching activities as well as independent activities of physicians, law or engineers, artists, dentists and accountant, surgeons भी आ सकते हैं, practical life में, surgeons, doctors, doctors, सब डाला जा सकता है, बढ़ यहां पर model convention में नहीं, अब इनकी income कैसे tax होगी इंडिया में, by default इनकी income, इनकी resident country में ही tax होगी, जिस देश के भ अगर उनका source country में fixed base है, fixed base मतले एक fixed जगे जहां पर वो काम करते हैं, फिर कितने दिन के लिए भी आते हैं उससे बरग में बढ़ता है, एक दिन के लिए आता है और fixed base है, तो इंडिया में tax लग सकता है, या अगर fixed base नहीं है, और इंडिया में वो लोग आते है, 183 days से ज़ तो भी इंडिया में आपको tax लग जाएगा, यहां पर अब कौन कौन नहीं covered है, क्या यह article OECD में, OECD में यह article 2000 में delete हो गया था, तो अब OECD अपना matter कैसे resolve करेगा, article 14 तो है नहीं, article 7 से resolve करेगा, business profit के अंदर इनको खीच के लेके जाना पड़ेगा, अब यहां पर कौन यह article 15, और कौन नहीं covered है, सर, यहां पर businesses नहीं covered है, business के लिए separate article है, article 7, और यहां पर sportsmen और ethneets नहीं covered है, उनके लिए separate article है, article 17, वो आगे जाकर आपने वो syllabus में है भी नहीं, in fact आपके, sportsmen और ethneets वाल article, तो यहां पर क्या covered है, यहां पर सिर्फ professional services covered है, जो industrial related services है, वो article 7 में already covered है, सर, यहां पर क्या individuals ही covered है, या partnership firm भी आ सकते है, कुछ देशों के DTAA के साथ, यहां पर partnership firms भी cover किये जा सकते है, जैसे Australia, UK, USA, etc, इंदेशों के साथ, partnership firm ने भी इस particular article के अंदर अपनी जगा बना लिए, ठीके, next is article 21, article 21 talks about other incomes, अगर इसके बीच के सारे articles, institute ने अपने syllabus म नहीं रखा है, that is 15 से लेकर 20 तक, 21 other income की बात करता है, sir, other income कहां tax होगा, other income by default resident country में tax होगा, लेकिन UN model थोड़ा नर जाता है, और बोलता है, नहीं, नहीं, मैं इसको source country में भी tax कर सकता हूँ, यहां पर check कर सकते है, oh, इस इसके बार में बात नहीं करता है, ठीके, but UN model बोलता जैसे, जैसे business profit कमाता है, तो article 7 में cover होता है, वैसे अगर other income भी कमाता है वो, तो फिर उसकी income India में ही tax होगी, जहां पर उसका P.E. located है, तो जैसे अगर बिजनेस profit कमाता है, तो India में tax होता है, वैसे other income भी अगर वो India के branch से other income कमाना है, तो वो India में tax होगा, ठीके, this is what this article is all about. तो चलिए आगे बरते हैं towards the next article that is article 23 which talks about methods for elimination of double taxation ना यहाँ पर सबसे पहले एक introductory paragraph देख लेते हैं उसके बाद आगे जाके हम लोग एक एक paragraph के अंदर गुसेंगे जैसे अगले page पर यहाँ पर इक पैरा शुरू होते हैं ठीके के अंदर कोई तरीके होने चाहिए to eliminate the double taxation तो there are two methods which are given by OECD and UN model convention जिससे आपके double taxation को eliminate किया जा सकता है because one of the important reason why a country enters into a DT double with another country is to give relief in case of double taxation तो relief किस तरीके से दिया जाएगा दो तरीके से दिया जाएगा पहला यहाँ पर एक exemption method का concept है उस तरीके से दिया जाएगा और exemption method में भी आगे जाकर हम लोग पढ़ेंगे दो किसम के exemption method एक full exemption method एक partial exemption method हम लोग दोनों के बारे में था होई दियार में पढ़ने वाले और दूसरा method है credit method जो worldwide famous है और जाधा तरदेश including India credit method ही follow करते है ठीके now अब यहाँ पर क्यों लाए गया है method आपको double taxation से relief देने के लिए now double taxation भी दो किसम के होते है एक होता है jurisdictional double taxation एक होता है economic double taxation जोनों में फरक किया है jurisdictional double taxation में क्या होता है when same income is getting taxed twice in the same hands in the same hands in the same hands into different country उसको बोलते है jurisdictional double taxation और economic double taxation किसको बोलते है when the same income is getting taxed twice in two different hands दो अलग हातों में tax होती है तो और दो अलग देशों में tax होती है उसको बोलते economic double taxation और जो DTAA है ना जंदरली और article 23A और 23B जो भी हम लोग अभी पढ़ने वाले वो jurisdiction double taxation को eliminate करने की बात करते है वो economic double taxation को eliminate करने की बात नहीं करते है तो article 23A और 23B दोनों के दोनों सिर्फ नहीं देगी, resident country देगी, तो मैं इंडिया का resident उन में बाहर जाकर कुछ कमाता हूँ, फिर इंडिया में आता हूँ, गवर्मन को बोलूगा, तो Indian government मुझे relief देगी, बाहर की government मुझे relief नहीं देगी, तो जो देश के आप resident हो, उस देश के लिए ये article applicable है, जिस देश में आप ज आके कमाते हो, मतलब source country या जिस देश में आपका permanent establishment है, उस countries के लिए ये article relevant नहीं है, ठीके, तो चलो शुडू करते हैं, सबसे पहला method हमारा article 23A, exemption method, exemption method बहुत straightforward है, इसमें क्या होता है, ये बोलता है, टारावन, exemption method, इसमें भी सबसे पहले हम लोग अभी पहले, full exemption method में जा एक लाख रुपया कमाता हूँ, तो और वहाँ पर मैंने 20% tax दिया, तो मैं इंडिया का resident हूँ, UK में जाकर एक लाख रुपया कमाया है, 20% tax दिया, इंडियान क्या बोलती है, अगर हम लोग full exemption method follow करेंगे, तो इंडिया में ये total income के अंदर ये income को considering नहीं करने का, इसको ignore कर देने का, that is full exemption, it is as simple as that, जो भी income आप भार जागर कमाऊँगे, वो उस पर भार अगर tax भर रहे हो, इंडिया में अगर full exemption concept applicable है, तो इंडिया में उस income को total income में considering नहीं करने का, उसको आंग बन करके छोड़ देने का, ठीके, that is full exemption, अब इसमें भी bracket दिया गया, देखो उपर जहां से यहां तक भराकेड है, इसमें बोला है कि full exemption कुछ cases में applicable नहीं होगा, जहां पर एक company दोनों देश की resident बन जाएगी, अगर एक company इंडिया की भी resident बन जाती है, UK की भी resident बन जाती है, याद करो, अगर एक individual इंडिया का भी resident बन जाएगा, UK का भी resident बन जाएगा, तो individual का टाइबरेकर रूल अलग है, और company का टाइबरेकर रूल अलग है, मैंने article 4 में आपको बढ़ा आता, तो एक company अगर इंडिया की भी resident बन जाती है, UK की भी resident बन जाती है, तो फिर उस case में क्या होता है, mutually agreed, दोनों बेश बैट कर, mutual agreement के तुरू उसको decide करते है, और अगर mutual agreement क तो भी अगर उसका decision नहीं होता है, कि वो company इंडिया की resident है, तो याद करो, मैंने आपको बोला था, article 4 में, ऐस case में उस company को किसी किसम का exemption नहीं मिलेगा, यही इस bracket में लिखा गया है, कि अगर यह company यहाँ पर भी tax लग रहा है, वहाँ पर भी tax लग रहा है, तो फिर उसको कि किसम का exemption नहीं मिले वाला है, तो यह है आपका full exemption method, यहाँ पर एक example दिया है, इंडिया में आपने 10 लाग कमाया, बाहर आपने 3 लाग कमाया, बाहर जो 3 लाग कमाया, वो इंडिया में लेने काई नहीं ठीक है, वो लोई मत डारेकल लिए आप 10 लाग पर tax कमाओ, tax निकालो tax भर दो, it is as simple as that, it is as simple as that, now, full exemption के अंदर भी government recommend करती है, और OECD और UN model दोनो recommend करती है, कि कुछ incomes के लिए आप full exemption मत डालो, कौन सी income के लिए, जो article 10 में आती है, 12 में आती है, 12 में आती है, और left hand side पे सिर्फ article 10 और 11, ठीक है, ऐसा clue सबसे पहले, आप सबसे पहले सुनो ज़रा इस paragraph का मतलब क्या पाराटू का मतलब, पाराटू का simple मतलब पता हो, पाराटू का मतलब है credit method, पाराट भी मोलता है कि आप सारी incomes को full exemption method में मत डाले, आप सारी income को full exemption method में डालोगे तो दिक्कर हो जाएगी, जैसे article 10 वाली income, dividend income, article 11, article 12, article 12, interest, dividend, royalty, FTS, इनको आप full exemption में मत डा इन्डिया की एक company है, वो बहार जाकर कुछ royalty कमार गें, वो और की 10% से जाथा tax नहीं दे रही है, तो उसको full exemption क्यों दे रहे हो, उसको 10% का इंडिया में credit देते हो, और बागी percentage पे उसका tax ले लो, therefore इन्होंने एक hybrid mechanism बता है, बोला है full exemption follow भी करते हो, इसलिए उपर के paragraph में भी लिखा है, subject to para 2 and para 3 लिखता है, exemption method में लिखा है, subject to para 2 and para 3 यहां देख सकते हो, therefore para 2 क्या बोलता है, article 10, 11, 12, 12A, और left hand side पे 12 और 12A क्यों नहीं है, तो left hand side पे 12 और 12A इसलिए नहीं है, क्योंकि left hand side पे 12 क्या है, royalty है, और 12A क्या है, FTS है, royalty is always taxed in resident state, इसलिए left hand side को उसका double taxation taxation होई नहीं सकता है, OECD model convention में याद करो, OECD model convention में royalty हमेशा resident statement tax होती है, तो उसमें double taxation नहीं हो सकता है, similarly OECD model में FTS का article ही नहीं है, सिर्फ UN model में है, तो वहाँ पर भी double taxation होने का सवाल ही नहीं होटता है, इसलिए left hand side के सिर्फ article 10 और 11 का reference है, लेकिन right hand side पे 10, 11, 12 और 12A चार नहीं की ज़र्वत नहीं, credit method में कैसा होता है, सब को से इंडिया का कोई resident है, बहार जाकर एक लाख रुपया कमाया, उधर उसने 20% tax दिया, उधर जो भी उसने 20% tax दिया, exemption method के हम लोग क्या करते है, एक लाख रुपय इंडिया में पूरा ignore करते हैं, लेकिन credit method में ऐसा नही करें, उसको बोलेंगे, एक लाख रुपय इंडिया की income में include कर, इंडिया की income में include कर, और पता लगा इंडिया में कितना tax है, इंडिया में tax है 30%, तो 30% tax कितना जाएगा, तीन लाख रुपया, बहार तुने कितना बढ़ा, 20%, 20% मतलब कितना दो लाख रुपया, therefore to differential amount है, इ नहाँ पर OECD और UN model convention ने बोला है, तो बहार अगर आप थर्दी भर के आते हो, और इंडिया में 20%, तो differential amount, या तो carry forward होगा, या तो forfeit हो जाएगा, इंडिया में क्या होता है, सर, इंडिया के लोग इसाब से rule 128, जो FTC का credit देने के बारे में बात करता है, इंडिया के अंदर excess जो पे करते हो आप भार tax as compared to India is forfeited, कुछ देशों में को carry forward भी किया जा सकता है, लेकिन इंडिया उसको forfeit कर देता है, तो credit method इस तरीके से, जिसमें आप भार कितना कमाते हो, उसकी income इंडिया में include करो, फिर इंडिया के tax rate से compare परो, जाधा बढ़ दिया है इंडिया में, तो forfeit, इंडिया में कम भा रहा है, बहार जाधा बर दिया है, तो balance आपको भरना पड़ेगा, ठीक है, it is as simple as that, तो ये चार article के लिए इन्होंने बोला है, कि भाई आप credit method follow करो, क्योंकि आप सामने वाले को relaxation दे रहे हो, थर्ड, पैरा त्री, पैरा त्री क्या बोकता है, प पैरा त्री का method का नाम मैं आपको बताता हूँ, partial exemption या partial integration आप बोल सकते हो, या exemption with progression, अलग-अलग नाम है, partial exemption income simple method है, exemption with progression इनका technical नाम है, तो partial exemption में क्या होगा, कि आप इंडिया में कोई income, आप बाहर जाकर कोई income, आप इंडिया का resident हो, आप बाहर जाकर कोई income कमा रहे हो, suppose म आप इंडिया का resident हो, मैंने बाहर जाकर तीन लाग रुपया कमाया, अब तीन लाग रुपय रुपय बहार tax नख बरा, लेकिन वो तीन लाग रुपय इंडिया में exempt है, तो जो भी इनकम पर अा प्लाई करना, बची इंकम पर अप्लाई करना, तो यहां पर जो भी आप बा एक बार आजाएगा ना वहाँ अपनी अपनी इंकम पर लगाना चालू कर दोगे, जैसे यहाँ पर देखो, इंडिया में तुन्हें 10 लाग कमाया, वहाँ तुन्हें 3 लाग कमाया, 13 लाग रुपय इंकम ले, 2 लाग 10 जार रुपया, 13 लाग पर टैक्स आता है, उसका एफेक एफेक्टिव टैक्स रेट निकालने के लिए सिर्फ हम इसको इंकम में इंक्लूड कर रहें, उस पर टैक्स नहीं लगाना है, सिर्फ एफेक्टिव टैक्स रेट निकालने के लिए उसको इंक्लूड कर रहें और एक बार हो गया, उसके बाद में आप बालेंसिंग इंकम क तो पैराफोर क्या बोलता है पैराफोर बहुत beautiful बात बोलता है पैराफोर बोलता है शुरुवात कैसे करता है बोलता है पैराफोर आपको नहीं मिलेगा मतलब आपको exemption method हम नहीं देंगे कब नहीं देंगे जब सामने वाला देश convention apply करके आपकी income को exam कर देगा, मिसाल के दौर पर, मैंने UK में जाके कोई income कमाई, ठीके, मैंने UK में जाके कोई income कमाई, और सामने वाला देश, उसको convention apply करके, convention apply करके मतलब treaty apply करके, उस income को exam कर देता है, तो सामने वाला अगा treaty apply करके, उसको exam कर देता है, तो India भी उसको exemption नहीं देगा तो हम यहाँ exempt क्यों देगे लेकिन यहाँ बहुत important words है क्याची words है जो मैंने underline किया और red में कि सामने वाला उसको कैसे exempt करना चाहिए convention को apply करके convention को interpret करके उसको exemption देगा तो इंडिया भी उसको para one का benefit नहीं देगी इसका मतलब क्या हुआ इसका मतलब यह हुआ मैंने अगर बाहर जाकर कोई income कमाया एक लाफ रुबे की और सामने वाला convention को apply करके income को exempt नहीं करता है बलकि उनके domestic law में वो income exempt है उनके income tax law के हिसाब से वो income exempt है तो क्या इंडिया उसको para one का benefit दे सकती है दे सकती है क्योंकि law में बहुत clearly लिखा है यहाँ पर कि benefit कब deny किया जाएगा जब सामने वाला देश convention apply करके उसकी income को exempt करता है तो अगर treaty का interpretation करके सामने वाला exempt करता है तो हम उसको exemption नहीं दे सकते लेकिन सामने वाला देश अगर उसके income tax law के हिसाप से उसको exempt करवा देता है तो फिर इंडिया उसको exemption दे कर रहेगा चेक करना यह beautiful line लिखी गई है आपर बहुत beautiful paragraph है यह सब आया नहीं कभी exam में इतना hardcore interpretation है इस एक paragraph में हम लोग ने class में एक लेक्शर बिताया बिताया बहुत सब बिताया आपने class में division videos में शयद में उतना justice नहीं कर पाऊंगा इन सब चीज़ों के साथ but still I am trying my best ठीके now article 23b which talks about credit method credit method पूरा copy paste है किस की तरा 23a की तरा यह देखो यह पूरा का पूरा copy paste है यह देखो पूरा का पूरा copy paste है यह किस की तरा है यह पूरा 1 is similar to para 2 of 23a और यह this is similar to what we have done just now देखो अप थोड़े देर पहरे जोगी है exactly पैसा एक बार देखो लो फिर आगे परेगा copy paste है कोड़ा now let us move towards the next one that is article 24 which talks about non-discrimination कैसे केसाथ discrimination ना करो discrimination करना गलत बात है अब इस पर multiple paragraph जालके रखा है kit करके बहुत बारी की से तुमको सुनना पड़ेगा सबसे पहला पैरा क्या बोलता है अगर बाहर का कोई national है वो इंडिया में आता है तो उसका इंडिया में discrimination मत करो as compared to Indian nationals तो बाहर का कोई national अगर इंडिया में आता है वो क्या लिखा है in same circumstances in particular with respect to residence अब इसका मतलब क्या होता है इसका मतलब समझने के लिए हम लोग यहाँ पर नीचे कुछ examples दिए वो समझने ही कुशिश करते है लेकिन पहले basic paragraph क्या बोलता है basic paragraph क्या बोलता है equality रखो बाहर का national अगर इंडिया में आता है तो उसका इंडिया में taxation same होना चाहिए इंडिया नाशनल के जैसा उसका इंडिया में connected requirements procedures same होने चाहिए इंडिया नाशनल जैसे लेकिन in particular in same circumstances in particular with respect to residence अब इसका मतलब क्या होता है उसके लिए यहाँ पर institute में दो paragraph डाला है ठीके यह पहला paragraph यह दूसरा paragraph पहले पहले पहला paragraph के बारे में बात करते ठीके by default तो बोला गया है आप discrimination ना करो आप equality रखो लेकिन अब बोला गया है कुछ cases में आप discrimination कर सकते हो सबसे पहले सबसे पहले क्या है suppose जान से सुनना example Indian government इंडिया के resident nationals को गोर से सुनना resident और national एक बंदा जो इंडिया की nationality भी रखता है प्लस इंडिया में रहता है देश के साथ रहता है देश में रहता है सिर्फ nationality नहीं है इंडिया के citizenship लिया और Canada में रहता है इंडिया के citizenship लिया और दोगई में रहता है इंडिया का resident भी है ये difficult paragraph है समझना कोई एक बंदा है जिसके मैंने आपको example भी लिखो है एक बंदा है इंडिया का resident भी है और इंडिया का national भी है कि आप housing loan का deduction ले लो दो बच्चों की school fees का deduction ले लो वो क्यों देते हैं क्योंकि वो हमारे देश में रहता है अब अगर UK का बंदा यहाँ पर आकर यह expect करेगा कि हम उसका treatment इसके साथ at power रखे हम नहीं रखने वाले क्यों कि हम उसको इसले benefit देते हैं क्योंकि वो इंडिया का resident है तब UK का national यहाँ पर आकर यह नहीं बोल सकता है मुझे उस resident nationals की तरह benefit दो मुझे भी उस ATC के अंदर benefit दो मुझे भी वो दो बच्चों की school fees का deduction दो मुझे भी वो सारा benefit दो जो उसको दे रहे हो government बोलेगी हम तुझे उतना benefit नहीं देंगे जितना हम इंडिया में रहने वाले national को देते है हाँ लेकिन हम ऊतना benefit देंगे जितना हमारे देश का कोई नाशनल किसी तीसरे देश में रहता है उतना benefit दे सकते है मिसाल के तोर पर तो अगर कोई India का resident है और national भी है तो UK national आके उसका अपने आपको उससे compare नी कर सकता है हाँ लेकिन कोई इंडिया का national है जो किसी तीसरे देश में रहता है हम उतना benefit UK national को दे दे देंगे ये बोलना चाता है paragraph ये beautiful paragraph पर चेक कर रहे इंडिया कोई national है इंडिया का कोई resident हो UK में जाता है ठीक है तो यहां पर इंगियन कॉर्मेंट UK से बोल रही है हमसे कोई non-discrimination की उम्मीद मत लगाना कब पता है हमसे हम discrimination करेंगे कब पता है जब हमारे देश के बंदों के साथ आप discrimination करते हो जब हमारे देश का बंद आपके देश पर आके income कमाता है हमारे देश का नाशनल और रेजिदेंट आपके महाँ पर आकर income कमाता है और आप अपने देश के बंदों से हमारे देश के बंदों को जब compare करते हो तो discrimination करते हो अपने देश के किसी third state के बंदे से कब compare करते हो तो हमको हमारे सार discrimination करते हो तो हमसे कोई भी non-discrimination की उम्मीद मत लगाना जहां अगले paragraph में क्या बोला गया है अगले paragraph में यह बोला गया है कि suppose इंडिया में कोई trust है कोई institution है कोई NGO है जो लोगों के लिए काम कर रही है इंडिया के अंतर लोगों के लिए काम कर रही है अब बाहार की कोई trust आती है कोई NGO आती है कोई institution आती है वो इंडिया के लोगों के लिए काम नहीं करती है वो यहाँ पर आ रही है पैसा कमाने जा रही है बस पैसा कमारी है निकल रही है, तो हम इन दोनों को parity में नहीं रखेंगे, क्यों नहीं रखेंगे, हम इन दोनों के साथ discrimination करेंगे, क्यों रखेंगे, क्यों discrimination करेंगे, क्यों पहली जो institution है, वो इंडिया के लोगों के लिए काम कर दिये, वो इसका objective है कि इंडिया के लोगों की non-discrimination नहीं मिलेगा, therefore, यहां पर आप parity, यहां पर आप non-discrimination की उमीद मत लगाना, ठीक है, so this is what this first paragraph is all about, और बहुत 11 paragraph है, बहुत सारी बातें आपर बोली गई है, second paragraph, बहुत ही simple paragraph, nothing great as such, first paragraph was based on national, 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 first paragraph में आने के लिए आपको किसी ना किसी देश की nationality होनी चाहिए, अब म stateless person के साथ भी आप discrimination ना करो, यह बोलना चाहता है पारा तो, और कुछ नहीं बोलना चाहता है, check कर लो, बस इतना ही बोलता है, उसलिए पारा 3 की तरफ बढ़ते है, पारा 3 क्या बोलता है, पारा 3 यह बोलता है, क्याकर बाहार की कोई business entity है, वो इंडिया में आखे permanent establishment होलती है, less favorable नहीं होना चाहिए, तो जब बाहर की कोई bank है, वो इंडिया में आखे branch कोलती है, तो उसका comparison, इंडिया की इंडिया बांक, जो है, SBI, IC, ICI, HDFC, इनके comparison में उसका less favorable treatment नहीं होना चाहिए, यह बोलना चाहती है, ठीक है, जब आप compare करोगे, एक इंडिया में, foreign entity का पर यह permanent establishment company है, तो उसको एक company से compare करो, firm है तो firm से compare करो, individual है तो individual से compare करो, plus यह भी बोला गया है, कि वो जो foreign entity है, जिसका इंडिया में PA, उसका regulated है या unregulated है, वो भी देखो, foreign entity जो इंडिया में वो regulated है, जिससे compare कर रहे है, वो unregulated है, for example, foreign entity जो इंडिया में हो किसी RBI के में आती है तो उसको आप compare नहीं कर सकते हो उस case में आप यह नहीं बोल सकते हो कि यहाँ पर कोई discrimination हो रहा है therefore जो foreign entity है इंडिया में जिसका permanent establishment खोला जा रहा है उसका Indian entity से जब compare करोगे तो सबसे पहले similar activity में होना चाहिए same sector में होना चाहिए दूसरा legal structure same होना चाहिए company company firm firm एवपी एवपी LLP LLP individual individual HOF HOF वो legal structure same होना चाहिए plus दोनो regulated है तो दोनो regulated दोनो unregulated है तो दोनो unregulated साथ साथ में यहाँ पर बोला है अगर कोई foreign entity है foreign company है उसका इंडिया में कोई permanent establishment है उसके साथ आप बेदबाव ना करो as compared to other entities in India लेकिन tax rate में आप बेदबाव कर सकते हो यहाँ पर लिखा गया है क्या tax rate में बेदबाव कर सकते हो कर सकते हो इसलिए section 90 के अंदर भी income tax में explanation डाला है that taxation on a foreign company at a rate higher than the domestic company is not considered as less favorable याद करो बेटा tax rate आप differentiate कर सकते हो तो उसके अलावा बाकी चीज़ों में differentiation मत करना tax rate में आप differentiation करोगे तो चलेगा कोई दिक्कत नहीं ठीक है now one last thing over here यहाँ पर जो आखरी paragraph में दिया गया है वो यह है कि अगर यह entity एक individual है तो suppose अगर बाहर का को individual business man है वो इंडिया में आकर permanent establishment कोलता है तो उसको यहाँ पर family responsibility के वापस से benefits मत दो क्यों जैसे वो अपने देश में तो वो benefits लेगा है फिर इंडिया में आकर वापस से family responsibilities के जैसे ATC, ATD यह से family responsibilities वाले benefits तो वहाँ अपने देश में भी लेगा है यहाँ पर भी ले लेगा तो हम उस case में शायद उसको वो benefit ना दे तो ऐसा मत बोलना कि हम उसके साथ क्या कर रहे है, discrimination कर रहे है, less favorable treatment कर रहे है, ठीक है, ऐसा बिल्कुल भी मत करा है, क्योंकि अगर हम उसको भी benefit लेना शुरू कर दे तो वह individual अपने देश में तो benefit ले रहे है, यहाँ पर भी आकर benefit लेना शुरू कर देगा, तो यह कुछ ची resident को pay करोगे ना तो government आग बन करके deduction दे देती है, लेकिन जब तुम non-resident को pay करोगे ना, this paragraph is talking about taking deduction of expense under business and profession, business and profession में deductions की बहुत जरवत है, इसके बगएर आपकी business की बायन बच जाएगी, तो business and profession में आप deduction लेने जाते हो, तो जब आप resident को pay करते हो, तो unrestricted manner में आपको deduction मिलता है, लेकिन जब non-resident को pay करते हो, तो आपको deduction रोका जाता है, या limit किया जाता है, या तो पुरी तरीके से रोक दिया जाएगा, या तो कुछ limit करते हो, percentage पे से जादा deduction आपको नहीं मिलेगा, तो इस particular discrimination को यह रोकने आता है, यह paragraph, यहाँ पर देखना, यह paragraph यही बोलता है, कि जब आप resident को pay कर रहे हैं या non-resident को pay कर रहे हैं, उससे क्या फरक परता है, उसमें discrimination मत रखो आप, बिल्कुल भी मत रखो, लेकिन उसमें भी कुछ points है, जो आपको दिमाग में रखने होगे, पहले, अगर आप thin capitalization rules को ठीक तरीके से apply करते हो, जैसे limitation of interest वाला rule है न, वो thin capitalization tool से आया, 94B, 30% of EBITDA के ओपर जो भी खर्चा है, वो disallow हो जाएगा, तो अगर वो आप परापर से apply करते हो, तो वो आप disallow कर सकते हो, जैकिन उसमें भी बोला गया है, कि आपको resident, non-resident दोनों को cover करना पड़ेगा, अगर आप सिर्फ ऐसे बोलते हैं, non-resident को pay करोगे, तो 94B apply पराइनी होगा, तो आप ऐसा काम नहीं कर सकते हो, that would lead to discrimination, similarly, अगर आप non-resident को pay करने पर, कुछ additional requirement लगाते हो, जैसे आप इंडिया में कैसे हम non-resident को pay करेंगे, तो TDS में बहुत सारे requirements है, form 15CA, 15CBA सब भढ़ो, तो वो सारी चीज़े करने में कोई दिक्कत नहीं है, उसमें ह इसको बिल्कुल भी यह नहीं मानें है, कि हम किसी किसम का discrimination कर रहे है आपके साथ ही के, तो कोई attention लेने वाली बात नहीं है, therefore, यह paragraph का intention क्या है, कि आप resident को और non-resident को pay करते हो, तो deduction सेन तरीके से मिलेगा, दो exception है, पहला exception क्या है, पहला exception यह कि thin capitalization का rule आप apply कर सकते हो, दूस exception क्या है, कि आप non-resident को pay करते समय, additional documentary requirements अगर लगाते हो, तो चलेगा, और resident को pay करते समय, नहीं लगाते हो, तो चल जाएगा, यह discrimination चलेगा, क्योंकि यह हम किस चीज के लिए कर रहे है, हम इस चीज के लिए compliance और verification के लिए कर रहे है, और कुछ नहीं, now, next paragraph, not much important, जो यह बोल कर दिये, मतलब एक non-resident hold कर रहा है, तो just because my shares are held by non-resident, that does not mean that मेरे साथ देश में भेड़बा होगा, मतलब government of India यह नहीं बोल सकती है, या taxation law यह नहीं बोल सकता है, कि तेरे shares तो बाहर वाले hold कर रहे है, देखिए, दूसरी company इसके shares तो इंडिया वाले hold कर रहे है, ऐसा discrimination नहीं चलेगा, तो Indian company अगर जिसके shares बाहर की company hold कर रहे है, और दूसरी Indian company जिसके shares इंडिया के लोग hold कर रहे है, तो इन दोनों company के बीच में discrimination नहीं होना चाहिए, last but not least, para 6 यह बोलता है, कि this article is not only applicable to taxes covered in article 2, article 2 में पता है, taxes covered का list दिया गया, एक कौन कौन से taxes इस convention में cover होंगे, तो करो, और जो नहीं covered है, उसके लिए भी discrimination आपको नहीं करना पड़ेगा, तो चलिए अगले article की तरफ बढ़ते है, that is second last article, that is article 25, which talks about mutual agreement procedure, और ये particular concept बहुँच जगे पर आता है, income tax law में, आपके पूरे international tax paper में एक तो यहाँ पर आ गया है, एक तो यहाँ पर आ गया है, तो आ more chapter में ये concept नहीं दिया गया है, यहाँ पर multiple paragraph है, सबसे पहला paragraph यहाँ पर क्या बोलता है, और उससे लिए पहले एक introduction है, छोटा सा उसके अंदर क्या बोला गया है, कि अगर taxpayer को लगता है, कि भाई उसका treatment, treaty के हिसाप से नहीं हो रहा है, उसको treaty के हिसाप से benefit नहीं मिल रहा ह तो उसके पास option है, कि वो mutual agreement procedure के लिए जा सकता है, ठीके, यहाँ पर जो para 1 और para 2 है, वो एक independent para है, और para 3 एक independent para है, para 1 and 2 एक दूसरे से linked है, para 3 independent para है, ठीके, और para 1 के अंदर क्या होता है, इसमें भी OECD और UN model में थोड़ा सा परके, दोनों में क्या similar है यह पहले वो बता दा ह ठीके, अगर कोई SSC को लगता है, कोई taxpayer को लगता है, कोई person को लगता है, कि उसका treatment, treaty के हिसाब से नहीं हो रहा है, तो वो क्या कर सकता है, वो क्या कर सकता है, तो अब OECD और UN model में थोड़ा सा बदल जाता है, OECD में बोला गया है, उसको अपना case present करना पड़ेगा, किसके UN model में क्या बोला गया है, उसको अपना case present करना पड़ेगा, किसी भी देश के सामने नहीं, जिस देश का वो resident है, उसी देश के सामने या अगर वो nationality बता रहा है, तो जिस देश का national है, उसके सामने जाकर उसको अपना case present करना पड़ेगा, तो how OECD and UN model is different, OECD में आप अपन case किसके भी सामने, अपने देश के सामने भी जाकर present कर सकते हो, सामने वाले देश के सामने भी present कर सकते हो, लेकिन UN model में आपको अपने देश के सामने ही present करना है, जिस देश के आप president हो, जिस देश में आप national हो, ठीक है, साथ साथ में डोनों में आपको case कब तक present करना है, ठीक है इसको competent authority को उसके बाग competent authority अपनी तरफ से पूरी try करेगी और उसको unilaterally पहले solve करेगी और अगर unilaterally solve नहीं कर पाती है तो फिर वो लोग क्या करेंगे वो लोग try करेंगे कि उसको bilaterally solve करें सामने आले देश की competent authority के साथ बात करें तो जैसे आप अपना application उनको दे दो होगे तीन साल के अंदर आपकी देश की या सामने आले देश की competent authority उसको unilaterally solve करेगी और नहीं solve कर पा लिए तो फिर सामने आले देश से बात करके उसको solve करने की कोशिश करेगी यह दिया गया है पार नमबर 2 के अंदर ना पार नमबर 1 और 2 इसलिए मैंने बोला दोनों ए दुसरे से related है पार 1 में आप application देते हो पार 2 में वो unilaterally या bilaterally matter को solve करने की कोशिश करते है पार 3 एक independent पार गाफ है इसमें क्या है इसमें यहाँ पर दो देश की competent authority इंडिया यूके अब इंडिया या यूके दोनों से किसी एक देश को treaty के interpretation में दिक्कत आ रिए application में दिक दिक्कत आ रिए interpretation में दिक्कत आ रिए application में दिक्कत आ रिए definition समझने दिक्कत आ रिए तो ये दोनों देश एक दुसरे से mutual agreement procedure के तुरू बात करके matter solve कर सकते है ठीक है अब इसमें बहुत सारी difficulties solve हो सकती है यहाँ अपर अगली पेश पे कुछ examples दिये गए यह दोनों देश से किसी एक देश का पूरा को पूरा कानून बदल गया तो उसका treaty पे क्या impact हो सकता है वो समझ सकते है दोनों बैट कर या advance pricing agreement जो bilateral और multilateral advance pricing agreement होता है वो हम एक दूसरे के साथ बात करके negotiate करके उसको हम लोग resolve कर सकते है तो बहुत सारी बात है तो पैरा तरी का ultimate objective समझे आप प दोनों देश की competent authority को ही कोई problem है treaty से तरा वन और टू में क्या था? टैक्स प्रेयर को problem थी तरा अफ तरी में किसको दिक्कत है? टैक्स प्रेयर को नहीं competent authority को ही दिक्कत है और बहुत सारी किसम की दिक्कत है जो से मैंने आपको बताया है treaty का setup करना, operations procedure setup करना, term को define करना, दोनो देश एक गुसरे से बात करके वो taxes को भी relief देने की कोशिश करेंगे जो generally DTAA में cover नहीं होती है, मैंने आपको article 23 में बुड़ा था, DTAA में relief, exemption, credit, government सिर्फ और सिर्फ किसका देती है? सिर्फ और सिर्फ judicial double taxation का, economic double taxation का relief नहीं देती है, तो ये article, article 25 आपको economic double taxation का भी benefit दे सकता है, ये भाशन दिया गया है, यहाँ पर इस particular paragraph के अंदर, now para 4, para 4 में OECD UN model में कुछ फरक है, minor परक है, बहुत ज़्यादा फरक नहीं है, क्या बोलते हैं, कि दोनों देश एक दुसरे के साथ बात कैसे करेंगे, तो यहाँ पर बोला गया है, पहले दोनों में common है, OECD UN दोन directly बात करेंगे, जोनों देश की tax authority directly बात करेंगे, या through a joint commission, एक committee बना देंगे, उसको through बात करेंगे, प्लस कैसे बात करेंगे, यहाँ पर example दिया, facsimile के through बात करेंगे, letter के through बात करेंगे, transmission के through बात करेंगे, telephone के through बात करेंगे, direct meeting और other convenient means, साथ-साथ में यहाँ पर UN model में तो एक और extra step बोल दिया है वो ये है कि UN model में बोला है कि आप ये सब चीज़ों के लिए एक procedure बना लो आप एक कानून बना दो एक rules बना दो regulations बना दो ताकि ये पूरा एक कानून के साब से standardized manner में हर किसी के लिए अपनी के बना ना ब ये जो next para that is para 5 it is related to para 1 and 2 that मैंने तो अपने इसाब से application दे दिया सब दे दिया सारा information दे दिया सब documents दे दिया अब अगर competent authority solve नहीं कर पा दिये तो क्या मैं हाथ पे हाथ रखके बैठे तो अब आप क्या करोगे ज़रा बहुर से सुनना ठीक है अब थोड़ा सा difference है left hand side और right hand side पर सबसे पहले में OECD के बारे में बताता हूँ अगर आपने application दे दिया सब कुछ दे दिया competent authority को para 1 के अंदर और अगर आपका matter दो साल तक solve नहीं होता है दो साल कब से count होएगा 2 years from the date when all the information which is required by the competent authority is given by you competent authority को जो भी information चीएता हो सब कुछ दे दिया उसके 2 साल तक भी आपका matter solve नहीं हो रहा है और right hand side पर आपका matter तीन साल तक solve नहीं हो रहा है कब से 3 साल जब आपने पहला अपना case present किया था ठीक है तो देखो कहां से 2 साल चुरू होता है और कहां से 3 साल चुरू होता है उसमें भी फरक है left hand side पर 2 साल कब से चालू होएगा जब आपने सारा information जो सामने अली authority को देना था वो दे दिया उसके बाद से 2 साल का time चालू होएगा और right hand side में जैसे आपका case present हो जाएगा और आपको information दे दिया जाएगा कि आपका matter arbitration में चला गया तो देखो दोनों OECD और UN model में फरक है left hand side पर matter दो साल तक सौल नी होता है दो साल कहां से count करना है मैंने आपको बता दिया right hand side पर 3 साल तक सौल नी होता है 3 साल तक कहां से count करना है वह भी मैंने आपको बता दिया तो left hand side पर OECD में अगर दो साल तक matter सौल नी होता है तो आपको आपका matter arbitration के पास खुछ से लेके जाना होगा आप खुछ लेके जाओगे लेकिन right hand side पर आपनी लेके जाओगे दोनों इसकी competent authority arbitration में matter लेके जाएगा कि अब आपका matter arbitration में चला गया है अब left hand side और right hand side पर एक common चीज़ है point number 3 जो मैंने mark किया हूँ इसलिए मैं number no down करके रखा हूँ तो point number 1 एक separate point है 2 एक separate point है 3 separate third point क्या होता है आपका matter arbitration में नहीं जाएगा अगर आपका matter already किसी code board already code या किसी administrative authority ने उसको already solve करके रखा है तो आपके डेश में अगर सुपरीम कोट ने ऐसा कोई similar matter already solve करके रखा है तो आपका matter arbitration में नहीं जा सकता है ठीक है दो चौता और आखरी point यहाँ पर दोनों में ये तीसरा point दोनों में same पा चौता point दोनों में अलग है थोड़ा सा अलग है क्या फ़रक है देखा हूँ left hand side right hand side फेले left hand side बोलता हूँ arbitration का order आ गया अब वो binding है किस पर binding है सब पर binding है लेकिन tax payer अगर चाहे तो उससे अलग हो सकता है tax payer पर binding है ठीक है left hand side पर मतलब left hand side पर binding किस पर है competent authority पर tax payer पर binding है ठीक है right hand side पर arbitration का order आ है binding है किस पर tax payer पर binding है authority पर binding है authority भी यहाँ पर 6 मेने के अदर अगर चाहे तो different solution ले सकती है therefore left hand side पर authority पर binding और right hand side पर किसी भी binding है tax payer पर तो binding है और अपनी जो authority उस पर binding है वो भी सेमने के अंदर अपना different solution ले सकते हैं तो यह है आपका article 25 ठीक है तो चलिए अगले article की तरफ बढ़ते हैं that is article 26 which is your last article in your syllabus that is exchange of information now यहाँ पर एक basic सा introductory paragraph पहले वो बोल देता हूँ फिर एक एक paragraph के अंदर गुशते ठीक है सबसे पहले एक basic introductory paragraph यह बोलता है कि अगर किसी भी देश को अपने tax cases को complete करना है तो उसको information चाहिए foreign authorities से information चाहिए तो information कैसे मिलेगी आपको उसके लिए foreign countries के साथ क्या करना पड़ेगा DT double A करना पड़ेगा treaties करना पड़ेगा बिना treaty के आपको information नहीं मिलने वाले ठीके तो यह basic सा introduction है दो line का उससे दो और कुछ नहीं बोला गया हम लोग पहले पारक के अंदर आते OECD और UN model almost same है UN model में के extra paragraph है बागी OECD और UN model में कोई भी फ़रक नहीं UN model में जो extra paragraph है पर में थोए देर बात बोलता हूँ ठीके सबसे पहले मैं इंडिया हूँ आप सामने एक दूसरा देश हो मैं इंडिया की competent authority हूँ आप सामने वाले देश की competent authority हूँ मैं इंडिया हूँ आप UK हूँ for example तो मुझे आपके देश से कुछ information चाहिए तो I will only ask for those information which is forcibly relevant for me government ने बहुद यूज किया है यहाँ पर OECD और UN model convention दोनों ने बहुद यूज किया है forcibly relevant जो information में लिए forcibly relevant है वो information मांगो जबरदस्ती मत मांगो forcibly relevant का मतलब क्या है वो information जो आपको काम आने वाली है आप fishing expedition की point of view से information मत मांगो अभी यह सब technical शब्दों का मतलब क्या होता है fishing expedition का मतलब क्या होता है अभी जब आप कोई मच्छी पकरने जाते हो तो आप जारा डालते हो ना तो यह उम्मीद रहती है ना के होगा मच्छी मिलेगी तो मिलेगी नहीं मिलेगी तो नहीं मिलेगी मिल गई तो अच्छी बात है नहीं मिलेगी तो खाली जाला लेकर चले जाएंगे वो intention से मत मांगो information जब मांग रहे हो तो उसका आपको कुछ use होना चाहिए तो ही मांगो जब अर्दाती मत मांगो तो इसका मतलब होता है Forcibly Relevant Fishing Expedition के intention से मत मांगो कि सामने आले जेश से information मांग लो उसके बाद देखेंगे उसका क्या करना है अरे भाई पहले पता लगाओ कि information का क्या करोगे उसके बाद मांगने जाओ यह नहीं कि पहले information ले लो और फिर बाद में देख लेंगे जब use होगा तब use कर लेंगे नहीं होगा तो information को गच्छर के डब में डाल देंगे यह intention से आप information नहीं मांग सकते हो यह मतलब है forcibly relevant का तो नीचे इन्होंने थोड़ा सा explain किया अब information आपको क्यों चाहिए दो reasons से चाहिए हो सकता है या तो आपको treaty के interpretation के या treaty के application के लिए चाहिए हो सकता है या तो आपको domestic law के enforcement के लिए भी जरुवत पड़ सकती है तो आपको डिशे देश से इन्फरम मेशन के ए तो सामने आण देश को पुरी ताकत लगानी चाहिए, दूसरे देश को वो information देने की, यह ना की कि नाटक करना चाहिए, अभी बाद में देंगे यह information हम नहीं दे सकते, यह नहीं कर सकते, हाँ कुछ restrictions हो सकते, लेकिन वो restrictions को जादा दिल पे मतलो information को promote करो exchange करना, यह intention है इस पटिकलर पारिग्राफ का, ठीके, तुझे सारा भाशन right and side, left and side और right and side दोनों के इंदर दिया गया right and side पे एक extra paragraph है, जो ball में आप नीचे देख सकते हो, कि information क्यों चाहिए, उसका एक reason दिया है right and side पे कि tax avoidance और tax evasion को रोकने के लिए भी हम information मांग सकते हैं, यह specific emphasis डाला UN model ने, जो OECD model के अंदर भी implied है, वो implied है, लेकिन UN model ने specifically उसको mention करने की जरूरत समझी, ठीजे, now next is आपको information का scope क्या होगा, अब कौन सा information मांगोगे सामने वाले देश से, आप सिर एक taxpayer का specific information ने मांगोगे, वो तो मांगोगे, Mr. A का information दो, Mr. B का information दो, Mr. C की कितनी property आपके देश में, वो तो मांगी सकते हो, उसमें तो कोई डिक्कती नहीं है, लेकिन उसके अलावा और भी बहुत सारा information मांग सकते हो, जैसे, आपके देश में कैसे कैसे तरीके से लोग tax avoid करते हैं, जरा सकी scheme बताओं, कैसे कैसे तरीके से लोग tax evade करते, जरा सकी scheme बताओं, कैसे abusive org aggressive tax planning करते族, जरा वो तरीका बताओं उनको, या पूरा-का-पूरा एक sector कैसे काम करता है हमको, वो information दो, ये सारे information भी आप नहीं सकते हो the scope of information which you can ask for from the other country is very wide it is not limited to a taxpayer taxpayer का information तो माँगी सकते हो आप लेकिन एक पुड़ा economy का information भी ले सकते हो पुड़े एक sector का information भी माँग सकते हो पुड़े एक नलायक बंच अपससीस का information भी माँग सकते हो article 1 and 2 में क्या बोलागा है this treaty is applicable only to residents article 2 क्या बोलता है this treaty is applicable to certain taxes यहाँ पर आप information किसका भी माँग सकते हो जो आपके देश का resident है उसका भी माँग सकते हो जो नहीं है उसका भी माँग सकते हो जो taxes treaty में covered है उसका information भी माँग सकते हो बहुत सारी बाते की गई एस paragraph के अंदर गौर से सुनना है कि पॉइंट बहुत बारीगी से एक बार आपको information मिल गया उसके बाद आप क्या करोगे उसके बाद उसको आप बहुत secret रखोगे आप ऐसे ही खुले फिले अपको सबको बोलते नहीं फिर होगे कि यह information है मेरे पास यह information बिलकुल नहीं आपको बहुत secret रखना है आप उसको confidentiality के साथ रखो जब तक आपके उपर सामने वाले को confidence नहीं आएगा कि यह confidentiality maintain करेगा कि नहीं करेगा सामने आपके साथ share नहीं करने वाला information तो आपको confidentiality clause को बहुत ध्यान से दिमाग में रखना होगा ठीके वो आपको उसका पूरा पालन करना पड़ेगा उसको पूरा follow करना पड़ेगा आप ऐसे ही खुले में सबको information share नहीं कर सकते हो सबसे पहले secrecy clause maintain रखना पड़ेगा तो ही सामने अखल आपको information देने वाला है मैं तो कोई उमीदमत ड़ाना एक बार आपको information दे दिया आपको secret रखना है कितना secret रखना है उत्हा最近 सपहतना है जितना अपने domestic कानुन के अंद्धर दूसरे information को रखते हो कम से कम उतना secret रखना है जैसे CS को कौन observe करता है, CAG observe करता है, INSHIRT observe करता है, RBA observe करता है, किसको banking industries को, वो उनकी oversight bodies है, ठीक है, oversight bodies को आप share कर सकते हो, ठीक है, बाकि आप किसी general public के साथ, press conference में, etc. आप information को share नहीं कर सकते हो, तो जो information मिला, सबसे पहले आपको बहुत secret टकना है, जब तक आप secret C का सामने आपके साथ share ही नहीं करने आला है, सामने आला है को लगता है, कि ये तो secret नहीं रखता है information, तो सामने आला information share नहीं करेगा आपके साथ, एक बार, secret जितना secret रखना है, वह भी मैंना आपको बता दिया, उत्तना सीक्रेट रखो, जितना आप अपने domestic lock and the secret रखते हो, उत्तना तो secret रखो, और एक बार जितना information आपको मिल गया, उसके बाद वह information में किसके साथ share करूगा, और क्या purpose के लिए यूज करूगा, वह information किसके साथ share करूगा, मैंने आपको बता दिया, tax authority के साथ share कर सकते हो, appellator authority के साथ, course के साथ, judicial proceeding में, oversight bodies के साथ भी share कर सकते हो, हाँ, अब और वह information क्या purpose के लिए यूज करना है, उसी purpose के लिए यूज करना है, जिस purpose के लिए आपने receive किया था, क्या मैं किसी और purpose के लिए यूज कर सकता हूँ, कर सकते हो, subject to two conditions, पहला condition, अगर आपको information tax के लिए यूज करने के लिए बोला गया है, लेकिन आप किसी और purpose के लिए य यह पहला कंडिशन है दूसरा कंडिशन सामने अरा देश उसको ऑथराइज करना चाहिए अब यही सारी चीज़ है यही सारा भाषन यहां पर बहुत डीटिल में दिया गया एक करके सबसे पहले आपर बोला गया कि सामने अरा इंफॉर्मेशन आपको तब देगा जब आप उ हमारे यहां confidential रहेगा information चिंदा ना करो ठीक है उसके बाद second paragraph में वही बोला गया है कि अगर information किसी और परपस के लिए यूज करना चाहता हो तो कर सकता हूं कि हाँ अगर किसी और परपस के लिए यूज करना चाहते हो तो कर सकते हो subject to some condition उसके बाद third paragraph में बोला गया है क्या information third country के साथ मैं disclose कर सकता हूं और लास्ट में आपर बोला गया oversight bodies के साथ information share कर सकता हूं कर सकते हो लेकिन oversight bodies को भी confidentiality maintain करना पड़ेगा उनको भी सिर्फ उतना information disclose करो जितना उनको जरूरा information मन disclose करो और उनको भी confidentiality maintain करना पड़ेगा कितनी confidentiality जितनी tax administration, court, etc. ये लोग maintain करते हैं उतनी कम से कम उनको भी maintain करन जाएगा तो आपको इसको कैसे use करना है और किस किस के साथ share करना है और किस किस के साथ share नहीं करना है और उसको आपको क्या दूसरे purpose के लिए use कर सकते हो के नहीं कर सकते हो ये सारा भाशन इस para 2 के अंधर दिया गया है तो चलिए पारा 3 की तरफ बढ़ते हैं, पारा 3 क्या बोलता है, देखो जैसे पारा 1 और पारा 2 जो है, आपको information exchange करने के लिए promote कर रहा था, बोलता है निसेसरी information withheld मत करो, promote करो, अगर सामने अला देश मांगता है तो उसको दो, तो वैसे ये पारा आपको भी बोलता है, कमना उठा हो जो आपके कानून के अगेंस है, किसी दूसरे देश को information देने के लिए, जैस सामने वाले देश के कानून के अगेंस है, उसको information देने के लिए, तो कानून के अगेंस आगर information मत दो, second, ऐसा को information मत supply करो, जो आपके कानून में obtainable नहीं है, आप वो information अपने कानू में नहीं मंगवा सकते हो, वो information सामने आले को मत supply करो, या ऐसा को information मत supply करो, जिससे किसी की brand, image, trade, business, goodwill, trade, secret, trade process पे impact पर चाया है, जो आपके कानून में आले के कानून में allowed नहीं है देना, या ऐसा को information मत supply करो, जिससे किसी को economic disadvantage हो जाए, किसी का trade, secret, रिविल हो जाए, किसी का know-how, रिविल हो जाए, ऐसा को information मत supply करना, ठीक है, अब नीचे, इस इधर explanation में क्या भाशन दिया गया है, सबसे पहले यहाँ पर एक भाशन दिया गया है, जो यह बुला गया है, कि इस paragraph को बहुत जदर दिल पर मत लेगा, moral history, यह paragraph आपको बोल रहा है, कि आप information मत supply करो, लेकिन इस particular चीज़ को बहुत जगर दिल पर मत लेना, मतलब अभी भी यह पूरा का पूरा article आपको बोलना चाहरा है, कि information exchange करने को आपको promote करना है, ठीक है, हाँ, कुछ circumstances में यहाँ बोला गया है, कि मना कर रहा है, लेकिन वो circumstance पूरी तरीके से fulfill होंगे, तो ही मना करो, ने तो मत मना करो, और साथ में तारा 4 और तारा 5 भी पढ़ लो, ठीक है, यह पहली चीज़ यहाँ पर बोली गई है, प्लस, यहाँ पर बोला गया है, अब आप जब trading करते हो, तभी बात क्यों नहीं कर लेते हो, जब मैं एक सामने अले देश के साथ trading करता हूँ, तभी बात कर लिया करो ना, कि मैं यह information आपको नहीं दूँगा, आप यह कौन कौन से information मुझे नहीं दे सकते हो, उमको बता दो, पहले ही बात कर लो, ताकि आग बता है, कि भाई, आप कोई भी प्राइवेट पेपर, कोट के authorization के बगएर seize नहीं कर सकते हो, तो नहीं कर सकते हो, वो seize करके आप सामने अले को नहीं दे सकते हो, फिर भले सामने अले का देश बोलता है, कि हमारे देश में तो ऐसा allowed है, तुमारे देश में अलाउड होगा हम हमारे देश में ऐसा लाउट लिए हम नहीं देंगे यह यह बोला गया है आप ठीक है क्यों किया यह सब कुछ ताकि unnecessary conflict नहीं हो ना दो देशों के बीच में दोनों देश information exchange करने के चक्कर में अपने अपने हाँ लेकिन अगर पता चलता है कि यह lawyer और यह चार्ट अकाउंटे नहीं क्लाइन यह यह solicitor नहीं क्लाइन मिलके tax evade कर रहे tax evasion का प्लान कर रहे तो वह information में दे सकता हो कोई दिखकत नहीं उसमें यह दोनों ही चोड़े साले तो फिर information दे सकते कोई दिखकते नेक्स्ट वह information मनत हो जिससे किसी का economic disadvantage हो जाए यह information मनत बता तो कि भाई इसका business model कैसा है यह पुरा information प्लिक को गलत बात हो जाएगी सामने अले के साथ नुकसान हो जाएगा है commercial value है उसकी commercial value को कच्छरे के डबे में मट डाल दो information reveal करके किसी बंदे का trade secret है आप सामने अले को बता दिया यह कैसे burger बनाता है सामने अले को बता दिया अगर सामने अले देश ने आपसे information मांगा तो आप अपनी पुरी ताकत लगा दो they are using the word you have to use the information gathering measure सामने अले ने आपसे information मांगा आपको सारा information gathering measure आपको apply करना है जैसे आपके कानून के अंदर जो जो तरीके to call for information जैसे आप survey करके information मंगवा सकते हो notice based information 1421 133 subsection 6 यह सब information gathering measures आपके देश में सामने अले ने आपको बोला यह information चीए तो आपको पूरी टाकत लगा के वो information सामने अले को देना है ठीक है लेकिर at the same time यहाँ पर यह भी बोला गया है फिर बहले आपको वो information की जरुवत है या नहीं है यह उससे फरक नहीं परता है सामने वाले ने मांगा ना तो सामने वाले को information देना जरूरी है आपको जरुवरत है नहीं उससे परक नहीं पड़ता है सामने वाले को जरुवरत है वो information देना पड़ेगा further यहाँ पर यह बोला गया है लेकिन अगर सामने वाले आपसे information मांग रहा है पारा 3 में कुछ केसे से जहां पर आपको information नहीं देना है ठीक है लेकिन इसलिए पारा 3 में भी बोलाता है पारा 3 में पारा 4 को साथ में पढ़ना पारा 4 बोलता है कि भाई को information मांगा तो आपको के लिए डिक्लाइन नहीं कर सकते। नो पैराफाइट क्या बोलता है पैराफाइट क्या बोलता है चलो पता लगाते हैं पैराफाइट बोलता है फिर से प्रोटेक्ट करता है आपको ताकि आपको information मिल सके पैराफाइट बोलता है just because an information is held by a bank और a financial institution एक information क्योंकि एक bank के पास है या उसके ओपर domestic secrecy law लगते है बैंक के ओपर या किसी financial institution के पास है या किसी के पास कोई lucery capacity में है या किसी के पास कोई ownership interest है इसका मतलब यह नहीं ही कि आप उस information को decline करते होगे देखो जो पैरा 1 है अब इस सारे पैरा को link करते है जो पैरा 1 है वो आपको encourage करता है information exchange करने के लिए पैरा 3 आपको discourage करता है और पैरा 5 आपको फिट से encourage करता है discourage नहीं करता है ताकि पैरा 3 का आप गलत पाइदा ना उठा लो और ये ना बोल दो हमें तो decline करना पड़ेगा क्योंकि पैरा 3 में लिखा है तो just because वो information Chartered Accountant के पास है और Institute of Chartered Accountant of India बोलता है कि वो information client का confidential है कि जी के साथ चेर मत करना इसका मतलब यह नहीं है कि आप सामने वाली देश की tax authority के साथ भी share नहीं करोगे करना पड़ेगा अगर जरूवत है तो just because information कुछ ownership interest नहीं है जनरली आपको पता लगाने का कोई हर्त नहीं कि कौन से बंदे का कौन सी company में कितना share है कौन से बंदे का कौन सी company में कौन से firm में कितना share of profit है वो आपका कोई राइट नहीं है लेकिन अगर tax authorities को चाहिए तो वो information देना पड़ेगा यही सारा भाशन यह held by what bank, financial institution, fiduciary capacity, ownership interest, you cannot say that I will decline the information, you have to give those informations and last paragraph जो यहाँ पर UN model में OECD में नहीं है, OECD वाले बोलते, it is understood, वो नहीं भी हो तो वो understood है, वो implied है, वो क्या है वो last paragraph, यह बोलता है कि भाई information exchange करने के लिए आप कोई कानूर बना लो, rules बना लो, bilateral laws बना लो, regulations बना लो, आप proper एक rule बना दो ना, उसके लिए, एक rule बना दो के तो बैटा है, अब OECD क्या बोलता हो, तो implied नहीं हो, तो rule बना है नहीं, तो भी वो बनाना ही पड़ेगा, वो बोलने की क्या ज़ की जाती है, एक को specific request information सामने आला request करेगा, मैं exchange कर दूँगा, दूसरा, automatic exchange of information याद करो, जैसे उसके अंदर, अपना CBCR के अंदर, automatic exchange of information होता है, और तीसरा, other exchanges, which can be understood to spontaneous exchange, spontaneous मतलब सामने आले मागा है, तो मैंने फटाक से दे दिया, उसमें कोई लंबा procedure follow नहीं करना पड़े हेलो, all my dear students, I hope you all are doing good, मैं उम्मीद करता हूँ, आप सब लोग बढ़िया होंगे, so this is the last revision for your paper 16 international tax, इससे पहले हम लोगोंने सारे बड़े topics के revision कर लिये, that is transfer pricing, non precedent, etc, जितने भी topics, the model convention, etc, तो ये आखरी मैंने आपको promise किया था, कि मैं आप लोगों के लिए e-commerce वाले chapter का भी revision करवा दूँगा आपको with some important and lectures, जो पीछे लगे हुए, जो exam में sums करते हैं समय काम आते हैं, ठीके, now यहाँ पर आपको देखो, starting में सब भाशन है, ठीके, वो सब भाशन पर इतना सदा focus करना नहीं, और नहीं कभी पढ़ना हो, सब चीज का पढ़ने का कोई मतलब नहीं बन How e-commerce business is transacted, class में मैंने सब करवाया तो आपको लेकिन कोई sense नहीं बनता है, अपना जो real topic है, वो कहां से शुरू होता है, वो यहां से शुरू होता है, कहां से, यहां से, equalization levy की बात करते हैं, equalization levy पे बात करते हैं, क्योंकि ए topic है equalization levy के लिए, यह topic है उसी के ओपर, e-commerce transaction क अंदर सबसे important part, यहां पर जो income tax पढ़ाना चाता है, आपको institute पढ़ाना चाता है, वो equalization नहीं, तो उस पर बात करेंगे directly, जो academically important है, ठीक है, दुनियादारी की बात करने का समय भी हमारे पास है नहीं, ठीक है, exam नजदीकार है, anyways, equalization levy दो section हो में लगता है, और दो साल में शुरू किया, government ने सबसे पहले 2016 में शुरू किया, और फिर government ने 2020 में एक नया equalization levy इंट्रोड्यूस करना शुरू कर दिया, ठीक है, तो दो किसम के equalization levy income tax law में लगते है, ठीक है, एक 2016 वाला, एक 2020 वाला, अब 2016 वाला equalization levy किस पर लगता है, online advertisement services पर, online advertisement अगर आप करवाते तो किसी non-resident से, तो उस पर equalization levy लगता है, और 2020 वाला किस पर लगता है, 2020 वाला, अगर कोई e-commons operator ने non-resident, वो आपको कुछ अमान बेच रहा है, services बेच रहा है, तो वो आपसे equalization levy collect करेगा, तो इन दोनों के बारे में हम लोग एक टिकर के बात करेंगे, सबसे पहले हम लो finance act 2016, अगर पुछे एक एक प्रिसाइस कानूं क्या है, तो बोलो chapter 8 of finance act 2016 is the equalization levy law, ये law है, ठीक है, अब equalization levy किस पर लगता है, जिसका इंडिया में PE नहीं है, एक non-resident बाहर बैठा है, जिसका इंडिया में PE नहीं है, तो ये बाहर कौन बैठा है, वो मैंने आपको बता दि इंडिया में कौन बैठा है, वो सुन लोग, इंडिया में एक resident बैठा है, जो business and profession करता है, या तो एक non-resident बैठा है, जिसका इंडिया में PE है, इंडिया में दो लोग बैठा है, बाहर एक इंसान बैठा है, बाहर कौन बैठा है, non-resident जिसका इंडिया में PE नहीं है, और कुछ नहीं, online advertisement services, etc, नीचे specified services का definition दिया है, online advertisement, digital advertising space, etc, etc, ये सारी सीज़, और कुछ नहीं, उसमें वही covered है, तो इंडिया में बैठे वे लोग, उस non-resident से, क्या ले रहे है, specified service, online advertisement service, बदले हम लोग उसको payment कर रहे हैं, तो हम जब उसको payment कर रहे हैं, तो हम को क्या करना पड़ करो और pay करो, या हमारी से बता दी, तो कब deduct करना, कब pay करना नहीं करूँगा, तो कितनी पनार्टी लगेगी, वो सब आगे पड़ लेगे, ठीके, second equalization levy, जो 2020 में आया, 2000, हा, sorry, इसके अंदर अभी मैं कोई एक और चीज़ बोलना है, 2016 वाला equalization levy, कब कब नहीं लगेगा, तीन केसे में, दोजाम, 16 का equalization levy नहीं लगेगा, उसमें से एक मैं आपको पहले बता दिया, मैंने आपको पहले बता दिया, indirectly बता दिया, मैं बताता हूं कैसे, पहला, अगर वो non-resident का, इंडिया में अगर P.E. है, अगर उस non-resident का, इंडिया में P.E. है, तो equalization levy नहीं ल रुपे से जाधा payment नहीं करते हो, मतलब up to 1 lakh payment करते हो पूरे साल में तो 1 lakh का threshold डालके रखा है, 1 lakh से जाधा payment करोगे तो आपको equalization levy काटना है ने तो नहीं काटना है, ठीक है, तीसरा, अगर आप उस non-resident को जो payment कर रहे हो, वो business and profession के लिए नहीं पे कर रहे हो, बल्कि किसी और purpose के लिए पे कर रहे हो, तो भी आपको equalization levy नहीं कातना है, नहीं बढ़ना है, आपके ओपर equalization levy का imposition नहीं लगने वाला है, ये तीन cases आपको यहाँ पर दिख जाएंगे, ठीक है, अब 2020 वाला equalization levy आया है, यह चिए दिमाग पर रखना, 2020 वाला equalization levy आया है, उसका भी ज अनुन तो financial 2016 ही है ना, उसका एक नया section insert किया है, 165A, अब 165A में equalization levy कैसे चलेगा, अब 165A में सुन लो, एक e-commerce operator है, like Amazon, e-commerce operator कैसा होना चीए, non-resident होना ज़रूरी है, law में लिखा है, कि equalization levy के लिए e-commerce operator non-resident होना ज़रूरी है, resident e-commerce operators के ओपर यह provision applicable नहीं है, यह सिर्फ और सिर्फ non-resident e-commerce operator के ओपर यह provision applicable है, तो यहाँ पर Amazon बैठा है, ठीक है, वो क्या कर रहा है, वो e-commerce supply और services कर रहा है, किसको दे रहा है, वो बात में देखेंगे, सबसे पहले एक एक कड़ी जोड़ना है, यहाँ पर Amazon बैठा है, Amazon कौन है, e-commerce operator, non-resident, वो किसको service दे रहा है, वो बात में देखेंगे, क्या दे रहा है, वो e-commerce supplier services, sir, e-commerce supplier services में क्या आता है, उसका definition नीचे देखो यहाँ पर, उसमें सबसे पहला point है, या तो Amazon खुद के goods बेच रहा है, customers को, या तो Amazon खुद services दे रहा है, customer को, या तो Amazon किसी third party के लिए, एक aggregator बन गया है, और वो services दे र लोडो sellers, उसकी website पर लिस्टेड है, उनके लिए समान और services दे रहा है, वो भी e-commerce supplier services माने जाएगा, अब next, online sale of goods का मतलब क्या, online मतलब क्या, सब कुछ online होना चीए, नहीं, government ने बोला है, सब कुछ online होनी होना चीए, इन में से अगर कोई भी एक activity भी online हो जाती है, तो वो online sale goods or services माने जाएगा, जैसे अगर आप payment online कर देते हो, अगर आप goods supply online कर देते हो, अगर आप purchase place कर देते हो online, या आप अगर accept कर लेते हो offer online, इस में से कुछ भी अगर online कर दोगे, तो यह माने जाएगा, online sale of goods services कर रहा है, Amazon जैसी company, ठीक है, तो एक एक चीज़ तोड़ के अपने को जल्द बास ही नहीं करना है, तो मैंने आपको सबसे पहले बता दिया, यहाँ पर सबसे important बंदा कौन है, Amazon, Amazon कौन है, e-commerce operator, जो एक non-resident है, अब भूं क्या कर रहा है, e-commerce supply and services कर रहा है, मतलब क्या हो खुद के goods बेज रहा है, दूसरे sellers के goods और services भी बेच रहा है, कैसे भी बेच रहा है, online बेचना चाहिए, online के अंदर बहुत सारी चीज़ रहा है, या तो सिर्फ परचेज online कर दिया तो भी चलेगा, या तो acceptance offer कर लिया online तो भी चलेगा, या goods supply कर दिया, services supply कर दिया online तो भी चलेगा, कोई भी activity online कर तो तो यह online sale of goods or services बानी जाएगी, अब सबसे important स circumstance का मतलब क्या होता है, वो नीचे defined है, वो मैं बताता हूँ को, यह specified circumstance है, ठीक है, दो specified circumstances में अगर non-resident को भी बेचेगा, तो भी equalization लेवी लगीगा, अगर Amazon जैसी company, जो एक non-resident है, अगर वो residence को समान बेचती है, खुद का या किसी और seller का equalization लेवी collect करने का, पेगरने का, य specified circumstances में non-resident को भी बेचेगी, तो भी collect करने का, ठीक है, अब specified circumstances क्या है, जहाँ पर सुन लो, अब non-resident, अपना Amazon, बहुत जाद ध्यान से सुना, यह थोड़ा तरंगी point है, यहाँ पर पहले point का explanation समझो, यहाँ पर Amazon क्या कर रहा है, advertisement की services दे रहा है, किसको दे रहा है, से किसी द last में example दिया अपको, Amazon is giving services to Samsung, Samsung को services दे रहा है, Samsung एक non-resident है, अब Samsung को क्यों service दे रहा है, क्योंकि Samsung को India में advertisement करना है, और India के customers को target करना है, तो यह जो Samsung से उसको पैसा मिलेगा न, this is for targeting the Indian customer, and Amazon is giving services to non-resident, for targeting Indian customers, and therefore this will be called as specified circumstance, तो इस पर equalization ले भी collect हो जाएगा, दूसरा, अगर Amazon किस इंडिया के बंदे से data collect करके किसी non-resident को बेचता है, क्या करता है, देख करो, data collect कर रहा है, from a person resident in India or non-resident को बेचता है, तो वो भी specified circumstances में आ जाएगा, यह दो specified circumstances में covered है, और कुछ भी नी covered है, या तीसरा, वो goods or services किसी ऐसे person को दे रहा है, जो इंडिया का IP address यूज कर रहा है, वो इंडिया आया, इंडिया में आया, तो इंडिया में आया है, इंटरनेट यूज किया, और इंडिया ने इंटरनेट यूज करके इधर से कुछ online order कर दिया, तो वो बंदा कोन है, वो बंदा तो भार का है, लेकिन वो इंडिया का IP address यूज करता है, तो वो बंदा भी क्य ठीक है, ना वन लास तिंग ओवर एर, एक और चीज गवर्मन ने यहाँ पर डिफाइन कर दिये, इसमें सब कुछ आएगा, अमेज़न जो गूर्ड बेच रहा है, दूसरे के बेच रहा है, सब आ जाएगा, लेकिन अगर एमेज़न कोई ऐसे गूर्ड बेच रहा है, जो इंडिया का रेजिदेंड है इंडिया में, उससे खरीद के बेच रहा है, ठीक है, या इंडिया में कोई पर्मनेंट एस्टाबलिश्मेंट है, उससे कनेक्टेड है, उससे लेकर बेच रहा है, तो वो यहाँ प कब 2020 वाला Equalization Levy नहीं लगेगा पहले अगर Amazon का India में Permanent Establishment है तो नहीं लगेगा बहुत सिंपल है जैसे 2016 में भी बहुत क्लियर था अगर Facebook का इंडिया में Permanent Establishment है तो Equalization लवी नहीं लगेगा यहाँ पर भी अगर Amazon का इंडिया में Permanent Establishment है तो Equalization का amount है तो वो already 165 में covered है online advertisement service एक लाग रुपे से जादा तो 165 A में उसको खीचने का नहीं एक लाग से कम है तो 165 A में चला जाएगा I hope it is clear to all of you ठीक है third अगर Amazon का turnover पूरे साल का 2 करोड से कम है तो उसके लिए equalization level applicable नहीं है 2 करोड से कम होना चाहिए उसका तो equalization 2 करोड होगा तो भी equalization level applicable है क्योंकि यहां पर लिखा less than 2 करोड होगा तो applicable नहीं है इसका मतलब exact 2 करोड होगा तो भी applicable हो जाएगा और इसके बाद नीचे कुछ examples से हैं sorry कुछ definitions से जो मैंने आपको पहले बता दिया specified service के अंदर क्या आता है e-commerce supplier services के अंदर क्या आता है etcetera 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 एक बड़ी देख लो फिर आज़े बढ़े यही सबसे important part ने इस particular चाहिए अब थोड़े procedural aspect की तरफ बढ़ते हैं सबसे पहले section 166 यह कौनसा वाला equalization levy का procedure बताता है पता है 2016 वाला 2020 वाले equalization levy का procedure 166a में लिखा गया है तो पहले हम लोग 2016 वाले equalization levy का procedure बात करते हैं सबसे पहला यहां पर पूछा गया है person responsible for deduction 2016 में equalization levy काटना है equalization levy काटना है गौर्मन को भरना है जो इंडिया में तो कौन responsible है दिखो मैं आपको बता दिया इंडिया में जो person resident है और जो business and profession कर रहा है वो responsible है या इंडिया में जो non resident है जिसका PE है इंडिया में वो responsible है facebook का TDS काटने में TDS बोलना गलत है पर मुझसे TDS निकलेगा क्योंकि हम जिन्दगी पर TDS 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 करते रहते हैं इस a kind of TDS only ठीक है rate कितना है 6% है आप सभी को पता है और यहाँ पर आपको सब कुछ round off करना income tax law के साब से amount of consideration equalization levy taxes penalty fee जो भी है सब कुछ आपको income tax में जैसे nearest multiple of 10 रूपीस के साब से round off करते हो वैसे करो अगर पैसे है तो पैसे को ignore करो last digit अगर 5 या उसे जादा है तो अगले 10 number पे round off करो last digit अगर 5 से कम है तो पिछले 10 number पे round off करो exactly income tax जैसे ही चलता है ठीक है threshold क्या है यहाँ पर हम सभी को पता है एक लाग रुपे का threshold गोर्मेन ने डालके रखा है तो旗 आपको क्या करना है आपको काटना है और भरना है स अगर मैं काटना है और भरना है तो मैंने नहीं काटना तो थेंगा अपने जेव से बरना पड़ेगा यान पर law ने बहुत कीलेयली जर्टन के डिका है यह और। 202 पे टीश्यों पर है falar哦 166 A का Equalization Levy के बारे में फोड़ा procedure पर लेते हैं, सबसे पहले यहाँ पर payment में देखो payment अलग है, यहाँ पर quarterly payment है, आपको पहले quarter का payment 7th July, दूसरे quarter का payment 7th October, 30th quarter का payment 7th Jan, और 4th quarter का payment बराबर से देख लो 31st March, बराबर से देख लो last quarter 31st March है, तो 2016 वाल Equalization Levy में आपको monthly payment करना था यहाँ पर आपको quarterly payment करना, यह पहला difference है, दूसरा difference में आपको बताता हूँ, और कुछ खास नहीं है, वाकिस अब कुछ सही है, यहाँ पर भी आपको round off करना है, यहाँ पर कुछ important difference है, इंस्टिटूट ने note down करके रखा है, भी मैं आपको बता दिता हूँ, 2016 और 2020 वाले Equalization Levy में क्या फरके, 2016 में Equalization Levy कि किस पे responsibility के पता है, जो payment कर रहा है, जो पैसा pay कर रहा है, मतलब service जो receive कर रहा है, जो मतलब payment कर रहा है, वो deduct करेगा, और mapa करेगा और 2020 में किस पर responsible है, मालूम, जिसको पैसा मिल रहा है, जो e-commerce operator है ना, जिसको पैसा मिल रहा है, उस प olduğ रिस equalization levy बरने का that is in commerce operator जो non-president नेक्स जैसे income tax में आपको ITR बरना होता है वैसे यहाँ पर भी आपको equalization levy का return बरना होता है कब तक बरना होता है you have to punish a statement in prescribed form within time what is the time form number one उसका form है जैसे ITR 12345 होता है वैसे इसका ITR का number क्या है form number one और कब तक बरना है on or before 30th June साल खतम होने के बाद 30th June तो financially 21-22 के लिए आप कब भरोगे 30th June 2022 तक भर दोगे ठीक है उसके बाद क्या मैं belated भी भर सकता हूँ yes belated भी भर सकते हो क्या मैं revise कर सकता हूँ yes revise भी कर सकते हो लेकिन revise करने के लिए यहाँ पर condition एगर original return टाइं पर भराता तो ही revise कर सकते हो belated return यहाँ पर revise नहीं कर सकते हो provision को बराबर से पढना तो sir original return अगर late भराता तो revise नहीं कर सकता हो ठीक है related return भर सकते ओ लेकिन revise return अगर आपको करना है तो original return समय पर भरना भर धी ठीक है सब कब तक revise कर सकते हो तो यहाँ पर government time limit बहुत लंबा दाला है before the expiry of two years from the end of the financial year in which the services was rendered तो अगर services 2021-2022 में render की थी या provide की थी तो उस साल के end से 2 साल तक मतलब 31st month 2024 तक आप revise कर सकते हो चेक कर लो ठीक है उसके बाद अगर आप statement नहीं भरते हो अगर आप return नहीं भरते ह कितने समय के अंदर यहाँ पर clearly lock के अंदर लिखा है अगर यहोने आपको notice बिजा तो आपको 30 days के अंदर return परना mandatory हो जाएगा 30 days का time limit देगा income tax lock के अंदर ऐसा कोई time limit नहीं notice के अंदर time लिखा रहता है लेकिन यहाँ पर इन्हों लिए lock के अंदर ही time लिख दिया कि 30 days के अ आएगा refundable आएगा वह सब compute करेगा वह आपको देदेगा और आपको एक intimation बेज देगा software कब तक बेज देगा within 12 months that is within one year from the end of the financial year in with the statement और revised statement is furnished जिस साल में भी आपने statement या revised statement भरा है उस साल के end से एक साल के अंदर आपको notice आ जाएगी वो intimation आ जाएगा intimation के साथ-साथ सकता है notice of demand अगर आ जाता है तो आपको form number two के अंदर notice of demand आ जाएगा चेक कर लो बराबर से ठीक है यह सारा भाशन जैसा income tax law में दिया गया है वैसा यहाँ पर भी लगबग similar है अब जैसे income tax में rectification of mistake है वैसे यहाँ पर भी rectification of mistake का provision डाल करता है ठीक है जैसे यहाँ पर अग the intimation sought to be amended was passed it is one year from the end of the financial area और income tax meant is four years ठीक है अब intimation के लिए rectification के लिए क्लिए क्या यहाँ सुह मोटर ही करेगा क्या अससी नहीं बोल सकता है अससी भी बोल सकता है यहाँ यहाँ तो सुह मोटर करेगा या तो अससी या e-commerce operator जो भी है वो भी बोल सकता है कि भाई मेरे intimation के अंतर mistake है आप उसको please rectify पर हो ठीक है अब अगर rectify करने के ब liability भी आपको लिखके बता देगा वहाँ इतना tax आता इतना interest आता एक्सेटरा ओं भर दो please late payment का interest लग जाएगा ठीक है अब penalty की बात करते ठीक है अब पहले मैं 2016 वाली equalization levy की penalty बताता हूँ फिर 2020 वाले equalization levy की penalty बताता हूँ अब देखो 2016 वाले equalization levy में आपको दो काम करना है एक तो काटना है फिर भरना है लेकिन 2020 वाले equalization की कितनी penalty है 2016 में non-reduction की penalty है equivalent to the जितना भी equalization levy आपने नहीं काटा उतनी penalty लगेगी और non-payment की कितनी penalty है देखो मैं इसके लिए इसके यहां से arrow कर रहा हूँ यह 2016 वाला है एक arrow से दूसरा arrow 2016 वाला है तो 2016 में non-payment की कितनी penalty है non-payment की penalty है 1000 rupees per day compare with equalization levy whichever is lower 1000 rupees per day जितना भी दिन delay किया payment करने के लिए उतने दिन का 1000,000 रुपया per day के साफ़ से penalty लगे compare with actual penalty compare with equalization levy whichever is lower will be considered actual penalty और 2020 वाले equalization levy में आपको देखो deduct deduct कुछ नहीं करना है सिर्फ pay करना है तो वहाँ पर सिर्फ pay करने के वाली penalty आईगे deduct करने वाली penalty नहीं उसकी penalty कितना है equivalent to the amount of equalization levy जितना भी equalization levy उतनी penalty आपके लग जाएगी ठीक है I hope it is clear to all of you ये दो section बहुत जादा important exam के लिए careful रहना next आपको statement बरना है 30th June तक आपको income tax return जैसा equalization levy का return बरना है या AO आपको याद दिलाता है तो उसके 30 days के अगर आपको return बरना है अगर आप रेटन नहीं भरते हो तो आपको sourdby up party की penalty लग जाएगी चेक कर लो 30th June तक नहीं भरा तो sourdby up party और अगर AO ने याद दिला उसके बाद नहीं भरा तो sourdby up party उस case में भी penalty लग सकती है ठीक है अब कुछ cases में यापर बोला है बदो प्रोसीजरल बात है कोई बहुत महान चीज नहीं है कि आपके ओपर penalty तब तक नहीं लगाएंगे आपको एक opportunity of being hard दे देंगे reasonable cause दे देंगे और final order पास करने के पहले भी आपको एक opportunity of being hard दी जाएगी don't worry आपके ओपर directly penalty नहीं लगाएंगे इस अब भाषने इस अब normal procedure जो आपको follow करना है और कुछ नहाँ अब जो आपने penalty लगी है उस order चे अगर आप दुखी हो penalty लगी आपको लगता है गलत penalty लगी तो आप क्या करोगे तो आप CIT appeal के पास appeal कीजिए ठीक है देखो यहाँ पर कब तक 30 days on the date of receipt of order और form नमबर 3 में appeal कीजिए और 1000 का पीज है आपकी electronically लगी appeal करोगे बाकि सब कुछ जो income tax में procedure follow होता है वो यहाँ पर भी आपको follow करना पड़ेगा यहाँ पर लिखा गया है सीधा reference दे दिया है 249 से लेके 251 में income tax में जो बोला गया हो सब follow करो और कुछ नहीं उसके बाद अगर आप इससे दुखी हो या department इस assessing officer भी appeal कर सकता है अगर commissioner उसको बोलेगा कि भाई CIT appeal के order के अगेंस appeal करना है CIT appeal ने गलत order पास किया है हमारे अगेंस let us file an appeal तो यहाँ पर दोनों appeal कर सकते है जैसे income tax में होता है 1000 उपीज है form no 44 में और 60 days के अंदर आपको appeal करना है जब से आपको order मिला उसके 60 days के अदर आपक नहीं करने हो यह वही चीज़े हैं जो आपको black money law के अंदर मैंने already बोल दिया है एक बार से तो मैं बता देता हूँ punishment for false statement अगर आपने कोई false statement दिया किसी verification में etc तो तीन साल की साज़ा होगी etc उसके बाद यहाँ पर यह income tax के सारे section देखो या दे वहाँ black money में भी था income tax के ब इसके बाद में यहाँ पर central government के बस power होता है to remove difficulty अगर कोई नया कानून आता है तो government difficulty remove करने के लिए कुछ साल तक अपने हाथ में power रखती है तो true notification किसी भी notification के true government कोई भी difficulty को दूर कर सकती है तो वो सारे provisions यहाँ पर दिये गए कुछ इतने important नहीं academically और वैसे भी मैंने सारे black money law में आपको बोल दिये now कुछ income tax के provisions इन लोग में यहाँ पर वापस से डाल दिये जो अपने पहले पहले discuss कर लिए मैं obvious उस पर वापस बात नहीं करूँगा जैसे section 9-1-1 significant economic presence उस पे मैंने orderly non-resident के chapter में बात कर लिया significant economic presence कब होता है दो करोड से जादा होना चाहिए आपका amount या तीन लाग से जादा आपके users होने चाहिए etc. यह सब पर मैंने already बात कर लिया है अपने non-resident के chapter में detail में ठीके अब यहाँ पर जो मैंने पहले बात नहीं किया है उस पर मैं ज़रूर बात करूँगा जो पहले already हो चुका है उसको फिर से बात करके कोई sense नहीं बनता है lecture क कीचने का तो यह मैंने already clear कर दिया है पहले यह हमारा पहले discussion हो चुका है ठीक है अब यह जो है 1050 यह हमने नहीं किया यह हम कर लेते 40 A 1 B यह हमने नहीं किया यह कर लेंगे हम लोग और 194 O यह हमने पहले कर लिया direct tax के अंदर यह पूरा का पूरा जो Amazon TDS कैसे का देगा 194 O में 1 percent e-commerce operator के उपर वो पूरा का पूरा provision यहां पर institute ने वापस से डाल दिया कुछ काम दंदा नहीं उनको यह हर चीज़ रिपीट करते रहते हैं अभी सबसे पहले में 1050 के बारे में बात करता हूं एक exemption है यह क्या बोलता है एक बार equalization लेवी लग गया उसके बाद में सामने व करोडिया उससे जादा है तो यह दोनों cases में अगर equalization लेवी लग गया तो फिर उन पे income tax law income tax नहीं लगा सकता है फिर उनके हाथ में income tax exempt हो जाएगा लेकिन आप Finance Act 2021 ने एक amendment लाया है अगर वो specified service जो सामने वाल आपको दे रहा है वो specified service अगर वो royalty FTS है royalty FTS है तो फिर उनको exemption नहीं मिलेगा उनको income tax लग कर रहेगा उनके case में income tax लगेगा उनको exemption नहीं मिलेगा तो ध्यान से सुनना by default अगर equalization लेवी लग गया तो section 1050 में income tax माफ हो जाएगा लेकिन अगर सामने वाला बंदा आपको royalty FTS वाली जैसी service दे रहा है तो उसके हाथ में equalization लेवी के साथ-स income tax लगेगा दोनों चीज़ लगने वाली है ठीक है यहां यह चीज़ दिबाग में रखना यहां पर बराबर से देख लो next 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 वाला 40 clause A sub clause 1B is only applicable for 2016 equalization लेवी this is not applicable for 2020 equalization लेवी क्यों ऐसे मैं बताता हूं logic भी बताता हूं 2016 equalization लेवी में आपकी responsibility कि है आपको equalization लेवी deduct करना है और फिर government को pay करना है 2020 वाले में ऐसा नहीं 2020 में तो collect करके pay करना है ठीक है तो 2016 में deduct करके pay करना है तो अगर आपने deduct नहीं किया deduct कब तक करना है deduct आपको जब transaction हो रहा है तब करना है अगले मैंने कि साथ तारीक तक pay करना एक्सेटरा अगर नहीं किया तो आपका जैसे tedious में disallowance होता है ना वैसे ही यहाँ पर दियो जाएगा आपको अगर करचा हो जाएगा आप 10 करोड का advertisement का payment कर रहे हो आपने equalization लेवी काटा नहीं भरा नहीं तो आपका 10 करोड इस साल डिसला हो जाएगा और जब भी आप pay करोगे जब भी आप deduct करोगे उस साल में अला हो तो यहाँ भी exactly equalization लेवी तक है जैसा ही है 31st mark तक आप deduct कर दो और due date of filing of return तक आप pay कर दो अगर 31st mark मतलब during the previous year deduct कर दिया और due date of filing of return तक pay कर दिया तो आपको current year में deduction मिल जाएगा और अगर नहीं किया तो फिर आपको इस साल deduction नहीं मिलेगा जब भी काट होगे जब भी एक summary डालती है मैं advice करूँगा आप लोगों को recommend करूँगा यह तीनों section की summary एक बार अच्छे से डिख कर जाना तीनों section बहुत अच्छा है इससे आपको और clarity आ जाएगी और इसके बाद सारे के सारे question portion से नीचे sums है वो sums तो obviously revision में नहीं आएंगे यह सारे के सारे question से charts से etc य इसमें से 3 connection बहुत important है वो मैं आप लोग सारे discuss करता हूँ एक rule 128 जो already मैंने discuss कर लिया DTAA के साथ rule 128 FTC foreign tax credit कैसे लिया जाता है वो आपका DTAA के chapter के साथ cover हो चुका है आप DTAA का revision video देख सकते हो दो यहाँ पर rule और मैं discuss करूँगा एक rule 115 और एक rule 37BB ठीक है यह दो rule important है इसमें से 115 वाला rule बहुत जदा important है 37BB इतना जदा important नहीं ठीक है वो practically important होगा academically इतना जदा important नहीं है तो rule 115 में बात करना हूँ सबसे पहले ठीक है और rule 128 भी important है जो अपने FTC के अंदर अपने cover कर लिया था DTAA के chapter में तो rule 115 A के बारे में बात करते है rule 115 A क्या बोलता है अगर आप foreign currency में कोई income कमाते हो तो अगर उस पे इंडिया में tax भरना है तो आप उसको INR में कैसे convert करोगे उसको INR में convert करना पड़ेगा because income tax law में the computation of income has to be done in INR आप foreign currency में थोड़ी income tax की computation करोगे therefore आप जहीं दिमागे रखना जो rule 128 रखना ना वो अगर foreign में tax अगर आप dollar या pound में बरते हो या foreign currency में बरते हो और rule 115 अगर foreign में income कमाते हो जो foreign currency में है उस income को कैसे convert करने का उसके बारे में बात करता है तो 128 talks about conversion of tax, 115 talks about conversion of income तो चल्योंगे देखते हैं आपको क्या करना है आपको specified date के दिन का TTBR लेना है specified date के दिन का TTBR अब अलग-अलग incomes के लिए गव्मने अलग-अलग TTBR रखा है सबसे पहले salary income अगर foreign में कमाओगे foreign currency में कमाओगे तो किस दिन का TTBR लेना है तो आपको लेना है जिस मेनी की salary है उस मेनी के पिछले मंत का TTBR suppose अगर जून की salary है तो 31 में का TTBR December की salary है तो 30 नमेंबर का TTBR March की salary है तो 28 या 29 पेप का TTBR तो यहाँ पर आपको बहुत जादा मेनत करनी पड़ी की जिन्दगी में क्योंकि आपको हर मंत के पिछले मंत का जिस मंत की भी salary है उसके पिछले मंत के last day का TTBR आपको लेना है बहुत मेहनत वाला काम है तीक है Similarly, interest on securities के लिए क्या करना पड़ेगा interest on securities के लिए भी वही करना पड़ेगा जो आप salary भी करते ले जिस मंत में भी आपको interest on security कमा रहे हो उसके पिछले मेने का last day उसके पिछले मेने का last day securities का और dividend इधर covered है इसका ठीक है और यहाँ पर PGPP में एक income covered नहीं क्योंकि वो इधर covered है तो तीन income को छोड़ कर income from house property PGPP में एक income छोड़ कर सारी PGPP और IFRS में दो income छोड़ कर सारे IFRS यह सब के cases में आपको last day of the previous year लेना है मगज मारी नहीं है फिर वो April की income में की income जून जुलाइ होगा सप्टेबर अक्टर बनेंवर डिसेंबर जैन पर मार्च कभी की income है आपको 31st मार्च के लिए date का जो TTBR लेना है वो लेना है monthly TTBR ignore करना है 31st मार्च के TTBR के एसाफ से पूरे साल की income को convert करना है ठीक है कौन-कौन सी income में careful रहना यह इसको छोड़कर बाकि सब जगे पर previous month का last date का ही provision है बस यहाँ पर ही last day of the previous है house property last day of the previous है PGBP last day of the previous है except one PGBP which is covered in next point IFOS last day of the previous except two IFOS one is interest on security one is dividend ठीक है I hope it is clear to all of you next PGBP अगर non-resident कमा रहा है वो shipping business वाला 44B वाला 44B वाली income तो उसके लिए government है बोला last day of the month immediately previous month का last day तो यहाँ पर भी वही provision है जो पहले दो point में था उसके बाद dividend के लिए भी वही provision है जो पहले दो point में था last day of the month उसके बाद capital gains के लिए भी वही point है जो पहले दो point में था सब कुछ सेम है सिर्फ यह वाले तीसरे point के अंदर government ने बोला last day of the previous है तो यह तीसरे point अच्छे से रिमांग में आपको बाकिस सब तो by default assume करो कि last day of the previous मनती लेना और क्या ठीक है अब नीचे भाशन दिया है उसके भाशन पर हम लोग TDS कार्टना है तो TDS कार्टने समय भी तो उसको रूपीज में convert करना पड़ेगा ना non-resident को अगर foreign currency में payment कर रहे हो तो TDS कार्टना पड़ेगा TDS कार्टने के लिए तो आपको उसका calculation करोगे चेक कर लो यहां पर ठीक है और सबोस आज आप TDS कार्टने के लिए लायबल हो तो आज का क्या ठीक भी आरे multiply by एक लाग डॉलर जो भी amount आएगा उसमें से TDS कार्टो और government को भरतो ठीक है next rule 37 BB देखो section 195 के अंदर आपको पता होगा जब आप non-resident या foreign company को payment करते हो तो आपको TDS कार्टने के साथ साथ बहुत सारे forms भरने परते हैं फिफ्टीन सी ए फिफ्टीन सी बी अलग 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 फिफ्टीन सी ए के अंदर भी multiple part A, part A, part B, part C, part D यहीं सब parts कब भरना है किसके लिए लायबले वो सब चीजों पर आज बात करेंगे ठीक है जब भी आप non-resident को payment करोगे तो आपको बहुत सारे forms भरने परते हैं सबसे पहले part A और 15 CA कब भरोगे जब आप payment कर रहे हो और aggregate payment पूरे साल में अगर 5 लाग क्रॉस सामने वाला अगर आपको बोलता है कि नहीं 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 भाई मेरी तो income tax नहीं होती है तो मैंने AO से certificate लाया तो वो ले लो और या तो subsection 2 या subsection 3 में अगर order पास किया इसार यह कौन सा order होता है जहां पर assessi AO को application देता है और क्या बोलता है कि भाई मेरी पूरी income इंडिया में chargeable to tax नहीं है proportionate income इंडिया में chargeable to tax है तो मेंको आप order बना के तो कितनी income इंडिया में chargeable to tax है यह सब information देने के साथ-साथ form 15 CA का part भी भरोगे तो part एक कॉन भरेगा इसी दिमाग में रखना step by step जाते part एकॉन भरेगा अगर आप किसी को payment कर रहो मैं payer हूँ अगर मैं किसी को payment बरना है part C after obtaining a certificate in form 15 CB from accountant तो आपको part CB भरना है part C किसे बरना कैसे बरना है आपको chartered accountant से एक certificate लेना पड़ेगा remittance certificate जो CA देता है वो लेना पड़ेगा जिसके लिए एक एक certificate के लिए हम लोग कुछ भी पैसा चार्ज करते कभी 5000 कभी 10,000 कभी 1000, कभी 20,000 वो जो amount चार्ज करते उसकी income इंडिया में chargeable to tax नहीं है तो उसको part D भरना पड़ेगा चेक करो, part D भरना पड़ेगा, part D भरना सामने लिए income chargeable to tax नहीं है तो भी part D भरना पड़ेगा, mandatory है, वो तो सबके लिए mandatory है, भरना ही पड़ेगा, ठीक है, अब कुछ cases में government ने मना कर दिया, वो कौन से cases है यहां चांच से सुनना, no information is required to be furnished for any sum which is not chargeable to tax in some circumstances, अगर वो remittance is made by individual, अगर मैं individual हूँ, मैं remittance कर रहा हूँ, और RBI के एसाब से उसका approval का जरवतनी है, और वो transaction is in the nature mentioned over here, यहां पर government ने कुछ 33 purpose code mentioned की है, अगर यह सारे transactions के लिए अगर आप payment कर रहे हो, तो आपको उस पर part D of form 15 CA भरने की जरवतनी है, गौर से सुनना, अगर remittance individual कर रहा है, यह सारे purpose के लिए कर रहा है, और RBI ने उसको क्या करके रखा है, mention करके रखा है, तो आपको part D भरने की जरवतनी है, ठीके, by default आपको subsection 2 के अंदर, sub rule 2 के अंदर, part D of form 15 CA भरना पड़ेगा, अगर सामने इंकम इंडिया में chargeable to tax नहीं है, तो, अब बात करते है, sub rule 4 की 15 CA भरने का कैसे है, ठीके, 15 CA कैसे बरने का उसका बता देता हूँ आपको, ठीके, या तो आप सुनो, दो तरीके, या तो आप electronically भरो with digital signature, electronically with digital signature करोगे तो उसमें आपकी sign आ गई, उसके बाद आप क्या करो, उ print out लेके, आप अपने dealer को दे दो, जो इंडिया के बार का इसा बेचने वाला है, dealer कौन हो सकता है, आपका bank, bank, जो भी हो सकता है, उसको दे दो, दूसरा हो सकता है, कि आप electronically sign करो, और उसके बाद में, उसको आप digitally, electronically file करो, sorry, digitally sign मत करो, तो दोनों में फरक क्या, यहाँ पर आ लेके, sign करके, उसको submit करो, दोनों option possible है, ठीक है, अब यहाँ पर देखना, sub rule 5 के अंदर क्या बोला का है, जाद ध्यान से देखो, कि यहाँ पर जो आपने, आपने जाकर किसको दे दिया, form 15C, sign करके किसको दे दिया, आपने authorized dealer को दे दिया, अब income tax authority authorized dealer से यह मांग सकती है, कभी भी, किसी भी proceeding के अंदर, मांग सकती है, तो आपको देना पड़ेगा, ठीक है, यह पहली चीज, उसके बाद, certificate in form 15CB shall be furnished and verified electronically, form 15CB क्या है, वो जो CA का certificate है, वो भी आपको furnish करना electronically है, और भरना है, किसको देना है, प्रिंसिपल डिरेक्टर जनरल of income tax, यह साब procedure से इत उसके बाद सबरूल 7 के अंदर क्या बोला गया है, कि authorized dealer जो है, वो जो bank के जो payment करता है, इंडिया के बार, ठीक है, उसको हर quarter में, 15 days from the end of the quarter, उसको हर quarter में खतम होने के बाद 15 दिन के अंदर, उसको government को statement बना पड़ेगा, कि इस पूरे quarter में मैंने कितने लोगों का payment इंडिय के बार किया, वो कौन से form में करेगा, form 15 CC, form 15 CC में करेगा, तो जहां ध्यान से लेगना, 15 CA किस के लिए, वो remittance के लिए, 15 CB किस के लिए, वो chartered accountant से आपको certificate मिलेगा, और 15 CC किस के लिए, वो authorized dealer भरने वाला है, तो इस तरीके के ये तीन form government ने बना कर रखे और 15 CA में government ने चा payment कर रहा है, उसको पूर a quarter में किस का payment किया, क्या किया, कितना किया, किस ने 15 CA बरा, 15 CB बरा, वो सारा details उसको government को देना पर था है, ठीके, और सब rule 8 के अंदर बोला गया है, कि सब को government क्या करेगी, manage करने के लिए, proper rules and regulations, और relevant forms, forms, etc, जो भी बनाना है, वो सब बनाएगी, वो स के पिछला वाला सबसे जादा important है, सबसे जादा, ये भी इतना जादा important नहीं है, ठीके, so that's it from my side, whatever I could have done for you all, for CFL and international tax paper 6E, relevant for May 22 and November 22 exam, मैं जो भी कर सकता था, आप लोगों के लिए, May 22 and November 22 वालों के लिए, paper 6 से related, मैं आपको वादा किया था, मैं आपको maximum syllabus YouTube के उपर, आपको मैं through revision डाल के रखूँगा, जो regular batch है, वो हो, तो हमारा बहुत ज़्यादा detail में, no doubt about it, वो regular batch अगर आपने कर लिया, honestly speaking, मैं बता रहा हूँ, आपको international tax paper 6E, 6 paper में से सबसे आजान लगना चुरू हो जाएगा, और उसके साथ में direct tax के अंदर भी एक काफी हद तक, बहुत advanced level क आपको help होनी चुरू हो जाएगी, क्योंकि paper 7 के अंतर भी, जो 30 mark से वो लगबख पूरा का पूरा ऐसा ही है, जैसे यहाँ पर है, लेकिन level अलग है, obviously, जिन्होंने मुझसे पढ़ा है, regular batch 1 को पता होगा, कि मैंने हर एक topic के ओपर कितना ज़दा depth में बात किया, example, model convention की बात लगे, मैंने अपनी तरफ से पूरी कोशिश की आप लोगों को best of the service देनी की, अब आपका time है, आप इसको अच्छे से utilize करो, आप इस revision videos को सुनते रहो, सुनते रहो, सुनते रहो, सुनते रहो, and believe me, अगर आप यह revision videos को अच्छे से सुनते रहोगे, तो आगे जाकर आप इस case study solve करने के लिए कम से कम 5-6 घंटे का समय बच जाएगा, यह मेरी guarantee आपके लिए, therefore, आप इस revision videos को religiously follow करते रहो, पूरी ताकत लगा दो, इसको जितनी बार देख सकते हो, देखते रहो, देखते रहो, देखते रहो, वैसे तो बहुत से लोगों ने इसको देखा है, लाकों God bless you all, आप सभी लोगों को किसी भी किसम की कोई भी मदद की जरुवत है मेरी तरफ से, for CA final direct tax paper 7, or CA final international tax paper 6, even in English, English वाल student लोगों के लिए में जादा कुछ करनी पाया, मैं अगले साल से मतलब May 23 से English के लिए proper back शुरू करने वाला हू, लेकिन अभी भी अगर English वाल students, if any English students wants, any any help from my side, any doubts to be resolved, any concept to be clarified, I am always there for you all, I am there for the entire students community in the entire country, as far as CA final is considered, CA final का कोई भी बच्चा हो, कोई भी बच्चा हो, जो मुझसे पढ़ा है, जो मुझसे नहीं पढ़ा है, अगर कोई भी मतद है, किसी भी किसम की मतद चाहिए, जो मेरे control में है, जो मैं अपने हद तक provide कर सकता हू, मै आप लोगों को सब कुछ कर सकता हूँ, और मैं करना भी चाहता हूँ, ठीक है, तो ध्यान रगों सब लोग अपना पढ़ाई करते रहो, last कुछ समय बचा हुआ है, बीस देन बचे वे, उसको पूरी तरीके से utilize करो, पूरी ताकत लगा दो, और जब result आएगा, तो इतना य मैं बहुत खुश होंगा, और मुझे बहुत खुशी होती है, जब कोई student याद करता है, कि भाई, मैं पास हो गया हूँ, sir, और उसमें आपका 1% contribution तो था, कम से कम, thank you very much, God bless you all, take care, ध्यान रखों सब लोग अपना, ठीक है, last दो topic, last चीज बोलता हूँ, sorry, थोड़ा emotional हो गया लास्ट दो चीज जो है, वो है, कि BEPS का मैं revision video नहीं दालने वाला हूँ, मैंने पहले बोला था, मैं last year भी नहीं दालने था, पूरा theoretical topic है, और वो interpretation वारा topic तो बहुत ही अत्रण्गी है, उसका भी मैं revision video नहीं दालने वाला हूँ, वो मैंने आपको पहले बोलता है, वो आप go through कर लो एक बार, वो इतना ज़्यादा important topic है भी नहीं, exam के लिए, maximum 10 mark के लिए आएगा, उससे ज़्यादा नहीं आ सकता है, ठीक है, take care अपके, ध्यान रखो बेटा सब लोग अपना, ठीक है?